Hello Students, Welcome to Neon Classes Students, आज की क्लास में हम SSE में आये हुए पिछले 10 सालों के Best Spotting Error को डिस्कुस करने वाले हैं इनसे आपकी Complete Grammar का Revision हो जाएगा और यह मेरा दावा है कि आज की क्लास में यह 500 questions होल करने के बाद आपको Spotting Error में कभी दिक्कत नहीं आएगी और इन 500 questions को मैंने category में भी divide करके दिया है कि किस section, किस part से कितने questions पूछे गए है जैसे देखो आप, यहां subject verb agreement से 56 questions आये हैं याने 500 में से 56, याने लगबक 11% पार्ट जो है, वो subject verb agreement का है कितना important यह topic है, सबसे ज्यादा question यहां से आये है फिर आप preposition, tense, noun, tense में भी, tense के भी देखो 45 questions है tense को भी मैंने बहुत अच्छे से, जैसे present की past के साथ क्या structure होती है present perfect past simple से किस तरह relate करता है, future की present के साथ में क्या structure है वो सारे यहां पर करवाई है, यह सारे structures मैंने इस class में करवाई है ठीक है, no noun है, no error है, miscellaneous, adjective, adjective में भी आप देखो order of multiple adjective बहुत important है उसके PDF भी मैंने neon classes की आप पे विल्कुल free दी है आपको, वो भी आपको देखनी है यहां देखो यह एक parallel construction, इस topic के बारे में SSC के बच्चे ने सुना ही नहीं होता है कि ऐसा भी कोई topic है, इस topic पे भी देखो 16 questions, 16 questions आए हुए है और इसके भी मैंने एक separate PDF दे रखी है, neon की आप पे, ठीक है इन सभी के बारे में, यह सारे मैंने category wise, छोटे छोटे जो topics है, उनको भी category wise अलग करके दिया है लाइक कि, numeral adjective है, besides, besides है, among between है, इन से भी questions आए हुए है clear? हाँ, अब बात करते हैं, जो आपको मैंने content दिया है, ठीक है, जो भी PDF है और आज की class की PDF भी आपको, neon classes की app पे, free study material पे, free study material में आपको यह PDF मिल जाएगी वहाँ से आप इसको download कर लेना, और जो भी PDF है, adjective की, parallel construction की, lela, inversion जो भी, जिन भी PDF का मैंने इस class में discussion किया है, वो सारी PDF आपको इस app पे available हो जाएगी ठीक है, तो आप जल्दी से neon classes app इंस्टॉल करें और फ्री content का फाइदा उठाए ठीक है, फिर हम बात करते हैं, अफ्तार की, अगर आपको इस साल 2022 में selection year मनाना है तो आईए हमारे साथ, join कीजिए, अफ्तार batch और best content, best quality आपको देंगे ठीक है, फिर हम बात करें descriptive की, हमारा target maths या English की tuition बढ़ाना नहीं हमारा target होता है, बच्चे को select करवाना और selection के procedure में जो भी चीज़े हैं, उसमें हम best करेंगे तो descriptive भी आपके selection का part है, उसके लिए हमने बहुत ही अच्छी हमारे team है परदिमन यादव सर है, आपने इनके lectures देख लिए होंगे YouTube पे तो descriptive में भी आपको best कराएंगे, आपके selection के लिए best करेंगे हाँ, यह मेरे books है, बहुत ही शांदार books है, आप Amazon flip card से ले सकते हैं और जहां अब से भी आप खरी दें, वहाँ आपको 5 star rating देनी है और एक अच्छा सा review लिखना है, ठीक है, अब बात करते है, यह जो आप वापस बात करते हैं, इस table की, आप देखो 500 में से यह जो साथ topic है, यही लगबक 250, याने 50% जो part है आपका spotting error का, 50% पार्ट तो यह साथ topic की cover करके बैठे हैं, ठीक है, आर्टिकल्स को आप देखो, तो सूचते है आर्टिकल्स चुटा मोटा सा topic है, आर्टिकल्स को टॉपिक है, उससे भी आप देखो 18 question आए वे 18, बहुत ज्यादा है, ठीक है, अब यहाँ वोगाब की बात करें, तो बच्चे के माइंड में होता है कि spotting error का question है, तो उसमें इस चीज को पकड़ना है कि यह vocab का question है, वो भी मैंने इस वीडियो में बताया है, और आप देखो 14 question vocab से आए हुए, एक दो भी नहीं 14, अब यहाँ पर भी यह देखो, pronoun में भी मैंने अलग करके बताया है कि relative pronoun पे specially कितने question आया है, दस question specially relative pronoun पे पूछे गए है, inversion यह बच्चों की problem कि मैं बहुत tough है, नहीं आता, अरे बच्चे आयेगा, एक बार neon classes की PDF अप्लोड करके देख, PDF डाउनलोड करके देख, और इस class में मैंने inversion को बहुत बहुत अच्छे से करवाया, आप जरूर देखे, Latin comparative क्य होते हैं, किस तरह से question आते हैं, यह भी, देखो तीन question Latin comparative से आया है, collocation पे 7 question collocation पे बेज़ आये हैं, यह आपको close test की book में collocation मिल जाएंगे, मैंने पूरी list महां provide की हुए है, और यह जो छोटे-छोटे concepts हैं, जैसे ले-लाए, इसमें बच्चों को बहुत problem रहती है, ले- से बताया है, बहुत detail से question बताया है, due to, or two नहीं है बच्चे, यह owing to है, due to owing to में भी बच्चों को बहुत confusion रहता है, यह questions में मैंने cover किया, यह सारे छोटे topics, further, further, between, among, besides, besides, say, tell, इन में क्या difference है, इन सभी concepts को बहुत detail से इस class में करवाया है, और इनकी PDF आपको neon classes में free study material मे मिल जाएगी, चलो, start करते हैं, question number one, भानु finished to read such a thick book in just two days, भानु ने इतनी मोटे book को दो दिन में finish कर दिया, ठीक है, past क्या है, finished, clear, past simple tense की बात हो रही है, यहाँ पर क्या error समझ में आ रहा है आपको, यहाँ error है, यहाँ non finite verb का error है, to read, to read क्या है, students, infinitive, to read क्या है, infinitive, जबकि finish, finish ऐसी verb है, जिसके बाद में हमें zarund form लेनी होती है, infinitive नहीं लेना होता है, तो finish के बाद में zarund form यूज होगी, यहाँ to read की जगे आएगा, reading, to read को किस सरी प्लेस करेंगे, reading से, clear, तो rr कॉन से पार्ट में हो गई, यहाँ पर, d part में, कुछ ऐसी verbs होती है, English में, जैसे finish है, enjoy है, give up है, can't help है, यह कुछ verbs होती है, appreciate है, admit है, इन verbs के बाद में, generally zarund form यूज की जाती है, जैसे देखो, for example, यह जो verbs है, इनको आप अच्छे से note down कर ले, ठीक है, इन verbs के बाद में, generally, generally, इन verbs के बाद में कौन सी form आएगी, zarund form, याने verb की ing form इनके बाद में use की जाती है, जैसे admit, appreciate, avoid, burst out, consider, delay, deny, यह वाले question आपको यहाँ से मिलेंगे, avoid पे भी बहुत बार exam में question आया हुआ है, ठीक है, can't help का question भी इसी class में करवाँगी, मैं उस पे भी based question आया हुए है, mind है, इन पे बहुत सारे question आपको exam में मिलेंगे, तो zerand और infinitive के बहुत सारे concept इस तरह से होते हैं, कि जिन में हमें यह ध्यान रखना होता है, कि कौन से verb के बाद क्या आएगा, ठीक है, तो यह question simply finished जो है, वो अपने बाद में क्या लेता है, zerand, next, before take this medicine, you should consult a doctor, sentence क्या बोल रहा है, कि इस medicine को लेने से पहले, तुम्हें doctor को consult करना चाहिए, ठीक है, before कि अगर हम parts of speech की बाद करें, तो before का mainly use है, क्या है, preposition, ठीक है, और किसी भी preposition की बाद generally क्या आता है, preposition के बाद noun, या noun phrase, ठीक है, या क्या use करते है, zerand, याने verb की ing form, हम generally use करते है, verb, preposition के direct बाद में verb नहीं आएगी, बेर infinitive नहीं आता है, ठीक है, तो इसमें आप देखो, before, when है, after है, without है, ठीक है, without है, after, in words के बाद में, क्या use करते है, verb की ing form यूज करते है, इंफिनिटी फोर्म नहीं लेते है, तो यहाँ देखो, before take नहीं होगा, क्या होगा, before taking, ठीक है, before taking this medicine, इस medicine को लेने से पहले, you should consult a doctor, तुम्हें doctor को consult करना चाहिए, clear, यहाँ यह देखो, कुछ example देखो, जासे for example, depress the clutch, depress the clutch, before, before changing the, before changing the gear, ठीक है, अब sentence क्या बोल रहा है, gear को change करने से पहले, तो मैं क्या करना है, clutch को depress करना है, clutch press करना है, ठीक है, तो before changing the gear, तो before यहाँ पर आया, इसके बाद में क्या आई, वो की ing form, clear है, जैसे for example, they left without saying goodbye, ठीक है, अब without है यहाँ पर, without के बाद में हमने क्या discuss किया, without के बाद क्या आएगी, verb की ing form आएगी, तो वो चले गए, बिना goodbye बोले, without saying, तो without के बाद में क्या आया student, saying, clear, तो यह भी जैसे हमने पहले question में देखा, यह verbs है, यह तो verbs हो गई, जिनके बाद में verb की ing form आती है, जैसे enjoy का बहुत बार देखो, enjoy पर आएगा, like I enjoy swimming, I enjoy dancing, clear, I enjoy swim, I enjoy dance नहीं होता है, simply क्या होगा, verb की ing form यूज होगी, clear, वैसे ही यह वाले कुछ prepositions हैं, जिनके बाद में क्या लेना है, हमें verb की ing form लेनी है, clear, यह example मैंने देखे, यह changing का हो गया, sorry, यह before का हो गया, यह without का हो गया, next, question number third, question number third को आप पढ़ो, और फिर मुझे यह बताओ, कि यह कौन से category का question है, जैसे grammar में क्या होता है, कि हम बोल सकते हैं, कि noun का question है, pronoun का question है, adjective का question है, devolve का question है, इस question को अगर हम category की बात करें, तो यह question based है, root words पे, अब आप सोचोगे, कि root words में based question, वो भी grammar based spotting error में कैसे आ सकता है, मैं, आपके सामने है यह question, यह देखो, a confluence is the place when two or more rivers meet, clear, अब मैं आपको root word की जो मेरी book है, जिसमें flow और flux, इन दोनों roots को मैंने बताया हुआ है, यहाँ पर इसकी definition देखो, the place where two rivers flow together, एक place जहाँ पर दो नदिया मिलती और अब एक साथ बहती है, उस place को क्या बोलेंगे, confluence, clear, अब यहाँ पर यह root word पे best question कैसे बना, a confluence is a place, यह place होता है, place के लिए जहाँ, जहाँ दो और दो से ज्यादा, दो और दो से दो या ज्यादा, तो यहाँ पर हम किसकी बात कर रहे हैं, time की बात कर रहे हैं क्या, नहीं, हम place की बात कर रहे हैं, तो place के लिए क्या आना है, where, ठीक है, when किसके लिए आता है, time के लिए, अब यहाँ पर देखो, इस definition में इस simply लिखावा था, the place where, clear, समझी में आया, तो यह question जो है student, वो purely किस पर based हो गया है, root words पे, root words बहुत बहुत important है, इनसे आपको vocab की बहुत अच्छी understanding develop होती है, मैंने इस book में पूरे words करवाए हैं, यह book आपकी word power book है, जिसमें 2000 से ज्यादा words है, Amazon Flipkart पे available है, इसकी free PDF भी मैंने neon classes की app पे डाल रखी, आप वहाँ से देख लीजिए कि किस तरह की क्या book है, क्या क्या, इसमें मैंने content दिया, एक बढ़ जरूर पढ़के देखें, ठीक है, यहाँ आते question पे आते हैं, तो यहाँ simply समझी में आया, आपको root word क्या है, con, c-o-n, con का मतलब क्या होता है, together, con माने क्या होता है, together, consanguinity, ठीक है, तो con किसके लिए आता है, together के लिए, consanguinity माने पहले भी बताया है, con माने साथ साथ, sanguine माने blood, जो blood के relation से साथ साथ है, तो कौन को जब भी आप prefix में देखें, कौन किसके लिए आता है, together या with के लिए ठीक है, flu का मतलब क्या हो गया, value, मतलब flow, बहना ठीक है, जब दोन अधिया आपस में मिलकर साथ हो जाए, संगम जो होता है, उसको क्या बोलते है, confluence या flu और flux से और भी words बनते हैं, जैसे flux है, flux का मतलब क्या होता है, flow, influx, in माने into, flux माने to flow, जैसे एक साथ में किसी चीज़ों का या लोगों का एक साथ arrival हो जाना एक टाइम पे, उसके लिए क्या आता है, influx, अफ्लुएंट आपने सुना होगा, जिसके पास flow बहुत ज्यादा है, यानि जिसके पास बहुत सारा पैसा है, मनी है, जिसके पास में समर्द है, जो prosperous है, वो क्या हो जाता है, अफ्लुएंट, यह confluence हमने देखी लिया, अफ्लुएंट की बात करें, तो EF, EF या EX, किसके लिए यूज होता है, आउट, बाहर के लिए, किसके लिए, बाहर, फ्लु मने to flow, तो कोई चीज जो बाहर की तरफ लो हो, something that flows out, जो बाहर की तरफ लो हो, that is effluent, clear, fluctuate, जो flow up-down होता है, that is fluctuate, simple है, fluency, जो एक flow में किसी language को बोल सकता है, the ability to speak easily and well, क्या हो जाएगा, fluency, fluid, fluid मतलब जो भैता है, जो जिसका flow होता है, तो a liquid, a substance that can flow, एक substance जो flow कर सके, वो क्या हो जाएगा, fluid, समझ में आया, तो यहां हमने क्या देखा, कि flu, flux, root words से, जितने भी word possible है, वो सारे मैंने आपको करवा दिये, इसी तरह मेरी book में भी, जितने भी root words हैं, उनसे possible जो भी words हैं, वो सारे मैंने करवा रखे हैं, वो आप जरूर पढ़ें, एक बारा पढ़ेंगे, तो आपको समझ में आएगा, कि वो क्या कितना आसान है, next, question number 4, I am sorry, I haven't learnt the poem at heart, मुझे माख परें मैंने poem को at heart, at heart का मतलब क्या होता है, देखो, यहाँ पर, at heart का मतलब होता है, कि जो इंसान दिल से, जिसको हम बोलते हैं, दिल से, राइट, जैसे बोलें, कि वो दिल से singer है, या दिल से वो बीवी social worker है, वो दिखाई कैसा भी दे रहा हो, लेकिन दिल से वो ऐसा है, बट यहाँ पर क्या बात हो रही है, कि उसने poem को इतना अच्छे से memorize नहीं किया, तो उसके लिए phrase यूज होता है, by heart, क्या phrase यूज होता है, by heart, तो यहाँ error हो जाएगी d part में, at heart का मतलब बिल से, ठीक है, by heart का मतलब किसी चीज को इस तरह से याद करना है, कि वो आपको बहुत अच्छे से आपकी memory में आपको revise हैं, तो कि आप उसको अबिना देखे, बोल सके, ठीक है, जो से for example, आपको देखो, I have dialed this number so many times, बहुत बार मैं इस numbers को dial कर चुका हूँ, ठीक है, I know it by heart, ठीक है, यह मुझे by heart याद है, जिसको हम layman language में, layman language में हम मुझ अबानी बोल सकते हैं, कि यह चीज मुझे मुझ अबानी याद है, तो वो क्या हो जाएगा, by heart, क्योंकि कोई भी number, जैसे आज कल तो smartphone हो गए, phone, mobile phone आने के बाद में सब number save रहते हैं, पहले जब smartphone नहीं थे, mobile phones नहीं थे, तो हम या तो देखके या फिर जो number हमें याद होते थे, वो हम telephone पे dial करते थे, और जो number हम डाइल करते रहते थे, वो number हमें by heart याद हो जाते थे, ठीक है, जैसे हनुमान 40 आए, कोई भी आरती है, तो हम बच्पन से घर पे सुनते आते है और फिर वो हमें by heart याद हो जाती है, तिया, next, question number 5, I shall buy this book if you like it or not, मैं इस book को buy करूंगा, तुम पसंद करो या नहीं करो, इस sentence में क्या आ रहा है देखो student, जब भी choice की बात होती है, like it or not, like it or not, दो में से जब किसी एक को चीज़ को इस तरह choice की बात करते हैं, तो यहाँ if को use नहीं करते है, इसकी जगे क्या आता है, whether, whether you like it or not, यह construction क्या होता है student, whether or not, clear, if और whether दोनों ही, दोनों के क्या-क्या difference रहते हैं, और दोनों पर बेस्किस तरह के question आते हैं, क्या-क्या concepts है, वो सारे मैंने इस पीडियोप में, यहाँ देखो, whether or not की बात करें whether or not में, I am going whether you like it or not, मैं जा रहा हूँ, तुम्हें पसंद हो या नहीं हो, clear, यह जो pdf आपको neon conjunction की pdf है, ठीक है, neon classes की app पे आप जाएंगे, तो आपको study material में यह pdf मिल जाएगी, यहाँ मैंने पूरा detail से, पूरा का पूरा detail से, इफ और weather से, जितने भी possible, जितने भी possible concept है, कहाँ इफ का यूद हो जोता है, कहाँ weather आता है, yes no question, जो भी है, even कई बार narration में भी कई जगे बच्चों को doubt रहते हैं, कि इफ आएगा या weather आएगा, वो सारे concepts मैंने यहाँ दिये हैं, यह आपके लिए free है, आप neon classes app install करें और वहाँ से यह PDF जरूर install करें, जरूर download करें, क्योंकि जब तक आप मेरे content को देखेंगे नहीं, जब तक आप उसको पढ़ेंगे नहीं, तब तक आप भी खुद idea नहीं लगा पाएंगे कि neon किस level पे content दे रहा है, और जहाँ पर पढ़ रहे हैं हो जहाँ पर भी, वहाँ से और हमारे content को जरूर compare करें, जरूर, तब आपको पता चलेगा कि हम किस level पे महनत करते हैं, बच्चे के selection के लिए, उसके improvement के लिए, हमारी पूरी team किस level पे महनत करते हैं, next, यहाँ देखो, question number 6, my grandmother is quite concerned to my progress at school, मेरी grandmother, मेरी दादी जो है, वो quite concerned है, वरीड है, किसी चीज़ के बारे में चिंता करना, ठीक है, किस के लिए, मेरी progress के लिए, school मेरी क्या progress है, यहाँ पर आप देखो, concern के साथ में, हम two preposition use नहीं करते, concern क्या होता है, concern के बाद में, या तो हम about लेते हैं, concern about something होता है, या concern के साथ में use होता है, for, ठीक है, या तो क्या आएगा about, या क्या आएगा for, clear, जैसे for example, the president is quite concerned about this issue, this issue के लिए, ठीक है, इस issue के लिए, president भी क्या है, concern है, तो क्या use हुआ about, तो generally आप देखेंगे, concern के साथ में about, या for preposition use होगा, ये appropriate preposition का question है, यहाँ पर मेरे पास में आपके लिए question और है, कि issue एक जो matter होता है, issue हम बोलते हैं, कोई भी disagreement, कोई भी problem, ये issue चल रहा है, ठीक है, उसके अलावा issue as a noun, issue as a noun क्या meaning होता है, ये आप मुझे comment box में बताएंगे, issue का एक और meaning होता है, वो क्या होता है, कब होता है, उसका plural क्या होता है, ये सारा आप मुझे comment box में जरूर बताएंगे, जो भी वीडियो देख रहे हैं, जो भी मैं homework दे रही हूँ, वो आपको करना है, ठीक है, next, question number 7, no sooner had Kavya started her online class, that the web connection was lost, no sooner hardly, ये जो structure होती है, ये सारी structure है, student inversion की, inversion क्या होता है, inversion कितना important है, मैं आपको नहीं बता सकती, आप 500 question देखेंगे, तो अभी आज हम 500 question करेंगे, इस class में, inversion से भर-बार के questions आया हुए है, और बच्चों को बहुत सारे doubt भी रहते हैं, inversion को लेकर, और बहुत-बहुत, मैं ये बोलूँ कि very, very, very important topic है आपका inversion, generally बच्चों को ये पढ़ाते नहीं है, inversion, ठीक है, क्योंकि noun, pronoun, adjective, adverb, ये तो बच्चे को पता होता है, कि मेरे topic का part है, मेरे syllabus का part है, लेकिन inversion का बहुत सारे बच्चों को नहीं पता होता, तो बच्चे, inversion बहुत important है, और मनीशा मैम ने बिल्कुल free PDF दे रखी है, neon classes पे inversion की, और ये दावे से बोल सकती हूँ कि एक भी question इस PDF से बाहर नहीं आएगा, अगर आपने इस PDF को पूरा पढ़ लिया, ये मेरी guarantee है, बहुत सारा research करने के बाद में ये PDF मैंने बनाई है, ये देखो आप, ठीक है, ये PDF आपको free of course neon classes की app पे मिलेगी, और आप एक बार इस PDF को जरूर पढ़ना, और इसको पढ़ने के बाद, जितने भी आपके पास available level questions हो, इन वर्जन को लेके, वो सारे खट-खट-खट, हटा-सावन की घटा टाइप solve हो जाएंगे, ठीक है, तो ये PDF जरूर install करें, ये वाला question simply क्या बोल रहा है, जब भी no sooner का जो construction होता है, तो no sooner के बाद में यहाँ, क्या use होता है, when, sorry, then, no sooner के बाद में क्या use करते है, then, Harley-Skashley के बाद में आता है, when, clear, ये पूरी चीज मैंने यहाँ इस PDF में, इस inversion की PDF में दी है, बहुत ही शांदार PDF है, आप एक बर जरूर download करना, और इसके content को पढ़ना, और जितने possible question हो, वो सारे करना, और मुझे comment में बताना कि मैंने इतने question करें, और ये सारे मुझसे हो गए, आप बिल्कुल बहुत ज्यादा motivated feel करोगे, confidence आएगा, कि हाँ मैंने कर दिये, योगि बच्चे के दिमार्क में inversion को लेके बहुत सारा डर, एक phobia बठा रखा है, कि inversion तो बहुत tough topic है, ऐसा कुछ नहीं है, inversion को मैंने बहुत easy करके यहां दिया हुआ है, ठीक है न, ये आप PDF, neon classes की, बहुत बढ़ी PDF है ये, neon classes की app में free study material में, बाहर ही मिल जाएगी आपको, ठीक है, next question number 8, he gave such a long speech but everybody felt bored, अब देखो, ये sentence क्या बोल रहा है, उसने इतना लंबा speech दिया, कि सब लोग bored हो गए, याने कि ये वाला जो sentence है, इस action को करने से, इस के reason की वज़े से, इस cause की वज़े से, ये हुआ, ये result आया, ये किया, तो इसका ये दूसरा result आया, cause and effect बोल सकते हैं हम इसको, ठीक है, तो इस तरह के जो sentences होते हैं, उनमें use होता है, such or that, such के साथ में यहाँ बट नहीं आएगा, such के साथ में यहाँ क्या आएगा, that, sentence क्या बनेगा, देखो, he gave, उसने दिया, इतना लंबा speech, such a long speech, that, अब result क्या हुआ उसका, कि everybody क्या हो गया, बोर हो गया, उसने इतना लंबा speech दिया, कि सब लोग क्या हो गया, बोर हो गया, clear, तो यह जो construction है, इसके लिए क्या यूज होता है, such that, clear है ना, so say for example, it was such a cold afternoon that we stopped playing, that we stopped playing, clear, अब sentence रेखो, आभी सको समझो, it was such a cold afternoon, यह इतनी ठंडी afternoon थी, इतनी ज्यादा सर्दी थी, कि उसका सर्दी होने का, cold होने का, क्या result निकला, कि हमने क्या कर दिया, खेलना बंद कर दिया, we stopped playing, ठीक है, तो इस sentence, यह वाला जो close होता है, इस close की वज़े से, यह result and close, यह result आता है, इसकी वज़े से यह होगा, इस तरह के sentences किसमें आएंगे student, such that में, इसमें आएंगे, such that, बहुत important है, बच्चों को जनरली यहां पर doubt रहते हैं, next, question no. 9, when there were a strong wind, the pine trees made sad, eerie sounds, जब क्या रहती है, एक strong wind रहती है, तो जो देवदार के trees है, pine trees है, वो एक बहुती sad, eerie, eerie का मतलब होता है, mysterious, frightening, ठीक है, sad, mysterious, frightening में में जो है, उसको क्या बोलते हैं, eerie, when there were a strong wind, error यहां है, क्या है, यह चीज, there, there क्या होता है, adverb of place, there से sentence start होता है, लेकिन वो सिर्फ क्या होता है, there वो subject नहीं होता है, there क्या होता है, dummy subject होता है, dummy subject मतलब यहां there के according verb नहीं आती है, there और here के according verb नहीं आती है, वर्ब किसके कोर्डिंग आती है वर्ब के बाद वाले पार्ट के अकॉर्डिंग जैसे वर्ब के बाद वाला पार्ट क्या है यहां पर अस्ट्रोंग विंड वर्ब के बाद वाला पार्ट क्या है अस्ट्रोंग विंड है और वो कैसा है सिंगिलर वो कैसा noun है singular तो यहां पर वर्ड को replace करना पड़ेगा किसे वाद से ठीक है यह देर वाले concept पर बेस्टी बहुत question आये हुए सीजियल में there और here कभी भी subject नहीं होते हैं जिसरफ एक dummy subject है याने के sentence को बनाने के लिए यह word ले लिया ठीक है बट वर्ब जो होती है वो बाद वाले पार्ट के according आती है बाद वाला पार्ट singular है तो यहां singular वर्ब आएगी बाद वाला पार्ट प्लूरल है तो यहां प्लूरल वर्ब आएगी clear है ना ठीक है और theory का एक synonym बनता है uncanny ठीक है uncanny clear generally हम यह चीज़ देखते हैं कि किसी भी sentence को जब opposite बनाया जाता है तो यह prefix होते है अन है डिस है इस तरह से हम opposite बनाते हैं ठीक है happy unhappy clear यहां पर मेरा आपके लिए question यह है क्या canny uncanny का opposite है क्या canny uncanny का opposite है है तो आप comment में बताएंगे हां मैं यह uncanny इसका opposite हो गया नहीं है तो क्यों नहीं है और नहीं है तो canny का meaning क्या होगा वो भी आपको बताना यह आपके लिए homework है ठीक है जिन बच्चों ने मेरी classes देखी होंगी vocab batch जो मैंने 25 classes कराई थी daily schedule से पहले 100 question की class चलती थी तो मैंने लगबग 2500 word करवा दिये थे ठीक है उसमें 18th number class है यह मिल जाएगी आपको neon classes पे इस 18th number class में मैंने यह uncanny word बहुत अच्छे से बताया है आपको पता चुल जाए पहले आपका मेरी class ली हुई हो तो आप comment कर देना और अगर आपने class नहीं ली हो तो यहां पढ़ लेना ठीक है यहां मैं नहीं है क्यों नहीं है क्लिया रहा है homework जरूर करना है हमें next और यह मैंने 25 class ली हुई है बच्चों तो vocab में improvement के लिए यह 1-25 class आपको जरूर देखनी चाहिए जिन बच्चों ने क्लास ली है वो खुद जानते हैं कि सीजियर स्टैनों सी चसल में एक भी question इससे बाहर नहीं हुआ और बहुत ही interesting classes थी root word से origin से mythology से मैंने words याद कराएं बच्चों को class में याद हो गए तो आपको जरूर देखनी चाहिए next question number 10 a large number of worker have started working working home ठीक है a large number of worker worker अब देखो how have किसके लिए आता है plural subject के लिए large number of number of के बाद में आने वाला noun क्या होना चाहिए plural तो यहाँ पर worker की जगे क्या आना चाहिए workers a large number of workers ठीक है workers और a number of the number of का concept आपने पढ़ा भी होगा a number of के बाद में वर्ब क्या आती है plural छोटा सा concept है बता देती हूँ the number of के बाद में वर्ब क्या आती है singular here next next question number 11th he was not able to give many time to his research अपने research को वो इतना time नहीं दे पाया past की बात कर रहा है he was not able वो अपने research को time दे पाता ठीक है यहाँ पर student देखो time यहाँ जिस context में use हुआ है वो एक uncountable noun का है ठीक है कि time यहाँ countable नहीं है तो countable नहीं है तो हम many use नहीं कर सकते many किसके साथ use होता है plural countable noun ठीक है plural countable noun जैसे many times आपने बहुत बार देखा होगा अभी मैंने वो sentence भी बताया कि मैंने यह number बहुत बार डायल किया है वो time का मतलब क्या है कि एक बार एक काम किया फिर दुबारा किया फिर तीसरी बार चौत्री बार वो यह काम है time उस number के लिए यूज हुआ है बट यहाँ पर time क्या है somewhere clear तो उसके लिए हम मैनी नहीं लेंगे क्या लेंगे much much is used for uncountable noun many is used for plural countable noun here next question number 12 craze for a thing that are easily that are not easily available in our country is a common phenomenon ऐसी चीज का craze जो easily available नहीं है हमारी country में यह क्या है common phenomenon है यहाँ पर क्या error है देखो that जो एक relative pronoun है relative pronoun से भी इस वीडियो में बहुत questions आया हुए that जो की क्या है एक relative pronoun है इसके बाद में आने वाली वो depend करती है इससे पहले आने वाले subject पे इससे पहले आने वाले नाउन पे तो यहाँ पर a thing है क्या है a thing a thing है तो a thing की वज़े से आगे जो verb आएगी that will be क्या है a thing singular I think क्या है singular है तो a thing क्या according आगे आने वाली verb भी क्या होगी singular is क्या आएगा singular समझ में आया next question number 13 a tallest man that I have ever seen works in our cool mind एक tallest man सबसे लंबा आदमी tallest कौन से डिग्रियर स्टूडे सूपर लिट जितने भी मैंने आज तक मैं देखे हैं लंबे उन में से सबसे लंबा आदमी कहां है हमारी कोल माइन में है ठीक है तो यहां देखो सूपर लेटिव डिग्री को दो तरीके से बनाते है या तो यह सी लगा करके या most लगा करके बहुत सारे ज़िक्तिव होते हैं जैसे beautiful है तो हम more beautiful most beautiful बोलते हैं तावल है तावल है तो टोल का taller और tallest होता है तो EST किस को रिनोट कर रहा है यहां superlative डिग्री को रहीड और superlative डिग्री के लिए हम क्या लेते हैं तो sentence क्या बनेगा the tallest man that I have ever seen works in our coal mine बोल रहा है कि जितना ही बने आज तक लंबे आदमी देखिए उनसे सबसे लंबा आदमी जो है वो हमारी coal mine में काम करता है next question no.14 each one of the children in a nursery class require individual attention यह बोल रहा है कि nursery class में परते एक बच्चे को individual attention की requirement होती है each one everyone यह जो है वो क्या होते है indefinite pronouns और indefinite pronouns क्या होते है usually singular होते है, indefinite pronouns क्या होते है students usually singular होते है तो यह required नहीं आएगा, क्या आएगा? requires ठीक है? singular होते है, तो इनके साथ में verb भी क्या आनी चाहिए? singular आनी चाहिए that is requires right next question number 50 in this lockdown period every worker in the factory has started bring their own lunch is lockdown की period में परते एक वर्कर factory का जो हर वर्कर है उसने खुद का their own lunch नो नो ने खुद का lunch लाना स्टार्ट कर दिया ठीक है has started लाना लाने के लिए ठीक है यहाँ पर देखो started के बाद हमें लेना है bringing there and form आएगी had started bringing Lana action क्या है कि उन्होंने अपना lunch लाना start कर दिया तो क्या बनेगा has started bringing there on lunch next question number 16 she has been working with me on this project from two years she mere saath में इस project पर दो साल से काम कर रही है देखो यहाँ पर from को replace करना पड़ेगा फोर से क्यों क्योंकि two years two years two years two years क्या है students period of time two years क्या है period of time दो महिने दो साल दो decade ठीक है तो यह जो दो दिन यह किसको डिनर्ट करते है period हमने count कर लिया दो चार पांच है दस साल ठीक है तो क्या आएगा four since का बाता है जब दो साल पहले की कोई date या time दिया होता ठीक है जैसे आज 2021 है और बोलता है यह मेरे साथ में इस project पे 2019 से work कर रही है तो हम क्या बोलती है since 2019 तो point of time जब given होता है तो क्या आता है since right और period of time जब given होता है तो हम क्या लेते है four clear है सबको next 17 the reason for visiting merit was because my mother needed to be looked after कारण क्या था merit जाने का की मेरी mother को मेरी देखबाल की जरूरत थी look after का मतलब किसी की देखबाल करना right तो यहां पर student देखो क्या error समझा रही है error यहां पर यह because का use नहीं होगा क्योंकि already sentence में कारण बता रखा है और इसको double हम use नहीं करेंगे simply बता रखा है कारण क्या था कि मेरी mother को मेरी देखबाल की जरूरत थी तो because को हटा देंगे यहां से ठीक है error किसमें हो जाएगा next question number 18 two flyovers have been proposed in the new plan to deconjus mz road यह बोल रहा है कि दो flyover को propose किया गया याने two flyovers propose किया है flyover खुद तो कुछ नहीं कर सकते खुद करने वाला क्या होता है active flyover को propose किया गया है तो यह कैसा sentence बनेगा passive कैसा बनेगा passive और passive जो sentence होता है अगर हम present perfect tense की बात करें अगर हम present perfect tense की बात करें तो passive sentence में क्या होता है students has have been plus क्या आने चाहिए verb की third form has have been plus verb third तो यहाँ पर have been तो दिया हुआ है have to flyovers के according आ गया that is plural ठीक है have been पर propose है इसको हमें क्या करना पड़ेगा verb third करना पड़ेगा proposed क्या बनेगा proposed clear present perfect active structure क्या होती है has have plus verb third right passive क्या हो जाती है has have been plus verb third ठीक है वही बनाना है हमें ठीक है next a large amount of money he invested large amount of money जो उसने invest किया he were wasted वो बेकार हो गया अब देखो यहां पर इस ही invested को भूल जाओ पूल गए तो sentence क्या बना a large amount of देखो इसको अगर हमने हटा देते हैं हां इसको अगर हम इसको हम यहां से हटा देते हैं for example इसको नहीं consider करते तो a large amount of money क्या है subject है ना अब इसका वर्ब अब इस सब प्रब्लम हो गई इस से subject की वर्ब क्या होनी चाहिए यहां बताओ यहां पर किसकी बात हो रही है money की money कैसा noun है uncountable noun और uncountable noun के साथ में वर्ब क्या आती है student singular तो वर्ब की जगे क्या आएगा was क्या आएगा was a large amount of money he invested was wasted ठीक है उसने invest किया यहां पर देगो a large amount of money was invested sorry invested large amount of money was wasted ठीक है next question number 20th no one have ever visited this place before इस place को पहले किसी ने भी visit नहीं किया है ठीक है यहां पर error has student verb की have की चगे आएगा has किसकी वजय से no one की वजय से no one क्या है indefinite pronoun है अभी अभी मैंने आपको बताया कि indefinite pronoun के साथ में verb generally क्या आती है singular indefinite pronoun के बाद में verb generally क्या आती है singular no one कोई भी नहीं तो उसी verb क्या आएगी singular clear next question number 21 this jewelry box is made from silver and is an antique piece इस sentence में क्या error है देखो sentence में error है made from नहीं होगा made out होगा ऐसा नहीं है कि made from नहीं होता है made from भी होता है पर दोनों के meaning में difference है क्या समझो made of हम यूज करते हैं जब कोई चीज किसी particular चीज से बनी हुई हो जैसे यह jewelry box है वो silver से बना हुआ है जैसे हमारा घर का furniture all all the furniture in our house ठीक है मेरे घर का सारा furniture जो है is made of made of wood made of wood का मतलब क्या हुआ लकड़ी से बना हुआ है ठीक है अब लकड़ी से बना हुआ furniture है तो उसकी form change नहीं हुई ठीक है made of cotton जैसे कोई shirt है वो cotton की बनी हो तो made of cotton बोल दिया हमने राइट तो जब किसी चीज की बनने की form change नहीं हो उसी particular चीज से बना हुआ हो तो हम use करते है made of silver ठीक है made of something डाइट अगर कोई चीज की form change होती है जैसे made from कब आएगा जब for example paper जो है paper किस से बनता है wood से तो क्या बना है क्या sentence बनेगा paper is made from wood क्योंकि इसमें क्या हुई form change हो गई लखड़ी की form change किस में हुई paper में हुई जैसे wine the wine is made from grapes grapes से क्या बनी wine याने grapes की और wine की form क्या होई grapes से किस form में change हुई wine ठीक है तो जब form change होती है तो हम लेते हैं made from राइट और जब form change नहीं होती है एक ही किसी particular चीज से बने होने की बात करते हैं तो उसके लिए क्या आता है made of बहुत important concept है ठीक है इसको आप अच्छे से समझ लेंगे made of particular चीज से बना होना made from बना होना उसकी form change हो form change होगी तो from लेंगे form change नहीं होगी उसी चीज से बना हुआ है तो made of something आएगा क्या next question number 22 neither Sam nor I are interested in attending the meeting यहाँ पर देखो student neither Sam neither और इदर और से जब भी कोई sentence बनते हैं neither or nor either or जब इस तरह के conjunction से जब भी sentence बनते हैं तो बाद में जो वर्ब आती है वो बाद में जो वर्ब आती है वो nearest subject के according आती है nearest subject क्या है आए है तो आए के according क्या वर्ब आनी चाहिए M important concept है यह भी neither nor either or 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 nor के case में जब भी दो subject को जोडा जाता है तो यह जो बाद में वर्ब आएगी वो किसके according आती है nearest subject के according clear next 23 poor people have run down of food supplies during the lockdown यह चीज हमने देखी थी lockdown में क्या हुआ था कि जो गरीब थे उनके पास में food supply क्या हो गई थी finish हो गई थी तो किसी चीज को यूज कर लिवा गया हो वो finished हो गई हुलग बख तो उसके लिए phrase यूज होता है student run out of food supply. rundown नहीं आएगा clear जब किसी चीज को क्या करने की बात के लिए लग बख finish हो गई है तो उसके लिए क्या आएगा run out of right. right run down किसके लिए आता है run down phrase का मतलब होता है criticize criticize करना disparage करना be little इस तरह से run down को use किया जाता है clear है तो यहाँ पर सही यह error हो गई phrase की error है क्या होगा run out of food supply poor people have run out of food supplies during the lockdown next 24th he loses his tamper on the slightest provocation थोड़ा सा provoke करते ही थोड़ा सा उक्षाते ही ठीक है होग माने क्या होता है to call बोलना right थोड़ा सा बोलते ही वो अपना tamper lose कर देता है ठीक है यहाँ पर error है tamper नहीं होगा क्या आएगा tamper tamper generally uncountable noun होता है अगर इसको countable भी में use करते है तो भी यह singular रहेगा हमेशा tamper नहीं करेंगे यह tamper के collocations की बात करें तो बहुत सारे collocation बनते है violent tamper quick tamper थीक है short tamper good tamper in a good tamper ठीक है in a bad tamper इस तरह से use करते हैं हम tamper को collocation बहुत important है आपके exam के लिए English के लिए English में आपके improvement के लिए आपके selection के लिए collocation की एक बहुत ही important मैंने list आपको दी हुई है आप close test book में जाएंगे वहां पर मैंने list दी हुई है आप उसको 2-3 बार revise करेंगे तो आपको collocation याद होने लग जाएंगे और collocation पर बहुत सारे questions exam में आये है close test वाली book में मैंने close test को भी collocation जो question collocation से solve और वहां पर मैंने बताया है कि किस तरह से collocation से हम close test solve करते हैं ठीक है तो ये list आपको close test में मिल जाएगी next 25 I want you to complete this work by 2 days I want you to complete this work क्या चाता है वो ये काम तुम दो दिन में finish कर दो ठीक है तो यहाँ पर by नहीं आएगा by किस के लिए आता है by का meaning होता है before ठीक है point of time के लिए जैसे कल तक by tomorrow Monday तक by Monday इस month तक by January by December by November by the end of this month by the end of this week clear तो point देगा आपको यहाँ पर point नहीं दे रहा यह बोलो दो दिन में खतम करना है तो यहाँ पर क्या आएगा within within two days two days में खतम करना है clear अगर आपको point देता by Monday देता by Tuesday देता by January देता by the end of this week देता ठीक है तब क्या यूज करते by clear but two days के according हमें क्या लेना पड़ेगा within next 26th the venue for the wedding have not yet been finalized wedding का venue अभी तक finalized नहीं किया गया है यहाँ पर यह बिल्कुल simple सा question है student subject verb agreement का simple सा question है venue है have है simply have को किसे replace कर देंगे has answer क्योंकि यहाँ पर जो subject है the venue of the wedding subject कोन है venue है venue कैसा subject है venue है singular subject और अगर singular subject है तो आगे आने वाली verb must be क्या होनी चाहिए singular तो singular क्या होगा student has होगा ना की have clear next 27th there was enough evidence to convict him on selling of fake medicine enough evidence है सबूत है कि उसको दोशी ठहराने के लिए कि वो क्या करता है fake medicines को sale करता है clear तो convict him on the selling है कि specify कर दिया हमने क्या काम कर रहा है वो selling कर रहा है fake medicines की तो यहाँ error होगा on the selling of fake medicine right convict के अगर structure की बात करें तो convict somebody of something होता है general यह structure होती है convict somebody of something तो यहाँ पर भी देखो convict him on the selling of fake medicines clear next 28th the man played the flute and let all the mouse out of the town ठीक है उसने flute प्ले किया और सारे mouse को कहा ले गया वो बाहर town के बाहर तो यहाँ देखो all the mouse all से क्या पता चल रहा है कि आगे आने वाला noun यह वाला noun क्या होना चाहिए plural noun must be plural तो अगर mouse की बात करेंगे तो mouse का plural बनेगा student mice क्या बनेगा mice तो हमें यहाँ mouse को replace करना पड़ेगा किस से mice से हाँ अब यहाँ पर आपके लिए question है कि rat भी चूहे के लिए आता है mouse भी चूहे के लिए आता है so what is the difference between rat and mouse क्या difference है comment करेंगे और मैं एक-एक comment पड़ती हूं आप यह मत सोचे कि ठीक है मैं comment कर दिया मैं सारे comment जब भी मुझे time मिलता है मैं सारे comments पड़ती हूं तो आप जो भी student यह देख रहे है है reply कर रहे है तो अपना जो best होता है reply करें ऐसा नहीं कि मेरा reply गलत होगा कोई दिक्कत नहीं है हमें सीखना है और हम यहीं से सीखेंगे ठीक है कोई दिक्कत नहीं आपकी जो भी problem है आपको English में जो भी problem face कर रहे है यह जो मैं question बता रहे हैं उनके जो भी आपके answer है वो सारे आप comment जरूर करें ठीक है next 29th the three of them shouted out to each other when the train started moving जब train ने move करना start कर दिया था तो जो three of them थे वो चिलाने लगे एक दूसरे के ऊपर तो यहां पर तीन की बात हो रही है किसके बात हो रही है तीन तो हम traditional English की according बात करें model English तो each other और one other दोनों को same मालती है बट SST में हम traditional British English को follow करते है तो traditional English की according देखे तो each other is used for two and one another is used for more than two ठीक है more than two की बात करेंगे ठीक है more than two की बात करेंगे तो क्या आएगा more than two की बात करेंगे तो क्या use होगा one another और two की बात करेंगे तो क्या use होगा each other ठीक है तो यहां कितने की बात हो रही है थ्री की बात हो रही है तो each other नहीं आएगा क्या use करेंगे हम one another क्लिर रहा सुडेंट्स मज़ा रहा हैं नेक्स क्षेशन नमबर 30 जोया वोन दाफ प्राइज इन दा जोया ने रेज में फॉस प्राइज जीता अलेश शी स्टंबल एड फेल वोलना चाहरा है शी स्टंबल स्टंबल मतलब हमारा पाम किसी चीज से टकरा जाता है और अपन ग गिरने की पोजीशन में आ जाते है लड़ खडाना टकरा के गिरना ठीक है जब तक वह अब यह देखो सेंटेंस का मेनिंग सही नहीं निकल रहा है अनलेस का मतलब होता है इफ नॉट ठीक है इफ नॉट बोलने के बाद यह बोल रहा है कि उसने फर्स प्राइज भी जीता यहां पर जो एरर है कONJAKTION की यह जो कंजक्शन अनलेस है यह गडबड यहां पर यह गलत है सैंटेंस ही बोलना चाहता है कि जोया गिर गई थी उसके बावजूद भी उसने तो फस प्राइज जीता थीक है मतलब वो गिर गई फिर भी उसको फश्स प्राइज मिला फिर गि चाहिए जो इस sentence के इस पहले वाले ये वाले sentence का उस sentence के साथ में contradiction दे ठीक है ऐसा होने की बावजूद भी ऐसा हुआ ठीक है she stumbled and fell फिर भी उसको first prize मिला तो ऐसा conjunction हम ले सकते हैं यहाँ पर although थो थोड़ा और emphasize करना चाहें तो even though इस तरह के words हमें use करने पड़ेंगे unless को हटा के जैसे हम बोलें कि जोया won the first prize in the race जोया ने first prize जीता race में even though she stumbled and fell गिरने के बावजूद भी उसको क्या मिला first prize मिला तो यहाँ error हो जाएगी student unless की clear है next 31 we must plan how can we cope with the present situation हमें plan करना चाहिए कि present situation के साथ में हम कैसे सामझे से बठाएंगे कैसे cope with करेंगे clear इस तरह के question बहुत बहुत सारे इस वीडियो में आपको मिलेंगे जो 500 question करवा रही हूँ बहुत important है और इस तरह की जो मिस्प्लेस्मेंट वाले मिस्प्लेस्मेंट कैसे है देखो एक जनरल सा concept है एक जनरल सी बात है क्या कि जब भी हम interrogative sentence बनाते हैं जब भी हम question बनाते हैं तो हम क्या करते हैं जैसे यह construction है subject then helping verb अगर सीज़ा main verb है main verb then object व्लस complimentary राइट तो अगर हम interrogative बनाएंगे तो सबसे पहले कोण आएगा helping verb कहा आएगी आगे आएगी और helping verb यहां आजाती है जब हम question बनाते हैं और उसके पहले wh word जाता है ठीक है लेकिन जब हम question नहीं बनाते हैं तो क्या करते हैं helping verb को subject के बाद में shift करते है राइट तो यह जो sentence आपको दिख रहा है यह interrogative तो नहीं है कैसा sentence है यह assertive sentence है ठीक है assertive sentence है और इसमें जो construction follow हो रही है उसमें क्या हो रहा है देखो यह subject है और यह can जो हम इसको model verb बोल सकते हैं helping verb बोल सकते हैं auxiliary verb बोल सकते हैं ठीक है how can I help you तो वो question हो गया अब how can we यह भी क्या हो गया question और question है नहीं तो हमें क्या करना है बताओ हमें इनकी position को change कर देना है कैसे change करेंगे can को किसके बाद ने भेज देना है we तो क्या बनेगा how we can क्या बनेगा how we can clear है students ऐसे बहुत सारे questions तो आपको इस class में मिलेंगे next 32 laws and order laws and rules are made to safeguarding our rights and protect us इसमें तो देखते ही आंसर आना चाहिए टू के साथ क्या आती है work first तो टू सेफगार आएगा ना की safeguarding simple है और ऐसे questions भी आए में मेंस के question है मेंस के latest question मैं आपको करवा रही हूँ जो अभी 2020 में हुआ था paper next 33 although this is a narrowest street many last trucks can enter it अभी sentence में देखो students sentence बोलना चाहता है कि यदपी ये गली जो है वो बहुत पतली है यदपी ये गली क्या है पतली है narrow है फिर भी इसमें से बहुत सारे trucks जो है वो एंटर कर जाते हैं अब error की बात करते हैं तो narrowest जो है narrowest क्या होता है student superlative और superlative degree जब use होती है उसका meaning यह होता है कि जितनी भी streets है उन सभी streets में से सबसे narrow street यह है तो sentence का भाव ऐसा नहीं है कि सबसे narrow street यह है हमें नहीं से पताने कितनी street कहां कहां कौन सी narrow है कौन सी narrow नहीं है इस sentence हम बता नहीं सकते ठीक है तो simply sentence यह बोलना चाहरा है although this is a narrow street ठीक है narrow street यह street सबसे narrow है तो भी इसके अंदर से बहुत सारे truck जो है वो enter कर जाते हैं clear तो यहां पर हमें इस form को narrowest को narrow करना होगा narrowest अगर हम इसको देखते हैं तो यह दूसरी street से इसका comparison बता रहा है तो वो sentence के according यहां meaning नहीं निकल रहा है तो हमें बोलना पड़ेगा is a narrow street clear next 34 I didn't knew you had gone to Goa for a vacation मुझे पता नहीं था कि तुम Goa vacation के लिए गए गए थे right simple है यह बहुत सारे question आपको यहां मिलेंगे do does or did do does did के बाद में do does always follows verb first do does did के बाद में हमेशा verb की first form आएगी लिख लो मेंस में आया वा question है और एक नहीं और भी बहुत सारे आएंगे do does did के बाद में हमेशा verb की first form आएगी लेकिन बच्चों क्या होता है बहुत बार new की जगे आएगा no did के साथ आएगी verb first next 35 no one of them came to the integration of our new factory उन में से कोई भी हमारी factory के integration पे नहीं आया no one of them कुछ गडबर लग रही है लग रही है बिल्कुल सही है no one नहीं आएगा यहां आएगा none of के पहले हम क्या उस करेंगे none none का मतलब not one हो गया कोई भी नहीं right none is more formal थोड़ा formal word है none ठीक है so none of them came to the inauguration of our new factory next 36 you must be careful about what you say as you meet here when you must be careful to make careful रहना होगा साफधान रहना होगा about what you say Joe's Nacho 카 को भी तुम उससे आतारोगके उसके लिए साफधान रहना होगा कब रहना होगा sound you meet had javert tub से मिलो गैं जब तुमißtzej मिलो गैं तो सावदान रहना है जो तुम बोल रहे हो ठीक है अब यहाँ पर क्या बात हो रही है ताइम की बात हो रही है कि यू meet her ठीक है जब तुम उससे मिलोगे यू मस्ट बी कियरफूल तुम्हें सावदान रहना है about what you say, जो तुम बोलोगे, तो यहाँ पर as, as की जगे क्या आएगा student, when, क्योंकि किसके बात हो रही है, time, तो time वाला conjunction ही use करेंगे, और time का conjunction क्या है, when है, clear है ना, ठीक है, next 37, do you mind lending me your book for a hour, देखो, mind के बाद में जहरंड आया है, मैंने अभी अभी पहले ही, परस्ट या second question में चीज़ करवाई थी, कि कुछ words ऐसे होते हैं, जो अपने बाद में जहरंड लेते हैं, और में mind भी था, ठीक है, इस तरह से आपको, जो भी आप concept सीखते हो, उनको अलग-अलग questions में find करने की, उनको apply करने की, उस नजर से देखने की कोशिश किया, अगर हो, यह ing आया, mind आया, ऐसा कुछ concept था, मैंने करवाया था, enjoy, mind, avoid, इनके साथ में क्या आती है, जरंड form आती है, तो do you mind lending me your book for a hour, hour का sound क्या है, vowel, vowel sound है, तो a नहीं आएगा, simply क्या आएगा, n, easy था, next 38, she is, sorry, she has been a member of this club, since it is formation, voice club की member है, जब से यह club बना है, तब से voice club की member है, एक चीज़ धहान रखेंगे, it apostrophe is, यह बहुत ही common error है, बहुत सारे students भी करते है, यह error, मेरे बच्चा नहीं करते है, मेरे से जो पड़े होते हैं, उनको पता है, उनको पता है, उनको मैंने बहुत अच्छे से चीज़ करवाई है, क्या, कि it apostrophe as means, mean होता है, it is or it has, it apostrophe as doesn't show position, यह position show नहीं करता है, ठीक है, यह position show नहीं करता है, ठीक है, position show करता है, it is, इसमें कोई भी apostrophe नहीं आता है, its, ठीक है, noun के पहले, position को show करने के लिए, things के लिए, noun के पहले position को show करने के लिए, हम its लेते हैं, उस its में, position वाले its में, कोई apostrophe नहीं आएगा, simply लिखना पड़ेगा, its, और अगर आप लिखते हैं, it apostrophe as, it means, it is or it has, की contracted form है, यह, it is को लिखना है, its लिख दिया, it has को लिखना है, its लिख दिया, clear, अब यह बोलना चाह रहा है कि, voice club की member यह, जब से यह, यह किस के लिए बात हो रहे है, its किस के लिए आ रहा है, club, तो club singular है, चीज है club, तो its आएगा, its, it is नहीं आएगा, क्या आएगा, its, since its formation, जब से इसका formation हुआ है, जब से यह club बना है, तब से voice club की member रही है, member है, वो भी club की, ठीक है, एक तरीका तो यह हो गया, दूसरा तरीका, present perfect tense के साथ में भी, present perfect tense के साथ में भी, हम past simple का use करते हैं, और past simple को हम यहाँ point of time बताते हैं, जैसे, she has been a member of this club, since it was formed, जब से यह club बनाया गया, form किया गया, तब से वो इस club की member है, तो it was formed क्या बता रहा है, point of time बताया है, जब 2 साल, 5 साल, 10 साल पहले एक club बना और तब से वो इस club की member है, तो एक केस यह भी possible है, it was formed आएगा, past simple tense आएगा, present perfect with past simple, जैसे for example, I have not seen her since he left Jaipur, I have not seen her, जैसे for example, I have not seen her, कौन साटेंस है, present perfect, since he left Jaipur, ठीक है, जब से उसने Jaipur छोड़ा है, तब से लेकर आज तक मैंने उसको नहीं देखा है, तो यह पार किस में आ गया, present perfect और यह पार किस में आया है, past simple, ठीक है ना, next, 39, the tired and waxed, waxed का मतलब होता है, annoyed, upset, the tired and waxed travelers waiting at the airport for a long time, tired और बिल्कुल annoyed, upset travelers ने लंबे time तक airport पे wait किया, wait कर रहे थे, ठीक है, wait कर रहे थे, तो क्या आएगा, waiting के पहले, were waiting, क्योंकि waiting ing तो है, बट इसकी helping verb नहीं है, travelers के according, इसकी helping verb क्या बनेगी, were, next, party, the small cafe at the end of the road is her, जो छोटा cafe है, जो कहां पर है, at the end of the road, यह चीज़ धान रखेंगे, off वाली, at the end और in the end, दोनों ही prepositional phase का मतलब last में होता है, finally होता है, ठीक है, बट इसमें दोनों में difference यह है, कि at the end के बाद में off आएगा, और in the end के बाद में off नहीं आएगा, important है यह भी, और यहां से भी question आए हुए है, इसी class में हम solve भी करेंगे, तो at the end के बाद off आएगा, बट in the end के बाद off नहीं आएगा, अब देखो, अब इस question की बात करते हैं, यहां पर error है, हर की जगे आएगा student hers, क्यों आएगा, क्योंकि यह चीज़ आपको पता होनी चाहिए, कि possessive, ठीक है, जब हम personal pronoun की बात करते हैं, तो she जो है, वो pronoun की subjective form है, हर कौन सी form है, objective form है, हर ही possessive adjective form है, और हर possessive pronoun form है, ठीक है, हर और हर में क्या difference है, हर जब हम noun के पहले लेते हैं, तो हर आता है, ठीक है, और जब simply verb के बाद-बाद होती है, तो क्या आता है, हर्स, clear, जैसे the small cafe, small cafe, ठीक है, small cafe is हर्स, ठीक है, और अगर हम small cafe से पहले position बताएं, तो क्या बोलेंगे, हर small cafe, क्योंकि यहाँ पर small cafe क्या हो गया, noun, noun के साथ में position शो करना है, तो क्या आएगा, हर, possessive adjective form आएगी, और अगर यहाँ वगर हमें position शो करना है, तो क्या आएगा, हर्स, और इसको easy way में समझो, जैसे, simple sentence, बिल्कुल easy सा sentence है, this is, हर car, यह उसकी कार है, हर, और this car, is, हर्स, तो noun के पहले position शो करना है, हर आगया, और वब के बाद क्या आगया, possessive pronoun, clear है, next question number 41, he has shattered his neighbor's window by purpose, उसने अपने neighbor की window को shatter किया, जान बूज कर, ठीक है, intentionally, deliberately, deliberately, intentionally, ठीक है, के लिए, जान बूज कर, तो जान बूज कर के लिए, सही word use होगा, phrase यहाँ पर आएगा, on purpose, by purpose नहीं होगा, क्या होगा, on purpose, और अगर और collocation की बात करें, तो for the purpose of भी होता है, बट यहाँ पर जो phrase है, वो क्या है, कि उसने जान बूज कर ऐसा किया है, deliberately किया है, intentionally किया है, तो क्या आएगा, on purpose, next, 42, he thinks, that he can get away, among lying and cheating, he सोचता है कि वो lying and cheating से बचकर निकल जाएगा, बिना punishment के, बिना सजा मिले, बिना सजा प्राप्त किये, वो बचकर निकल जाएगा, इसके लिए सही phrase यूज होता है, get away with, ठीक है, get away with का मतलब होता है, किसी situation से बचकर निकलना, उसका punishment, उसकी सजा नहीं मिलना, ठीक है, और यह बोल रहा है कि, वो यह सोच रहा है कि, वो lying और cheating जो कर रहा है, उससे वो बचकर निकल जाएगा, बिना किसी नुकसान के, बिना किसी सजा के, तो इसके लिए सही फ्रेज क्या होता है, get away with, अमंग नहीं आता है, next, 43, the girl besides you, in high heels is my younger sister, जो girl तुमारे बगल में, high heels में है, वो मेरी छोटी बहन है, अब यहाँ देखो, besides को replace करेंगे, besides से, ठीक है, beside का मतलब होता है, next to, बगल में, beside का मतलब क्या है, बगल में, next to, और besides का मतलब होता है, in addition to, ठीक है, in addition to, clear, तो जब हम, in addition to की बात करते हैं, कि अतिरिक्त, तब हम क्या लेते हैं, besides, और जब बगल की बात करते हैं, next to, तो क्या लेते हैं, beside, तो यहां बात किसकी हो रही है, बगल की बात हो रही है, तो क्या use होगा, beside, clear, next, 44, I looked him, मैंने उसको देखा, at the eye and told him all I know, जो मैं जानता था, वो मैंने सब कुछ बता दिया, तो looked him in the eye, उसकी eye में, क्या आएगा, in the eye, next, 45, this is only the decent dress that I have, यह अकेली एक decent dress है, जो मेरे पास है, यहां error है student, only the को replace करना होगा, the only say, किसे करना है, the only, क्योंकि decent adjective address noun है, और only भी adjective है, तो article जो है, वो adjective के पहले आएगा, और construction भी क्या बनता है, the only, clear, ध्यान रखें, next, 46, यह अभी अभी मैंने करवाया था, और यह भी बोला था, कि इस पर बहुत सारे questions आएंगे, आगे, देखो, did you told him about the new plot that you have bought, क्या तुमने उसको जो अभी नया plot खरीदा उसके बारे में बताया, ठीक है, तो do, does, did, do, does, did के बाद में verb first आती है, तो told को replace करेंगे, verb first से, किस से, tell से, ठीक है, next, 47, यह भी मैंने अभी अभी थोड़े देर पहले करवाया है, देखता ही answer आना चाहिए, let us think, how can we solve the problem amiably, amiable और amicable, amiable और amicable में क्या difference है, यह भी मैंने YouTube पे जो vocab की 25 classes ली थी, वहाँ पर एक class में मैंने बहुत detail से कराया है, यह आप वहाँ जरूर देखे, ठीक है, आपको अगर अच्छा knowledge चाहिए, तो यह देखे वहाँ पर, तो let us think कि हम इस problem को प्यार से कैसे solve कर सकते है, क्या यहाँ पर interrogative का sign है, नहीं है, तो यह interrogative की structure क्यों बनी हुई है, इसको क्या करना पड़ेगा, we और can, क्या बनेगा, how we can, can we कब होता, जब यह sentence interrogative होता, यह interrogative नहीं है, यह assertive sentence है, अभी चोड़ी दर पहले मैं इसको बहुत detail से बता कर गई हूँ, ठीक है, next, 48, 3 hours will have passed when the bell will ring, यह structure होती है, student future perfect की, future perfect की present simple के साथ, present simple के साथ, future का future, जो further future की बात करते हैं, further future को, further future को हम लिखते हैं, simple present में, जैसे, 3 hours will have passed, 3 घंटे pass हो जाएंगे, जब तक bell बजेगी, तो will ring की जगे क्या आएगा, the bell rings, ठीक है, जैसे, बोधे plants मर जाएंगे, जब तक की बारिश होगी, तो the plant will have, क्या होगा, died, the plant will have died before it rains, बारिश होने से पहले ही क्या होंगे, plants मर जाएंगे, तो कोई action जो further future का उससे पहले, तो ये वाला action किसमें आ गया, future perfect में, किसमें आया, future perfect, future, perfect और ये वाला action बाद वाला किसमें आ गया, simple present, clear, तो future का future, further future, next, 49, they will be ready, leaving for the airport in an hour, वो airport, वो ready है, leaving the airport एक घंटे के अंदर, ठीक है, leave करने के लिए, leaving for the airport, ठीक है, airport के लिए, अब देखो, ready, ready, anxious, anxious है, ready है, agree है, glad है, ये कुछ इस तरह के adjectives होते हैं, कुछ verbs भी ऐसी होती है, जो अपने बाद में infinitive लेती हैं, क्या लेती है, infinitive और उसी में ready भी है, ready के बाद क्या आएगा, to leave, ठीक है, जैसे, we are ready to go, we are ready to move, ठीक है, ready to sign, ठीक है, तो ready के बाद में, ready के बाद में क्या लेना है, आपको, infinitive, धान रखेंगे, ready के बाद में क्या use करना है, infinitive, next, part 50, as such you need any money, just write to me, as such तो किसी बात को हम जैसे बाद को हम जैसे बाद को, meaning change हो रहा है, यह बोल रहा है कि अगर तुम्हें पैसे की जरुरत हो, तो मुझे बता जे, just write to me, मुझे लिख देना, तो यह बोलना, अगर तुम्हें पैसे की जरुरत हो, तो अगर के लिए क्या भाव आएगा, if, if you need any money, अगर तुम्हें कोई पैसे की जरुरत हो, just write to me, तो अगर का भाव कौन देगा, next, 51, she is not as smart as I think at first, वो इतनी smart नहीं है, जितना की पहले, at first मैंने सोचा था, तो मैंने उस साइम देखा, मैंने सोचा की भी बहुत smart है, पर इतनी smart नहीं है, तो यहाँ पर यह वाला think की जगे क्या आएगा, thought, I thought, मैंने सोचा, next, 52, she asked me where had I gone for dinner with my fiance, अब देखो यहाँ पर, फिर अगें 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 तीसरी बार यह question आचुका है, यह had है और यह I है, यह कौन जी structure है, interrogative structure है, क्या यह sentence interrogative है, नहीं है मेरे बच्चों, बिल्कुल भी नहीं है, तो simply यह had I को क्या बनाना पड़ेगा, I had, next, 53, whole country, whole country uploaded the courage of our soldier, पूरी complete country ने हमारे जो soldier है, उसके साहस की परशिंशाक्री upload किया उसको, ठीक है, तो यहाँ देखो, whole के पहले हमें यूज करना पड़ेगा, the, सही sentence बनेगा, the whole country, clear, जब हम पूरा complete पर एंफेसाइज करना चाहें, तो हम whole के पहले the article लेते हैं, एक और concept, country तो basically क्या हो गया, common noun हो गया, अगर proper noun हो, अगर क्या हो, proper noun हो, जैसे country का नाम हो, किसी जगय का नाम हो, जैसे India है, Venice है, तो हमें लेना होता है, the whole of, तो क्या होता है, the whole of, the whole of India, the whole of Venice, clear, तो अगर proper noun होगा, तो generally हम complete का भाव देने के लिए क्या यूज करते हैं, the whole of, next, 54, aren't you such young to travel by yourself, sentence का भाव ये है, कि अभी तुम छोटे हो, अकेले ट्रावल करने के लिए, तुम इतने young हो to travel by yourself, अकेले ट्रावल की बात के, to travel by yourself, aren't you, question कर रहा है, क्या तुम नहीं हो, ठीक है, सच नहीं आएगा, क्या आएगा, सो, सो यंग, सो यंग का मतलब है, very, very young, extremely, जब इस तरह से हम सो को यूज करते है, ज़क्तिव के पहले, इसको क्या भाव देता है, very, very का भाव देता है, कि aren't you so young to travel by yourself, ठीक है, next, 55, they are planning for settling in Mumbai with their son, वो plan कर रहे हैं, Mumbai में settle होने के लिए, अपने बेटे के साथ, तो plan के बाद ध्यान रखेंगे, plan के बाद आएगा to settle, याने planning to settle होगा, क्योंकि structure क्या होती है, plan की, plan to do something होती है, क्या होती है, plan to do something, plan for doing नहीं आता है, तो plan के बाद में आपको लेना पड़ेगा to settle, जहां रखेंगे important है, they are planning to settle in Mumbai with their son, next, 56, again वही concept, जो अभी-अभी मैंने करवाया था, वही concept आया, देखते ही आपका answer आना चाहिए, माई की जगे क्या आएगा, माई, क्योंकि possessive pronoun चाहिए, माई क्या है, possessive adjective है, the seat which you are sitting on is, mine, seat जिस पर तुम बैठे हुए हो, वह मेरी है, ठीक है, अभी-अभी मैंने आपको बताया था, this is my seat, अगर यहां देखो seat क्या है, noun, possession चो करना है, क्या ले लिया, my, possessive adjective, लेगिन अगर यहां पर mine लेना है, तो क्या बनाएंगे, this seat is mine, mine क्या है, यहां पर, possessive pronoun, clear है students, next, 57, I can explain you the reason for the delay in executing your order, मैं तुम्हें एक्पेइन कर सकता हूँ, जो डिले हुआ, डिले होने का reason, तुम्हारे order को execute होने में जो डिले हुआ, उसका reason मैं तुम्हें एक्पेइन कर सकता हूँ, एक बहुत important concept, कभी भी explain you, explain me, explain her, explain him, यह नहीं हो सकता, कभी भी नहीं होगा, I explain you, I explain him, I explain her, नहीं, explain के लिए अगर हमें indirect object लेना है, तो explain के बाद में आपको to लेना होगा, I can explain to you, समझ में आई है चीज़, यह चीज़ गाठ बाहन लेना, explain के बाद में directly आप indirect object यूज़ नहीं करोगे, I can explain you, I can explain me, he can explain me, she can explain her, इस तरह से नहीं आएगा, क्या use करना पड़ेगा, to use करना पड़ेगा, clear? इसका example ले ओर देखो, जैसे, can you explain me the situation, अब आपके पास में यह बन गया, can you explain the situation, can you explain the situation to me, यह साही सेंटेंस बनेगा, clear? तो यहाँ पर आएगा, I can explain to you, next, 58, an 8 years old girl has made this beautiful painting, देखो, girl क्या है, noun है, तो इससे पहले आने वाले जो भी words है, यह plural नहीं होंगे, यह singular रहेंगे, years नहीं होगा, क्या आएगा, year, ठीक है? आज कल हम जैसे बात करें, year, age बताने के लिए, तो simply अगर कोई बोलता है, I am 16, इसका मतलब क्या है, वो 16 साल का है, I am 16 में 16 years old include है, लिक और अगर यह तो बोल सकते है, I am 16, ठीक है? यह यह तीनों constructions है, यह तीनों note down कर लेना, ठीक है? यह यह तो बोलेंगे, I am 16, I am 16 years old, अगर नाउन लेंगे उसके बाद में, ता I am 16 years old girl, ठीक है? तब year को years नहीं बनाएंगे, मेरे बच्चों, यह चीज ध्यान रखेंगे. Next, 59, the concept has started when he reached the venue, जब हम venue पर पहुंचे, उससे पहले ही concept start हो चुकी थी, याने कि यह case बन रहा है, यह case किसका बन रहा है, यह case बन रहा है, past perfect, past perfect plus past simple, क्या बन रहा है? Past perfect with past simple, याने, देखो, जब भी tense की बात कर रहे हैं, यह क्या कौन सा है student? यह moment of speaking, present, ठीक है? यह future और यह past, ठीक है? Past में sometime दो घटनाएं होती है, एक होती है present के past और एक होती है present से दूर, जो पुरानी घटना है, यह past है, past का भी past, past के past को हम बोलते हैं past perfect, past के past को हम क्या बोलते हैं past perfect, clear है ना यह चीज़? तो past का past बना past perfect, तो जो पुरानी घटना होगी, उसको लेना पड़ेगा past perfect में, और जो नहीं घटना होगी, उसको लेना पड़ेगा past simple में, तो जब वो venue पे पहुंचे है, उससे पहले concert start हो चुकी थी, यहने पुरानी घटना कौन सी है यह, ठीक है? Past perfect structure क्या होगी? यहां head की जगे आएगा head, head प्लस verb third, clear? तो start हो चुकी थी concert, तो past perfect आएगा, जब वो venue पे पहुंचा, तो क्या आएगा past simple, पुरानी घटना past perfect, नहीं घटना past simple, simply समझेंगे, तो जो पुराना action है, वो किसमें आएगा past perfect में, और नया action किसमें आएगा past simple, next 60, the captain scored a century, captain ने century scored की in a second innings, second innings में, second, second क्या है student, ordinal adjective, ठीक है, ordinal adjective जो order को बताते हैं, first, second, third, fourth, fifth, ठीक है, तो first, second, fourth, fifth, इनकी ordinal की बात करें, तो ordinal adjective के पहले हमें the लगाना होता है, the, बाद वाले adjectives की हम तो यहाँ पर जो है, a के बाद में क्या आजाएगा, the, ठीक है, बाद वाले इसमें देखो, ordinal, cardinal और multiplicative, ordinal, cardinal और multiplicative, ठीक है, तीन तरह के adjective हो गया आपके पास में, पहला, जो order को बतात है, first, second, third, fourth, ठीक है, cardinal, one, two, three, four, five, ठीक है, multiplicative क्या होगा, single, double, quadruple, triple, quadruple, ठीक है, जैसे इसको याद करने का तरीका है, OCM, OCM, जैसे हमने लिया, the, first, five, double, rooms, ठीक है, order क्या रहा, rooms क्या है, students, room है, noun, rooms क्या है, noun है, उसको बताने के लिए, इस noun को बताने के लिए, हमने order क्या रखा, इस noun के पहले, ये double, ये कुनसा हुआ, multiplicative, five क्या हुआ, cardinal, first क्या हुआ, ordinal, और उसके पहले क्या है, the, तो कई बार ऐसा होगा, कि sentence में ये सारे दे देंगा, और आपसे order पूछेगा, कई question आगे भी आएगा, the first, ये आपको देता है, the two first, question होता है, the two first, तो वो गलत हो जाता है, क्या बनेगा, the first, the first two, clear है ये चीज़, समझ में आई, तो यहाँ पर ordinal है, second तो क्या आएगा, the, clear है सभी को, next question number 61, why should always we have to wait for her to join us, sentence बोलना चाहता है, why should always we have to wait, हमेशा हमें ही वेट क्यों करना पड़े, for her, उसके लिए to join us, हमें join करने के लिए, इस sentence को देखो student, यहाँ पर question mark है, ये sentence कैसा है, interrogative, interrogative sentence है, question पूछ रहा है, interrogative sentence बनाने के लिए, हमें क्या करना होता है, जिसे normal जो order होता है, sentence का, सबसे पहले subject, then helping verb, अगर main verb है, तो main verb, then object, यह एक normal sequence होता है, right, जब हमें question बनाना है, तो हमें helping verb को subject के पहले लाना होगा, ठीक है, जब हम question बनाएंगे, तो helping verb के आएगी, subject के पहले आएगी, और अगर कोई wh word है, तो helping verb के पहले adjust हो जाएगा, ठीक है, अब यहाँ पर यह sentence में we subject है, should model है, जो verb है, ठीक है, auxiliary verb बोल सकते है, model को यहाँ, और यहाँ wh word है why, बट यहाँ always जो एक adverb है, उसको भी पहले ला रखा है, यह यहाँ सही नहीं है, इसकी position गलत है, क्या होना चाहिए, why should we always have to wait her, याने कि error कोन से part में आएगी, c part में, always we को हम replace किस से करेंगे, we always, क्योंकि interrogative बनाते समय हम helping verb को आगे नहीं लेके आते हैं, helping verb जो है, वो subject के बाद ही रहेगी, clear है, why should we always have to wait, clear, और अगर यह normal sentence होता है, तो क्या बनता, we should always have to, क्योंकि यहाँ यह should जो helping verb थी, वो we के बाद आजाती, clear है, तो जब भी interrogative बनाना होगा, helping verb या जो models है, वो subject के पहले आजाएंगे और wh word है, तो वो उससे भी पहले shift हो जाएगा, बाकी sentence as it is रहता है, clear, next, 62, 62 में देखो students, she is a great cook, वो बहुत अच्छी cook है, has her own blog on YouTube, उसका खुद का ब्लॉग है YouTube पे, and was followed by 1 lakh viewers, और 1 lakh viewers के द्वारा उसको follow की आ गया है, ठीक है, तो यहाँ पर sentence देखो, she is a great cook, has her own blog, यहाँ से क्या पता चल रहा है आपको, यहाँ से यह चीज पता चल रही है कि sentence किसमे है, present में है, किसमे है, present में, और यहाँ यह वाला part was followed, यह किसमे है, students, past में, ठीक है, तो एक ही sentence है, parallel construction के according देखेंगे, तो यहाँ पर was, यह past है, यह present है, तो यह गलत हो गया, उसको follow किया गया, एक लाख जो followers हैं उसके YouTube पे, एक लाख viewers है, राइट, तो यहाँ was को हम replace किस से कर देंगे, इस से, तो sentence बनेगा, she is a great cook, has her own blog on YouTube and is followed by 1 lakh viewers, is followed, यहाँ पर इसका जो subject है, वो कौन है, she है, clear, तो is followed क्या बन गया, student, passive बन गया, clear है, तो sentence के according देखा, हमने present में था, तो यहाँ was को किस से replace कर दिया, इस से replace कर दिया, error हो जाएगा, D part, यहाँ एक और चीज़ धियान रखेंगे, यह कई बार exam में, अब भी आगे question भी आएगा, कि यहाँ खाना बनाने वाले को cook बोलते हैं, कई बार यहाँ पर cooker करके आपको error देदेगा, ठीक है, our cooker, हमारा cooker, तो cooker person के लिए नहीं आता है, ठीक है, cook करने वाले को ही क्या बोलते है, cook बोलते हैं, जैसे cook वर्ब भी है, खाना बनाने के लिए हम use करते हैं, cook, और cook क्या है, noun भी है, जो खाना बनाने वाला person के लिए use किया जाता है, क्या cook, तो यह भी ध्यान रखेंगे, ठीक है, cooker जो है, जिसमें खाना बनाया जाता है, वो है, लेकिन जैसे क्या होता है, teach करने वाला teacher होता है कही बार error बनाने के लिए कुक करने वाले को cooker बना देते हैं तो ऐसा नहीं होगा ठीक है question भी है यह देखना आप यहां next question number 63 the prime minister holding is the important meeting to review the security and safety of doctors working in government hospitals ठीक है prime minister holding is यहां पर आपको देखती ही आरर समझ में आ जाना चाहिए था prime minister क्या है student subject है prime minister क्या है subject है holding क्या है यहां verb है और इसकी helping verb है is तो पहले helping verb आएगी उसके बाद में क्या एगी main verb आएगी तो यहां क्या दिक्कत हो गई है कि holding is को replace किसे करना पड़ेगा हमें is holding से ठीक है क्या बनेगा prime minister is holding hold का एक meaning किसी चीज को tightly पकड़ना अपने हाथ में ठीक है generally use होता है और hold का एक meeting एक meaning like to have a meeting कोई conference कोई conversation के लिए भी क्या use होता है hold clear next 64 last evening my friend tells me the funny joke that I have ever heard ठीक है यह बोल रहा है लास्ट इवनिंग मेरे फ्रेंड ने मुझे एक ऐसा जोग सुनाया जो कि मैंने इतना जो फनी जोग था जो मैंने आज तक सुना clear यहां पर देखो लास्ट इवनिंग की वज़े से tells को हमें replace करना पड़ेगा told से क्यों क्योंकि लास्ट इवनिंग लास्ट मन्थ लास्ट इयर लास्ट इवन्थ यह जो वर्ड्स हैं yesterday गो यह हमेशा कौन से टैन्स में आते हैं past simple टैन्स किसमें आएंगे past simple में और past simple टेंस में क्या आता है students work की second form आती है तो यहां पर tells given है tells तो कौन सा हो जाएगा present simple past simple के लिए यहां पर क्या use करना पड़ेगा टोल्ट clear ठीक है ना ध्यान रखेंगे last month last year last evening yesterday अगो यह कौन से tense में आएंगे past simple tense में आएंगे next 65 the birth of a girl bring great joy to Neha's family ठीक है लड़की का जनम birth of a girl ठीक है subject कौन है यहां पर birth birth of a girl किसी भी family में लड़की का जनम हो या लड़के का जनम हो वो एक joy खुशी तो लेकर आता ही है तो नेहा के family में birth of a girl एक girl के birth ने क्या लेकर आया एक joy great joy ठीक है यहां पर subject कौन बना main subject कौन है birth है तो birth के according birth कैसा subject है students singular बर्थ कैसा subject है singular तो इसके according आगे आने वाली verb भी क्या होनी चाहिए sorry girls दो नाउन है verb क्या होनी चाहिए singular bring को replace करेंगे किस से brings bring को किस से replace करेंगे brings the birth of a girl brings great joy to नेहा's family ठीक है next 66 this summer I have met down a lot of interesting people इस summer मैं बहुत सारे interesting लोगों से मिला यहां पर error as student met down कोई phrase नहीं होती है यह गलत है या हम इसको पहली चीज़ हम इसको करते सकते है I have met a lot of interesting people मैं बहुत सारे interesting लोगों से मिला डारेक्ट हमने met के बाद में object ले लिया clear या एक possibility यहां यह है कि met के बाद में आप अप ले सकते हो met up जो phrase है उसका मतलब भी यही होता है ठीक है मिलने के लिए use होता है बट यह थोड़ा सा informal है formal के according I have met बिल्कुल सही है informal में use होता है met up ठीक है तो कही जगा आपको met up आप सार देगा तो वो थोड़ा informal है simply हम इसको ऐसा बोल सकते है this summer I have met a lot of interesting people clear next 67 I won't be here next week as I am going to Mumbai to a conference मैं next week यहां नहीं रहूंगा क्योंखी मैं जा रहा हूं Mumbai I am going to Mumbai किसके लिए क्यों जा रहा हूं reason क्या है मेरा purpose क्या है Mumbai जाने का मेरा purpose what is the purpose purpose क्या है मेरा Mumbai जाने का Mumbai जाने का purpose क्या है क्या है conference मैं किसके लिए जा रहा हूं conference के लिए तो conference के लिए यहां to नहीं use करके मुझे क्या use करना पड़ेगा 4 क्योंकि 4 किसके लिए use होता है 4 use होता है students purpose के लिए ठीक है मैं जा रहा हूं Mumbai conference के लिए next 68 I am really bored of this movie मैं इस movie से बोर। हो चुका हूं जो गया हूं when was it and ये कमड़क होगी एन वोश का मतलब तो क्या है ये अभी तो बढ़ हो रहा है present में और ये पूछ रहा है कि कब खतर रहो हो गार्ष है तो एक लिए बिल्कुल ही totally ho gya, कब खतम होगी, यह पूछना चाहरा है, तो इसको किसमें पूछना चाहिए student, इसको पूछना चाहिए future में, किसमें पूछना चाहिए future में,ege future के according हमें was को किसे replace करना पड़ेगा? will से, वस को किसे replace करना है, हमें will से, when will it end sunflower कब खतम होगी next 69 I am going to the airport मैं airport जा रहा हूं to receive my friend मेरे friend को receive करने के लिए यहाँ पर एक चीज देखो student 2 plus verb first क्या होता है student infinitive infinitive क्या होता है 2 plus verb first verb first जबकि यहाँ क्या आया हुआ है s जब भी हम infinitive की बात करेंगे तो to के बाद में simply हमें verb की first form लगानी है कोई s या yes नहीं लगाना है simply verb की first form आएगी to receives नहीं आ करके यहाँ simply क्या आएगा to receive क्या आएगा to receive next 70 Does an English examination begin at 10 o'clock अब यहाँ पर दस वजे English examination के शुरू होने की बात हो रख होई है और एक specific कर दिया है बिल्कुल और specific जब कर देते हैं तो and नहीं लेते क्या लेते हैं the does the English examination begin at 10 o'clock और do, does, did के साथ में हमेशा वो फिर first form आती है यह भी यहाँ पर given है does begin कोई दिकत नहीं है next I used to going for a morning walk when I was living in Dehradun जब मैं Dehradun में रहता था when I was living in Dehradun it means वो अब नहीं रहता है जब वो Dehradun में रहता था याने कौन सा टेंस है यह past continuous जब वो Dehradun में रहता था तब वो morning walk के लिए जाता था past की habit को past की habit को past habit को बताने के लिए हम क्या लेते है simple past तो लेते ही है उसके अलावा हम और क्या लेते है used to क्या लेते है used to ठीक है अब यहाँ पर बोल रहा है used to going तो used to going नहीं होगा simply क्या होगा I used to go क्या बनेगा I used to क्या used to के बाद में क्या used to के बाद में कभी ing नहीं आ सकता बिल्कुल आ सकता है कभ जब used to के पहले जब used to के पहले या तो बी की कोई फोर्म हो इस अमार वोजवर्ड या गेट हो या ग्रो हो या बिकम हो इन केसेज में जब हमें यूस्टू के बाद में यहां वर्ब लेनी है वर्ब की बात कर रही हूँ मैं जब यहां वर्ब लेनी होती है तो वो कौन सी आती है वर्ब की ing को बी यूस्टू आपने सुना हो बी यूस्टू के बाद में क्या आती है वर्ब की ing मैं आपको गेट, ग्रो और यह बिकम यह और एक्स्ट्रा बतारी हूँ यह भी आयो हुए एक्जाम में गेट से भी question आया हुआ है ठीक है तो यह चीज़ आप ध्यान रखेंगे कि अगर यूस्टू के पहले यहाँ पर बी की कोई form है, गेट है तो यूस्टू के बाद में क्या आएगा वर्ब की ing form otherwise क्या लेंगे हम simply यूस्टू ध्यान क्या आजाएगा वर्ब first क्यारा students बहुत ही important concept है ठीक है और यहाँ से repeatedly exam में question भी आए हुए next 72 what shall we do on ourselves this evening what shall we do हमें क्या करना है मतलब what shall we do हम क्या करेंगे feature में बोल रहा है इस शाम को on ourselves on ourselves नहीं हमारे लिए हम क्या करेंगे 4 ourselves on ourselves नहीं हमारे उपर क्या करेंगे यह नहीं होगा क्या होगा 4 ourselves next 73 instead of studying in home I went to my friend's house घर पे study करने की बजाए मैं अपने friend के घर चला गया तो instead of studying in home की जगे सही word आएगा सही word जो change करेगा वो instead of studying at home सही phrase क्या है at home घर के लिए यूज किया जाता है even कई बार किसी इंसान को comfortable feel करवाने के लिए घर जैसा महसूस करवाने के लिए ठीक है उस case में भी हम at home यूज करते हैं जिससे फर एग्जाम्पल सिट डाउन and make yourself make yourself at home याने comfortable relaxed बोलने के लिए भी हम क्या लेते हैं at home कि बैट जाओ और कैसा comfortable महसूस करो जैसा कि तुम घर पे हो राइट तो sit down and make yourself at home comfortable and relaxed at home का एक मेनिंग क्या हो गया comfortable and relaxed comfortable and relaxed here next next question important question है यहां देखो he likes to put all the garbage into a black small bag this is a case of order of multiple adjective order of multiple ठीक है किसी भी sentence में noun की विशेष्टा बताने के लिए noun को qualify करने के लिए हम क्या यूज़ करते हैं adjective जोसे bag है ठीक है bag की विशेष्टा बताने के लिए small और black दोनों adjective को यूज़ किया गया ठीक है बट होता क्या है कि कई बढ़ एक ही noun की विशेष्टा बताने के लिए दो तीन चार पांच adjective तक यूज़ होते है अब वो दो चार पांच जो adjective है उनकी position क्या होनी चाहिए कौन सा पहले आएगा कौन सा बाद में आएगा यह बहुत बहुत important है और बच्चे हमेशा यहाँ पर confused होते रहते है मैंने neon classes की app पे ठीक है neon classes की app आप यहाँ से download करेंगे यहाँ पर free study material में free study material में ठीक है आपको order of multiple adjective की pdf मिलेगी download neon classes app ठीक है यहाँ पर आपको order of multiple adjective की pdf मिलेगी जो आपके सारे doubts clear कर देगी इस पर यह question आया है एक और question 2018 में इसी concept पर based आया हुआ है और लगातार exam में इन concept पर based question आते हैं बहुत research से मैंने वो pdf बनाई है यह देखो यह है वो pdf यहाँ आप देखो ठीक है यह color है यहाँ color सबसे पहले determiner quantity number opinion फिर physical description में सबसे पहले size quality shape next age next color next origin and material फिर purpose यह qualifier और last में noun जैसे for example man है man क्या है नाउन है अब हमें बताना है कि वो man Indian है वो man young है और वो man handsome है determiner तो सबसे पहले आई गया ठीक है तो handsome young Indian man क्योंकि handsome क्या है हमारी opinion है clear young क्या है उसकी age है Indian क्या है उसका origin है और last में क्या आगया man clear car की बात करें तो car क्या है beautiful है old है Italian है और touring है से mirror की बात करें mirror expensive है antique है silver mirror clear यह पूरी table आप बहुत अच्छे से note down कर ले note down नहीं भी करना है तो आपको apps यह as it is यह पूरी pdf मिल जाएगी बहुत important है आपके सारे doubts clear कर देंगी समझ में आया अब यहाँ पर देखो black क्या है student color ठीक है small क्या है students size और black तो black है तो color और size color और size की बात करें तो यहाँ पर बताओ आप पहले size आया है पहले size आना चाहिए और बाद में क्या आना चाहिए color इसी sequence में चले गाए तो पहले size और then क्या आना चाहिए color और यहाँ पर क्या आया हुआ पहले color और बाद में size तो simply क्या होगा ये a small black bag तो back क्या हो गया students, bag हो गया noun, black क्या हो गया color और small क्या हो गया size ठीक है तो small black bag clear क्योंकि यहाँ sequence क्या है पहले size आना चाहिए और फिर क्या आना चाहिए color यहाँ मैंने पूरा detail से opinion देखो क्या हो सकती है wonderful, beautiful, cheap, size क्या हो सकता है, tall है, tiny है, huge hug नहीं है, huge, big है, enormous है, ठीक है physical quality में strong है, weak है, heavy है, shape में square है, round है, rectangular ठीक है, rectangular है, यह उसकी पूरी sequence हो गई, then shape के बाद में is, then color, then origin, then material, last में क्या आ गया, purpose, here, तो बहुत important है, यह पूरी PDF आपको वहां मिल जाएंगी, यह आप लोगों का homework है, यहाँ पर आपको वीडियो को pause करना है, और सबको sequence check करनी है, कि जो हमने जो sequence बनाई है, उसी sequence में है क्या, और लिखना है बकाइदा यहां पर कि beautiful क्या है, big size है, यह क्या है, यह क्या sequence थी, तभी आप बार-बार इसको repeat करेंगे, बार-बार, बार-बार कि यह पहले size आ गया, shape आई है, अब इसकी age आई है, तभी आपको याद रहेंगे, और आपको पूरा इनको solve करना है, इसमें एक-दो questions, एक-दो sentence मैंने ऐसे भी डाले है, जो इस PDF को follow नहीं करेंगे, जो exception है, ठीक है, अब वो आपको comment में बताना है, कि आपसे कौन से sentence है, और वो exception है, तो क्यों है, clear, यह आप लोगों का homework है, यह दोनो PPTs को आपको अच्छे से solve करना है, clear, ठीक है, यह आपको वहाँ मिली जाएगा पीडियो, यह Neon Classes की app पे आपको बहुत सारा study material मिलता है, और वो भी free मिल रहा है, तो आपको ज जहां भी पढ़ रहे है, उससे compare जरूर करना चाहिए, क्योंकि Neon best content देता है, here, next, 75, high level security arrangements were made for the forthcoming visit to a Japanese prime minister, high level security arrangement किये गए है, forthcoming, मतलब जो आने वाली है, जो होने वाले, मतलब forthcoming, मतलब visit, जो visit अभी आगे होने वाली है, इसकी visit is Japanese prime minister की, तो visit to a Japanese prime minister नहीं होगा, क्या होगा, visit of a Japanese prime minister, ठीक है, visit के बाद में क्या use करना है हमें, oh, next, 76, I had a hard time paying the driver as I had only 100 rupee note, यह भी बहुत बहुत important concept है, यहां से भी आपको exam में बहुत bar errors मिलेंगे, ठीक है, note क्या है, student noun है, जब हम इस तरह से, जब हम दो noun आते हैं, और दो noun के पहले यहां पर number आता है, ठीक है, उस case में हम इसको plural नहीं बना सकते, simply क्या बनेगा, a hundred rupee note, हम noun को, last वाले noun को plural बना सकते हैं, है, ठीक है, hundreds of machines, तब यह plural बन सकता है, लेकिन अगर इसके बाद में आप noun यूज़ कर रहे हैं, तो इसको plural नहीं बनाया जा सकता, यह हमेशा क्या रहेगा, singular रहेगा, बाद वाले noun को आप plural बना सकते हैं, बहुत important concept है यह, इस चीज़ को आप ध्यान रखेंगे, और यह मैंने मेरी जो full grammar revision वाली class है, वहाँ पर बहुत detail से इस concept पर based question करवाए हैं, महामेराथन जो है, कि किस तरह दो noun जब किसी sentence में एक साथ आते हैं, तो हमेशा पहले वाला noun, दूसरे noun के लिए singular रहता है, उसकी विशेशता बताता है, बाट इसका भी exception है, कि कई बार इस noun को भी plural बनाना पड़ता है, वो क्या है, ठीक है, वो आपको वहीं देखने को मिलेगा, man-servant और man-servants वाला case, वो आने पूरा वहाँ बताया हुआ है, ठीक है, तो वो आप वहाँ जरूर देखें, और इस concept पे based questions भी आपको मैंने वहाँ करवाये हुए, बहुत-बहुत important है, आपको देखना ही चाहिए, ठीक है, मैं अपने दात के दर्द को सहन नहीं कर पा रहा था, ठीक है, तो सहन नहीं कर पाने के लिए हम यहाँ पर क्या रियूस करेंगे, वो अपनी ability, capacity बता रहा है, तो आएगा यहाँ पर was की जिगा आएगा, I could not bear, bear का मतलब सहन करना, I could not bear, here was नहीं आएगा, क्या रियूस करें कुट, next, और एक चीज़, was के बाद वैसे भी bear नहीं आ सकता, was के बाद में verb पर्स्ट नहीं आ सकती, ऐसी कोई structure पॉसिबल ही नहीं है, या तो was अकेला आएगा, या verb की second form आएगे के लिए, या was plus verb third आएगा, जब passive बनेगा, तो sentence passive भी नहीं है, तो हमें was को replace करना पढ़े किसे, कुड से, ठीक है ना, next, 78, to write a poem, poem लिखने के लिए, I need a pen, मुझे एक pen चाहिए, I need a pen, a diary, एक diary, और मुझे क्या चाहिए, एक शान्द जग्या चाहिए, तो यहाँ दव को replace करना पढ़ेगा, अ से, दव को किसी replace करना पढ़ेगा, अ से, क्योंकि यहाँ पर किसी specify, किसी place की बात नहीं हो रही है, कि मुझे वो place चाहिए, या मुझे यह place चाहिए, simply एक शान्द जग्या की बात कर रहा है, तो यहाँ पर हमें कोई, हमारे definite article नहीं लेते हुए, simply क्या लेंगे, indefinite, क्योंकि पहले भी definite articles हमने लिए, एक pen चाहिए, एक diary चाहिए, और क्या चाहिए, शान्थ चाहिए, next, 79, I don't like movies, who has an unhappy ending, मुझे movies पसंद नहीं, I don't like movies, ऐसी movies पसंद नहीं है, जिसकी unhappy ending होती है, जिसकी unhappy ending है, वो movies मुझे पसंद नहीं है, clear, तो who, who पे ध्यान दो जड़ा, किसके लिए यूज होता है, student, person के लिए, ठीक है, movies के लिए who, नहीं आ सकता, movies, person नहीं है, who किसके लिए आएगा, मेशा, person के लिए, movies के लिए, things के लिए, क्या यूज करते हैं, which are, that, clear है, next, 80, it takes me one hour to get to work in the morning, in weekday, मुझे एक घंटा लगता है, काम पर जाने के लिए, morning में, कब weekday में, ठीक है, तो weekday, day noun हो गया, ठीक है, एक दिन की बात करेगा, तो बनेगा, a weekday, ठीक है, या हमेशा week की बात करेगा, weekdays की, तो क्या बनेगा, weekdays, simply weekday सही नहीं है, या तो हमें क्या लगाना पड़ेगा, यहां a, या क्या करना पड़ेगा, weekdays, clear है, next, 81, no one inform me that you would be absent, किसी ने मुझे इन्फोर्म नहीं किया था कि तुम absent हो, so no one inform me की जगे आएगा, no one informed me, क्योंकि sentence किस में है, past me, किस में है, past me, so inform को replace किस से करेंगे, informs, ठीक है, 82, having been a student activist once, a politician never forget those days, student activist कभी अगर कोई इन्सान रहा होता है, तो उन दिनों को वो कभी नहीं भूल सकता, मतलब कभी नहीं भूल पाएगा, यानि, reaction past में था, present में है, future में भी है, ऐसे जो sentence होते हैं, वो किस में आते हैं, student, simple, simple, present यह, ठीक है, तो a politician है, singular है, तो यहां forget को आपको replace करना पड़ेगा, किस से forgets, क्योंकि singular subject के साथ में, क्या आती है, singular verb आती है, ठीक है, politician singular है, तो हमें verb भी क्या लेने पड़ेगी, singular, that is forgets, clear, next question number 83, परसाद recalled that meeting people have been a part of his life as a student actors, परसाद ने recall किया, निकिस में as student past simple हुँ, recall किया, उससे पहले का action की meeting people, लोगों से मिलना, उसकी part, life का part होता था, क्यों, as a student activist, clear, तो यहाँ पर construction बन रहा है, past simple और past perfect, वो student activist था, उसकी life का part था, लोगों से मिलना, यह उसने recall किया, तो यहाँ have की जगे क्या आएगा, student had, ठीक है, यह चीज हम देख चुके है, past perfect और past simple में क्या होता है, दो action जो past में होते हैं, उन में पुराना action आता है, past perfect में और नया action किस में आता है, past simple में, past perfect, older action, newer action, past simple, next, 84, I was surprised to see as Avika could write such good poems in me, मैं यह देख कर क्या था, surprise था, क्या, अब यहाँ पर आगे का sentence है, जो जोडने का काम कर रहा है, आगे का sentence बता रहा है, तो जोडने का काम करेगा यहाँ पर that as a conjunction, ठीक है, as मतलब in which way इस तरह से हम यूज़ करते हैं, इस तरीके से, पर यहाँ पर इस part को इस part से जोडना है, simply यह बताना है, कि आगे क्या बोला जा रहा है, तो हम यूज़ करेंगे that, that क्या अवी का कुड राइट, अवी का इतनी अच्छी points लिख सकती है, कि समें, इंदी में, यह चीज़ देखकर मैं क्या था, सर्प्राइज था, यह नेक्स्ट, 85, we have sufficient food and clothing, about the food victims in केरला, हमारे पास में sufficient पर्याप food है, खाना है, किनके लिए, food victims जो केरला में है, उनके लिए, तो about को replace करना पड़ेगा, किस से, कोर से, क्यों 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 क्या बोलना चाह रहा है, we have sufficient food, हमारे पास sufficient food है, clothing है, किस के लिए, for the flood victims, sorry, for the flood victims in केरला, केरला में जो flood victims है, उनके लिए, हमारे पास sufficient food है, clothing है, तो के लिए की बात करेंगे, तो क्या यूज होता है, for, next, 86, everything has became very expensive these days, आज कल सब कुछ बहुत महँगा हो गया है, यहाँ देखो student has के बाद में verb की third form यूज की जाती है, और become की बात करें, तो become verb की first form है, became verb की second form है, और again become verb की third form है, same ये come वाली बाते है, come, came, come, वैसे ही become, became, become, ठीक है, तो became को replace करना पड़ेगा किस से, यहाँ देखो became को replace किस से करना पड़ेगा, become, next, 87, organizing world cup matches in England imply that rains can be a constant threat, अब sentence देखो, sentence क्या बोल रहा है, organizing world cup matches in England, world cup matches को England में organize करना, ठीक है, आगे यहाँ आने चाहिए verb, तो यह जो subject है, वो क्या show कर रहा है, singular subject को show कर रहा है, कैसा subject show हो रहा है, singular, word cup matches को organize करना, ठीक है, यह कैसा है, singular, तो यहाँ पर verb जो आने चाहिए, that must be singular, तो imply की जगे क्या आएगा, implies, implies, imply के जगे क्या आएगा, implies, ठीक है, imply, मतलब suggest, next, 88, my friend has started a restaurant in a wooden big building in Manali, मेरे फ्रेंड ने एक नया restaurant start किया है, Manali में wooden की एक बड़ी building में, अभी अभी थोड़ी देर पहले मेंस का ही 11 सेप्टेंबर वाले पेपर में मैंने concept करवाया था, order of multiple adjectives, building क्या है, noun, wooden और भी क्या है, adjectives, इनकी क्या position होनी चाहिए, वो आपको मैंने पूरा बताया था, और तब ये भी बोला था है कि इस पे base जो है, वो question आगे भी आएंगे, ये question आगया, इसकी PDF जो है, वो आपको Neon की app पे मिल जाएगी, ठीक है, Neon Classes की app पे, order of multiple adjectives की PDF आपको मिल जाएगी, ठीक है, ये पूरी table है, जो मैंने बनाई है, इसमें आप देखो, determiner, quantity, number, opinion, size, पहले size आएगा, फिर quality, then shape, then age, then color, उसके बाद origin, then material, फिर purpose, और last में क्या आएगा, noun, और इसको और अच्छे से simplify करके यहाँ पर भी लिखा है, opinion क्या हो सकता है, wonderful, beautiful, size क्या हो सकता है, tall, tiny, huge, big, enormous, physical quality, strong हो सकता है, weak हो सकता है, heavy हो सकता है, shape कैसी हो सकती है, round हो सकती है, square, rectangular, age क्या है, old, young, new, color कोई भी red, black, white, ठीक है, origin, Indian, Swedish, French, material, glass, silver, wooden, अब देखो, question में क्या है, wooden तो क्या हो गया, material, wooden क्या है, student, material, और big क्या है, size, तो हमारे table के according, size पहले आना चाहिए, और material बाद में आना चाहिए, ठीक है, जैसे यहाँ देखो, huge, round, metal, bowl, तो huge क्या था, size, round क्या थी, shape, और metal क्या है, material, तो वहाँ पर क्या है, wooden और big, तो big क्या है, size, और wooden क्या है, material, तो पहले क्या आएगा, big, और बाद में क्या आएगा, wooden, तो इसको replace कैसे करेंगे, इसको, हाँ, इसमें क्या changes करना है, हमें big को पहले लेना है और wooden को बाद में तो क्या बनेगा a big wooden a big wooden building क्या बनेगा a big wooden building building तो क्या है noun wooden क्या हो गया material ठीक है और big क्या हो गया size यह बहुत important table है मैंने बहुत महनत से बनाई है आप यह table जरूर पढ़े और इससे related बहुत सारे questions भी exam में आते हैं मैंने आपको homework भी दिया है जिसमें sentences हैं आपको पूरा check करना है वहां का exception बताना है comment करना है जरूर ठीक है यह देख लिजिए यह PDF आपको वहां मिल जाए next question number 89 wealth creators are essential for money to distributed in the economy अभी अभी हमने एक concept discuss किया था कि infinitive के लिए क्या होता है student two के बाद में क्या आती है verb की first form यह normal infinitive होता है जिसको हम infinitive बोलते हैं और एक होता है verb की first form जिसको हम बोलते हैं वेर infinitive ठीक है यहां पर two के बाद आया है distributed यह गलत है कि past form आ गई है first form यहां हमें लेनी पड़ेगी that will be distribute clear है next 90 most of the work of this NGO are of little benefit to the disadvantage ठीक है most of the work of this NGO यह पूरा यह पूरा क्या है student subject है subject कैसा group of words अब इस subject में हमें इस subject के according यहां पर वर्ब लेनी है यहां वर्ब आई है आर जिबकी वर्ब क्या है uncountable है singular है most of the work तो वहां वर्ब भी क्या आनी चाहिए singular और आर की जगे क्या आना चाहिए is according to the work clear next 91 in order for he to attend the meeting he needs to prepare exhaustive notes बोलना चाहरा है की उसको meeting attend करने के लिए की अनुसार he needs उसको जरूरत है prepare करने की exhaustive notes राइट in order for he यह गलत हो गया है यहां बनेगा student in order to in order to attend the meeting जो कि सही phrase क्या होता है student in order to किसी भी चीज के according किसी चीज के according करने के लिए तो in order to attend the meeting meeting को attend करने की according बात कर रहा है तो क्या आना चाहिए in order to ठीक है next 92 what is the function of the kidney in the body so what हो गया है यह डबली एच वर्ड इस helping अपको आगे ले आए किस से पहले यह हो गया subject so interrogative sentence है बिल्कुल सही है कोई आर रह नही है कि what is the function of the kidney in the body body के अंदर kidney का क्या function जा next 93 Rohit did not came to the office Rohit office नहीं आया because he got held up due to the heavy rains क्योंकि held up held up का हम held up या hold up जो हम बोले इसका मतलब होता है किसी चीज की वज़े से blockage हो जाना किसी चीज की रुकावट आ जाना जैसे कई बार हम देखते हैं कि रोड पे कोई accident हो जाता है तो accident हो जाने से पूरी रोड जो होती है वो ब्लॉक हो जाती है पूरा traffic jam हो जाता है तो उस condition के लिए यहां पर English में हम क्या phrase use करते है held hold-up ठीक है held तो इसकी past form हो जाएगी clear hold-up ध्यान रखेंगे चीज clear जैसे किसी accident ने पूरे traffic को रोक लिया तो यहां पर ही बोल रहा है कि heavy बहुत ज्यादा बारिश हो जाने से heavy range की वज़े से वो क्या हो गया वहां रुक गया डिले हो गया अपने काम में नहीं आ पाया क्यों office नहीं आ पाया ठीक है तो यहां पर देखो did not came came को replace करना पड़ेगा कम से क्यों क्योंकि do does और did इन तीनों के बाद में verb की कौन सी form आती है first form do does did के बाद में कौन सी form use करेंगे verb first clear hold up मैंने आपको बताई दिया है next 95 94 despite incessant rails she is the only one who plan to attend the meeting at the ministry despite के बाउजूद भी incessant मतलब बिना रुके लगातार not stopping never stopping जो कभी नहीं रुके बहुत लगातार तेज बारिश जैसे incessant rains हो सकता है incessant noise हो सकता है incessant meetings हो सकती है ठीक है यह इसके collocation रहते हैं never stopping जो कभी रुकने वाला नहीं है constant है constant वो क्या हो जाएगा incessant in माने not cess माने stop जो नहीं रुके लगातार चले clear तो बहुत तेज बारिश हो रही थी उन बारिश की वज़े से भी वो ही एक अकेली थी she is the only one वो एक अकेली बंदी थी जो plan कर रही थी कि वो meeting attend करेगी ministry में at the ministry यहाँ देखो plan आया है plan के पहले है who who क्या है relative pronoun जो किसके लिए आता है person के लिए उससे पहले आया one तो plan के यहाँ किसको replace कर देंगे plan को plan से किसके according one के according क्योंकि हू के बाद में जो verb आयेगी वो कौन decide करता है हू के पहले वाला subject हू के पहले subject one है तो इसके according one के according verb क्या हो जाएगी plans next 95 everybody is waiting to see whether the new leadership has effect some changes soon in the party everybody is waiting to see whether the new leadership has यहाँ effect को change करेंगे हम affected से has के बाद में verb की third form आती है in a nutshell अगर brief में बोला जाए तो affect क्या है student verb है और effect क्या है student noun है ठीक है effect को बहुती rare case में as a verb use किया जाता है तब ये two को follow करता है two plus verb first make something happen का case रहता है बट ये बहुती rare कभी use करेंगे generally जो आपको याद रखना है वो ऐसे रखना है कि effect को हम as a verb use करेंगे और effect को as a noun use करेंगे यहाँ पर has के बाद में verb की third form आनी चाहिए तो वो क्या हो जाएगी affected clear next 96 I am going to a holiday to punch money tomorrow ठीक है यहाँ पर बोल रहा है कि मैं एक holiday पे जा रहा हूँ I am going for क्या हैगा I am going for a holiday to punch money tomorrow next 97 the social media department is headless at the moment social media department जो इसे मैं headless है और इसको ध्यान रखेंगे आप wine ठीक है अगर something है ठीक है wine for something होता है ठीक है यानि जो post है इसके लिए हमने क्या ले लिया और अगर कोई person हो किसी के साथ में आप compete कर रहे हो यह competition कर रहे हो तो वाइंग with somebody होता है वाइंग with somebody अच्छे से ध्यान रखेंगे वाइंग with somebody and wine for something इन दोनों चीज को अच्छे से note कर लेना star बना लेना आगे की class में आपको इसी concept पे एक और question मिलेगा जो आगे exam में आया हुआ है ठीक है तो वाइंग with somebody और वाइंग for something तो यहां something है post that's why हमें क्या लेना पड़ेगा 4 clear next 98 he switch on the TV to listening to the speech of the PM on the independence day अभी अभी हमने discuss किया था to listening नहीं होगा क्या होगा to listen to के बाद में क्या आएगी verb की first form next 99 he made her as the chairperson of the of their bank he sorry they made her they made her their subject made verb her object क्या बनाया उन्होंने chairperson तो यहां पर as जो है इसकी कोई requirement ही नहीं है इसको यहां हम use नहीं करेंगे simply क्या बोलेंगे क्या बनाया they made her they made her what they made her chairperson clear तो यहां पर as को आप हटा देंगे simply क्या आएगा directly chairperson next 100 they can't hardly believe that article 370 is no longer valid in Jammu and Kashmir they can't hardly believe अब देखो यह hardly खुद क्या है एक नेगेटीव एडवोब है मुश्किल से ना के बराबर के लिए हम क्या use करते हैं hardly और यहां can't भी दिया हुआ है जो क्या है खुदी एक negative negative meaning दे रहा है तो double negative यहां हो गया है इसको हमें हटाना पड़ेगा simply क्या बुलेंगे they can hardly believe मतलब जब किसी चीज को करना बहुत मुश्किल होता है बहुत difficult होता है उसके लिए हम can hardly लेते हैं जैसे they can hardly believe that 370 is no longer valid in Jammu and Kashmir वहां पर 370 जो valid नहीं है article 370 वो उनके लिए बिलीव करना बहुत ही उश्किल है तो can't को हटा देंगे not को और simply क्या आएगा can can hardly believe clear है students next next 101 over the years the writer Amish has evolved to what millions of youngsters aspires to be today and intellectual बोलना क्या चारा है कि Amish जो है उसने जैसे खुद को evolve किया है जितना to what millions of youngsters जो millions of youngsters जो है वो aspire यहां पर देखो aspire को replace करना पड़ेगा aspire से aspire मतलब महत महत्वक आंक्षा रखना ठीक है जैसा बनने की कोशिश करने के लिए यहां पर millions of youngsters subject क्या है millions of subject क्या है millions of youngsters और कैसा subject है plural कैसा subject है plural तो इसी क्या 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 पर यहां पर वर्ब भी क्या आएगी student plural तो aspire नहीं आएगा क्या आएगा aspire तियर 102 एच फिल्म विल बी चेक्क्ट बाइए गवर्मेंट अपॉइंट्टेट सेंसर बोर्ड अलों पॉब्लिक exhibition इच फिल्म चेक्ट करी विल बी चेक्ट पैसिव बन रहा है बाइए गोवर्मेंट अपॉइंट करती है सेंसर बोर्ड और उसके साथ में तो साथ में साथ में की बात हो रही है तो क्या आएगा अलोंग विद्ट क्या आएगा अलोंग विद्ट ये अलोंग विद्ट हम यहाँ पर सेंसर के contextual meaning के according ले रहे हैं बहुत सारे एरर्स हमें sentence के meaning को देखके करने पड़ती है जब उसका clear meaning वहां नहीं निकलता है उसके according हमें एरर को इसमें इंप्रूब करना होता है कि यह एरर है इसको इस तरह से लिखा जायाएगा next 103 it is we said that in 2019 the Indian stock market will fall drastically and we can expect that fall very soon यह क्या बोल रहा है ऐसा कहा गया है क्या कि 2019 में stock market बहुत ही drastically गिरा था fall हुआ था ठीक है यहाँ पर देखो it is be said यह कोई structure है क्या नहीं है simply क्या होगा it is said it is be said यह कोई structure नहीं बन रही simply क्या बनेगी it is said clear है is plus work third 104 two American cities witnessed shooting and resulting in mass fatalities over the weekend यह case बनता है students parallel construction का इसका parallel construction two American cities ठीक है subject यहाँ witnessed shooting and से यह पार्ट जूड़ रहा है यह पहले कौन सा witness shooting वाला और यह बाद वाला तो यहाँ पर यह जो पार जूड़ रहा है यहाँ क्या है witness so इसी witness के according यहाँ resulting की जगे क्या आएगा resulted क्या आएगा यहाँ witness shooting and resulted in mass parallel clear next 105 instead of helping her mother at the kitchen रेखा वोस ओन हर mobile talking to her friend अपनी मदर को kitchen में help करने की बजाए रेखा कौन पर बात कर रही थी अपनी so instead of helping her mother in the kitchen क्या आएगा in the kitchen add the kitchen नहीं आएगा क्या लेंगे in the kitchen next 106 please go out and check if it is yet ready please बाहर जाओ और चेक करो क्या अभी भी बारिश हो रही है क्या अभी भी बारिश हो रही है इसके लिए हमें लेना पड़ेगा yet की जगे आएगा still yet को generally negative sentences में negative sentences में not yet इस तरह से हम इसको use करते है positive sentences में इसको जट को कमी हम यूज करते हैं sentence का meaning भी क्या है कि क्या अभी तक बारिश हो रही है ठीक है तो क्या भी भी बारिश हो रही है तो क्या आएगा Is it still raining? Next 107 It was a really bad movie ये बहुत ही बिकार movie थी bad movie थी A worst movie I have ever seen in my life जितनी भी मैंने अपनी life में movies देखी है उन में से सबसे बेकार movie यही थी तो जितनी भी चीजे होती है उन में से जब हम एक चीज को चूज करते हैं एक चीज को बताते हैं तो हम लेते हैं कुनसी degree? Superlative जितनी है उन सारी में से जब हम एक को specify करके बोलते हैं तो क्या आती है? Superlative वर्स कुनसी है? Comparative तो क्या बोलेंगे? The worst The क्यों लेंगे? क्यों? क्योंकि superlative degree के साथ हम क्या यूज करते हैं? Superlative degree के साथ हम यूज करते हैं The तो यह sentence क्या बनेगा? It was a really bad movie The worst movie I have ever seen in my life Clear? Next 108 Found in many parts of India The frangipini tree is a small low branching tree which is special use for several medicine purposes इसमे क्या आरर समझ में आरर सुदेंट इसमे आरर देखो यहाँ पर special को हमें replace करना पड़ेगा specially से क्योंकि special है adjective और हमें यहाँ चाहिए advo ठीक है? यहाँ पर हमें इस verb को which is specially used ठीक है? इस verb को modify करने के लिए हमें adjective के नहीं किसकी requirement है? Advo particularly specially का मतलब क्या है? particularly तो special को replace किस्ते कर देंगे? specially से clear? next 109 A recent government highlight that the shortage shortage of teacher in higher education institution is greater than that in countries like China, Brazil, Sweden and Russia अभी जो recent की government की जो report है वो यह बताती है कि जो teachers की shortage है educational institution में वो ज्यादा है in higher educational institutions is greater than the countries किसे China, Brazil, Sweden and Russia यहाँ पर देखो यहाँ error की बात करें ठीक है? error की बात करें तो यह क्या है? recent government report यह क्या है? पूरा का पूरा subject क्या है? subject इसके बाद में क्या आनी चाहिए? verb तो a recent government report कैसा subject है student? singular कैसा है? singular तो आगे जो verb आनी चाहिए वो भी क्या होनी चाहिए? singular तो highlight को किस से replace करेंगे? highlights singular क्या according क्या आएगा? yes तो highlight को मैंने replace किस से कर दिया? highlights से क्योंकि subject जो है recent government report की क्या है? singular subject है तो दो वर्ब जो आएगी वो भी क्या रहेगी? singular next 110 their house aren't very big but their garden is उसका घर बड़ा नहीं है लेकिन उसका गार्डन है their house aren't अब देखो house क्या है student? singular है तो आगे वर्ब भी कैसी आएगी? singular तो आर को किस से replace करेंगे? is से isn't their house isn't very big but their garden is next 111 111 is she go to visit her parents in the evening? अब इस सेंटेंस में क्या आरा देखो? यह सेंटेंस तो सही नहीं है इसके बाद में वर्ब फॉस्ट इस और वर्ब फॉस्ट तो एक साथ नहीं आ सकते हैं यह तो कोई भी construction ही नहीं होता है इस सेंटेंस को दो तरीके से सही कर सकते हैं यहां तो हम करेंगे इसके यहां पर does does she go to visit her parents in the evening? simply बोल रहा है कि क्या वो अपने parents को evening में विजिट करने जाती है यह सेंटेंस किसमें बन जाएगा? present simple में present simple में ऐसे sentence आते हैं पहले भी होते थे आज भी हो रहे और आगे भी होंगे regular repeated actions जो है natural day to day happenings जो है वो किसमें आती है? simple present में आती है यह हम इसको एक तरीका और है इसको बना सकते हैं is she going to visit is she going to visit यह बनेगा students present continuous अगर grammatically देखें तो बोथ हार correct grammatically दोनों सही है दोनों में कोई दिक्कत नहीं आएगी grammatically ठीक है? यह भी सही है और यह भी सही है दोनों सही है ठीक है? but meaning change हो जाएगा is she going? मतलब यह पूछ रहा है आज कि क्या वो अपने parents को visit करने जा रही है ठीक है? in the evening clear? जो error है वो इसी पार्ट में रहेगा दी पार्ट में यह जो पार्ट है next 112 Our most memorable meeting with Spielberg happened while we were at the Berlin Film Festival in 1977 when the film Shatranj Ke Khiladi were being screened as India's official entry ठीक है? यहाँ पर देखो student यह meeting बता रहा है Spielberg के साथ while we were यहाँ तक भी कोई दिक्कत नहीं at the Berlin Film Festival in 1977 1977 यहाँ तक भी कोई दिक्कत नहीं where the film? फिल्म कौन सी? Shatranj Ke Khiladi अब देखो यहाँ पर film कैसी है? Shatranj Ke Khiladi एक film है याने कि कैसा है? singular subject है were being screened यहाँ पर were आ गया यह दिक्कत करेगा यहाँ वर नहीं आएगा क्या आएगा? क्योंकि इसकी बात हो रही है फिल्म की बात हो रही है फिल्म एक है सतranj Ke Khiladi की बात हो रही है तो was आएगा was plus being plus verb third यह कौन सी construction होती है student? यह construction है past continuous की passive structure past continuous की active structure क्या होती है was verb plus verb ing form past continuous की passive structure क्या हो जाएगी was verb being plus verb third form ठीक है? तो यह वाली जो structure है इसमें दिक्कत यह है कि वर ले लिया है जबकि subject क्या है? singular है singular है तो verb क्या आने चाहिए? was ठीक है? next 113 doctors say that eating red meat is one of a leading sorry lead cause of heart disease अब यहाँ पर देखो lead cause नहीं आएगा क्या आएगा? leading causes one of the leading causes a नहीं आएगा the causes क्योंकि one of के बाद में plural noun आता है और leading जो हमेशा noun के पहले आता है यह बताने के लिए कि most important most जो चीज है कि जो causes है उन में से most important one of the leading causes ठीक है? leading लेंगे lead नहीं आएगा causes आएगा one of the की वज़े से doctor यह बोल रहे है कि लाल red meat खाना one of the leading cause है किसका heart disease का ठीक है? next one one four since a meeting drew to a close I realized that people were not listening to me क्योंकि यह meeting खतम होने आई drew to a close ठीक है? इसका मतलब होता है to come to an end ठीक है? कोई चीज खतम होने प्याना clear? since यहाँ पर क्या meaning there है because का क्योंकि ठीक है? since meeting खतम होने प्याई तब मैं realize किया कि कोई भी मुझे कोई भी मुझे सुन नहीं रहा था अब यहाँ पर देखो students since a meeting a meeting का मतलब क्या हो गया? a meeting का मतलब हुआ कोई भी indefinite meeting ठीक है? जब की वो fixed meeting की अपने meeting की बात कर रही है जिसमें वो बोल रही थी तो यहाँ पर क्या use करेंगे? the a की जगे क्या आएगा? the since the meeting drew to a close I realized that people were not really listening to you ठीक है? next 115 rescue officials was unable to find any survivors in the California boat tragedy rescue officials यह देखो student यह जो पार्ट है rescue official यह क्या है? subject rescue officials rescue workers rescue boards ठीक है? rescue helicopters यह collocations होते हैं कि subject है और कैसा subject है? plural simply यह subject verb agreement का question है simple question है किसका? subject verb agreement का क्या? कि rescue official क्या है? plural subject है तो we have to use plural verb here words की जगे क्या आएगा? your students words की जगे आएगा? according to rescue official clear? next 116 please don't disturb to me as I am reading a book please मुझे disturb मत करना क्योंकि मैं बुक पड़ रहा हूँ यहां error है please don't do, does, did अभी अभी मैंने आपको बताया इसी क्लास में do, does और did के साथ में did के बाद में हमेशा वर्प की first form आएगी तो disturbs को replace करना पड़ेगा disturb से और disturb के बाद में यहां to नहीं आएगा सीधा object आएगा please don't disturb me ठीक है ना disturb to me नहीं होगा simply क्या होगा disturb me और do, does, did ध्यान रखना है हमेशा important है कितने questions तो हम करी चुके हैं do, does, did के साथ में work first time next 117 Anya's class teacher and her friends congratulates her warmly when she won the inter-school debate and brought the trophy to the school जब वो जीत कर आई inter-school debate और एक trophy लेकर आई तब वहाँ पर जो उसके friends और जो class teacher था उसने उसको congratulate किया तो यह जो part है यह किसमें चल रहा है student यह part यहां से लेकर यहां तक चल रहा है किसमें past नहीं वो debate जीत कर आई वो trophy लेकर आई तो जब वो trophy लेकर आई जीत कर आई तो सबने उसको congratulate किया तो यह वाला part भी किसमें आना चाहिए past में आना चाहिए तो congratulate को हम replace किस से कर देंगे congratulated क्या हो जाएगा यह congratulated ठीक है next 118 some of us हम में से कुछ are plan to go for a movie tonight आज रात को movie जाने की planning कर रहे है ठीक है कर रहे है तो क्या होगा are planning are planning to go for a movie tonight ठीक है are plan तो कोई structure ही नहीं होती बहुत बार आपको error के रूप में is am are plus verb first दे देता है बच्चे ध्यान नहीं दे पाते है तो बच्चों यह कोई structure ही नहीं है ऐसा कोई sentence नहीं बनेगा क्या तो is am are अकेला आएगा यह वर्फ फस्ट आएगी यह फिर is am are plus verb third आएगी यह चीज ध्यान रखना आप next 119 the novel embers has a captivating captivating मतलग enchanting बहुत ध्याना कर्षित करने वाली अच्छी शान्दा float and begins with the senior army officer preparing to receive a rear visitor a man who was once his closer friend आपको शायद आर समझ में आ गया होगा closer friend नहीं होता क्या होता है students close friend close friend हो सकता है good friend हो सकता है family friend हो सकता है lifelong friend हो सकता है a friend of a friend हो सकता है क्या नहीं हो सकता closer friend नहीं हो सकता clear यह collocation आप ध्यान रख लेंगे good friend हो गया, ठीक है, family friend हो गया, lifelong friend हो गया, friend of a friend हो गया, ठीक है, ये कुछ collocation होते है जिनको ध्यान रखना है, ठीक है, next 120, it is estimated that most of the addict are hoping 85% in goat's own country, Kerala are below 25 years of age, ठीक है, अब इस पार्ट को अगर आप हटा दे, ये वाला पार्ट, यहाँ Kerala तक, तो ये जो वर्व आई है, are below 25 years of age, इसका subject क्या है, क्या है इसका subject, इसका subject student, most of the addict, तो are के according, जो subject होना चाहिए, वो कैसा होना चाहिए, plural, कैसा होना चाहिए, plural, ठीक है, most of the addict नहीं होगा, क्या होगा, addicts, शराब, नशाग, जो भी drugs का नशा करने वाले होते हैं, उन person के लिए, क्या words यूज किया जाता है, addict, किसके लिए यूज किया जाता है, person के लिए भी यूज किया जाता है, वर्ब भी है, और person के लिए भी यूज करते हैं, और वो ज्यादा है, एक से ज्यादा है, तो क्या हो जाएंगे, addicts, तो most of the addicts are below 25 years old यहां से आपको clear हो जाएगे ठीक है कई बार किसी sentence की construction को वो कौन सा subject किस work के लिए हमें कुछ पार्ट को हटा करके और फिर समझना पड़ता है इसलिए मैंने आपको समझाया है इस पार्ट को आप हटा करके समझेंगे तो बिल्कुल clear हो जाएगा कि most of the addicts are below 25 years of age ठीक है और पूरा पड़ेंगे कि यह estimate किया गया कि ज्यादा तर जो addicts है पिंग 85% कहा इन गोड्स ओन कंट्री क्या है 25 साल से कम एज के है और below 25 years of age ठीक है clear है यहां आर क्यों आया क्योंकि addicts की बात हो रही है addict singular है और addicts क्या है plural है तो हमें verb subject को plural बनाना पड़ेगा औ यहां plural verb यूज किया है here next question number 121 पर आते है 17 में सेजियल जो में 17 हुआ था इसमें अच्छे questions पूछे गये थी बच्चों को लगा था कि हाँ थोड़े tough questions आज हम देख लेते हैं start करते है many firms fail because when they begin exporting they have not researched the target markets और have not planned enough अब यह question जो है student यह question है आपका parallel construction का parallel construction क्या होता है किसी भी sentence में देखो मैंने इसकी pdf भी दी हुई है और यहां पर जंबल या close test की आपके पास में book है तो वहां पर भी मैंने इसको बता रखा है parallel construction क्या है कि किसी भी sentence में जब दो या दो से ज्यादा equally important idea को discuss किया जाता है तो उनका formation same होना चाहिए अब parallel construction पे base कितने तरह क्यारण हो सकती है tenses पे base हो सकती है infinitive gerunds पे base हो सकती है functional words पे हो सकती है conjunction है degree of comparison है बहुत बहुत important है parallel construction generally student को अपने syllabus के बारे में parts of speech है tense है यह सब पता होता है लेकिन parallel construction नहीं पता होता है जबकि exam में parallel construction से बहुत सारे question आते हैं अभी अपन इसमें CGL मेंस में 17 में देखेंगे कितने सारे question parallel construction से stall हो रहे है ठीक है जैसे देखो यहां पर हम यहां हम देखें यह देखो यहां देखो यह कैसे किस तरह से question आते हैं यहां James wrote edited and was reading out the news item for CNN अब यहां यह wrote verb है यह past में है edited past में है लेकिन आगे end के बाद में जो verb आई है यह किस में आई है past continuous में आई है यह दोनों किस में आ रखी है यह दोनों past simple में आई हुई है है ना तो parallel construction क्या बोलता है कि जब हम end से इन तीनों verbs को जोड रहे हैं तो तीनों का formation same होना चाहिए याने wrote edited आया है तो आगे भी क्या आना चाहिए red आना चाहिए तो यह गलत हो गया यह sentence right right क्या होगा James wrote edited and read out of the news item for CNN clear है या अब अगर हम इसमें वुड से हमने इसको बनाया तो वुड right would common आ गया write, edit and read clear तो parallel construction बहुत ज्यादा important है और parallel construction की मैंने पुरी checklist भी दे हुई है यह आपको जंबल की बुक में मिल जाएगी जंबल की बुक में यह checklist आपको मिल जाएगी इसमें मैंने right और wrong दोनों बताएंगे किस तरह से बच्चा exam में गलती करता है वो सारा मैंने यहां समझा रख है ठीक है अब question पर आते है have के बाद में क्या आती है work की third form आती है right तो have not planned है तो उपर क्या है have not researched जो गलत है क्या आएगा have not researched clear तो have not researched और have not planned this is the case of parallel construction it's very important ठीक है आप बहुत important है आपको मैं इसकी PDF जो है वो आपको neon classes की पर neon classes की app पर आपको free study material में इसकी PDF मिल जाएगी जंबल की book है आपके पास close test की book है तो वहां पर भी यह मैंने दे रखा है और आप सभी को जरूर पढ़ना चाहिए आज की class में इसमें हम देखेंगे कि 2017 में कितने सारे question parallel construction से solve हो रहे है ठीक है next question number 122 part of what a man learns will measurable as specific knowledge and skills while another part involves changes part of what a man learns जो आदमी सीखता है will measurable अब देखो यहाँ पर एक चीज़ आपको देखनी थी will will जो है जो भी models होते है will shall would should इनको हम कभी भी अकेला यूज नहीं कर सकते किसी भी sentence में clear या तो यह will के साथ में अगर helping verb alone का sentence है तो be आएगा या will के साथ में क्या आएगी आगे वर्ब की first form आएगी clear simply will नहीं आ सकता किसी भी sentence में तो यह गलत हो गया यहां पर will नहीं आएगा ठीक है क्योंकि measurable क्या है measurable is an adjective measurable क्या है adjective आगे वाला sentence जो है वो किस में आ रहा है present किस में आया है present simple में आया है तो उसी के parallel अगर हम देखे तो यह sentence भी आना चाहिए present में यहां error है किस part में a part में will को हटाएंगे और लगाएंगे is is measurable clear जो आप जो part of what a man learns जो आदमी सीखता है उसको measure किया जा सकता है as specific knowledge and skills clear is measurable आपका यह sentence बना present simple helping verb alone present simple helping verb alone helping verb alone में क्या होता है is am are simply क्या आएगा is am are clear students helping verb alone क्या होता है active क्या है passive क्या है यह सब मैंने अपने app पे जो classes लिया है जहाँ tenses पढ़ा है वहाँ बहुत detail से पढ़ा है clear यहां आपको यह समझना है कि will अकेला आ नहीं सकता sentence जो है वो present में चल रहा है और present में क्या बनेगा is measurable clear next question number 123 he explained that उसने explain किया that the pillars of tribalism that human relies rely on for security would always counter any significant culture or social change क्या error है इसमें आप बताएं देखें एक्जाम में जो spotting error जो भी error का part होता है उन parts में जो आपका parts of speech है parts of speech की एक word है ठीक है word का parts of speech क्या है यह change है इसका parts of speech क्या है social का parts of speech क्या है इस तरह की questions भी आते हैं जो parts of speech भी based होते हैं जैसे देखो इसमें error की बात करते हैं तो यहां पर आप देखो change क्या है student noun change is a noun social क्या है social is an adjective पैलल construction से देखो any significant यह culture और social तो और से जुड़े होए दो दो words है culture और social culture का parts of speech noun है और social का parts of speech adjective है तो यह sentence grammatically सही नहीं है हमें दोनों का parts of speech same करना पड़ेगा तो क्या होगा cultural and social sorry cultural और social clear यह change noun है दोनों को qualify कर देगे cultural change और social change clear है students next 124 there is a barrier among the egghead and the hoi polloi and it would be lazy idealism to ignore it there is a barrier barrier है किसके बीच में egghead, egghead किसके लिए आता है जो intellectual है और hoi polloi जो एक साधारन इंसान है ठीक है यहाँ पर error देखो, error आपको घान से देखा आपने तो आपको दिखाई देगी यह पार्ड में among क्योंकि दो की दो लोगों की बात हो रही है किस-किस की egghead की और hoi polloi की clear तो इन दो के बीच में जब बात होती है तो हम among use नहीं करते दो के लिए क्या आता है students between दो के लिए always क्या यूज होता है between बिट्वीन और among का concept भी बहुत बहुत important है यहां से भी exam में बहुत वार questions आते हैं इस questions को इन questions के doubts को clear करने के लिए मैंने इसकी भी एक PDF पूरी complete बना रखी है अगर आप यह PDF पढ़ लेते हैं तो इसमें एक भी question ऐसा नहीं होगा जो आप exam में नहीं कर पाए यह PDF भी आपको हमारे neon classes के neon classes के app पे मिल जाएगी free study material जो बाहर अवैलेबल है वहां आपको ए PDF मिल जाएगी बिलकुल basic से advance तक पूरा बताया है मैंने पूरा complete कि जैसे between है वो preposition भी है adverb है जबकि among जो है वो सिरफ क्या है preposition है क्या between के uses है ठीक है क्या among के uses है वो पूरे बताया है clear next question no. 125 credit when used responsibly can achieve a great number of positive things in our lives such as financing and paying off our dream hybrid or college tuition fees sentence यह बोलना चाहता है कि credit को जब responsibly use किया जाए तो हम बहुत सारी positive चीज़े अचीव कर सकते है जैसे कि financing और paying off को pronounce करेंगे हम ओ और ओ डबल एफ को pronounce करते है ओ हमारे dream hybrid जो हमारे dream है वो और हमारी tuition fees तो यहाँ पर error है student paying के बाद में यहाँ ओ की जगे आएगा ओ प्रेज है paying off क्या है paying off paying off का मतलब होता है एक मतलब होता है कि successful होना to be successful और दूसरा meaning है to pay your dues अपने dues को pay कर देना clear तो college की tuition fees भी भनने पड़ेगी और यहाँ पर जो सपनों को सच करने की भी बात हो रही है ठीक है तो यहाँ जो phrase use होगा वो क्या होगा paying off को double f ध्यान रखेंगे no down कर लेंगे कोपी में next question number 126 as with people some monkeys are lazy like those who sleep all day in the zoo and some were industrious जैसे लोगों के साथ है वैसे ही कुछ monkey भी क्या है lazy होते हैं जो क्या करते हैं वो पूरा दिन जू में क्या करते हैं सोय रहते हैं और कुछ क्या होते हैं इंडस्ट्रियस होते हैं इंडस्ट्रियस मतलब महनती diligent hard working तो कुछ क्या होते हैं इंडस्ट्रियस होते हैं जो इंडस्ट्री याद आप कर सकते हो इसमें नीमानिक्स से अगर आप याद करना चाहो तो इसको इंडस्ट्रियस को याद कर सकते हो इंडस्ट्री से इन्डस्ट्री में काम करने वाले क्या होते हैं laborious होते हैं hard working होते हैं ठीक है अब पूरे sentence को देखो पूरा sentence में यह जो tense चल रहा है यहाँ पर यह कुन सा है present है ठीक है यहाँ पर सारा tense किसमें चल रहा है present में यहाँ पर वर नहीं आएगा again क्या आएगा आ रहा है गा क्योंक है student present है ठीक है तो यहाँ पर past हम use नहीं करेंगे simply क्या use करेंगे present here next question number 127 the postman traveled by the cycle postman जो है वो travel करता था किससे साइकिल से ओफन वाड़िंग थू स्पैम्प्स और पास्ट थू जंगल इन और तू रीश द विलिज अब देखो student इससे question को आपको बहुत ध्यान से देखना है जो मैंने ने parallel construction की अभी-भी बात की थी आपको बताया था कि इस पेपर में भी बहुत सारे question पैलल construction से आएंगे विल्कुल वही exact जो चीज़ आपको समझाई थी वही उसी पर बेज ये question है थोड़ा सा ध्यान देंगे तो आपको answer समझ में आ जाएगा थोड़ा सा देखो जो पोस्टमें ट्रैवल कर रहा है wedding through swamps wedding through swamps और और क्या है यहाँ पर इन दोनों पाट को जोड़ रहा है wedding through swamps और past through jungle तो आपको पढ़ने में भी अटपटा लग रहा होगा wedding through swamps और past through jungle क्या लग रहा है अटपटा क्या लग रहा है जल्दी से समझेंगे इस चीज को क्या है past की जगे क्या आएगा passing अप पढ़ो अटपटा नहीं लगेगा बिल्कुल भी awkward नहीं लगेगा wedding through swamps और passing through jungle this is the case of parallel construction कितना important है यह और इस तरह से कितने questions exam में आपको मिलेंगे और कोई आपको यह नहीं बताएगा कि यह आपके syllabus का part है क्योंकि syllabus में कहीं भी नहीं लिखा होगा कि parallel construction आएगा लेकिन exam में इस पर बेस question आते है तो आपको सीखना है clear next question number 128 no matter what Ashoka did in his earlier years in the ending he proved to be uncommonly virtuous and wise यह कोई matter नहीं करता कि Ashoka ने अपने earlier years में पहले क्या किया last में वो बहुत ही uncommonly जो विल्गुल common नहीं है इतना बुद्धिमान प्रूब हुआ ठीक है he proved to be uncommonly virtuous and wise clear है अब देखो यहाँ क्या error है क्या error लग रही है आपको यहाँ error है students prepositional phrase की prepositional phrase की error है वो क्या है जब हम last की बात करते हैं finally जो last हम बोल रहे हैं तो उसके लिए हम use करते हैं in the end क्या use करते हैं in the end in the ending नहीं होगा क्या होगा in the end clear या हम लेते हैं add the end add the end जब हम लेते हैं तो इसके बाद में ओफ prepositions यूज करते हैं ओफ add the end ओफ लेकिन in the end के बाद में ओफ नहीं आता है क्लियर हुआ तो एंडिंग हम नहीं लेंगे क्या लेंगे इंदा एंड क्लियर नेक्स्ट 129 बहुत ही अच्छा question है students ने यह question जादा तर्व students ने खलंकी यह बता दिया होगा कि a part में आ रहर है वो तो सही था बट उनके पीछे जो उनका reasons थे जो उनका conceptual understanding थी इवन फेकल्टी इस ने भी बहुत जगे इसको गलत बताया है बहुत अच्छा question है थोड़ी सी depth इसमें understanding की जरुत है depth knowledge की जरुत है अब देखो आप आप इसको generally subject verb का देखके कि generally सभी लोगों ने इसको किया और ठीक है पार्ट सही बता दिया कि a में आरर है या भी में आरर है वो ठीक है बट जो logic था जो concept था वो सही ने था अगर आपको concept सही नहीं होगा तो हो सकता है कि यहां पर तो वो चीज़ apply हो गई लेकिन आगे वो चीज़ problem create करेगी अगर आप conceptually strong नहीं हुए तो सबसे पहली चीज़ है कि आपको conceptually strong होना है ठीक है यहां देखो modern medicines have यहां सही आंसर आएगा modern medicines नहीं होता modern medicine होता है पहली चीज़ modern medicine conventional medicine orthodox medicine clear तो यहां पर वैसे ही जैसे वो collocation है orthodox medicine conventional medicine राइट वैसे ही modern medicine भी a collocation है यहां modern medicine जो modern medicine एक uncountable noun होता है जिसका meaning medicine नहीं है यह क्या एक study है study of the disease उनका जो development किस तरह से disease की जो study करते हैं जो study करते हैं injuries की disease की उसको हम क्या बोल रहे है modern medicine तो यहां हम medicine के field की उसकी study की बात कर रहे हैं तो यह जो modern medicine है यह uncountable noun है इसको plural नहीं बनाया जा सकता इसको plural नहीं बनाया जा सकता तो यहां हमें medicines को क्या करना पड़ेगा medicine disease तो इसके आगे जो verb यूज हुई है that is बिलकुल सही है ठीक है बिलकुल appropriate है that is very appropriate ज्यादा तर students ने या लोगों ने जो इसमें गलती की उन्होंने यह तो बता दिया यह पार्ट में error है but वो यह बोले कि modern medicine है तो आगे have आएगा तो यह बिलकुल गलत है बिलकुल सरासर गलत है 100% गलत है clear modern medicine एक study है यहाँ पर uncountable noun है और यह uncountable noun singular होता है इसका plural नहीं बनाया जा सकता singular है तो verb भी क्या use होगी singular clear next question number 130 if life existed on mars it is most likely to be in the form of bacteria buried deep in the planets permafrost और lycans अगर mars पे life exist करती है तो वो किस form में होगी bacteria जो की buried है deep इसमे planets permafrost और lycans इस question में भी same वही बात ही है इस question में भी maximum लोगों का concept गलत हुआ maximum ठीक है आप आप बताओ आपको क्या answer समझ में आ रहा है इसका पिर मैं बताते हुँ देखो यहां पर student existed की जगे आएगा exists ठीक है ठीक है this is the case of zero condition कौन सा case है zero condition zero condition क्या होता है ठीक है मैं हमने open condition सुना था improbable सुना था unfulfilled सुना था imaginary सुना था यह zero क्या है zero condition ऐसा होता है student जैसे देखो किसी बी conditional sentence में आप सभी जानते हैं किसी बी conditional sentence के दो quarters होते हैं एक पर कुन सा होता है conditional part और दूसरा होता है main part कशिक है ठीक है conditional part कॉन सा होता है जिसमें conditional word है achieve अंटिल है unless a provided that है और जो बचा हूए है that is main part ठीक है जीरो कंडिशन में क्या होता है कि कंडिशनल पार्ट भी प्रेजन्ट सिंपल में आता है और में पार्ट भी प्रेजन्ट सिंपल में आता है याने कि दोनों पार्ट ठीक है कंडिशनल पार्ट और में पार्ट दोनों के दोनों पार्ट जो है Zero condition में दोनो के दोनो पाड present simple में रहते हैं, clear? Just say for example, if you freeze, if you freeze water, it becomes a solid, ठीक है? अगर तुम water को freeze करोगे, water को freeze करोगे, तो वो क्या हो जाएगा? तो यह जो एक sentence होता है, zero condition का, इस case में यह दोनों चीज़े बिल्कुल अगर ऐसा होगा, तो ऐसा होगा ही होगा, उसको change नहीं किया जा सकता, अगर ऐसा होगा, अगर तुम water को freeze करोगे, तो वो solid में change होगा ही होगा, ऐसे condition को बोलते हैं, हम zero condition, generally zero condition जो है, वो universal truth, जो permanent truth होते ह है, scientific facts होते हैं, उन cases में zero condition यूज की जाती है, तो वैसे ही यह sentence भी scientific fact बता रहा है, कि अगर मार्स पे life exist करेगी, तो वो कैसी होगी, clear, तो अगर यह sentence क्या है, zero condition का sentence है, that's why हमें यहाँ पर existed नहीं, क्या लेना पड़ेगा, exists, clear as students, समझ में आया, कि zero condition में both part should be in present simple, और कैसा sentence होना चाहिए, scientific fact हो सकता है, universal truth हो सकता है, अगर यह condition हुई, अगर एक condition हुई, तो दूसरी condition होगी ही होगी, ठीक है, अगर ऐसा हुआ, तो यह ऐसा होगा, इसको हम बोलते है, zero condition, और इस sentence में भी वही apply हो रहा है, existed की जगे, exists आ जाएगा, ठीक है, अब यहाँ हु हुआ क्या कि error तो ज्यादा तो लोगों ने यह पार्ट में बताया, लेकिन उनकी conceptual understanding उतनी नहीं थी, आपको अपनी conceptual understanding को बहुत strong करना है, ताकि कैसा भी question आजाए, आपको यह नहीं लगे कि हाँ ठीक है, गैस लगया, तुक्का लगया नहीं, आप conceptually जितना strong रहोगी, उत नहीं confident feel करोगे, clear, next, question number 131, can India make it to a leadership position or will it be retained the fast train going slow image it always had, यहाँ पर भी again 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 a case of parallel construction, अभी अभी हमने parallel construction की बात की थी, उस पे बेज दो तिन question हम कर चुक है, यह और एक question आगया, यहाँ देखो, यहाँ बोल रहा है कि क्या India, can India make it to a leadership position, can India इसको बना सकती है leadership position, इंडिया subject है can, can plus verb first, ठीक है, और, और से जुड़ा हुआ sentence है, और से पहले वाला part, और से पहले वाला part, किस में है, active में, कैसा sentence है, active sentence, clear, तो और के बाद वाला part passive क्यों हो, बात तो इंडिया की हो रही है न, और will it be retained, retained नहीं आएगा, simply क्या करना पड़ेगा, will it retain, क्योंकि यह दोनों part, पहले वाला part किस में है, active में है, तो यह part को भी हमें किस में करना पड़ेगा, active में क्योंकि subject क्या है, यहाँ पर इंडिया है, इंडिया ही बनाने की बात करना ओर यह, retain करने की keep, रखने की बात ओ रही है, तो दोनों केस में subject India है और दोनों ही केस में subject India doer है तो हमें क्या करना पड़ेगा दोनों ही केस में यहाँ पर active construction बनाना पड़ेगा तो B retain को replace करना पड़ेगा किसे? यहाँ पर देखो यहाँ पर देखो यहाँ पर देखो यहाँ द आया है आया है आर्टिकल राइट क्लास क्या है नाउन हमें चाहिए यहाँ पर adjective adjective की बात करें तो adjective वनेगा priestly related to the priest क्या होता है priestly अब आप कहीं न कहीं आपके माइंड में यह चीज़ आएगी कि मैं य य तो adjective नहीं होता बिल्कुल बच्चे य य अजक्तिव होता है बहुत सारे ऐसे वर्ड्स है फ्रेंडली है कावर्डली है जिनमे ly suffix आने के बाद भी वो क्या होते है adjective होते है उन्हीं वर्ड्स में एक वर्ड क्या है priestly जो ly suffix होने के बावजूद भी क्या है adjective है तो यहाँ noun को modify करने के लिए class को modify करने के लिए हमें adjective चाहिए और adjective क्या हो जाएगा priestly clear next question number 133 he said that he thought of politics right when he was studying intermediate and that he had no fear of politics उसने कहा कि उसने politics के बारे में कभी सोचना start कर दिया था जब वो intermediate की पढ़ाई कर रहा था और इसलिए and that he had no fear उसको politics के कोई fear नहीं है यहाँ पर क्या error है यहाँ error है student thought of of की जगे आपको ओव करना पड़ेगा thought of नहीं होता है thought of something होता है clear यह appropriate preposition का fix preposition का case है कि thought के बाद में आप ओफ लेंगे OFF नहीं लेंगे simply क्या लेंगे O और इसी वीडियो में इसी class में आगे आप देखेंगे question मिलेगा आपको जहाँ पर thought के बाद में O याने के question paper के अंदर ही इस question का hint छुपा हुआ था वो भी आप देखेंगे तो आपको समझ में आएगा देखो next question number 134 while provisions on equality and non-discrimination would promote equal opportunity in the process reservation at job should not be denied clear जब क्या प्रोविजन क्या है समानता के भेदबाव नहीं करने के और promote कर रहे है equal opportunity इस process में reservation erection जो है उसको deny नहीं किया जा सकता should not be denied उसको deny नहीं करना चाहिए यहाँ पर देखो यहाँ reservation के बाद में at preposition नहीं आएगा reservation in होता है तो यह अगें जो question हुआ आपका fixed preposition का case बन गया fixed preposition appropriate prepositions ठीक है reservation add नहीं लेता है reservation के ले क्या है अगा in reservation in jobs clear next 135 government has reportedly made its displeasure known government नहीं क्या क्या अपना displeasure बताया है particularly on the speed and still with which the जो particularly किस पे speed और spill जिस पे negotiation को complete किया गया ठीक है negotiation को complete किया गया उसके बाद में यानि यह वाला पार देखो यह किस में है present यह कौन से tense में है present perfect में ठीक है एक action पहले हो गया था उसके बाद में तो government अपना displeasure बताया action complete हो चुका यहां पर यह past में आएगा क्योंकि action complete होने पर ही तो government अपना displeasure show करेगी clear है ना तो यहां आर के जगे क्या लेना पड़ेगा हमें the negotiations were completed negotiation को complete किया गया उसके बाद में government ने ऐसा किया तो यह जो sentence है यह वाला जो sentence है that should be in past simple इसमें आएगा past simple में आएगा clear next question number 136 this will explains the decision taken to impose a blockade on the country in the midst of a crisis कितना पूरा पड़ने की जरूरत ही नहीं थी आपको पहले एपाट में यह तो देखते पता चलना चाहिए था यह तो इतना easy question है कि will किसी भी model के बाद में किसी भी model के बाद में always क्या आती है verb की first form आती है तो this के बाद में will आ गया फिर explains नहीं आ सकता simply क्या आना चाहिए था explain क्योंकि model के बाद always क्या आएगी verb की first form आएगी student यह बात अच्छे से गांठ बांद लेना ठीक है तो पूरा पढ़ना ही नहीं था हमें will explain से ही पता चल रहा था कि गलत है will explain हुआ next 137 he built the theater उसने theater बनाया as a tribute to his routings tribute मतलब सद्धांजली समर्पित करना to his routings and the thought of मिल गया thought of hint है ना इसी paper में ये एक उसी date का 17 काई पेपर है जहां पर वहां error दे रखी थी और यहां इसमें का hint छिपा हुआ it's outlasting him would surely have given him the greatest joy clear यहां क्या आरा है students rootings की जगे आएगा his roots roots मतलब क्यों भी family act ने cultural origin की बात करते है हम roots का मतलब क्या है origin जैसे root words clear की जो origin हुए words की उनके roots like so वैसे ही he built the theater as a tribute to his roots and the thought of it outlasting outlasting मतलब इसको continue आगे exist करते रहने के लिए but surely यह चीज हम उसे क्या देगी greatest joy clear तो यह rootings नहीं आएगा वो अपने origin की बात कर रहा है तो origin के लिए हम क्या use करेंगे roots clear और यह rootings जो है उसके बाद में क्या आता है generally ओक preposition आता है rootings मतलब जो चिलाते हैं किसी contestant या किसी टीम को उसका हौसला बढ़ाने के लिए वो चीज rootings होती है जबकि यहां वो अपने origin की बात कर रहा है ठीक है family origin की बात कर रहा है उसके सम्मान में उसकी समर्पित करते हुए उसने वो theater बनाया तो यहां rootings को replace कोन कर देगा roots next question number 138 as several studies shows over the years the annual data is useful in reviewing trends of extreme events यहां पर देखो क्या error समझ में आ रही है over the years over the years show करते है perfect tense को as several studies बहुत सारी studies ने यह show किया है over the years की जो annual data है वो useful होता है in reviewing trends of extreme events तो यहां shows की जगे आएगा have shown हमें यूज करना पड़ेगा कौन सा tense present present perfect क्या ठीक है next 139 the most effective measure to keep our roads safe is enforcement of rules with zero tolerance to any violet rule क्या error है बताओ error देखो error यहां पर any है ठीक है any क्या होता है determiner है pronoun है तो यहां आगे आना चाहिए noun और violet क्या है verb है तो यहां हमें noun लेना पड़ेगा क्या बनेगा any violation of rules ठीक है any violation clear है तो यहां क्या use करना पड़ेगा now next 140 service providers cannot stand in the way of a consumer's access to content it should have being provided without any hindrance ठीक है अब यहां देखो आप देखता ही समझ में आना चाहिए था should have being provided इस तरह की कोई भी structure नहीं होती है not possible यह इस तरह का formation possible ही नहीं है अगर हमें model simple का passive बनाना है अगर हमें model simple का passive बनाना है तो simply क्या करना होगा model plus be plus work third क्या करना पड़ेगा model plus be plus work third और model perfect होता तो model plus have plus been plus work third तो यहां पर simple model है model perfect नहीं है तो यहां पर हमें क्या करना पड़ेगा have being को हटा करके क्या लेना पड़ेगा be should be provided it should be provided clear service provider cannot stand in the way of a consumer's access to content it should be provided here next question question number 141 there is direct evidence that when learning occurs neurochemical communication between neurons is facilitate facilitated and less input is required अब इस question को आप देखते ही answer कर सकते थे कैसे देखो यहां first word दिया है there T-H-E-I-R there होता है student possessive possessive adjective क्या होता है possessive adjective pronoun की जो form है ठीक है personal pronoun में जैसे हम देखते है है third person तो third person में subjective form दे होता है plural में ठीक है और उसका objective बनता है them जब हम दे का position show करते हैं तब क्या आता है D-H-E-I-R there there जो है वो हम किसके लिए यूज करते हैं आगे आने वाले नाउन के लिए ठीक है clear है तो यहां पर नाउन तो ही नहीं देर हमेशा कब आएगा जब हमें आगे क्या चाहिए कोई नाउन जिसके साथ में हमें position show करना है ठीक है their rights उनके rights ठीक है तो position show होना चाहिए position यहां यहां एरर एस्टूडेंट एच याई आई आर की जगे आप करोगे टी एच ई आर इडियर क्या है वैसे तो है adverb of place ठीक है adverb of place है बट देर क्या होता है एक डम ही subject होता है याने sentence में वैसे subject का काम नहीं करता है बट sentence को start करता है यह subject नहीं होता कभी भी क्योंकि देर के according वर्ब नहीं आती कभी भी देखोगे आप sentences में देर के बाद में इस भी आ रहा है देर के बाद में आर भी आ रहा है यह depend करता है बाद वाले पार पर जैसे यहां इस आ रहा है तो इस के according आ रहा है direct evidence और यहां पर अगर plural कुछ होता प्लूरल वर्ड होता है तो आर आ जाता है यह देर जो है देर वैसे subject है नहीं सिर्फ दमी subject होता है वर्ब उसके according आती नहीं है sentence को start करता है there or here sentence start होते है clear adverb of place है तो t h e i r नहीं लेंगे क्या लेंगे t h e r e बहुत ही अच्छा और easy question था और ऐसा question आगे भी आएगा जिसमें t h e r e है और उसको आपको t h e i r करना है क्यों क्यों क्योंकि वहाँ पर position शो हो रहा है देखते है आप कर देते हैं क्या आए चेक कर लेते हैं हाँ आएगा भी question 142 you occasionally stop to admire the intellectual scenery or you sometime retress your steps to make sure you had seen everything ठीक है यह बोल रहा है कि कई बार आप occasionally किसी intellectual scenery को admire करने के लिए रुखते हैं और कई बार आप पिछे हो जाते हैं कि to make sure कि आपने सब कुछ देख लिया ठीक है तो यहाँ पर देखो यह वाला part क्या आँ रहा है किसमें present the simple में आया है और यह जो had seen had seen denote करता है past perfect past perfect generally जब भी किसी sentence में आता है तो past simple के साथ आता है क्यों तब हमें पता चलता है past perfect क्या होता है past का भी past यानि पास्ट में जो पुराना action ए उसके लिए past perfect आता है और पुराना कौन बताता है जब past simple होता है तो past simple तो यहां है नहीं यहां है present simple तो हमें यहां पर replace करना पड़ेगा past perfect को यहां had को replace कर देंगे किस से have seen to make sure you have seen everything clear next question number 143 sometimes it appears as if they are deliberately limiting their chances अब देखो their chances है na chances का position of survival in they according there आ गया यहां आगे noun आया है इसलिए यह position चोगर रहा है there किसके कोडिग आया है दे के कोडिग ठीक है survival in order to observe some customary or taboo again यह parts of speech का question है taboo है noun customary है adjective ठीक है simple है parallel construction again parallel construction हमें यहां apply करना है parallel construction is very important customary को replace करेंगे किस से custom some custom or taboo clear क्योंकि noun form चाहिए हमें तो taboo noun है तो यह भी noun next question number 144 the vast majority of people are consuming some optimal amounts of most micronutrients and most of the micronutrients concerning are very safe ठीक है ज्यादा तर vast majority है वो बहुत consume कर रही है some optimal मतलब lower level amount किसका micronutrients का और ज्यादा तर micronutrients क्या है safe है अब यहां पर error है concerning concerning में concerning मतलब regarding concerning preposition है जब की हमें यहां पर requirement है adjective की ठीक है micronutrients क्या हो जाएगा concern concerned here है तो most of the micronutrients concerned are very safe next 145 India a big India a country of more than 1 billion population is emerged as the economic superpower of the world India जो की एक बिलियन से जादा population की country है वो कैसे developed हुय है कैसे जानी जाती है to become known to be appear appear होना known होना ठीक है is immersed is immersed जो है यह denote कर रहा है कि यह sentence बन रहा है passive ठीक है इमर्ज कर दी गई है इमर्ज कर दी गई है ऐसा है क्या नहीं इंडिया तो खुद क्या है active है इंडिया खुद नोन हो रही है इस तरह प्यर हो रही है तो इंडिया कैसा subject हुआ active clear active subject है और यहां पर construction बनी हुए है कैसी passive is emerged कैसी condition है passive है तो इसको active में change कर देंगे इस की जगे क्या कर देंगे has has emerged as the economic superpower of the world here next question number 146 a judge must be slow in anger and quick to forgive again a case of parallel construction otherwise he may risk abusing his powers एक judge कैसा होना चाहिए गुस्से में slow होना चाहिए mark करने में जल्दी होना चाहिए otherwise वो अपने risk है किसका abusing his powers यहां पर देखो and and जो conjunction है and के पहले आया है slow in anger and के बाद आया quick to forgive अटपटा लग रहा है ना पढ़ने में दोनों जो sentence है उनका formation same होना चाहिए तो यहां पर इन की जगे क्या करना पढ़ेगा to slow to anger and quick to forgive यह बना parallel construction next 147 the professor recently professor ने recently describe किया describes 1500 test in which blind people passed with greater ease than those who could see आसा professor ने test describe किया है जिसको blind people pass कर देंगे और हसानी से उनकी बजाय जो की देख सकते उनकी बजाय अब यहां पर देखो recently यह जो adverb है recently adverb कौन से tense में यूज की जाती है present perfect में recently adverb कहां यूज की जाती है present perfect में जबकि यहां पर tense कौन सा यूज हुआ है describes describes कैसा tense है simple present तो इसको change करना पड़ेगा हमें describe को change करना पड़ेगा किस में has described क्यों क्यों की recently जो है वो कौन से tense में आता है present perfect में आता है recently now then ठीक है lately यह जो adverb है यह किस की है present perfect next 148 radium is so expensive that you could be a millionaire if you own only half a pound of it radium इतना expensive होता है कि आप millionaire हो सकते हो अगर आपके पास half pound radium है ना तो भी आप millionaire को clear यहाँ पर student देखो if से जुड़ा हुआ पार्ट है यह if you own half a pound of it और यह वाला पार्ट आ रहा है you could be a millionaire sentence को ध्यान से देखें तो यह जो case बन रहा है it is a case of open condition ठीक है open condition में क्या होता है student conditional part जो होता है वो रहता है simple present में जैसे आप देखो if you own वाला पार्ट है यह किसमें आ रहा है present simple राइट और जो main part होता है ठीक है जो main part होता है वो आता है आपका future simple या हम इसको बोले model simple model simple ठीक है याने will, shall, will, shall, can और may can may plus verb first अगर active बनाना है तो passive बनाना है तो will, shall, can, may plus be plus verb third helping बनाना है तो will, shall, can, may plus be ठीक है अब देखो यहाँ पर यह पार तो आ रहा है किसमें present simple में और यह वाला part past में जा रहा है तो इसको में change करना पड़ेगा you could की जगे आएगा can ठीक है open condition में condition open होती है याने अगर आप ऐसा करोगे तो ऐसा हो जाएगा जैसे अगर आपके पास में half found है तो आप millennia बन जाओगे तो इस से जुड़ा हुआ पार्ट किसमें आ गया simple present में और यह main part किसमें आ गया model simple model simple in its present form ठीक है अब आप सोच रहे होंगे मैं model की भी forms होती है क्या model के भी tenses होते हैं क्या बिल्कुल होते हैं और मैंने बच्चों को मेरी जो online classes रहती है paid classes रहती है आप पे वहां मैंने पूरे model tense करवाये हैं यह आप लोग की understanding के लिए specially conditionals को समझने के लिए बहुत जरूरी है clear next 149 she was so much overwhelmed with her son's devotion and affection that she did distributed all her wealth and property among them यह तो देखते हैं answer आना चाहिए था कि sentence बोलना चाहरा है कि वो अपने बच्चों के devotion से उनके लगा उसे इत्ती ज्यादा overwhelm हो गई कि उसने अपने सारी wealth property उनके बीच में बार्ट दी यहाँ पर देखो simple सा question है did plus verb second did के बाद में हमेशा verb की first form आती है ठीक है do does did do does और did के बाद में हमेशा क्या आती है verb की first form आती है तो did और distributed दोनों नहीं आएंगे distributed क्या है verb की second form है तो did को हम यहाँ से हटा दे that she distributed अगर हमें emphasize करना होता या हमें negative बनाना होता past में या हमें question पूछना होता तो हम did लेते यह simple sentence है इसले simply क्या जायेगा verb की second form clear next 150 the viability of the multinational corporate system depends upon the degree in which people will tolerate the unevenness it creates viability मतलब feasibility जो feasibility है multinational corporate system की वो depend करती है कि किस level तक उसको जो tolerate people उसको tolerate करेंगे unevenness जो है it creates जो यह create करती है क्या error है इसमें students देखो इसमें error है degree in की जगे आएगा degree to ठीक है यहां यह बताना चाहता है कि किस level पर उसको tolerate करने की एक degree बता रहा है तो degree to extension बता रहा है extend बता रहा है तो यहां क्या आएगा एक level बता रहा है तो क्या आएगा upon the degree to here तो यहां appropriate preposition भी है degree to next 151 they even tried to smuggle bits of jazz into serious music as that the composer could somehow survive उन्होंने क्या try किया कि bits of jazz को serious music में convert करने की कोशिश की ताकि composer कैसे भी survive कर सके देखो यह action किया किस ताकि यह action हो सके एक action किया ताकि उसका result in action दूसरा हो सके तो जब ऐसा resulting close की बात होती है एक action करने की वज़े से उसका resulting action दूसरा हो तो उसके लिए as that नहीं लेते उसके लिए क्या आता है so that ठीक है उन्होंने ऐसा किया ताकि ऐसा हो सके और यह so that जो है वो किस case में आता है result जो result देने वाले close है कि ऐसा करने से ऐसा हुआ ऐसा होगा तब हम क्या यूज करते हैं so that here next 152 together with empowerment there has to be a culture of personally accountability so that everyone realizes the necessity of valuing commitment ठीक है अब देखो यहाँ पर क्या error समझ में आरही है आपको again यहाँ पर error है parts of speech की parts of speech की error है देखो accountability is a noun क्या है noun को justify करने के लिए noun की विशेषता बताने के लिए we need adjective जबकि personally क्या है adjective नहीं है adverb है हमें replace करना पड़ेगा personally को किससे परसनल से ठीक है personally को हम किससे replace कर देंगे personal अब आपने देखा होगा कि कितने सारे question parts of speech पर बेस जाते हैं इसमें नहीं even आप close test करेंगे jumbled करेंगे वहां पर भी parts of speech बहुत important है मैंने अपनी book में किस तरह से parts of speech important होते है filling the blanks के लिए jumbled के लिए close test के लिए उस सारा मैंने close test वाली book में करवा है आप वहां से पढ़के इसको पूरा clear कर सकते हैं next 153 students who attempted the questions paper have met some of their professor some of their professor देखो student के लिए their professor उनका position है seeking informed answer to these questions अब यहां पर देखो student क्या error समझ में आई आपको error है देखो paper क्या है student noun है the क्या है article है the article हो गया noun question भी noun है और इसको plural बना दिया गया है plural नहीं बनेगा यह क्या रहेगा question रहेगा questions नहीं होगा यह बहुत बहुत important concept है और यह concept मैंने जो एक class लेती छसल के टाइम कंप्रीट grammar का revision के class है मेरी वह आपको जरूर देखनी चाहिए वहाँ पर मैंने concept बताया है बहुत detail से बताया है कि जब दो noun एक साथ में आते हैं तो पहले वाला नाउन दूसरे नाउन के लिए adjective का काम करता है और यह हमेशा singular होता है ठीक है कब यह plural होता है वह case भी मैंने बताया है women doctor women pilots वाला भी बताया वह बहुत detail में मैंने वह करवाया आपको वह class जरूर देखनी चाहिए complete grammar का जो revision class है उसमें मैंने बहुत ही selected questions करवाया है किसी भी exam में जाने से पहले आपको वह question जरूर revise करने चाहिए और मैंने हर question में बहुत अच्छे concepts भी दिये हैं ठीक है अभी के लिए आप यह समझेंगे कि पेपर नाउन है question भी नाउन है कौन सा पेपर question paper तो question किसको qualify कर रहा है paper को तो हमें question जो है उसको singular रखना है plural नहीं बनाना है clear है जैसे family problem city road clear sea water तो दोनो नाउन है sea water भी दोनो नाउन है family problem में भी दोनो नाउन है ठीक है city road में भी दोनो नाउन है बड हमेशा पहले वाला नाउन singular रहेगा जब आगे वाले नाउन की विशेष्टा बताए ठीक है student question paper next 154 I had forgotten all such things just for the sake of the greater good of everyone मैं भूल गया था यह सारी चीजे इसके लिए सबके भले के लिए मैं यह सारी चीजे भूल गया था said कहा किसने their leader अब आप खुदी इस question का answer करेंगे क्योंकि इसका concept मैंने अभी अभी बताया है अभी अभी आपको बताया है देखो t h e r e यह यहाँ पर noun क्या है leader है ठीक है उनके leader उनके leader ने ऐसा कहा तो हमें यहाँ पर possessive चाहिए possessive क्या होगा there इसके पहले आता है possessive adjective noun के पहले t h e r ही यह तो क्या है adverb of place ठीक है यह यहाँ यूज नहीं होगा noun के पहले क्या आएगा t h e i r generally क्या होता है हम जब पढ़ रहे होते हैं जल्दी में छोटी-छोटी चीजों को हम notice नहीं करते हैं और वहीं पे हम मात खा जाते हैं और there को कुछ बच्चे यह पढ़ के चले जाएंगे तो ध्यान रखना है silly mistakes की कोई जगह ही नहीं होने चाहिए ठीक है question number 155 buttressing the confidence in the economy are the findings in the survey which posits and improvement in the infrastructure sectors ठीक है जो findings है survey में वो यह क्या कर रही है suggest कर रही है ठीक है तो यहां पर देखो क्या रही है which which जो relative pronoun है उससे पहले जो noun आया जो उसका antecedent है वो क्या है findings तो हमें यहां आगे आने वाली verb भी क्या आएगी उसके findings के according plural आएगी findings यहां कैसा noun है plural है we have to use plural verb here posits की जगह क्या कर देंगे posit clear next 156 our government has decided to strengthen the state's capacity to move away from a already obsolete one size fits all approach ठीक है हमारी government ने decide किया strengthen करना the state capacity to move away from किसी चीज़ से move away होना है पहले क्या चीज़ थी obsolete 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 मतलब जो प्रचलन में नहीं है outdated है obsolete का parts of speech है adjective clear तो यह जो एप्रोच थी कौन सी approach one size fits all approach approach क्या हो गया noun तो यहां पर आपको एक चीज़ यहां रखनी है कि already already का parts of speech क्या है एडवर और इसके पहले आया है आर्टिकल तो जब भी आर्टिकल यूज होगा ठीक है आर्टिकल आता किसके लिए हमेशा आर्टिकल नाउन के लिए आता है बट आर्टिकल की position change हो जाती है अगर नाउन के पहले adjective है तो आर्टिकल adjective के पहले shift हो जाता है अगर adjective के पहले adverb है तो आर्टिकल एडवर्ब के पहले shift हो जाता है बट जो आर्टिकल यूज होता है वो उसके पहले जो word है उसके sound पर depend करता है तो already के sound के according हमें क्या लेना पड़ेगा यहां पर and clear है समझ में आया and already obsolete clear noun adjective adverb हो उसके पहले article clear है next 157 policy makers will think hard about creating an appropriate legal framework to prevent the capture of regularities by special interest क्या आरण है इसमें देखो regulatory regulatory की बात करेंगे तो regulatory पहली बात regulatory adjective है और किसी भी adjective का किसी भी adjective का plural नहीं बनाया जा सकता यानिके कोई भी adjective है जैसे regulatory है तो किसी भी adjective को हम plural नहीं बना सकते ब्यूटिफुल है हम उसकी जैसे beautiful adjective है हम उसके degree बता सकते है more beautiful most beautiful राइट लेकिन हम उसको plural नहीं बना सकते plural किसका बनता है नाउन का बनता है clear तो यहां पर हमें नाउन की जरत पड़ेगी prevent the capture of regulation ठीक है हमें क्या लेना पड़ेगा यहां पर नाउन उस करना पड़ेगा ना की adjectives ठीक है तो capture of regulation by special interests here next 158 people would see bitcoins current price rise लोग देख रहे हैं भी bitcoin के current price rise को as merely a reflection of their bright future as a stateless currency ठीक है क्या अधर समझ में आ रही है students देखो merely का parts of speech है adverb adverb आता है इसके लिए adjective के लिए जबकि यहां पर यह क्या है reflection क्या है noun है तो यहां parts of speech क्या आना चाहिए adjective तो merely को हमें किस से replace करना पड़ेगा mere जब किसी चीज को emphasize करना हो कि कोई चीज़ बहुत छोटी है unimportant है emphasize करने के लिए हम क्या use करते है mere mere क्या है adjective merely क्या है adverb noun को justify करना है तो क्या चाहिए हमें adjective so merely को replace कर देंगे किस से mere से next 159 a focus program to universalize education and skills training would potentially keep juveniles from coming into conflict within the low यहां error इसी पार्ट में है in या into in या into conflict with something होता है किसी के साथ disagreement में होना collision हो जाना टकरा जाना disagreement जो है उसके लिए क्या word आता है conflict with ध्यान रखेंगे within नहीं आएगा in या into conflict with तो with in को replace करना है आपको किस से with से within should be replaced by with यह structure धान में रखेंगे in या into conflict with something next 160 stringent penalties have a lower chance of being imposed as compared to fines that are proportionate to the offender अब देखो यहां को क्या error समझ में आ रही है error यहां है student the article आया है यहां पर जो word आना चाहिए that should be noun और offend क्या है verb है noun चाहिए noun क्या हो जाएगा offense अपराद की बात हो रही है तो क्या होगा offense तो यहां हमें offense को replace करना पड़ेगा किस से offense से यह आपने देखा होगा parts of speech कितने important है कितने सारे questions हमने किये जो parts of speech पर ही based है parts of speech से जिनके answers हो रहे हैं आपके पास में close test की book है जंबल की book है वहां बहुत अच्छे से मैंने details से बताया है वहां उसको जरूर पड़ें filling the blanks में close test में बहुत help मिलेगी आपको parts of speech से ठीक है next question number 161 देखते हैं our digestive system produces an assimilable nutrient rich liquid that builds and nourish our first body tissue plasma अब यहां देखो student क्या error समझ में आ रहा है आपको अगें थोड़ा सा कर आप ध्यान होगे parallel construction जो मैंने आपको लगा था जब से हमने 2017 के mains के questions start किये हैं तब से parallel construction बार बार आ रहा है और इस पर बहुत सारे questions exam में आया हुए बहुत important भी है मैंने आपको सब बताया है PDF भी आपको बता दी है मैंने देखो यहां देखो and जो है and क्या होए conjunction है जोट रहा है किसको that builds and यहां देखो that builds and nourish तो कुछ लग रहा है ना कुछ दिक्कत है क्या दिक्कत है कि builds के and के पहले जो builds आया है वो क्या है present simple present simple as याने के singular verb है और यहां पर nourish जो verb है वो क्या है verb की first form कैसी है plural verb है तो यह error हो गया student नरीश के जगे हमें क्या करना पड़ेगा नरीशिस according to builds builds and nourishes and fan के पहले builds and nourishes चीक है क्योंकि यहां पर बात किसकी हो रही है digestive system produces and assume level nutrient rich liquid liquid जो की build करता है और नरीश करता है build भी करता है और नरीश भी करता है तो दोनों के आएंगे singular formula चीक है next 162 acquired immunity is the result of an interaction with our new environment and proper digestion of all that we take off acquired immunity किसका result है interaction with our new environment and proper digestion of all that we take off take off का मतलब क्या होता है आपने सुना होगा take off जैसे plane take off करती है किसी जगे को छोड़ कर ठीक है to leave a place भी होता है take off plane के लिए भी आता है ठीक है तब कि यहां क्या बोलना चाहा रहा है यहां बोलना चाहता है proper digestion जो कि हम खाते हैं हम जिसको swallow करते हैं वो क्या है उसके लिए सही phrase क्या use होता है take in take in का मतलब क्या होता है जब हम हमारी body में कुछ absorb करते हैं breathing से या swallow swallow से निगलने से उसके लिए क्या word आता है take in जबके take on क्या है take off sorry take off क्या है एक तो हम देखती है कि जब वो कोई भी plane कोई भी aircraft जमीन को छोड़कर उपर उड़ने लगता है तो क्या phrase होता है take off ठीक है किसी जगे को छोड़ने के लिए भी क्या आता है take off आता है clear अब आपने सुना होगा कभी यह तो हो गया take in है na intake intake सुना है तो क्या यहां पर इस question में intake हो सकता था यह आपका homework है ठीक है यह homework है कि intake हो सकता था क्या क्यों नहीं हो सकता था और intake का meaning क्या होता है यह आपको मुझे comment box में जरूर बताना है ठीक है what is the meaning of intake और यहां पर क्या हम intake यूस कर सकते थी अगर नहीं कर सकते थी तो what is the difference between take in and intake ठीक है next 163 just as we nourishes the body we need to nurture the soul to connect to the creative power of the universe and to manifest joy in our lives ठीक है जैसे हम अपनी body को nourish करते हैं वैसे हम अपनी soul को भी nurture करने की कि किसे to connect to the creative universe की creative power से connect होने के लिए जरूरत है अब देखो यहां पर देखते हैं आपको error समझ में आ जानी चाहिए थी बिलकुल simple सा question है subject verb agreement का question है subject verb agreement का बहुत ही simple question है ठीक है यहां देखो वी क्या है student third person plural third person plural क्या है sorry first person sorry first person plural क्या है वी है first person plural तो वी के साथ में कैसी verb आनी चाहिए plural plural क्या होती है verb की first form तो हमें क्या करना पड़ेगा नरिश को रिप्लेस किसे करना पड़ेगा नरिश से इजी था इजी हना ठीक है next 164 if we objectively ponder on the mystery behind miseries we find that as long as we restrict ourselves to the means of happiness we are left in the lurch left in the lurch बहुत अच्छा इडियम है बहुत बार exam में आ चुका है left in the lurch का मतलब होता है कि जब किसी को बहुत help की जरुरत हो और वह बहुत रिलाय कर रहे है किसी के उपर help help दे का सामने वाला मुझे और उसको उसी condition में बे सहारा छोड़ देना क्या होता है left in the lurch इस इडियम का origin बहुत ही interesting है और यह आप यह आपको मेरी जो classes YouTube पे हुई थी ठीक है YouTube पे जो मेरी 25 classes है vocab की वहाँ पर आपको मैंने इस इडियम का origin कराया है इस इडियम का नहीं हर class में मैंने पांच पांच च्छे इडियम के origin वहाँ बताए है आपको वहाँ जाकर ज़रूर देखने है और इडियम को जब आप और इजन से पढ़ेंगे तो आपको हमेशा के लिए याद हो जाएंगे क्या है अब देखो यहाँ पर जो एरर है एससे ने जो एरर दी थी वो यहाँ ए पार्ट में दी थी और यहाँ ओन की जगह बहुत जगह बहुत सारी जगह आपको ओवर लिखा हुआ मिलेगा पॉंडर ओवर मिलेगा ठीक है बट एक्षुल में इस सेंटेंस में कोई आरण नहीं है क्योंकि पॉंडर के साथ में ओन और ओवर ओन ओवर इवर अबाउट भी यूज हो सकता है ठीक है फिर आप सोच रहोंगे मैम यह कैसे हुआ यह ऐसे हुआ बच्चों कि यह question यह sentence यह जो sentence है यह the economic time से लिया हुआ था 2017 में spotting error sentence improvement के बहुत सारे sentences as it is the Hindu, the economic time, the Indian express यहां से as it is उठाये थे अब क्या हुआ कि paper set करने वाले ने क्या किया कि उस sentence में जहां पर यह sentence था उस sentence में यहां over लिखा हुआ था ओन की जगह क्या था अब उसने इसको error का question बनाने के लिए over को cut कर दिया और on लिख दिया ठीक है हुआ यह कि उसने जो on लिखा वो गलत लिखा उसको अगर गलत इसको error बनानी थी तो यहां पर in या at लेता ठीक है क्योंकि ponder के साथ में on और over दोनों आ सकते हैं ठीक है तो ऐसे क्या होता है कई बार questions जब error के बनाने लगते हैं तो जो चीज हम error के लिए वहां लिख रहा है सामने वाला over को हटा कर on लिख रहा है तो जो वहां पर यह चीज ध्यान नहीं दी गई कि on भी सही है तो यहां पर बच्चों ponder on, ponder over दोनों सही है बट economic time से जहां से question लिया वहां over था इसलिए जो error है वो किस में दी है ए पाट में on के जगे over ठीक है next 165 our soul prayer should be to be blessing with the spiritual awakening that is the real source of peace, bliss and contentment अब देखो यहां पर कुछ गडबड पढने में गडबड सी लगरी थी should be to be blessing तो यह तो student कोई भी construction है ही नहीं ठीक है अब यहां बन रहा है passive ठीक है हमारी soul prayer क्या होने चाहिए should be क्या होने चाहिए blast तो passive जो बनता है जब भी model का हम passive बनाते हैं ठीक है तो model के बाद में क्या होता है student model plus be plus verb third तो should be और verb third क्या हो जाएगी blast clear? ठीक है next 166 my tool has always been humor मेरा tool हमेशा क्या रहता है humor because it is the most entertaining way to put any ideology cross and it is fun positive and healing ठीक है तो उसको लगता है कि humor क्या है best way है किसी भी ideology को रखने का किसी भी ideology को express करने का ठीक है तो यहाँ पर error है student जो phrase होती है वो होती है put across क्या होती है put across यहाँ पर cross की जगे आएगा across ठीक है put across का मतलब होता है कि अपनी ideas अपनी feelings को किसी के सामने express कर पाना उससे connect कर पाना ठीक है तो यहाँ पर ideology को express करने की बात की है तो phrase क्या बनेगा put cross नहीं आएगा put something across यह यह आ जाएगा तो इस तरह से उस साल में especially means 2017 में जो error आये थे उसमें इसी तरह की error बनाये थे cross across यह हटा दिया cross कर दिया error बना दी जैसे on और over वाला था ठीक है next 167 when a student works on a mathematical problem जब एक student mathematical problem पे work करता है he comes to a stage वो ऐसी stage पे आ जाता है beyond which जिसके बाद he do not know how to proceed कि उसके बाद उसको समझ नहीं आता है कि आगे कैसे बढ़ू क्या करूं and where he is in doubt जहां पर वो doubt में होता है और perplexity मतलब confusion में होता है puzzle होता है ठीक है यहाँ पर error कहा है student error as student V part में he क्या है third person singular क्या है third person ही है third person singular ठीक है तो he के बाद में यहाँ do नहीं आएगा he के बाद यहाँ क्या आ जाएगा does ही क्या है singular है तो ही के लिए singular verb हमें लेनी पड़ेगी does आएगा do नहीं आएगा do को replace करेंगे does से next 168 when one stops being optimistic जब एक इंसान रुख जाता है कि वो आशावादी नहीं रहता है optimistic का मतलब क्या होता है student आशावादी ठीक है जो positive side को देखता है वो क्या होता है optimistic one when one stops being optimistic believes that he is worthless जब वो बिलीव करता है कि वो worthless है and stop hoping for a better future और better future के लिए hope करना छोड़ देता है it is the only than the moment of actual failure यही एक failure का एक moment है जब actual failure होता है यानि हमें क्या sentence है हमें क्या सीखने को मिला कि हमें कभी भी कभी भी negative नहीं सोचना चाहिए हमेशा positive रहना चाहिए energetic रहना चाहिए optimistic रहना चाहिए कि जो भी हम believe करते हैं कुछ लिया कि मैं worthless हूँ मुझसे कुछ नहीं होगा मैं मेरा future अच्छा नहीं हो सकता है मेरी किस्मत खराब है तो actual failure तब ही होता है जब हम यह सोचते हैं कि पीछे कुछ भी हुआ मैं आज के दिन आज यहीं से शुरुवात करके बहुत आगे जा सकता हूं एक सेंग के सेंग कन्टेक्स में बात कर रहा है की ऐसा करता है जब आशावादी नहीं होता है तो एक जनरल बात बता रहा है और यह जनरल स्टेटमेंट्स जो होते हैं वह हमेशा किसमें आते हैं present simple कि यारा सूदेंट्स हमें हमेशा पॉजिटिव रहना है मौहीट रहना है और हमारे अंदर हमेशा एक आग होनी चाहिए कि मैं कुछ भी कर सकता हूं मैं SST क्या बेंक कि किसी कर सकता हूं दुनिया पुछ भी कर सकता हूँ मेरा अंदर कैलिबर है और मैं हाडवर करूँगा तो में जो चाहें अचीव कर सकता हूँ यह और पॉजिटिव सोचना है कि यह ने मेरे साथ यह हो गया फिर मैं पर उस ताम बिमार हो गया था फिर मैं ऐसे हो गया था मेरी गल्फ्रेंड मुझे छोड़ के चली गई तो मैं मेरा ब्रेक अप हो गया मैं दो महने से उसके लिए रो रहा हूं तो यह सारी बाते नहीं जो है हो है इसी कंडिशन में मुझे बेस्ट करना है ठीक है नेक्स 169 लुकिंग फॉरवर्ड तो सम्थिंग इन एंटिसिपेशन is what helps us moving forward in life ठीक है हम जब एंटिसिपेट करते हैं कि वही फॉरवर्ड देखने के लिए कि वही चीज़ हमें आगे बढ़ने में help करती है ठीक है देखो अब यहां पर क्या बोल रहा है helps us moving help के बाद में help के बाद में generally क्या होता है student infinitive two plus work first या work first sometime two को भी हटा देते हैं ठीक है तो यहां पर improvement होगा help us to move forward in life एक चीज़ दूसरा help के case में एक case यह भी बनता है help somebody help somebody in doing something help somebody in doing something गार्ण।कर यह भी पॉसिबल है कि हम यहां पर क्या करें शुदेंट हम यहां पर moving के पहले in लगा दे leaning के पहले क्या लगा दिया हमने। एक case ये भी possible है ठीक है एक case ये भी possible है कि इन लगा दिया ठीक है बट ज्यादा common ये वाला construction है इन वाला construction जरंड वाला construction common नहीं है help के case में infinity वाला construction common है बट दोना acceptable है और error जो है वो C part में ही रहेगा ठीक है next 170 when the self is not enlightened it is fundamental identified with the notion of difference unaware of its primordial unity यहाँ पर देखो student it is identified it is identified identify पैसी वर्ब है यह वर्ब होगे यहाँ पर जो भी वर्ड आएगा वो क्या होना चाहिए वर्ब को modify वर्ब को modify करने वाला वर्ड आना चाहिए अब आप खुद सोच लो student वर्ब को modify कोन कर सकता है कोन कर सकता है word को modify कर सकता है एडवर्ब सिरफ और सिरफ एडवर्ब है जो वर्ब को modify कर सकती है तो हमें यहाँ पर fundamental की जगे करना पड़ेगा fundamentally ठीक है fundamental should be replaced by fundamentally क्योंकि fundamentally क्या हो गई एडवर्ब जो qualify करेगी वर्ब जो कि क्या है identified next 171 when we are able to stop pause and think more about our actions words and thoughts we begin to see the cause and affect more clear ठीक है जब हमें होते है stop pause और ठीक हमारे action के लिए सोचते है words thoughts और अप्शिरुवार्थ करते हैं किसकी the course अब the course से आपको पता चल गया होगा the article है course क्या होगा student noun the course and the course and parallel construction से again parallel construction से यहाँ पर क्या आना चाहिए ठीक है affect is not a noun affect क्या है student verb है ठीक है noun क्या होगा effect effect verb भी है और effect noun भी है दोनों है यहाँ पर the cause and effect ठीक है the cause and effect की बात हो रही है तो noun की जरत पड़ेगी तो हमें affect को replace करना पड़ेगा effect से answer next 172 बहुत अच्छा question है अलग लग जगे इसका आपको अलग लग answer भी मिलेगा मैं आपको इसका बताती हूँ answer we may only be here in the blink of an eye but the way we live our lives will stay with the universe for hour sentence बोलना चाता है कि हम इस संसार में बहुत कम टाइम के लिए आते हैं लेकिन जो जिस तरह हम अपनी life को जीते हैं वो life universe के साथ हमेशा रहती है तो बहुत साल पुराना है और उसमें हमारी life बहुत छोटा सा पार्ट है यहाँ पर error देखो student error आएगा इन की जगे हमें 4 लेना है देखो in the blink of an eye in the blink of an eye जो idiom है इसका मतलब होता है ठीक है very quickly या in a short time ठीक है very quickly बहुत जल्दी के लिए अधिक है यहां sentence का मतलब यह नहीं है कि हम यह short time यहां मतलब है यहां मतलब है हम शोट टाइम के लिए आते हैं तो यहां पर हमें उस purpose के लिए for kis के लिए use रहता है purpose के लिए तो यहां बोल रहा है we may only be here for the blink of an eye मत्तों बहुत ही कम time के लिए हम यहां पर है लेकिन जिस तरह हम अपनी life जीते हैं वो universe के साथ हमेशा रहती है ठीक है तो यहां पर सही answer आएगा 4 और यह sentence as it is जो है new Indian express से लिया हुआ है ठीक है वहां पर जो कर्मा का एक article आया था उस article से यह as it is sentence को लिया है और यहां 4 को use किया गया clear बाकि जो idiom है वो तो in है but sentence के contextual meaning के according हमें को हमें 4 लेना होगा ठीक है next 173 I have learned that what really counts in life मैंने चीज़ सीखिये कि life में क्या in the end last May is not how many toys we have collected कितने मैंने toys कथे करे वो और how much money we have accumulated कितना पैसा मैंने कथा कर लिया but how many of our talents we have liberated and used for purpose used for a purpose that add value to this word ठीक है अब यह बता रहा है कि जो हमने हमने कितना talent how many of our talents हमको हमने लिबरेट किया और use किया किसी purpose के लिए और जो क्या कर रहा है value दे रहा है value आड कर रहा है इस संसार में add value to this word यहाँ पर क्या आ रहा है student add को replace करना पड़ेगा add से क्यों क्योंकि यहाँ जो that जो relative pronoun आया इससे पहले जो noun है वो है a purpose और यह noun क्या है singular है कैसा है singular ठीक है तो singular है तो आगे आने वाली verb भी इस purpose के according क्या होगी singular add को replace कर देंगे किसे adds ठीक है next 174 for man to change radically fundamentally there must be a mutation in a very brain cells of his mind sentence बोलना चाहता है कि किसी भी man को radically fundamentally change करने के लिए क्या होना चाहिए मुटेशन होना चाहिए उसकी सारी सारी brain cells जो है mind की उसकी पूरी की mind की brain cells में mutation होगा तभी man क्या होगा radically or fundamentally change होगा तो यहां in a very नहीं आएगा क्या आएगा in the every brain cells in the every brain cells clear? next 175 character build should be an integral part of every aspect of schooling and learning as it equips one of one to find long term solution to life's challenges character building हाँ बोलने में सही नहीं लग रहा यह answer हो यहां पर character building होता है ना की character build ठीक है collocation भी है यह बोलना चाहरा है कि character building जो है वो एक essential integral part होना चाहिए schooling का every aspect of schooling और learning ठीक है तो यहां it equips one to find long term solution to life challenges इससे character building जो होती है उससे क्या होता है long term solution मिलते है life के challenges के साथ ठीक है यहां पर answer आएगा character building just because of it's a collocation collocation क्या होता है collocation का क्या use है collocation आपके exam के लिए कितने important है यह सारी चीज मैंने आपके close test की जो मेरी book है वहां पर मैंने collocation की बहुत बड़ी list भी दी हुए है और किस तरह filling the blanks में आपको collocation help करते है वो भी वहां दिये तो आपको यह book जरूर लेनी चाहिए और वहां पर लिखे वे collocations भी पढ़ने चाहिए ठीक है next 176 problem solving decision making and conflict resolution are all important processes processes to developing good moral character to developing simple है to developing नहीं आकर के क्या आएगा to develop क्योंकि to के बाद में क्या आती है student verb की first form आती है verb की base form आती है तो developing को replace कर देंगे किस से develop से clear next 177 a person operating at the pre-conventional level of moral reasoning considers any decision or ethical dilemma from the point of view of avoiding personal harm losing or seek personal अब यहां देखो इसी दा केस ओगें अगें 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 एकेस बन रहा है parallel construction का इकेस किसका बन रहा है parallel construction का case बन रहा है और हमने बहुत बहुत सारे question parallel construction से यहां पर कर लिए है अब आप खुद ही देखो avoiding personal harm losing or seeking यहां पर देखो avoiding losing seeking क्या बनेगा seeking personal gain clear next 178 rapid developments in modern medicine has conquered many diseases and consequently the death rate has decreased rapid development rapid developments कहां पर modern medicine modern medicine मैंने पहले भी पताया था modern medicine क्या है और यह कैसे singular आता है collocation है modern medicine conventional medicine orthodox medicine ठीक है has conquered उसने बहुत सारी बिमारियों को जीत लिया है has गलत है modern medicine पर मत जाओ मेरे बच्चों इस पर मत जाओ वहां पर उस sentence में subject modern medicine था पट यहां पर subject modern medicine नहीं है यहां पर subject क्या है rapid developments क्या है rapid developments rapid developments developments क्या है plural है क्या बोल रहा है कि modern medicine में जो rapid developments है तो subject क्या बना development तो developments क्या अक्रडिंग यहां पर verb क्या आएगी have has को replace किस से करेंगे have seen clear next 179 true positive thinking start by embracing reality in its myriad shapes and forms it involves the ability to feel negative emotions when you have to and still maintain hope enough to keep on going क्या error समझ में आ रही है बताओ error यह है यह पहले भी कराया हुए मैंने enough जो है वो क्या होता है student adverb होता है और adjective भी होता है ठीक है जब वो adjective होता है तब वो noun के पहले आता है ठीक है और जब वो होता है तो ad adjective के बाद आता है जैसे for example हम यहां पर रिच की बात करें पिच क्या है एज़क्तिव है तो rich enough ठीक है तो rich यहां enough क्या हुआ adverb rich क्या बना adjective clear है कोई दिकत नहीं है लेकिन जब मैं money की बात करती हूं money money क्या है नाउन है ठीक है money की बात की और enough लगाना है तो क्या बनाऊंगी enough money enough clothes ठीक है तो noun क्या है money है clothes है तो यहां पर enough किसके पहले आया है money के पहले as a adjective जिसका अब अब होप की बात करते हैं होप क्या होती है वर्ब भी होती है होप नाउन भी होता है यहां ही सेंटेंस में होप क्या है नाउन है इनफ अब यहां कहां आनी चाहिए इनफ की पोजिशन होप के पहले क्या बनेगा इनफ हो यहां से चीज समझनी है कि जिब इनफ एजक्टिव क प्ले करेगा तो नाउन के पहले आएगा और जब एडवर्ब का रोल प्ले करेगा तो एड्यक्टिव के बाद में आएगा बहुत अच्छा concept है और इस concept पे बहुत सारे questions भी exam में आये हुए है मैंने आपको करवाए भी हुए है और जो मेरा online paid अच्छा वहाँ पर भी मैंने बहुत सारे question concept के साथ इसमें करवाए है next 180 a business venture or one's own personal life has greater chances of experiencing success and fulfillment if the outlook is more temperate to indifferent or radical क्या error समझ में आई है error इसमें देखो student more more किसको बताता है comparative degree को ठीक है किसको बताता है comparative degree को बताता है और comparison के लिए more के साथ में हम two नहीं लेते हैं more के साथ में क्या आता है than t h a n तो two को replace कर देंगे किसे then next question number 181 he used to sit day and night under a tree in front of a temple that is how he earned the name यहाँ पर error देखो student used to के बाद में क्या आनी चाहिए verb की first form verb की base form क्या आएगा sits को replace करेंगे किसे से अगर ही की बात करते हैं तो sit सही होता बट यूस तो यूस हुआ है as a model तो model के बाद में क्या आती है verb की first form और two के बाद में वैसे भी हम क्या लेते हैं verb की base form ठीक है next there are many inner voices that speak to us inside your head and believe that they should not be trusted there are many inner voices बहुत ही अंदर की आवाज होती है जो हमें बोलती है inside तुमारे है बोलती हमें है और है तुमारा है तो यह जो error समझ में आ रहा है बोल के रहा है there are many inner voices that speaks to us बहुत सारी inner voices है जो हमें बोलती है inside inside your head नहीं होगा भई inside our head क्योंकि बात हमारी हो रही है तो your को replace किस से कर देंगे our से next 183 with God's blessings and hard work God की blessing और hard work से I cleared many hurdles in life मैंने life में बहुत सारे hurdle clear किये है and did reasonable with both professional and personally यहां पर आपको पढ़ने से ही लग दया होगा कि यहां पर कुछ न कुछ गड़बड है गड़बड देखो दो तिन है क्या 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 बोथ है बोथ और and conjunction है दोनों के साथ में add होने वाले words के parts of speech सेम होने चाहिए तो यहां आएगा बोथ professionally professionally and personally बोथ professionally and personally और did reasonable with नहीं आएगा यहां बनेगा did reasonably reasonably well और मैंने देखो sentence क्या बोलना चाह रहा है कि बगवान के आशिरवात और hard work से मैंने लाइप में बहुत सारे hurdle को clear किया और reasonably बहुत अच्छा किया कहां कहां profession में भी professionally और personally तो यह sentence बनेगा reasonably well आएगा और बोथ professionally and personal clear next 184 if you have creative streak which you have never pursue अगर आप कोई creative streak को जिसको आपने कभी पहले pursuit नहीं किया है और interested in a new field और आप नए field में interested हो gather your energy अपनी energy gather करो and move towards it और इसकी तरफ को चल पड़ो ठीक है यहां पर देखो student यहां पर error है यहां इस पार्ट में interested को यहां adjective की बात करें तो यहां if you have यहां you subject है तो यहां हमें लेना पड़ेगा इसका plural if you are interested in a new field अगर तुम नए field में interested हो clear are interested आएगा और एक चीज़ा और ध्यान रखना किसी भी sentence को English में जो भी कोई भाव होते हैं हमारे जो हम बोलना जाते हैं उनको एक ही तरीके से लिखा नहीं जा सकता है उनको बहुत तरीके से लिखा जा सकता है जैसे इस में बहुत सारे sentences ऐसे होते हैं कि जिसको कहने का तरीका अलग हो सकता है ठीक है याना कि बात तो सेम ही वह हो रही है जो बात है इस sentence को इस तरीके से लिखा एक दूसरे तरीके से भी री फ्रेम कर सकते हैं जैसे हम यहाँ पर बोल सकते हैं if you have creative streak which you have never pursued और यहाँ पर हम ले सकते हैं इंट्रस्ट इंट्रस्ट तो यहाँ शोन जो है वो हैव के साथ अटैच हो जाएगा और इफ यू आप creative streak which you have never pursued अगर आप creative streak और आपने पहले कभी भी इसको pursue नहीं किया है और you have shown interest और आप show कर रहे हो अपने interest को एक नए field में तो अच्छी बात है अपनी energy को gather करो और उसकी तरब बढ़ जाओ तो ऐसे भी आप कर सकते थी shown interest भी हो सकता है R interested भी हो सकता है दोनो सही है दोनो ही case में B part में error हो जाएगी ठीक है next 185 the only thing that endorse एक चीज़ जो endure करती है and can sustain an infant till the stage it receive immunity comes from the consumption of mother's milk यहाँ पर error है student mother's milk milk भी नाउन है mother भी नाउन है mother's मतलब बहुत सारी माय ठीक है जबकि बोलना किया चाहरा है मां का दूद मादार का वेख़ आ है मादर का डूड़, यानि come क कर रहा है ना की mother's यह तो plural हो गया यह सही नहीं है mother का milk है जो क्या करता है हमें immunity देता है ठीक है बतल सब जानते ही है तो mother का milk होगा mother's milk ठीक है next 186 the internal and external environment we experience in our thoughts feelings and the world around us also has an यह तो आपको question देखते ही answer आना चाहिए यह वाला अभी अभी मैं मत आके गई अभी अभी जस्ट मैंने यह question कर आया आपको आना ही चाहिए था देखो affect क्या होती है verb ठीक है एन आया है article and क्या है student and is an article and क्या है article है तो इसके बाद क्या आना चाहिए था noun आना चाहिए था क्या आना चाहिए था noun affect क्या है verb noun क्या बनेगा effect noun क्या बनेगा effect ठीक है equation मैंने कर वाया अभी अभी cause and effect वाला effect क्या है verb भी होता है noun भी होता है next 187 the science are the blends of tonical herbs, metals, fruits, gums and how specific methods of production which included the time of gathering इसमें क्या रट समझ में आरी है आपको देखो यह आप से sentence start हुआ present में यहाँ पर जो चल रहा है पूरा sentence किसमें चल रहा है present में चल रहा है अब बोल रहा है जो include किये जाते है जो की include किये जाते है gathering करते time और यहाँ पर यह आया है past में तो past में नहीं लेंगे पूरा sentence के theme के according यहाँ आएगा present included को replace कर देंगे किस से include से किसे करेंगे include next 188 in relationships to she seems to have subsisted or nothing but the emptiness of her heart to the master of her life clear यहाँ पर आप देखो relationship में भी तू क्या भाव दे रहा है भी also relationship में भी she seems वो परतीत होती है she seems seems के बाद में आगया to यह वापस कोई भाव भी का भाव यह also का भाव नहीं देते हुए simple sentence है तो seems के बाद में आएगा to have TOO2 को हम replace कर देंगे कि say TOO से ठीक है next our thoughts have a direct impact on our body हमारे विचारों का हमारी body के उपर direct impact होता है and hence they crucially affect our emotional and physical well-being too ठीक है और इसलिए वो hence result बता रहा है कि यह हमारे emotional और physical well-being को भी परभावित करते हैं ठीक है अब यहाँ पर देखो hence they, they से क्या पता चल रहा है subject क्या है our thoughts our thoughts का अगर हम प्रोनाउन लेंगे तो they बन रहा है जबकि our thoughts क्या है student singular है तो इसके construction के according, they के according यहाँ क्या आना चाहिए our thoughts क्योंकि आगे जो verb आई है वो भी क्या आई है, have आई है, verb भी क्या है, have है तो इसके according हमें subject को change करना पड़ेगा our thoughts have, तभी यह दे को हम justify कर सकते हैं और तभी हम इस have को justify कर सकते हैं clear, next 190, when you drink the sweet coconut water, it is the metaphor for experience joy within free of ego and other hazards sentence, इस sentence में क्या आरड समझ में आ रहा आपको, देखो, इस sentence में for जो एक preposition है और for के बाद में हम क्या करते हैं student, for के बाद में हमेशा जो भी verb की बात करनी हो, तो zerand केस आता है, क्या आता है zerand, तो यहां experience को experience को कर देंगे हम experiencing, zerand को में change कर देंगे, experience किस में हो जाएगा, experience, next 191 much believe that if you are modern, you should not be religious and vice versa, can't spirituality and modernity coexist sentence, sentence बोलना जाता है, कि बहुत सारे लोग ऐसा मानते हैं, कि अगर आप modern हो, तो आप religious नहीं हो सकते हो, modern हो तो अब धानमिक नहीं हो सकते हो, अग इसका अगर बात करी जाए, कि क्या spirituality और modernity क्या एक साथ exist नहीं कर सकती, बिल्कुल कर सकती है, यह question कर रहे है sentence, ठीक है, तो यहाँ पर देखो, यहाँ हम बात कर रहे हैं, much believe, जबकि sentence के contextual meaning के according, यहाँ लोगों की विश्वास की बात हो रही है, पर किसकी विश्वास की बात हो रही है, तो वो एक person जो है, वो क्या है, countable noun है, people क्या है, noun है, ठीक है, और कैसा, countable, plural, ठीक है, तो यहाँ, much जबकि क्या है, uncountable noun है, तो यहाँ हमें replace करना पड़ेगा, much को किस से, many से, किस से replace करेंगे, many, तभी यह believe यहाँ justify हो जाएगा, many believe, बहुत सारे लोग ऐसा believe करते है, many believe का मतलब क्या हो गया, बहुत सारे लोग ऐसा believe करते हैं, ऐसा मांते हैं कि modern, जो आदमी modern है, वो religious नहीं हो सकता, ठीक है, next, 192, why is it that they can develop only a certain aspect of their life and not realize their full potential, इसी video में, इसी class में मैंने यह concept 2-3 बार करवा दिया, टी-एच-E-R-E और टी-एच-E-I-R, ठीक है, अब तो आपको देखते ही answer आना चाहिए था, क्या, देखो, life क्या है, student, noun है, इससे पहले position, life के लिए show करना है, position, position, show करना है, तो क्या आएगा, possessive, possessive क्या बनता है, ती-एच-E-I-R, जो यहाँ पर आया है, तो देयर life और देयर full potential, देयर, ती-एच-E-I-R, clear, next, 193, if the sun and moon were balanced, अगर sun और moon balanced हो, यहने के ठंडा और गरम balanced हो, which means if heat and cold are in equilibrium, ठंडा और गरम जब किस में हो, equilibrium में हो, the person is healthy, तो person क्या हो रहता है, healthy, अब यहाँ देखो, sun और moon, sun, moon is ऐसे कुछ noun होते हैं, जिनके पहले हमेशा हम क्या यूज करते हैं, the, तो sun, the sun and the moon, clear, next, 194, Earth can be considered a case or prison, because our choices are limited to our available awareness and restricted, again, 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 a case of parallel construction, मैं आपका बार बार ऐसा बोल रहे हो, बार बार ऐसा इसलिए बोल रहे हो, बच्चे क्योंकि यह बहुत important है, और आपके सामने ही जो questions आ रहे हैं, बार बार इसी concept पे बेश जा रहे हैं, मैंने इसका reference आपको अच्छे से दे दिया है, वो reference याद रखना मेरे बच्चों, और उसको अच्छे से पढ़ लेना, जो मैनत मैंने आप लोगों के लिखी है, जो concept की clarity मैंने वहाँ दी है, उसका फायदा उठाओ, exam में select हो, ठीक है, वो मैनत मैंने कर ली, आपको परोज के दिया है मैंने, आपको तो वस उसको पढ़ना है, बस, आप पढ़ो, मैं मैंनत कर रही हूँ आपके content के लिए, आपक मैं content दे रही हूँ, आप उसको पढ़ते जाओ और आपको जो life में achieve करना है, उसको achieve करो, आगे बढ़ो, ठीक है, यहाँ देखो, are available awareness, क्या है awareness, noun, and के बाद में restricted क्या है, verb, ठीक है, तो यहाँ पर भी noun आना चाहिए, restricted का noun क्या बनेगा, restrictions, clear, are available awareness and restrictions, next, 195, if a guru is a kind of higher teacher, अगर कोई guru एक तरह का higher teacher हो, none of his roles, hit the mark of what is intended, अब students, इसमें जो answer की मैं दिया था, वो B में answer की मैं error दिया था, but मैं आपकोई बताना चाहूंगी, none of, बहुत अच्छा concept है, मैंने अपने बच्चों को classes में करवाया हुआ है, none of के बाद में, none of के बाद में, अगर uncountable noun होता है, क्या होता है, none of के बाद में, अगर uncountable noun होता है, जैसे work है, none of his work, ठीक है, तो आगे अनिवाली वर्ब क्या हो जाती है, singular, none of his work is, none of his work has admired, ठीक है, तो एक चीज़ यहां देखने हैं कि none of के बाद में, अगर uncountable noun होता है, तो वर्ब क्या होता है, singular, not करते चलना बच्चों मेरे, ठीक है, लेकिन जब हम none of के बाद में, none of के बाद में, अगर plural noun आता है, ठीक है, plural noun आता है, उस case में verb singular भी आ सकती है और verb plural भी आ सकती है, दोनों verb possible है, singular भी और plural भी, ठीक है, जैसे none of the trains, ठीक है, none of the trains, इस और आर, दोनों सही है, इस भी सही है और आर भी सही है, बट आप सोच रहे होंगी मैं, दोनों होतों एक को कैसे चूज करें, तो students, हम follow करते हैं British English को, और British English के according, none of के बाद में, अगर plural noun होता है, तो हम singular verb को ज़्यादा formal में consider करते हैं, British English का consider करती है, कि अगर none of के बाद plural noun आया है, तो formal writing के according, singular verb ज़्यादा सही है, ठीक है, और इसमें none of के बाद में, इसने यही कर रखा है, verb क्या रखी है, singular आया हुई है, तो इस sentence में कुई error नहीं है, यह sentence बिल्कुल सही है, बहुत सारी जगें आपको hits की जगें hit किया हुआ मिलेगा, लेकिन वो conceptually गलत है, चीक है, conceptually बिल्कुल भी सही नहीं है, ऐसा से भी जो answer करती है, उस answers में भी corrections होते हैं, जब बच्चे reply वाँ send करते हैं, तो वहाँ से भी answer की में भी correction होके आते हैं, असा नहीं है कि उसने एक बार answer की दे दे, तो वैसे तो दोनो ही वर्ब सही है, plural भी और singular भी, चीक है, बट अगर आपको एक को consider करना हो, तो singular वर्ब formal है, more formal, चीक है, next, 196, the growth in India is amazing, the growth from 140 million connections in 2005 to 181 million connection now is very impressed, now is very impressed, तो student again यह जो case है, यह parts of speech का case बन रहा है, इसका बन रहा है, parts of speech का, तो यहाँ very वैसे होता है adjective भी होता है, adverb भी होता है, हम यहाँ पे शांदार की जो growth है, उसको हम शांदार बताना चाहा रहे हैं, तो हमें यहाँ adjective form की requirement है, और impressed की जगे हमें क्या करना पड़ेगा, objective form impressive, और very यहाँ क्या हो जाएगा, adverb, जो किसको qualify कर रहा है, किसको modify कर रहा है, impressive को, impressive adjective, शांदार को, हम very क्या कर रहा है, modify कर रहा है, यानि कि very impressive, जैसे बोलते है beautiful, very beautiful, ठीक है, sweet, very sweet, ठीक है, तो very क्या कर रहा है, इसे adjective हो यहाँ पर, इसकी intensity को बढ़ा रहा है, इसको modify कर रहा है, इसको modify कर रहा है, क्या, next, 197, दिल्ली प्लेस और गनाईज अ मेगा फंक्शन अट त्याग राज स्टेडियम, to promote self-defense training for women and girls, ठीक है, डेली प्लेस ने और्गनाईज करवाया, क्या, एक मेगा फंक्शन कहां पर त्यागरा स्टेडियम में, इसको प्रमोट करने के लिए, self-defense training, इसके लिए women और girls के लिए, अब देखू, यहाँ पर, डेली पुलिस ने यह काम करवाया है, ठीक है, तो इस sentence के contextual meaning के according, हमें यह पता जल रहा है, कि यह sentence किसमें है, past में, ठीक है, अगर इस sentence present में भी होता, तो यह होता कि वो हमेशा ऐसा करता है, ठीक है, वो ऐसा कोई meaning यह नहीं दिया, यह meaning है कि ऐसा करवाया, ऐसा हुआ, उन्होंने ऐसा ही training program रखा, तो यहाँ पर past के according, organized को हम replace कर देंगे, किससे organized से, किससे organized, past है student, past है, तो क्या आएगी students, verb की second form आए, next, 198, all they need to do is feed their contact, contact details, feed the IMEI number to receiving an RTP on their mobile, अब यहाँ पर simply आपको देखते ही समाझ जाना चाहिए, to receiving नहीं होगा, simply 2 के बाद में क्या आएगा, receive, 2 plus verb first, ठीक है, next, 199, so the next time you are eating, the next time you are eating sushi, जब तुम next time sushi खा रहे हो, you exactly know what to do with that extra wasabi that have come along, ऐसे question भी अभी अभी मैं करवा के गई हूँ, that है relative pronoun उससे पहले आए वासे भी, जो क्या है, singular है, तो आगे आने वाली वर्ब भी क्या होनी चाहिए, singular, ठीक है, तो have को replace कर देंगे किस से, has से, और एक general context में भी इस sentence को हम बोल सकते है, है, has come along भी हो सकता है और अगर इसको जनरल देखें तो comes along भी सही है, next, 200, this is the first car, यह पहली कार है, for our neighborhood Mr. Sharma, who has a hard time balancing his wife and kids on his old scooter, हम अपने आजपासे से बहुत सारे लोगों को देखते हैं, जो अपनी पूरी life scooter पे wife और बच्चों के साथ बिता देते हैं, ठीक है, आजपल के लड़कों को तो girlfriend को impress करने के लिए गाडियों की ज़रत पढ़ जाती है, ठीक है, बहुत सारे लोग जो laborious होते हैं, hard working होते हैं, ठीक है, जिनके उपर समय से पहले जिम्मेदार ही आ जाती है, ठीक है, तो उन्होंने उपनी पूरी life विचारे scooter पे बिता देते हैं, तो यहां पर Mr. Sharma कोन है, पडोसी है, तो पडोस की बात नहीं हो रही, नेबर उड़तों पडोस हो गया, ओ जगए है, यह हमारा पडोस अच्छा है, यहां बात किसकी हो रही है, पडोसी, किसकी बात हो रही है, पडोसी, हमारा पडोसी, this is the first car for our, हमारा पडोसी, पडोसी क क्या होगा नेभर, आर नेभर Mr. Sharma, क्या होगा आर नेभर Mr. Sharma, क्या होगा आर नेभर Mr. Sharma. Clearer students, next question number 201, good role models in classrooms and in communities are the most important part of getting educated as the actions and decisions of role models impacts, impact the behavior of others, okay. तो classroom के ये role model की बात हो रही है और community is, जो क्या है most important है, part of getting, क्या आर समझ में आ रहा है, यहाँ पर student यहाँ आर आएगा, getting के बाद में यहाँ, work की first form नहीं, third form, getting educated आएगा, right answer क्या होगा, part of getting educated as the actions and decisions of role model, क्योंकि जो role model है, actions or decision जो है, वो दूसरा के impact the behavior of others, दूसरा के behavior को क्या करते है, impact करते है, next. Judaism says, spirituality is the process of personal transformation involving values and beliefs that provides purpose and guidance for our living. अब यहाँ पर क्या आर समझ में आ रहा है, students, यहाँ देखो, यह इस तरह की questions हमने काफी कर लिए है, इसी class में, that यहाँ पर relative pronoun है, that के पहले जो word है, that के पहले जो noun है, वो कैसा है, plural noun, कैसा है, plural, beliefs, beliefs कैसा है, plural है. So, beliefs के according यहाँ, आगे जो verb आनी चाहिए, that must be plural, तो provides को हम replace करेंगे, किस से, provide से, here, क्या बनेगा, values and beliefs that provide purpose and guidance. Guidance का ध्यान रखेंगे, यह spelling error में कई बार exam में guidance आ चुका है, और student इन में generally error कर देते हैं, DE कर देते हैं, जबकि guidance में GUIDANCE आएगा, ध्यान रखेंगे, ठीक है, next, 2003, 3, in an imperfect world with no so perfect people and institutions, you have to play your role the best you can, जो best कर सकते हैं, वैसे आपको अपना role play करना है, take as many as you can along with you, ठीक है, with empathy and a bit of loving detachment, ठीक है, अब क्या error समझ में आ रहा है, अब यहाँ पर देखो, यहाँ पर बोल रहा है कि imperfect word है, और बहुत जो लोग है, वो एकदम perfect नहीं है, institutions परफेक्ट नहीं है, आपको ऐसा role play करना है, best जो आप कर सकते हो, और जितने ज़्यादा हो सकते हैं उन लोगों को अपने साथ लेना है, तो साथ लेने की जो यह verb है, ठीक है, taking, taking verb हम यहाँ यूज करेंगे, साथ लेते हुए, मतलब as many as you can, जितने लोगों को साथ में लेते हुए, तो यहाँ पर जो verb है, उसको हम ing में चेंज करेंगे, taking, take नहीं आएगा, यह जो questions है, यह sentence के contextual meaning के according हो रहे है, student, ठीक है, पढ़ने के बाद जो meaning है, उससे यह questions all हो पा रहे है, clear, next, 204, earth's resources have to be protected and sustained and we need to share our resources across species as we all are interconnected as one giant living organism, क्या आरर समझ में आ रहा है, again इस question में आरर है, parallel construction का, ठीक है, कैसे, अब देखो, यहाँ पर how to be protected, how to be protected passive बन रहा है and sustain, यह जो verb आई है sustain, यह इस ही part की है, earth's resources have to be protected, earth's resources have to be sustained, clear हैना यह चीज, तो यह sustain, इसी word का, इसी sentence का part है, जो पहले लिखा हुआ है, लेकिन यहाँ verb आई है, वर्ब की first form, तो यह सही नहीं है, यहाँ पर भी क्या करना पड़ेगा, इसी construction की according, sustained आएगा, क्या आएगा, sustained, clear, parallel construction से देखो, earth's resources have to be protected and sustained, clear, next, 205, gratitude is one of the more essential virtues for real inner prosperity and happiness because it can connect us to the divine, बिल्कुल सही बात है, gratitude, gratitude मतलब, इसी को thanks फिल कराना आभार जो होता है, ठीक है, one of the more essential, more, more कहां आता है, student comparison में, comparative degree है more, तो यहाँ पर comparison तो कहीं होई नहीं रहा है, यहाँ पर तो एक को अच्छा बताया जा रहा है, ठीक है, और जब comparison नहीं होता है, एक को सब में best बताया जाता है, एक को सब में से superior बताया जाता है, तो कौन से degree आती है, super little, कौन से degree यूज़ करेंगे, super little, तो हम more को replace कर देंगे, किस से most, क्या बनेगा, gratitude is one of the most essential virtues, gratitude क्या है, सबसे important virtue है, ठीक है, one of the most, one of the most, उसके बाद में हमारा concept क्या है, कि one of the के बाद में plural आना चाहिए, वर्चू यहाँ पर plural भी आया हुआ है, ठीक है, next, 206, the aroma of the invigorate morning cup of tea comes wafting up to the stairway and soon I am sipping it slowly and reverentially without rushing, ठीक है, अब यहाँ पर देखो, क्या RR समझ में आ रही है आपको, RR क्या है, यहाँ जो morning की चाय है, morning की जो tea है, उसकी विशेष्टा बता रहा है, यहाँ पर invigorate, ठीक है, invigorate का parts of speech है, वर्ब, parts of speech क्या है, वर्ब, जबकि यह पूरा part, यहाँ कम से लेकर पूरा यह पार्ट जो है, इसको अगर आप देखोगे, तो यह पूरा part क्या है, subject है, क्या है, subject है, तो इसके according आप देखो, यहाँ, यह जो morning cup of tea है, morning cup of tea को हमें इसकी विशेष्टा बताने के लिए, यहाँ पर form चाहिए, क्या adjective, क्यों से form चाहिए, adjective की morning की जो cup of tea है, morning की जो चाहिए, वो कैसी होनी चाहिए, invigorating, adjective form हो जाएगा, invigorate का, invigorating, ing, ठीक है, ing क्या है, यह adjective है, अब आप समझे, invigorate का मतलब क्या होता है, अच्छा word है, root word है इसमे, vigor, v-i-g-o-r, vigor का मतलब होता है, to be strong, ठीक है, और in का मतलब क्या है, inverse, जो strong बना दे, ठीक है, यहाँ पर strong का मतलब क्या है, जिससे energy आ जाए, इसमें थोड़ा, इसको ऐसी चाहिए, इसको पीने से क्या है, थोड़ी energy आ जाए, full of energy, right, vigor कई बार exam में भी आया हुआ है, vigor, pull of energy, pull of enthusiasm, vitality भी इसका synonym बनता है, ठीक है, clear, तो vigor, vigor को ध्यान रखेंगे to be strong और to be strong के लिए एक root word और है, vale, vale का मतलब भी क्या होता है, student to be strong होता है, जैसे convalescent में यह vale क्या है, to be strong है, root words बहुत important है, और root words से words याद करना बहुत ही आसान हो जाता है, ठीक है, मैंने word power book में इस तरह से बहुत सारे root words दे रखे हैं, उनको आप जरूर पढ़े, आपकी vocab का जो डर है, वो खतम हो जाएगा, ठीक है, next, 207, affirmations fire the will to focus and perseverance towards, towards goal realization and enable positive thoughts to permeate one's subconsciousness, अब यहाँ पर क्या error समझ में आ रही है आपको, अगर अभी तक आपने वीडियो को continue देखा है, तो मैंने बहुत बार एक ही concept जो लगातार इन questions में आ रहा है, specially 2017 means में, वही concept यहाँ again आ रहा है, again यह construction बन रहा है, parallel construction का, again जो है, parts of speech और parallel construction बार बार यहाँ 17 means में आए हुए थे, यहाँ पर भी देखो, affirmation fire the will to focus, to focus, to focus, focus क्या है यहाँ verb first, ठीक है, affirmation का देखो, fire the will, will जो इच्छा है, उसको focus करने and, perseverance, अब देखो, यहाँ पर वर्ब आई है और यहाँ पर वर्ब नहीं आ करके, क्या है student, now, ठीक है, हमें क्या requirement है, यहाँ वर्ब, क्योंकि parallel construction के according देखो, focus और उसके बाद में आए word and, तो क्या क्या चीज़े चाहिए, focus हो जाता है, और क्या हो जाता है, persevere, यहाँ verb form क्या बन जाएगी, P-E-R-S-E-V-E-R-E, लगातार किसी चीज़ को करते रहना, ठीक है, लगातार किसी चीज़ को करते रहना, कोई भी उसकी बीच में परिशानी आये, कुछ भी आये लेकिन, फिर भी लगातार को करते रहना, क्या हो जाएगा, persevere, ठीक है, verb है, तो यहाँ पर भी क्या चाहिए, verb, important concept है, बार-बार बता चुकी हूँ, concept भी मेरी books में दिया हुआ है, PDF आपको दे दी है, मैंने, parallel construction is very important, ठीक है, कोई नहीं बताएगा, कोई नहीं बोलेगा, syllabus का part है, नहीं है, ठीक है, लेकिन आपको सीखना है, आपके improvement के लिए, आपके selection के लिए, clear, next, 208, the biggest problem faced by all developing countries is the lack of training manpower, क्या रर समझ में आ रहा, इसमें, इसमें R.R.S. student, training manpower नहीं होगा, it should be trained manpower, it is a collocation, trained manpower, ठीक है, trained manpower हो सकता है, skilled manpower भी हो सकता है, ठीक है, trained manpower, skilled manpower, यह दोनों ही collocations हो गए, और कई बार manpower की कमी होना, manpower की कमी के लिए भी आपको collocation मिलेगा, manpower shortage, manpower shortage, यह सारे note करते चलेंगे, जो जो student इस class को देख रहे हैं, जो जो चीजे मैं बता रही हूं, collocation and all, कि सभी आपको साथ-साथ note करते रहना है, अपनी copy में, और collocation की list मैंने, बहुत ही अच्छे से research list मैंने दे रखी है, close test वाली book में, आप वहां से जरूर पड़ें, ठीक है, next, 209, the more obvious feature of the modern world is the enormous development of science and technology, अब ये question, अभी अभी हमने दो चार question पहली back ये question किया था, आपको देखते ही answer आना चाहिए था, जो obvious feature है, modern word का, ठीक है, तो यहां आया हुआ है more, right, more किसके लिए आता है, comparison के लिए, जबकि यहां पर कोई comparison नहीं है, एक को बढ़िया बताया गया है, ठीक है, एक को अच्छा बताया जाएगा, तो क्या जाएगा, most, the most obvious feature of the modern word is the enormous, enormous मतलब बहुत बढ़ा, gigantic, visual, ठीक है, immense, ठीक है, यहां पर root word की बात करें तो e का मतलब क्या हो गया, out, norm मतलब norm, ठीक है, जो normal से बढ़ा है, normal से out हो चुका है, जो बहुत बढ़ा है, that is enormous, clear, और मैंने जो CHSL के solution करवाए है, वहां पर भी मैंने enormous और, वहां मैंने enormous और huge के difference को भी बहुत detail से बताया है, CHSL 2019 के जो solution है, वहां आप जरूर देखें, यह छोटे-छोटे differences मैंने वहां करवाया है, वहां बताया है, ठीक है, next, 210, critics of television often focus on the prevalent of violence in today's programs, critics of television often focus on the, यहां पर एक बात देखो student, on the, यहां the article आया है, the article आया है, तो यहां आने वाला word, यह जो word यहां आना चाहिए, इसका parts of speech क्या होना चाहिए student, parts of speech क्या आना चाहिए, noun, ठीक है, तो noun form क्या बनेगी, prevalence, clear, prevalence क्या हो गया students, noun, prevalent क्या है student, adjective, ठीक है, noun form क्या बनेगी, prevalence, clear, prevalent का मतलब क्या है, जो common है, जो widespread है, उसको क्या बोलते है, clear, next, 211, our school administration, should seriously consider given students more responsibility and empowering the student, student council to play more than a symbolic role, अब यहां पर again, again, जो construction है, वो parallel है, अब आप यहां देखो, आप कुद को answer करना है, यहां दो चीजे बात कर रही है, बात हो रही है, आप कि school administration को seriously consider करना चाहिए, क्या क्या students को ज्यादा responsibility देना, और empowering the student council, empower करना to play more than a symbolic role play नहीं करना है, सिर्फ symbol नहीं बनना है, उससे ज्यादा role play करना है, ठीक है, तो यहां आया, empowering the student council, राइट और उससे पहले है, given students more responsibility, क्या missing लग रहा है, क्या awkward लग रहा है, क्या improvement की जरुरत है, थोड़ा सा भी सोचेंगे, तो समझ जाएंगे, यहां given की जगे आना चाहिए, giving, अब पढ़ो इसको कितना easy लगेगा, giving students more responsibility and empowering the student council to play more than a symbolical role, फिया, next, तो सो बारा, our schools, faculty and administration should not sacrifice, school की जो faculty है, administration है, उनको sacrifice नही करना चाहिए, high standards and regulations in order to make students temporary happy, temporarily happy बनाने के लिए, अपने जो standards है, regulations है, उनके साथ में sacrifice नहीं करना चाहिए, तो यह जो sentence है, यह बिल्कुल सही है, इसमें grammatically कोई error नहीं है, क्या हो जाएगा, no error, next, 213, trained analysts, experts, specializes in predicting what will be in and what will be out, यह भी parallel construction है ना, what will be in and what will be out, दोनों सही लग रहे है, error कहां है, यह वाला पाट तो सही है, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ दिक्कत कहां है यह देखो, trained analysts, experts, ठीक है, यह क्या है sentence पूरा, ठीक है, student पूरा subject है, है ना, subject है और कैसा subject है, यह plural, कैसा subject है, plural, subject है और कैसा है, plural है, ठीक है, experts, ठीक है, अब यहाँ पर specializes तो आएगा भी नहीं, प्लूरल है, प्लूरल है, तो specialized आना चाहिए, जबकि अगर हम specialized लेंगे, तो इसका meaning जो है, वो सही नहीं बैठ पाएगा, सही sentence कहना क्या चाहता है, कि trained analyst, expert होते हैं, प्रेडिक्ट करने में, क्या in है, और क्या out है, तो यहाँ सही पॉंग बनेगा, आर specialized, यहाँ पर student क्या हो गया, adjective हो गया, आर specialized, क्यों विशेशता बता रहे हैं, कि वो क्या है, specialized होते हैं, कि प्रेडिक्ट करने में, क्या in है, और क्या out है, ठीक है, next, 214, one of the hazard of swimming in the ocean is an unexpected encounter with a jellyfish, क्या आरा है, समझ में आरा बच्चों, encounter के साथ में with आया है, बिल्कुल ठीक है, encounter with somebody, encounter with somebody या encounter with something, दोनों होता है, ठीक है, और encounter between a and b भी होता है, तो इस पार्ट में तो कोई दिक्कत नहीं है, दिक्कत कहां लग रही है, हम discuss कर भी चुके है, one of the, यहां दिक्कत है, one of the के बाद आने वाला नाउन, क्या होना चाहिए, plural, तो यहां क्या आया हुआ है, singular, तो इसको बना देंगे, plural, ठीक है, sentence बिल्कुल सही हो गया, कोई आरार नहीं है अब, यह पार्ट में आरार हो गई है, one of the के बाद आने वाला नाउन, होना चाहिए, plural, और वर्ब क्या होनी चाहिए, singular, next, 2.5, many of us, हम में से बहुत सारे, many का question हमने अभी 17 में किया ही था, many, यहां पर people को denote करता है, many of us have striving to produce a blend of all cultures that seem today to be in class with one another, अब यहां पर पहले पार्ट में A में देखते ही आपको समझ जाना था, ठीक है, have striving, have striving कोई भी tense की structure नहीं होती है, किसी भी tense की structure have plus ing नहीं आएगी, क्या आना चाहिए था यहां पर, यहां आना चाहिए, how been, अगर हम present perfect continuous में जाते हैं, तो क्या बनेगा, have been striving, क्या बनेगा, क्या बनेगा students, have been striving, ठीक है, strive बना मतलब effort कर रहे हैं, ठीक है, और एक आप यहां पर एक possibility यह भी है कि आप इसको present perfect में भी बना सकते हों, अगर आप present perfect में बनाते हो, then it should be have strived, क्या हो जाएगा, have strived, clear, दोनों ही केस में have striving गलत है, यह तो present perfect continuous में बनाई है, यह present perfect, दोनों ही सेट बैठेंगे, ठीक है, next, 216, when the business is ran smoothly, directions are more than happy, sorry, directors are more than happy to pick an experienced insider, who will continue along the present path, ठीक है, यहां तो पहले ही sentence में यह जो चीज मैंने अभी आपको 215 में बताई है, आप देखो, यहां यह जो is plus verb second, यह जो पॉम है, यह तो possible ही नहीं है, किसी भी tense की structure यह नहीं हो सकती, किसी भी tense की structure is plus verb second, यह इस plus verb first नहीं हो सकती, ठीक है, ठीक है, यहां पर passive बन नहीं सकता, ठीक है, पैसिव भी नहीं बनेगा यहां अब देखो यहां क्या करना है जब कोई business smoothly चलता है जब कोई business smoothly चलता है contextual meaning जो है वो क्या है जब कोई business smoothly चल रहा है या जब कोई business smoothly चलता है दोनों बाते हैं तो इसलिए यहां पर या तो हम कर सकते हैं runs, present simple, या हम क्या मोल सकते है, is running, दोनो के according sentence का meaning, set better है, दोनो के according sentence का meaning, जो निकालना चाहरे है, वो आ रहा है, तो दोनो तरह से is running भी कर सकते हैं और runs की कर सकते हैं, next, 217, scientists show that there is a curious relationship among a lion's lifespan and the pattern of sports on each side of its face, ये question भी हम कर चुके है, इस concept जो concept यहां लगेगा, ये भी हम इसी class में कर चुके है, आपको देखते ही answer करना चाहिए था, and है, यहां among है, क्या आएगा, between, ठीक है, among और between के बहुत सारे question exam में repeatedly आते हैं, और among और between की PDF जो है, वो मैंने आपको बता दी है, neon classes की app पे मिल जाएंगी, उससे बाहर एक भी question possible नहीं है, सारे कि सारे concepts मैंने वहाँ पर cover करके अच्छे से दिये हैं, आपको जरूर पढ़ने चाहिए, ठीक है, next 288, Karnatka receives most of its annual rainfall, Karnatka जो annual जो rainfall है, बारिश जो है, वो कब रिजीव परती है, during the monsoon, whereas Tamil Nadu, Tamil Nadu doesn't got, doesn't get much than and it has to wait, still the advent of northeast monsoon, Karnatka तो क्या होता है, कि monsoon में इसके rainfall हो जाती है, जबकि Tamil Nadu को wait करना होता है, कब तक, जब तक northeast का monsoon नहीं आ जाता, तक, कब, advent मतलब आना, किसी चीज़ का, चीक है, advent of northeast monsoon, कब तक, till, तो यहाँ पर क्या आरर किया, बनाने वाले ने, till की जगे क्या कर दिया, still, जबकि still नहीं आएगा, क्या आएगा, till, क्योंकि यहाँ time की बात हो रही है, कि उसके आने का, वेट करते हैं, उसके आने का, तब तक उसको, Tamil Nadu को, वेट करना होता है, तो उस time के लिए, क्या यहाँ उस करेंगे, यहाँ पर, still, still नहीं आएगा, clear, next, 219, education is a, is a instrument which imparts knowledge and therefore indirectly controls power, देखते ही आपको answer आना चाहिए था, बहुत ही simple है, article का concept है, ठीक है, क्या consonant और vowel, ठीक है, यहाँ instrument, instrument का क्या sound आ रहा है, vowel sound आ रहा है, और article A use हुआ है, A को replace करना पड़ेगा, कि से, N से, clear, next, 220, progress in life depends a good deal under crossing one threshold after another, simple question है, देखो, depends के बाद में, depends के बाद में या तो ओन या अपोन preposition use होता है, depend on something, depends upon something, depends on somebody, depends upon, ठीक है, तो यह चीज़ धान रखेंगे, जब कि यहाँ क्या रख लिया है, depends a good deal under, under नहीं आएगा, यहाँ क्या बना पड़ेगा, on, progress in life depends a good deal on crossing one threshold after another, clear students, next question number 221, terminals are location, where passengers and fat can be transferred from one vehicle or mode to others, terminals एक जगे होती है, जहाँ पर passengers को, fat money goods को, transfer किया जाता है, can be transferred, क्या बना, passive, from एक vehicle से, एक mode से, दूसरे में, तो वन के बाद में, वन एक से दूसरे की जब हम बात करते हैं, वन के case में, जब दूसरा है, तो उसके लिए हम use करते हैं, another, ठीक है, others नहीं आएगा, यहाँ पर क्या आएगा, one vehicle or mode to another, clear, next, 222, public attention in the developed world has recently focused on asthma because of its rapidly increasing prevalence affecting up to one in four urban children, ठीक है, अब देखो, यह बोल रहा है कि public attention जो है in the developed world, developed world में, अभी recently focus किस पर कर रहा है, asthma पर क्योंकि, asthma बहुत ज्यादा फैल रहा है, prevalence मतलब widespread है, common होता जा रहा है, बहुत ज्यादा और affect पर भावित कर रहा है, up to one in four urban children, चार में से एक बच्चे को पर भावित कर रहा है, ठीक है, असर डाल रहा है, clear, अब देखो student, effect जो है, effect मैंने आपको पहले भी बताया, effect verb है होता है, और effect ना उन भी होता है, effect जो है, वो effect क्या है, verb है, ठीक है, effect की अगर अब verb form की बात करें, यह आई एन जी कौन से form है, verb form है, verb form की बात करें, तो इसका मतलब होता है, to make something happen, ठीक है, अब यहाँ पर बात इस context की नहीं हो रहा है, बात किसकी हो रही है, किसी चीज के परभाव डालने की, किसी चीज के असर डालने की बात हो रही है, कि जो अस्थमा है, वो चार में से एक बच्चे के ऊपर असर डाल रहा है, चार में से एक बच्चे को परभावित कर रहा है, तो उस case में सही verb use होगी student affect और इसको ing बन जाएगा affecting धान रखेंगे बहुत ही important concept है यह effect noun और verb दोनों होता है affect सिरफ verb होता है effect का मतलब जब noun verb है तो यह हो गया यहाँ पर to make something happen तो यह बात यहाँ पर होई नहीं रही है बात किसके हो रही है पर भाव डालने की हो रही है तो क् affecting next 223 in spiritualism it is a part of services to communicate with life personalities in the spirit world spiritual में एक service का part है कि communicate करना किसके साथ में life personality के साथ में personalities in this spirit of word spirit word में अब यहाँ देखो error आएगा बीव पार्ट में कैसे देखो with क्या है student preposition है ठीक है preposition के बाद एक चीज़ दिहान लगेंगे जिनली क्या आता है student noun आता है यह नाउन phrase आ सकता है यह जहरंड यह क्या सकता है जहरंड आ सकता है ठीक है परस्नालेटी इस क्या student noun है और कैसा noun है plural परस्नालेटी इस नाउन है और कैसा नाउन है प्लूरल तो इस personality को qualify करने का वर्ड हमें यहां चाहिए ठीक है तो लाइब का parts of speech है noun और personalities का parts of speech भी क्या है noun तो यहां इस noun को qualify करने का अगर हमें word चाहिए तो that should be वो क्या होना चाहिए adjective होना चाहिए adjective होनेगा यहां life के जगे हमें लेना पड़ेगा living क्या होगा living living personalities ठीक है life को replace किस से कर देंगे living से living personalities ठीक है living organism हो सकता है living things हो सकता है ठीक है ठीक है next 224 in Marxist philosophy the bourgeoisie are the social class that came to own the means of production during industrialization Marxist की philosophy में बर्जुआजी किस को बोलते है middle class को ठीक है class है यह french word है यह बर्जुआजी अब यहां error क्या समझ में आ रही है आपको बताओ यहां error है student collective noun की यह बर्जुआजी क्या है class है और class को हम क्यों सा नाउन बोलते है collective noun collective noun जो होता है वो generally singular होता है और कई बार उसके साथ में प्लूरल वर्ब भी आ सकती है singular और प्लूरल ठीक है क्यों क्योंकि अगर वो collective noun as a whole एक बात होती है तब वर्ब singular आती है लेकिन जब क्लेक्टिव क्लेक्टिव नाउन अपने आप में as a whole एक बात होरी है क्या होरी है as a whole एक बात होरी है यहाँ अलग लग नहीं है बर्जवाजी तो यहाँ आने वाली वर्ब आर की जगे क्या आएगा इस आर की जगे क्या आएगा इस next 225 an atom is a smallest constituent unit of ordinary matter that has the properties of a chemical element अब यहाँ पर तो student आपको देखते ही समझ में आना चाहिए था error रहेगी यहाँ एक ही जगे आएगा the smallest क्या है student superlative degree है smallest क्या है superlative degree है और superlative degree के लिए हम क्या use करते हैं the article use करते हैं तो an atom is the smallest constituent ठीक है next 226 unlike a liquid a solid object do not flow to take on the shape of its container unlike a liquid मतलब liquid की तरह नहीं solid object जो है वो do not flow नहीं करता एक shape container की shape लेने के लिए ठीक है यहाँ पर देखो यह a solid object subject क्या है a solid object यह subject कैसा है student singular subject कैसा subject है singular subject है तो यहाँ पर जो verb आनी चाहिए यहाँ पर जो verb आनी चाहिए that should be singular तो डू की जगे क्या लेना पडेगा हमें डू की जगे क्या लेना पडेगा हमें डू की जगे क्या लेना पडेगा हमें डुल्स ठीक है next 227 sulfur while usually polycrystalline may also occur of other allotropic forms with completely different properties sulfur जो usually क्या है while usually polycrystalline may also also occur हो सकती है other allotropic forms में with complete फिल्कुल completely different properties के साथ ठीक है तो occur के बाद में यहाँ of preposition use नहीं होगा occur के बाद में यहाँ use होगा in occur in मतलब अकर पाई जा सकती है अकर हो सकती है की sulfur why usually polycrystalline may also occur in occur हो सकता है किसमें allotropic forms में with completely different properties right next 228 metals can be hammered or pressed permanently out of shape without breaking or cracking metals को क्या किया जा सकता है hammer किया जा सकता है और press किया जा सकता है permanently out of shape without breaking बिना break किये और बिना crack किये यहाँ पर student यह sentence की जो यह work की structure आपको दिखाई दे रही है यह कौन सी structure है model model simple model simple की passive structure है कैसी structure है model simple passive अब आगे अगें अगें आप बोलोगे मैं 17 वाले paper में भर भर के यह parallelism भर बर के parallel construction आया हुए बिल्कुल आया हुए आप देखो can be hammered और यहां और है और क्या है conjunction है तो यहां जो वर्प की form आई है passive form कौंसी form passive तो can be hammered और can be pressed तो प्रेश को यहां replace कर देंगे किसे pressed किसे प्रेश को किसे replace कर देंगे pressed से clear next 229 229 in 19th century astronomical research was focused on the routine work of compute the motions of astronomical objects 19 सदी में astronomical research को focus किया गया था routine work of अभी अभी मैंने आपको एक चीज़ बताई है अभी अभी मैंने आपको एक चीज़ बताई है कि preposition of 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 नहीं है यह ओ ओ ओ ओ जो preposition है और preposition के बात generally क्या आता है noun noun phrase या zerund आता है ठीक है compute क्या है student compute is a verb ठीक है अब यहां हमें noun form चाहिए noun form चाहिए तो of के बाद में यहां compute की जगे क्या करना पड़ेगा computing क्या करना पड़ेगा computing ठीक है next 230 clean air scatters blue light much than red wavelength and so the midday sky appears blue clean air scatters blue light blue light को ज्यादा scatter करती है more than much than की जगे क्या आएगा much than नहीं होता क्या होगा more than वो ज्यादा scatter करती है किसी बजाए red wavelength की बजाए और इसी लिए क्या midday क्या होता है sky क्या होता है blue होता है तो more than comparative degree कौन सी होती है comparison के लिए हम comparative degree use करते है और comparative degree क्या होगी student more or than ठीक है next 231 most optical phenomena can be accounting for using the classical electromagnetic description of light अभी अभी हमने एक question किये है इस तरह के iron आपको समझ में आज आनी चाहिए यह जो अभी दो question किये है can be accounting ठीक है यह यहाँ पर जो sentence है sentence बन रहा है passive ठीक है और passive sentence के लिए model simple की form है तो model plus be plus आना चाहिए यह वर्ब की थर्ड को model plus be plus verb थर्ड यह structure रहने चाहिए ठीक है ना model यह model यह be और यह वर्ब थर्ड तो can be to है accounting की जगे क्या हो जाएगा accounted ठीक है accounting की जगे क्या हो जाएगा accounting can be accounted next 232 a telescope's light gathering light gathering power and ability to resolve small detail is directly related to the diameter of their objective अब यहाँ देखो बात किसकी ओरी की telescope की light gather करने की power ठीक है a telescope एक telescope है singular है किसी लिए यहाँ पर जो वर्ब आई है वो भी क्या है singular is आई है ठीक है अब आगे जो objective है इससे पहले जो possessive आना चाहिए जो possessive आना चाहिए objective नाउन है उससे पहले जो possessive आना चाहिए वो आई होए there there कुन सा है plural जबकि यहाँ subject क्या है singular तो there को replace कर देंगे किस से इट से इट से इट से इट स अब्ज़क्तिव क्यार नेक्स 233 Aeronautical charts are for visual materiological conditions, depicts terrain, geographic features, navigational adds and other adds to navigation. Aeronautical charts यह subject हो गया है ना वो क्या aeronautical charts क्या होते है are the visual metrological conditions ठीक है और aeronautical charts क्या करते है, depict करते है terrain, geographic features, navigational adds तो इस subject के according यहाँ जो verb आई है depicts यह सही नहीं है subject plural है तो verb भी क्या हैंगी plural, depicts को हम replace कर देंगे किसे, depicts से, clear क्योंकि subject क्या है Aeronautical chart है that is plural, तो according to the plural subject we have to choose plural verb. Next 234, the imperial period of Rome lasted approximately 1500 year compared to the 500 years of the Republican era, क्या आरर आईगी student इसमें यहाँ देखो 1500 की बाद में यह 1500 साल की बात हो रही है, प्लूरल है तो यहाँ year को replace करेंगे year से, year को किसे replace करेंगे, year से 500 और यह 1500 ठीक है, यहाँ पर आपको यह question पूछ रही हूँ, three years old girl, यह construction कई बार SEC में पूछा गया, यह question है आपका, आप comment box में जरूर reply करें, यह question है, three years old girl, क्या यह question सही है, नहीं सही है तो इसमें क्या दिक्कत है, वो आपको बताना है, comment में reply जरूर करना है, three years old girl, is it right or wrong, ठीक है, आपको बताना है, three years old girl, ठीक है, next, 235, 235, देखो पढ़ो student का question है, horror movies tends to be a vessel for showing errors of issues across the globe, visually and across the globe, visually and in the most effective manner, यहाँ देखो, देखते ही answer आना चाहिए था, subject verb का question है, subject verb कौन कोई, बिलकुल basic सा question है, horror movies, horror movies का student subject है, और कैसा subject है, plural subject है, अगर subject plural है, then the verb should also be plural, tends को replace कर देगे किस से, tend, say T E and D, tend, clear, next, 236, It was during the reign of Elizabeth first that Britannia came to be view as a personification of Britain. ये तब की Elizabeth first के टाइम की बात है कि Britannia को कैसा देखा जाता था? Passive बन रहा है 2B, 2 plus B, तब simply आगे क्या आनी चाहिए verb की third form. तो view को replace करना है हमें कि say view would say. view को replace करना है कि say view say. Here next 237, hoplite soldiers utilize the phalanx information of order to be effective in war with fewer soldiers. Hoplite soldier ने utilize की phalanx information, sorry phalanx formation को किस के लिए? Effective किस बात के लिए? तो इस बात के लिए हमने ऐसा किया, उसके लिए use आता है in order to. Oaf order to नहीं होता, क्या होता है? तो आता है सही phrase in order to. So, ओप को replace कर देंगे student in order to be effective in war. War में effective होने के लिए with fewer soldiers. Next, 238, evidence from 30,000 years ago in Europe, 30,000 साल पहले जो evidence मिले है यॉरोप में, reveal starch residue on rocks used for pounding plants, वो ये reveal करते हैं, वो ये चीज उजागर करते हैं, वो ये चीज बताते हैं कि जो starch के जो residue थी, जो बच्ची जो remaining जो है, on rocks, rocks पे जो बच्चे वे starch residue वो used for pounding plants, pounding का मतलब होता है किसी चीज को पतक पतक के उसको पीटना, किसी चीज को जैसे plants को किसी rocks के उपर पीटा गया, कुछ हटाने के लिए या किसी तरह से कुछ बनाने के लिए ठीक है, तो pounding हो गया, यहाँ पर error आएगी student, reveal को replace करेंगे, अप evidence from 30,000 years ago in Europe, जो 30,000 साल पहले जो Europe में evidence मिले, उन्होंने यह reveal किया था, clear, next, 239, Lutton gives elasticity to dough, keeps its shape and often give the final product a chewy texture, देखो, यह अगें parallelism, parallel construction बोल सकते है, parallelism बोल सकते है, का question है, बहुत सारे questions 17 means में हम लगातार इसी पर कर रहे हैं, अब देखो, glutton subject है, singular subject है, gives, सबसे पहले आया gives, singular works, ठीक है, gives illaxities to dough, keeps, keeps its shape, यह आगया keeps and often give, यहाँ पर इन्होंने gives, keeps के बाद में क्या ले लिया, give, तो यह wrong हो गया, subject glutton ही चल रहा है, तो उस subject के according, यह gives भी glutton के लिया है, keeps भी glutton के लिया है, और यह give भी किस के लिया है, glutton के लिए ही आया है, तो यह give की जगे क्या करना पड़ेगा, gives, give की जगे क्या करना पड़ेगा, gives, ठीक है मेरे बच्चों, next, 240, यहाँ पर 2017 मेंस के सारे questions हो जाएंगे, यह last question बचा है, regional anesthesia blocks transmission of nerve impulses among the targeted part of the body and the central nervous system, regional anesthesia block करते है, transmission of nerve impulses को कहा, क्या बता रहा है, among the targeted part, targeted part of body or central nervous system, ठीक है, यहाँ पर यह वाला concept भी मैंने आपको इसी class में करवा दिया है, दो-तिन question हम already among और between के कर चुके है, PDF आपको neon classes की app पे मिल जाएगी, यह भी मैंने आपको बता दिया है, अब यहाँ पर देखो, दो चीजों की बात हो रही है, a targeted part of the body, पहली चीज़ और दूसरा, the central nervous system, and यहाँ पर given है, तो among नहीं आएगा, क्या आएगा, between, among और between पे बहुत बार, ssc, bank, serious exam में questions पूछे गए है, बहुत important concept है, और बहुत easy भी है, जितनी तरह के construction possible है, वो सारे construction, ठीक है, मैंने उस PDF में दे रखे हैं, clear, वो PDF आपको pre मिल रही है, आपको जरूर पढ़नी चाहिए, और यह देखना चाहिए, कि नियोन किस लेवल पे content देता है, जहां भी आप पढ़ रहे हैं, उसे compare जरूर करें, next question देखते है, 241, millions of Jews lost their kith and kin in Hitler concentration camps, millions of Jews ने खो दिया, अपने kith and kin, मतलब relatives को, अपने relatives को millions of Jews ने खो दिया, किसमें, हिटलर के concentration camps में, हिटलर के concentration camps में, तो यहां पर आप देखो, position show हो रहा है, हिटलर के, याने concentration camps कौन से, हिटलर के, तो position show होने के लिए, position show होने के लिए, हमें क्या use करना पढ़ता है, apostrophe S, तो हिटलर के बाद में, आपको लगाना पढ़ेगा, apostrophe S, हिटलर's concentration camps, राइट, next, हाँ, 242, mother-in-laws are a nuisance, mother-in-laws are, याने के, यहां पर यह जो subject है, इसको plural माना गया है, प्लूरल consider किया गया है, और प्लूरल जब भी हम compound noun का, जब भी हम compound noun का, प्लूरल बनाते हैं, जब भी हम compound noun का, प्लूरल बनाते हैं, तो main word, chief word, principal word के बाद में, एस लगाते हैं, जैसे mother-in-law, for example, singular में बना mother-in-law, अब इसका plural बनाना है, तो क्या बनेगा, mothers-in-law, right, क्या बनेगा, mothers-in-law, clear, son-in-law है तो sons-in-law, daughter-in-law है तो daughters-in-law, clear, commander-in-chief है तो commanders-in-chief, right, तो यह तो हो गए student plural की बात, तो यहाँ पर यहाँ error क्या है, mother-in-laws नहीं होगा, क्या होगा, mothers-in-law होगा, S का बाता है, जब हम position show करते हैं, जब हम position show करते हैं, तब हम apostrophe S लगाते हैं, लेकिन यहाँ पर position नहीं, यहाँ पर plural की बात हो रही है, इसलिए यहाँ आर आया है, आर आया है, तो क्या आएगा, mothers-in-law, right, next, question number 243, today people is ignorant of the things that are happening around them, आजकर लोग जो है, वो बिल्कुल ignorant बने हो, ignorant मतलब अज्यानी, जिसको कोई knowledge ही नहीं है, यहाँ पर root word आप देखोगे student, root word है, gnos, gnos या gnome का मतलब होता है, knowledge, root word, gnos या gnome का मतलब क्या होता है, knowledge, और kogn का मतलब भी होता है, knowledge, ठीक है, आई जी, आई किसके लिए है, not के लिए, याना without knowledge, without knowledge क्या हो जाता है, ignorant, without knowledge, जिसके पास में कोई knowledge नहीं है, वो क्या है, ignorant, तो today people is ignorant of the things that are, लोग बिल्कुल ही क्या है, जिनके कोई knowledge ही नहीं है, जिनके पाचारों तरफ जो चीजें हो रही है, अब देखो, यहाँ पर simple सा error था, simple सा error क्या था, student, people है, तो यहाँ जो people, people कैसा subject है, subject है, कैसा plural subject है, plural subject है, तो verb क्या आएगी, plural, यहाँ इसकी जगे क्या आएगा, are, इसकी जगे क्या आएगा, are, next, question number 244, I think so, you have taken the right decision, मैं ऐसा सोचता हूँ, कि तुमने बिल्कुल सही decision लिया है, right decision लिया है, यहाँ क्या error है, बताओ, यहाँ error है, यहाँ so नहीं आएगा, I think, I think के बाद में यहाँ so का use नहीं होगा, think so, यह नहीं लिखेंगे, I think you have taken the right decision, so का use यहाँ पर गलत है, ऐसा नहीं है कि think के बाद में आप so नहीं ले सकते हैं, ऐसा भी नहीं रतना है, sentence पर depend करता है, जैसे अगर negative sentence है, अगर negative sentence है, और आप ऐसा नहीं सोचते हो, आप ऐसा सोचते हैं कि ऐसा मैं नहीं सोचता हूँ, तो क्या बोलोगी, कोई sentence है, उसके बाद में क्या बोलोगी आप, I don't think so, ठीक है, यह चीज अच्छी है, अग मैं आपको बोलूँगी, सो जो है, यहाँ पहले जो sentence है, उसके according use हुआ है, तो negative sentence में हम सो ले सकते हैं, बट इस तरह जो sentence है, इसमें सो का use गलत है, I think you have, सो का कोई use नहीं है, clear, next, 245, when Albert stayed at the African jungle, he chose to put up with many inconveniences such as wild animals and poisonous insects, जब Albert कहाँ था, तैता था, African jungle में, तो उस case में उसको put up with, put up with का मतलब होता है, student tolerate, put up with का मतलब क्या होता है, tolerate करना, उसको बहुत सारी us with high, inconveniences, मतलब us with high, उसको सहन करनी पड़ी, tolerate करनी पड़ी, जैसे की wild animals थे वहाँ पर, जंगली जानवर, और poisonous, poisonous की spelling भी थोड़ी सी सही कर लेंगे, poisonous की यह होती है, spelling, और बहुत जहरी ले, insects थे, यहाँ पर preposition की आरण है, stay, add नहीं, यहाँ रहने के लिए क्या आएगा, stay in, add को आप replace करेंगे, इन से stay in, clear, next, 246, I recall you telling me the story of the seven witches, but I cannot remember where or when, I recall, मुझे मैं recall कर रहा हूँ, वापस recall करना, ठीक है, कि स्टोरी तो तुम seven witches की सुनाते थे, बट लेकिन अब मुझे याद नहीं आ रहा, कब और कहा, यहाँ पर जो केस है, यहाँ पर जो आरर है, वो है, possessive, possessive case, plus zerand की, किसकी आरर है, possessive case plus zerand, यानि कि जब भी zerand आता है, और उसके पहले हमें pronoun अगर use करना होता है, तो वो pronoun का क्या use होता है, possessive case use होता है, तो यहाँ I recall you, तो you subjective है, you objective है, लेकिन हमें यहाँ zharand, टैलिंग क्या है, zerand है, तो इसके पहले possessive case लेना पड़ेगा, और possessive case भी कौन सा लेना होगा, possessive adjective लेना होगा, कैसे लेना होगा, possessive adjective, जैसे देखो, you है, तो you subjective हुआ, you objective हो गया, your possessive adjective है, और yours possessive pronoun है, तो हमें पजेसी एजटेव लेना होगा कि यह जो फापजेशन है यह किसके साथ शो कर रहे है जरेंड और जरेंड क्या होते है वर्बल नावन होते है तो यहाँ पर हमें you को रिपलेश करना पड़ेगा किसे यॉर से you को किसे रिपलेश कर देंगे यॉर से ठीक है next 247 I was surprised when the hostess smiled as if she saw me before मैं बहुत surprised हो गया था कि जब hostess ने मुझे smile किया मानो कि उसने मुझे पहले before से क्या बोलना है पहले पहले कभी उसने मुझे देखा हो तो यहाँ पर error देखो past perfect और past simple tense किया है जो हम बहुत बार कर चुके है past perfect जो पुराना action है उसके लिए past perfect आता है नए action के लिए past simple आता है तो यहाँ पर action हो रहा है कि उसने मुझे पहले कभी देखा उसने कभी पहले देखा फिर उसने smile किया याने बोल रहा है कि उसने मझे पहले कभी देखा हो, इसमीजे आज उसने मुझे स्माइल की, ठीक है, तो यहाँ सो को हम replace कर देंगे, हाद सीन से, हाद सीन जो tense है student, हाद सीन कौनसा tense हो गया, past, perfect, had, had plus वर्प्थर, had plus वर्प्थर कौनसा होता है, past, perfect होता है, ठीक है ना तो सोग को रिप्लेस करोगे आप किससे हैट सीन से नेक्स्ट तू फॉर्टी एट इच वन ऑफिस सिस्टर्स वर हाड़ वोकिंग इच वन यह अगेन आप देखो यह परतेक की बात हो रही है परतेक चुसके जितनी भी सिस्टर्स है उसकी दो है चार है पांच है साथ है तस है दस मेने है लेकिन वह सारी की सारी मतली इच अन परतेक की बात हो रही है एच वन की बात हो रही है और इच वन के लिए हम क्या यूच करेंगे singular वर को रिप्लेस कर देंगे किसे वाद से ठीक है नेक्स तू फॉर्टी नाइन इस नीड फॉर अफेक्शन स्टांप फ्रॉम इस फादर्स लोग एपसंस उसकी जो नीड है अफेक्शन की लगाव की जो उसकी नीड है वह कहां से हुई है उसके फादर की पजेशन है फादर की लंबी एपसंस की वजह से फादर की लंबी absence का result क्या हुआ उसका result यह वा कि उसके मन में affection की एक नीड हो गई लगाव लगाव की एक नीड हो गई है तो यहाँ पर यह stamp from something stamp from something क्या होता है किसी चीज का result जो निकल के आता है ठीक है stamp from तो ठीक है यहाँ पर आप देखो student यह question बनता है आपका यह question बनता है subject verb agreement का यह question आपका बनता है subject verb agreement का कैसे मैं यह देखो यहाँ पर यह his need for affection यह पूरा का पूरा एक सब्जेक्ट है group of words है यह क्या है सूर्स अब जेक्ट है सब्जेक्ट कैसा group of words group of words का subject है और यहाँ जो main chief word है वो है need need कहाँ पर उसकी जरूरत need यहाँ as a verb नहीं आया है need as a noun आया है जीज जो possessive है और need क्या है noun कि उसकी affection की need तो need क्या है यहाँ पर singular uncountable ठीक है तो यहाँ पर जो verb आयेगी वो भी क्या होनी चाहिए singular stamps तो need के according आप क्या लोगे stamps लोगे clear next 250 due to his negligence he failed in the examination बहुत सारे बच्चे ऐसा सोच रहे होंगे कि due to starting में नहीं आ सकता तो यह आप पर गलत है due to और owing to दोनों को यह मैं इतने time से पढ़ा रही हूं बच्चों को यह confusion रहते हैं due to owing to दोनों का meaning होता है because of और यह दोनों ही sentence के starting में और sentence के बीच में कहीं पर भी आ सकते है पहली चीज यह चीज मैंने अपनी regular मेरी classes होती है आप पर जो मेरी paid batches की class है वहाँ पर मैंने चीजे करवाई हुई है बच्चों को पता है तो यह दोनों का मतलब because of होता है यह starting में भी आ सकते हैं बीच में भी आ सकते हैं ठीक है इन दोनों का जो difference है वो difference यह है कि due to जो है वो verb को follow करता है लेकिन owing to नहीं करता है ठीक है इसका example मैं आपको करवा देती हूँ जैसे for example his success was his success was due to या owing to his mother ठीक है अब आपके पास में दो option है उसकी success किसकी वज़े से थी उसकी mother mother की वज़े सी because of his mother ठीक है his success was due to या owing to his mother तो due to और owing to में यह चीज़ हमेशा ध्यान लेखेंगे यहाँ पर owing to नहीं आएगा जब भी verb को follow करेगा जब भी verb को follow करने की बात आएगी तब हम owing to नहीं लेंगे बस उस time पर क्या लेंगे due to यही due to और owing to का difference है बाकि due to और owing to दोनों हर context में use हो सकते हैं ज्यादा use due to होता है बस है ना clear हो गया यहाँ तक बहुत सारे बच्चों को due to owing to का difference के बारे में बहुत सारे difficulty रहती है आज मैं चीज़ आपको clear करवा देती हूं कि due to owing to दोनों sentence के starting में sentence के mid में use हो सकते है बस verb जब follow करने की बात करेंगे तब owing to नहीं आएगा अभी sentence में कोई आरा नहीं है due to his negligence उसकी negligence की वज़े से because of his negligence he failed in the examination वो examination में fail हो गया तो यहां क्या आजाएगा students no error next 251 Ramesh is smarter enough to get selected for this post without any recommendations Ramesh जो है वो इतना smart इतना enough smart तो है कि वो इस post पे select हो सकता है बिना किसी recommendations के अब यहां enough की अगर हम बात करें तो enough adjective भी होता है और enough जो है वो adverb भी है जब enough adjective होता है तो वो noun को qualify करता है जैसे मालो enough money अब money noun है तो enough जो है वो money के पहले आके क्या बन जाएगा adjective ठीक है और अगर adverb की बात करें rich है rich क्या है adjective है rich enough बोल रहे है तो यहां पर enough क्या हो गया adverb यहां पर enough क्या हो गया adverb clear अच्छी क्या है अब देखो इस sentence में जब हम यहां बात कर रहे हैं तो यहां smarter की smart की comparative degree आई हुए है जबकि कोई comparison यहां पर हुआ ही नहीं है कोई comparison नहीं हुआ है वहाँ comparison जब है ही नहीं तो comparative degree क्यों लेंगे नहीं लेंगे हम smarter को replace कर देंगे किससे smart से किससे करेंगे smart smart क्या है adjective है और enough क्या है student adverb clear तो यह पार्ट में error हो जाएगा इसमें smarter को replace किससे कर देंगे smart से next 252 madhu lived in Mumbai since 1970 to 1985 but is now living in Chennai madhu जो है 1970 से लेकर 1985 तक तो वो मुंबई में रहती थी लेकिन अब वो है वो Chennai में रह रही है अभी sentence में देखो since और to का use हुआ है जो बिलकुल भी appropriate नहीं है तो यहां हमें since को replace किससे करना पड़ेगा from से क्योंकि एक time period की बात की गई है अवधी है कि 1970 से लेकर 1985 तो यहां 70 से लेकर 85 की बात हो रही है तो क्या बन जाएगा यह from 1970 to 1985 ठीक है next 253 it has been shown that very high doses of vitamin C causes cancer cells to grow यह वह यह शो हो चुका है कि ज्यादा vitamin C की high dose लेने से high doses high doses लेने से जो एक्शली क्या होता है cancer cells जो है वो ग्रो करती है यहां क्या एरर है students यहां यहां यह है क्या आप देखो यहां यह sentence हुआ it has been shown that अब दूसरा sentence हुआ very high doses of vitamin C यह subject है क्या very high doses of vitamin C यह subject हुआ और इसमें जो chief word है chief word क्या है causes doses doses की वज़े से यहां पर आना चाहिए cause क्योंकि doses क्या है plural subject doses कैसा subject है plural तो we have to use plural verb और causes कैसी verb हो गई singular तो cause right answer क्या हो जाएगा cause ठीक है next 254 excess energy intake from food may fuel the growth of several cancers ज्यादा energy intake करना क्या कर सकता है growth बहुत सारी cancers ठीक है तो इसमें कोई आरर नहीं है no error next Mr. Gaurav Sharma is coming to dinner Mr. Gaurav Sharma dinner के लिए आ रहे है कोई आरर नहीं है no error 256 you have been working very hard for the past two years past two years से तु बहुत hard work कर रहे हो ठीक है for the past for किस में आता है student perfect या perfect continuous में तो यहाँ देखो how been working दिया हुआ है how been working कौन सा थेंस हो गया present perfect present perfect continuous कौन सा थेंस हुआ student present perfect continuous राइट present perfect continuous है अब यहाँ पर question tag बन रहा है question tag में हमें चीज़ ध्यान रखनी होती है कि अगर sentence positive है तो question tag negative में बनता है अगर question sentence negative है तो question tag positive में बनता है और जो वर्ब यहाँ use हुई है जो tense use हुआ है उसी के according हम question tag frame करते है यहाँ पर देखो isn't it लिखा हुआ है जबकि sentence isn't it किस में हो गया present simple में जबकि sentence किस में है present perfect continuous में सो हमें replace करना पड़ेगा यहाँ पर have haven't you subject क्या है you और helping verb क्या है have तो isn't it को replace किस से करना पड़ेगा haven't you से clear C part में error हो जाएगा next 257 I visited my grandpa and grandma's house and found they are missing देखो यह चीज़ आप ध्यान रखना possession में noun में आप कोई चीज़ पढ़नी चाहिए ठीक है मैंने अपनी regular classes में यह चीज़ पढ़ाई है बच्चों को कि जब joint position होता है जैसे कि दादा और दादी का घर एक ही है तो जब joint position होता है उस case में हम apostrophies last वाले पे ही लगाते हैं दोनों पे apostrophies नहीं लगाते हैं दोनों पे apostrophies लगाने का मतलब यह है कि उन दोनों का अलग अलग separate position है clear कोई भी दो लोगों का joint position हो सकता है husband wife का भाई भाई का तो जब भी joint position होगा तो एक पे ही apostrophies लगेगा और वो last वाले पे लगेगा तो यहाँ कोई error नहीं है जनरली बच्चे भी पार्ट में error करते हैं इस question में ठीक है तो found them missing clear next 258 you should learn to adopt yourself to changing circumstances आपको सीखना चाहिए अपने आपको circumstances की according circumstances change हो रहा है उसके according आपको change होते रहना उस circumstances की according आपको अनुकूल होना है और यहाँ verb यूज हुए adopt adopt का मतलब क्या होता है student गोद लेना adopt ठीक है इस context में सही वर्ड क्या आएगा adapt a-d-a-p-t adapt clear adopt मतलब गोद लेना ओसे आप याद कर सकते ओफिन अनाथ बच्चों को गोद लिया जाता है ठीक है और एक होता है a-d-e-p-t इसका मतलब होता है skillful a-d-o-p-t a-d-a-p-t तो यहाँ पर sentence के context के according के आएगा adapt you should learn to adapt yourself और एक चीज़ आपको बता दू adapt, acquire, address, behave, conduct, prostrate यह कुछ as introduce, enjoy ऐसी verbs है जो कैसी verbs है transitive है इनको object चाहिए otherwise यह क्या लेती है reflexive pronoun तो reflexive pronoun भी यह इशारा हमें कर रहा है clear है मैं आपको जो PDF दोंगे उसमें भी आपको complete solution मिलेंगे clear next he was smiling but his eyes retain a look of solemnness वो smile कर रही थी लेकिन उसकी आखे जो थी वो smile कर रहा था ठीक है ही है ठीक है वो smile कर रहा था लेकिन उसकी आखे बनी हुए थी कैसी a look of solemnness यहाँ पर error देखो यहाँ collocation का error है यहाँ आएगा a look of solemnity ठीक है solemnity का मतलब होता है जो seriousness रखते हैं चाहरे पर serious मतलब कुछ गंबीर थी वो गंबीर था वो ठीक है तो गंबीरता के लिए use होता है और यह collocation है a look of solemnity ठीक है next 260 I shall go by three o'clock train मुझे three o'clock की train से जाना चाहिए जाओंगा I shall go मैं जाओंगा किससे three o'clock की train से अब यहाँ देखो three o'clock यह जो position यहाँ पर आया है position यहाँ पर unnecessary use किया गया है इस position का यहाँ कोई भी use नहीं है simply क्या बनेगा three o'clock train क्या बनेगा three o'clock train clear students next next question number 261 in my opinion a pencil is always more preferable to a pen मेरी राहे में pencil pen से हमेशा preferable रहती है ठीक है यहाँ पर error students इस पार्ट में more नहीं आएगा क्योंकि preferable का मतलब ही हम किसी चीज में से एक दो चीजों में से किसी को choose कर रहे है ठीक है pencil की बज़ाए pen को choose कर दे है तो यहाँ पर अपने आप ही preference का भाव है more का भाव यहाँ include है more और most तोनों ही हम preferable के पहले use नहीं करेंगे ना more लेंगे और ना ही most लेंगे यह चीज ध्यान रखेंगे ठीक है ना ही more preferable आएगा और ना ही most preferable next 262 the climate of Mumbai is better than Hyderabad अभी sentence को देखो sentence क्या बोल रहा है कि Mumbai का climate Hyderabad से better है तो यहाँ पर जो comparison हो रहा है better than का वो गलत चीजों के बीच में हो रहा है sentence क्या बोलना चाहता है कि Mumbai का climate Hyderabad के climate से better है so यहाँ पर देखो the climate of Mumbai is better than the climate of Hyderabad यह होना चाहिए था ठीक है अब क्या होता है pronoun के case में क्या होता है कि यह climate climate यह यहाँ पर भी climate और यहाँ पर भी climate यह दोनो climate है इसके repetition को दूर करने के लिए pronoun में चीज सिखाई जाती है क्या कि the climate of Mumbai is better than that of Hyderabad that of का मतलब क्या है student यह climate है ठीक है तो यहाँ पर this that these or those यह demonstrative pronoun होते है in demonstrative pronoun के concept में यह चीज आपको सिखाते होंगे मैं तो अपने बच्चों को सिखाती हूँ ठीक है कि जब यहाँ पर singular noun होता है singular तब तो क्या आएगा that of और यहाँ पर अगर होता the mangoes of Mumbai is better than या the roads of Mumbai is better than तो यहाँ पर क्या आता those क्योंकि फिर क्या हो जाता यह वाला noun plural तो अगर noun singular है ठीक है तब तो हम क्या लेते है that of उस noun की repetition को दूर करने के लिए और अगर noun क्या है plural है तो हम क्या लेते है those of if the noun is plural अगर noun plural है तो हम those of लेंगे तो हम that of लेंगे क्यों इस noun की repetition को दूर करने के लिए क्यों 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 क्या होता है noun की repetition को दूर करना होता है तो यहाँ यह pronoun that of these of इस noun की repetition को दूर कर रहे है clear as students next the best known leader among them were Mahatma Gandhi Sardar Padil and ज्वाहरलाल Nehru अब यह बोल रहा है उन leaders में से जो best leader से best known leader उन में से कौन है Mahatma Gandhi Sardar Padil और ज्वाहरल नहरू तो यहाँ पर वर बिल्कुल सही है कुछ books में आपको वर में आरर देगा यहाँ आरर है leaders सही statement बनेगा the best known leaders best known leaders कौन कौन से है Mahatma Gandhi Sardar Padil और ज्वाहरलाद नहरू उन में से मालो 10, 50, 100 जितने भी लोग थे उन में से तीन की बात हो रही है तो तीन की बात हो रही है तो यहाँ leader नहीं आकर के क्या आना चाहिए leaders clear next 264 the burglar stole all the money in the house but surprisingly missed the jewellries in the locker burglar ने सारे साब कुछ चोरी कर लिया घर में से लेगिन यह बहुत surprise होने वाली बात है कि उसने jewellries जो कि locker में पड़ी थी उसको miss कर दिया तीक है यहाँ एक चीज़ देखेंगे jewellries jewellries गलत होगा सही word होता है jewellry क्यों? क्योंकि jewellry एक uncountable noun है और uncountable noun का plural नहीं बनाया जा सकता jewellry रहेगा jewellries आप नहीं करेंगे क्यों? क्योंकि jewellry क्या है uncountable noun जोल्री को आप यह बोल सकते हो silver jewellery gold jewellery आप लगा सकते हो silver लगा सकते हो gold लगा सकते हो pieces of jewellery बोल सकते हो but jewellry को plural नहीं बना सकते हो चीक है? next 265 owing to owing to the disturbing noise the speaker was forced to adjourn the meetings owing to का मतलब होता है students because of यह reason क्या दे रहा है कि disturbing noise की वज़े से speaker को force किया गया कि वो अपनी meeting को adjourn कर दे तो यहाँ पर meetings आया है तो meetings नहीं आकर कि क्या आएगा context जो sentence का context है उसके according अब speaker जो है कुछ बोल रहा था लेकिन noise disturbing आ रहा था तो meeting को क्या कर दिया गया adjourn कर दिया गया तो meetings नहीं आएगा बात किसकी हो रही है एक meeting की हो रही है got my point owing to जो है owing to का concept मैंने यहाँ पर इस class में इस वीडियो में बहुत अच्छे से बताया है एक बार और देख लेंगे owing to का मतलब होता है because of जैसे owing to his illness owing to his illness he could not he could not continue with his studies owing to due to का लेके बहुत सारे doubt है students को वो भी clear हो जाएंगे आगे भी मैंने इस तरह के questions आए हुए है वो भी बताए है यहाँ समझेंगे owing to का मतलब क्या है because of अपनी बीमारी की वज़े से वो अपनी studies के साथ में continue नहीं कर पाया ठीक है तो यह बिल्कुल सही है इसमें कोई आरण नहीं है और owing to का मतलब क्या होता है because of होता है clear next 266 no man can become a great artist unless he apply himself continually to his art कोई भी man great artist नहीं हो सकता जब तक की वो he unless he apply himself ठीक है अब यहाँ पर आपको error समझ आ गई होगी he कैसा subject है singular he कैसा subject है singular तो आगे आने वाली verb भी क्या होनी चाहिए singular यहाँ applies की जगे क्या करना है आपको applies apply की जगे क्या हो जाएगा apply just because of he क्योंकि he क्या है third person singular है तो आगे आने वाली verb भी singular होनी चाहिए next no one wants to drive to work anymore because of traffic jams at rush hours कोई भी drive नहीं करना चाहता है drive to work anymore क्योंकि traffic jams मिलते हैं कहां rush hours में यहाँ traffic jams बिलकुल सही है इसमें कोई दिकत नहीं है बहुत वार बच्चों को लगता है जिए ट्राफिक jam ही होगा नहीं ट्राफिक jams भी होता है plural भी बनाया जा सकता है इसलिए इस सेंटेंस में कोई आरर नहीं है no error next 268 as they climb higher the air became cooler जैसे वो उपर गए तो उनको और ठंडी मिली ठीक है जो हवा थी वो ठंडी होती गई तो यहां यह became किसको डिनोट कर रहा है पास को डिनोट कर रहा है तो यहां पर भी पास्ट आना चाहिए as they climbed क्या आएगा climbed climb को replace कर देंगे climbed से as they climbed higher the air became cooler right next rama has no taste in classical music rama का classical music में कोई टेस नहीं है याने rama classical music को पसंद नहीं करती है उसकी liking नहीं है classical music right यहां पर error है students इन की जगे ओ इन की जगे फोर आएगा taste for classical music ठीक है taste for something होता है ठीक है अब ऐसा नहीं है कि टेस्ट के बाद में आप इन नहीं ले सकते taste के बाद में इन भी आता है लेकिन तब उसका meaning change हो जाता है taste in का मतलब होता है जब किसी इंसान को किसी चीज के बारे में बहुत knowledge हो कि उसकी अच्छा बुरा बता पाए ठीक है अच्छे से जानते हैं उसके पीछे reasons होते हैं तो taste in clothes हो सकता है ठीक है taste in clothes लेकिन जब हम liking की बात करते हैं पसंद ना पसंद की बात करते हैं तो उसके लिए क्या आता है taste 4 आता है clear रटना नहीं है समझना है यह चीज ध्यान रखेंगे ऐसा नहीं रटना है कि हमेशा taste 4 ही होगा taste in भी हो सकता है पर उसकी condition change हो जाएगी और यह condition change हो रही है यह आपको कैसे पता चलेगी यह आपको पता चलेगी जब आप sentence को पढ़ेंगे उसके context को समझेंगे clear का unique feature क्या है is that it enables seamless telephone calls even when the user are moving around wide wide areas अब आपको शायद आपको इस sentence का मेरे पढ़ते समय ही error पकड में आ गया होगा बहुत ही easy error है user again subject verb agreement का error है user क्या है singular है तो आर की जगे क्या आएगा is ठीक है user क्या है singular है इसलिए आर की जगे क्या आएगा is आएगा next 271 my father though old मेरे पापा बुडे होने के बावजुद भी यद भी ठीक है goes everywhere हर जगे जाते हैं by foot पैदल चलने के लिए पैदल चलने walking के लिए by foot नहीं आता क्या आता है own foot important है ठीक है ये प्रेज ध्यान रखेंगे walking के लिए क्या आएगा own foot बहुत important है कई questions यहां से बनते हैं ठीक है next 272 you better consult a doctor immediately तुम्हे immediately doctor को consult करना चाहिए याने sentence मोलना चाहता है you should consult a doctor immediately ठीक है यहां पर error यह है कि should के भाव के लिए हम use करते हैं had better ठीक है had better का मतलब क्या होता है student should तुम्हें ऐसा करना चाहिए ठीक है ऐसा भाव कौन देता है had better जैसे for example देखेंगे जैसे you had better had better go ध्यान रखेंगे had better यहां से भी question आते है had better के बाद में हमेशा bare infinitive आता है you had better go to the doctor you had better go to the doctor about your cup about your cup तुमारे cup के लिए तुम्हें किस से consult करना चाहिए कहां जाना चाहिए doctor के पास जाना चाहिए तो ऐसा चाहिए का जो भाव है वो कौन देता है had better clear है next 273 and received the promotion instead of Suzanne as Ann is senior than Suzanne in age though Suzanne had worked there before Ann this sentence में जो error है belong करती है adjective से आपने सुना होगा मेरे बच्चों ने तो सुना है जो मुझसे पढ़े है आप पे जो online bash में पढ़ रहे है कुछ latent कुछ latent comparative होते है latent comparative जैसे की senior junior inferior superior posterior anterior prior ठीक है इनके बाद में comparison के लिए then नहीं आकर के इनके बाद में comparison के लिए 2 आता है senior 2 होगा senior then नहीं ओकर के क्या होगा senior 2 यहां पर यह तो होगे error B में ठीक है यहां पर मेरे लिए आप मेरे पास आपके लिए एक homework है बहुत सारी जगह लिखा होता है कि elder के बाद में 2 आता है यह मेरा question है आपसे मुझे आप ऐसा कोई exam में आयोगा question दिखाएंगे जहां elder के बाद में 2 आता है और ऐसा आता है तो क्यों आता है और क्या ऐसा possible है कि जहां भी आपने पड़ा हो वो गलत हो और elder के बाद में 2 नहीं आता है ऐसा elder का क्या concept है वो आप complete मुझे comment box में जरूर बताएंगे और आपका answer आपका reply जानने के बाद मैं यह concept जरूर बताऊंगे आपको बहुत ही interesting अच्छा concept है और आपने जो पढ़ा है उससे different है ठीक है elder के बारे में discuss करेंगे comment box में next 274 the officer has given orders to his soldiers yesterday ठीक है officer ने अपने soldiers को order दे दिया था कब yesterday इस sentence में क्या दिक्कत है देखो yesterday जो है जब single एक sentence बनता है एक ही sentence होता है तो और yesterday आता है तो yesterday denote करता है student past simple को किसको denote करता है past simple को ठीक है past simple में क्या आती है verb की second form आती है कौन सी form आती है verb second यहाँ देखो has given orders तो has or given यह present perfect है यह गलत हो जाएगा हमें चाहिए गे अब इस question बनाने वाले ने दिक्कत क्या की has दर दे दिया given उदर दे दिया और हैस के जगे हम had करते हैं तो यह past perfect में हो जाता है और past perfect हमें कब पता चलेगा जब सेंटेंस होगे ठीक है तो यहाँ पर ssc ने तो ए पार्ट में ही आरर दिया है बट यह एक्शुल में bonus question है जब दो यहाँ पर error दो पार्ट में आरर सही करने से सही होगा बट कई बार क्या होता है कि इसको इस तरह से देखा जाता है कि अगर यहाँ से स्थार्ट होई एरर इस हलुए फेल्पिंग की वजह से स्थार्ट अगर यहाँ हां नहीं आती तो सीदह गेव आता तो यह sentence सही हो जाता वो कोई भी logic आप दे सकते हो बट यह जो sentence actual में सही नहीं है इस तरह से आरर नहीं बनाने चाहिए और ना बनती है इस तरह की आरर यह अगर हो उस तरह में पर यह पार्ट में आरर दिया था बट यह bonus question है, clear? Next, 275 When you're in doubt about your best friend, loyalty, you can't help being disappointed जब आपको doubt हो अपने best friend की loyalty पे तो आप disappoint, you can't help आप help मतलब आप तो disappoint होंगे ही होंगे, चीज को आप रोक नहीं सकते ठीक है, यहाँ पर error क्या है student, you're in doubt, you're in doubt नहीं होगा Your क्या है students, possessive, your है possessive adjective, ठीक है जो किसके लिए आता है, noun के लिए आता है, यहाँ पर कोई noun given नहीं है यहाँ चाहिए हमें subject, यहाँ हमें क्या चाहिए, subject चाहिए तो subject की form क्या आएगी, you और उसके बाद में you के according verb क्या आएगी, are when you are in doubt, here next, 276, scarcely had he gone, then I remembered his name scarcely hardly no sooner, यह बहुत important है, इससे बहुत सारे question लगातार exam में आए हुए है, ठीक है, और यहाँ पर मैंने अप पर इसकी PDF दी हुई है, इन वर्जन पर बेस जितने भी concept है, जितने भी उनकी बहुत ज्यादा research PDF मैंने आपको दिये है, आप उसको जरूर पड़े, ठीक है, scarcely यहाँ पर जो error है, वो यह है, scarcely के बाद यहाँ then नहीं आएगा, क्या आएगा, when आएगा, then किस के साथ आता है, no sooner के साथ, hardly के साथ भी when और scarcely के साथ भी when, यह देखो, यहाँ पूरा मैंने scarcely की, perfect की structure भी बताई है, no sooner, complete आपको एक एक चीज बहुत depth में बताई है, यह करने के बाद आप बिल्कुल basic से समझ जाएंगे, कि inversion क्या होता है, और बिल्कुल advanced level तक मैंने बताया है, जरूर पड़े आप, ठीक है, again देखो inversion का case आ गया, Were I the president, I would award a title, अब देखो, यह बहुत सारे बच्चे इसको गलत कर जाते हैं, उनको लगता है कि वर आया है, आगे ऐसा नहीं होना चाहिए, बट यह बिल्कुल सही है, यह sentence बिल्कुल सही है, It's a case of inversion, जब हम वर्ब को आगे ले लेते हैं, वर्ब को, तो हमें इफ की requirement नहीं होती है, क्योंकि वर्ब खुद ही एक conditional word का काम करता है, जैसे देखो, यहाँ पर यह conditional closes में किस तरह inversion apply होता है, यह मैंने पूरा detail में दिया है, Hindi medium वालों को भी प्रेशान होने की ज़रत नहीं है, बिल्कुल Hindi में भी लिख कर दिया, आप easily पढ़ सकते हैं, English वाला भी पढ़ सकता है, Hindi वाला भी पढ़ सकता है, कोई दिक्कत नहीं आने वाली है, मैं बार बार बोल रही हूँ, जो content मैंने design किया आना, वो आपके लिए best content है, free में मिल रहा है, आपको जरूर पढ़ना चाहिए, ठीक है, यहाँ देखो, head से भी बन सकता है, word से भी बन सकता है, should से भी बन सकता है, देखो, was she my daughter, ठीक है, was she my daughter का same meaning है, अगर यह लिखता, if she were my daughter, वही same चीज़ यहाँ है, were I the president, यह लिखा, यह यह लिखता, if I were the president तो अभी same रहता, clear, यह कौन सा case है, imaginary condition, कैसी condition है, imaginary, इसको हम नाम देते है, imaginary condition, याने ऐसा होता, तो ऐसा हो जाता, ठीक है, तो ऐसे conditions में generally were used करते है, clear, next, यह PDF है, inversion की, बिल्कुल basic से की inversion होता क्या है, बिल्कुल subject verb, inversion कितने type का होता है, auxiliary verb before subject, whole verb, auxiliary से क्या क्या बन सकते है, whole से क्या होता है, यह पूरा detail में मैंने दिया है, यह आपको neon की जो app है, वहाँ पर आपको study material में मिल जाएगा, चीक है, next, 278, the patient died despite he had received the best medical help, patient मर गया, best medical help मिलने के बावजूद भी patient मर गया, यहाँ पर student error है, यह जो despite है, despite जो है, वो उसके बाद में कोई noun आता है, यह हम बोले की verb की ing form, जो noun की टेरा function करती है, वो आता है, यह नाउन का कोई part ही, जनरली despite के बाद में आएगा, तो यहाँ पर सही word आएगा, although, despite क्या बनेगा, the patient died, although he had received the best medical help, अगर हम इसको despite से बनाते हैं, तो sentence थोड़ा change करना पड़ता हमें, कि the patient died despite receiving the best medical help, तो भी यह सही context दे सकता था, बट यहाँ पर सही word क्या हो जाएगा, although, contradiction है, कि best medical help मिलने के बावजूद भी, क्या हुआ, patient मर गया, clear, despite होता है, वो in spite of के बराबर होता है, यह आपने पढ़ाई है, despite is equal to in spite of, इसके के बाद में, of use नहीं करते हैं, next, 279, one of my friend has gone to Canada, मेरे दोस्तों में से, एक दोस्त कहाँ चला गया है, Canada, चीक है, तो यहाँ दोस्तों में से, ज्यादा में से, एक को चूज करना होता है, बहुत सारी चीजों में से एक, तो हम लेते हैं, one of, और one of के बाद वाला नाउन, one of के बाद वाला नाउन क्या होता है, plural, one of के बाद आने वाला नाउन हमेशा क्या होता है, plural, तो यहाँ एरर क्या हो गई, friend की जगह क्या आएगा, friends, one of my friends, क्या बनेगा, one of my friends, next, 280, Florence Nightingale was called, lady with the lamp, आपने सुना होगा, Florence Nightingale के बारे में, जो खुद और बाकी नर्शे के साथ में मिल करके, soldiers को ठीक करती थी, ठीक है, और इसका नाम जो है, वो the lady with the lamp, इसलिए पड़ा, क्योंकि वो जब रात को, उन soldiers को visit करती थी, उनको देखवाल के लिए, तो अपने हाथ में लाल्टेन रखती थी, क्योंकि रात है तो अंधेरा होगा, तो लाल्टेन रखती थी, इसलिए उसका बोलने लग रहे है, ठीक है, next 281, they will leave the office at 6, वो 6 बज़े office छोड़ देंगे, जो office से निकल जाएंगे and reach at home by 7 और 7 बज़े तक घर पहुंच जाएंगे, जब हम कहीं पहुंचने की arrive की बात करते हैं, तो reach इस context में कहीं पहुंचने की बात हो रही है, तो इस case में reach transitive verb होता है और transitive verb के बाद में यहाँ preposition नहीं आएगा, transitive verb है तो direct क्या आएगा, object याने reach home by 7, they will leave the office at 6 and reach home by 7, ध्यान रखेंगे, transitive verb के बाद में क्या आता है, object आता है, clear है, next 282, the new lecturer seems to be very popular with most of the class, बिल्कुल ठीक है, कोई आरर नहीं है, no error, 283, the museum's revolving doors stop the crooks as they jam halfway route, ठीक है, अब यहाँ पर आप sentence देखो, the museum's revolving doors stopped, याने sentence किसमें चल रहा है, student, past में, किसमें है sentence, past में और यहाँ आ आरहा, as they jam, यह किसमें है, present में, तो हमें इसको भी किसमें change करना पड़ेगा, past में, jam को क्या कर देंगे, jammed, clear, next 284, he had no accuse for attacking that old man, accuse का मतलब होता है, आरोप लगाना, तो यहाँ इसका meaning नहीं बैठ रहा है, यह बोलना चाहरा है कि, उसने उस बुड़े आदमी पे क्यों attack किया, उसके पास कोई excuse नहीं था, तो यहाँ accused को replace करेंगे excuse से, और excuse के बाद में for preposition use होता है, excuse for, clear, error आजाएगा, be part, next, mothers keep on to increasing their children to study, mothers, mothers जो हैं अपने बच्चों को increase करती रहती हैं पढ़ने के यह, यहाँ पर error है, keep on, यहाँ to नहीं आएगा, keep on increasing, keep on doing, यह ध्यान रखेंगे structure, keep on doing something, यहाने keep on के बाद में, verb की ing form, keep on doing, keep on increasing, ठीक है ना, next, 286, Mohan wishes, Mohan wishes, wish करता है, he will be richer, Mohan भी विश कर रहा है कि मैं richer होता, तो यहाँ will भी नहीं आएगा, क्या आएगा, would be, ठीक है, structure क्या है, wish करने के लिए, क्या आएगा, he would be richer, next, 287, I am not familiar with all the important places in this town, मैं इस टाउन के जो important places हैं उससे familiar नहीं हूँ, although I had been living here for two years, यद पी मैं यहाँ पर दो सालों से रह रहा था, ठीक है, अब देखो, sentence में यहाँ पर यह कौन सा है, present है, और यहाँ पर चला गया, past perfect, तो यह गलत है, यहाँ पर क्या आएगा, had की जगे आएगा, have, अब structure बिल्कुल सही बनेगी, although I have been living here for two years, दो सालों से रहने के बावजूद भी मैं इस टाउन के प्लेस से familiar नहीं, clear? Next, 288, the receptionist gave us much information which we needed, receptionist ने हमें information दी, much information दी, जो हमें जर्रत थी, which we needed, चीक है, यहाँ एक चीज़ धान रखेंगे, informations नहीं होगा, information होता है, information is an uncountable noun, so हम इसका plural नहीं बना सकते है, information ही रहेगा, a piece of information हो सकता है, but information को plural करके, informations नहीं बनाएं, चीक है ना? Next, 289, everyday we hear about senior citizens being robed and even killed in cold blood, ठीक है, हमेश, everyday, रोजाना हम सुनते है, senior citizens जिनके साथ robbed किया गए और उनको मार दिया, even kill, तो यहाँ देखो, robbed क्या इसको बता रहा है, past, यहाँ पर past participle, kill क्यों replace किस से कर देंगे, killed से, again यह case बनता है, parallel construction का, robbed and even killed, clear? Next, 290, Ravi Shankar's performance was given a standing ovulation by the people who has come to hear him, Ravi Shankar की performance को standing ovation मतलब बहुत ज्यादा praise करना, standing ovation collocation है यहाँ पर, by the people जो उसको सुनने के लिए आए, ठीक है, तो यहाँ पर past simple बन रहा है, was given, ठीक है, पहले लोग सुनने के लिए आएंगे, उसके बाद ही तो उसकी performance क्या appreciate करेंगे, राइट, तो यहाँ who has come की जगह आएगा, who had come, क्यों, क्योंकि यह पुराना action है, और यह नया action है, तो पुराना action जाता है कि इसमें past perfect में, और नय action चला जाता है, past simple में, तो पहले लोग आए, फिर उनका बात सुनी, performance देखी और फिर appreciate हुआ, तो past perfect with past simple, बहुत important है यह structure और बार बार हर exam में कोई भी paper इस structure के बिना अधूरा ही मानो, इस structure पे बेस बहुत सारे question exam में repeatedly आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है, next question number 291, people are wanting to see the home team, win the game, लोग चाते हैं कि वो अपने home team को जित्ता हुआ देखे, यहां इस sentence में error student, are wanting, are wanting को replace करेंगे want से, क्योंकि कुछ verbs, जैसे कि हम देखते हैं, कुछ verbs होती है, जैसे taste है, appear है, despise है, hope है, यह ऐसी verb होती है, want है, यह कुछ ऐसी verb होती है, जिनको हम generally ing form में, continuous tense में, जिनको हम use नहीं करते हैं, अगर उनसे कोई sentence बनाना होता है, तो वो किसमें बनता है, simple present में, तो उनहीं में से verb कौन सी है, want, जिसको our wanting को replace किसे कर देंगे, want से, next, 292, he was elected as chairman of the college, उसे college का chairman elect किया गया, यह क्या बना रहा है student, यह बना रहा है passive, ठीक है, जब elect को हम passive form में use करते हैं, जब elect को हम passive form में use करते हैं, तो वो यहाँ पर else नहीं आता है, यहाँ पर else की requirement नहीं होती है, ठीक है, आप बहुत सारी box में हर जगे देखेंगे, कि simply लिख दिया जाता है, कि elected के बाद में as नहीं आएगा, ऐसा नहीं है, elect के बाद as आ सकता है, जब वो sentence active होता है, example देखो, यह कैसा sentence है, passive और जब sentence active होता है, active में example, we elected him as our representative, ठीक है, तो यहाँ पर देखो, यह active है sentence, हमने उसको अपना representative elect किया, we elected him as, ठीक है, तो ध्यान रखेंगे, जब sentence passive बनेगा, तब इसके ज़स्ट बाद में आप as नहीं लेंगे, अब जब active sentence है, तो as आ सकता है, और even informal language में as को consider किया है, कि as लिख सकते हैं, बट formal है, क्योंकि हम formal को follow करने है, इसलिए हम as को यहाँ हटा देंगे, और b part में error बता देंगे, तो जहां से भी पढ़ो, जो भी पढ़ो, conceptually strong होनो, ऐसा नहीं कि रटलिया, elected के बाद as नहीं आएगा, अगर यह sentence आता तो, बिल्कुल सही था, as बिल्कुल सही है, यहाँ पर कोई दिक्कत ही नहीं है इसमें, लेकिन passive में नहीं लेगे हैं, ठीक है, next, 293, candidates present in the examination hall should make use with such opportunities, जो candidates examination hall में present है, उनको use करना चाहिए, ऐसी opportunities का, ठीक है, यहाँ पर error आएगा student, with की जगे आएगा, use of something होता है, use with नहीं होता है, किसी चीज का use लेना, के लिए क्या आएगा, use के बाद में off, ध्यान रखेंगे, next, 294, he said that it was the first time that such a trick is discovered, उसने कहा, he said, किसमें है, past me, it was the first time, किसमें है, past me, यह पहला time था, कि ऐसी trick को discover किया गया, तो यह भी किसमें आना चाहिए, past me, तो इसकी जगें क्या आजाएगा, was, क्या कर दोगे, इसकी जगे, was, next, 295, I saw his unbelievably, really, quite, delightful cottage, मैंने उसका, unbelievably, मतलब बहुती amazing, बहुत incredible, really, quite, delightful cottage उसका देखा, ठीक है, तो cottage क्या हो गया, noun, यहाँ पर unbelievably को हम replace करेंगे, unbelievable, unbelievably है, adverb, और जबकि हमें चाहिए, यहाँ adjective, क्यों चाहिए, क्योंकि हमें cottage की, अगर बाकी words नहीं ले, तो हम, यहाँ हमें cottage की विशेषता बतानी है, यह word जो है, वो किसकी विशेषता बताएगा, cottage के लिए, तो noun की विशेषता बताने के लिए, हमें क्या चाहिए, adjective, तो we should replace, unbelievably को किस से replace कर देंगे, unbelievable से, next, 296, I was shocked to see how much my grandmother had aged since the last time we visited her, since के बाद में यहाँ past आया है, बिल्कुल सही है, कोई दिक्कत नहीं है, since के बाद में past आ सकता है, since के बाद में past के sentence आ सकते हैं, past के adverb भी आ सकती है, बिल्कुल ठीक है, इस sentence में कोई error नहीं है, यहाँ perfect आया है, ठीक है, next, 297, My heart is so full for words Full of something होता है Full of words, full of clothes कोई भी चीज है Full of something Full of आएगा Full for नहीं आएगा किसी चीज से भरा ओरने के लिए क्या आता है Full of something ठीक है Next 298 It is not such a pretty place That I had expected ये उतना pretty place नहीं है जितना मैंने expect किया था ठीक है तो जब हम ऐसे बात करते है उस तरह का नहीं है उस kind का नहीं है उस type का नहीं है जैसा ऐसा नहीं है उसके लिए सही construction सही conjunction होता है Such as Such के बाद में क्या आता है यहाँ that के जगे क्या लेना पड़ेगा आपको As As ठीक है Next 299 The management committee was divided in their opinion Management committee Management committee क्या है students Collective noun कैसा noun है Collective और collective noun singular और plural दोनों हो सकते हैं ये हमने भी discuss कर लिया था बढ़ जो आजी वाला question किया था उसमें जो middle class के लिए word use होता है ठीक है फ्रेंच में ठीक है तो collective noun है तो ये singular plural दोनों हो सकता है बढ़ यहाँ पर their opinion आया है मतलब वो अपने opinion में क्या हो गए है divide हो गए है तो जब collective noun अगर separate behave करता है separate individuals की तरह behave करता है तो उस case में collective noun के साथ आने वाली verb क्या हो जाती है प्लूरल collective noun के साथ आने वाली verb क्या हो जाती है प्लूरल और जब collective noun as a whole एक साथ function करता है तब वो singular होता है तो यहाँ divide हो चुका है इसलिए क्या आएगा plural plural verb यूज होगी इसलिए यहाँ पर जो pronoun है प्जेसिव वो भी क्या आया है अगर verb singular होती तो pronoun भी singular आता verb plural है तो pronoun भी plural आएगा sentence का भाव plural है divide हुआ है तो दोनों चीज़े क्या आनी चाहिए plural clear next 300 speech was given to man to conceal his thoughts conceal conceal मतलब होता है छुपाना और उसकी spelling होती है c-o-n-c-a-l-e c-o-n-c-e-a-l conceal मने hide करना ठीक है तो यहां पर error हो जाएगा third part में conceal को replace s-e-e-l को replace कर देंगे c-e-a-l clear है students next question number 301 riches are uncertain things and the fame that power give or is won by a foul means is as short lived as the due drop sentence बोलना चाहता है कि riches uncertain things होते है riches यहां पर person नहीं है rich तो person के लिए आता है rich person ठीक है but riches का मतलब होता है जो belongings है जो position है जो valuable चीजें है जो संपत्ती है उसको बोलते है riches तो riches uncertain होती है और जो fame मिलती है that power give और is won by foul means जो foul means गलत करीके से जो power को हासिल करता है या जीतता है वो बहुती short lived होता है clear तो वो जो power है वो बहुती short lived है ऐसा sentence बोलना चाहता है अब यहां पर आप देखो यह sentence यहां पर present में है and the fame that power यहां पर subject क्या है power वर्ब आई है give parallel construction देखो और उसके बाद आया है is won तो यहां से आपको समझ में आ गया होगा कि power जो है वो कैसा subject है power जो है वो कैसा subject है singular है तो आने वाली verb भी क्या आनी चाहिए singular तो give को replace कर देंगे किस से give से singular होनी चाहिए इसे लिए आगे आने वाली verb भी क्या ही है singular आई है 15 में इस तरह से spotting error दिये थी तो मैंने उसी pattern पर रखा है ज़रूरी नहीं है कि हमेशा slash लगा कर आए इस तरीके से भी आ सकते है आपको हर तरीके के लिए तयार रहना है ठीक है तो यहां पर error किस में हो जाएगा इस पार्ट में गीव की जगे क्या आएगा गेश next 302 some members of the committee were opposed to use the club members money to redecorate the meeting hall जो committee के कुछ members थे वो opposed वो विरुद में थे कि use करना club members की money को hall को redecorate करने के लिए यहां पर error कहा है देखो error है use की जगे आएगा students using use की जगे आएगा using क्यों क्योंकि जो be opposed to ठीक है be opposed to be accustomed to with the view to इस तरह के जो words है be used to इनके बाद में हम कौन सी form use करते है zarand form use करते है कौन सी form आती है zarand form use में आती है तो oppose to be opposed to है तो यहां पर use की ing form हमें यूज करना है that will be using clear next 303 the doctor ask his patient to regularly take his medicine इस sentence को देखो doctor ने बोला patient को की वो regularly यह medicine ले यहां पर student कोई आरर नहीं है कुछ जगे आपको यहां आरर में यह sentence जिसको ऐसे लिखा जा सकता है कि the doctor ask his patient to take his medicine regularly यह भी सही है लेकिन कई जगे आपको मिलेगा कि regularly यहां गलत है इसको मैंने बहुत डिटेल से CHSL 2019 का जो first paper करवाया है वहां बहुत डिटेल से बताया है वो आप ज़रूर देखें वहां पर तो यह मैं आपको थोड़ा brief में बता देती हूँ जो infinitive है to plus verb first इसके बीच में sometime adverb आ करके इसको modify करती है ठीक है तो यह बिल्कुल ठीक है और ऐसा भी है कि हम ऐसा भी लिखें तो भी कोई दिक्कत नहीं है कि the doctor ask his patient to take his medicine regularly तो दोनों सही है clear next 304 I forbid you not to go there again ठीक है forbid का मतलब ही अपने आप में क्या होता है मना करना होता है not का भाव जो है वो forbid में include होता है इसलिए यहाँ पर not की requirement नहीं है not हटा देंगे simply क्या बनेगा I forbid you to go there again clear तो यहाँ करना इसमें ही included है next 305 this book is different than that यह book उस book से different है तो यहाँ student than की जगे use होगा from different from होता है different than नहीं होता है different के साब में क्या proposition आएगा different from even American में कई जगे आप देखेंगे तो different के साथ में than भी लेता है लेकिन हम American को follow नहीं करते है हम follow करते हैं British को इसलिए हम यहाँ क्या लेंगे from here next 306 the article suggests that when a person is under unusual stress जब एक परसन बहुती ज्यादा stress में होता है you should be specially careful to eat a well-balanced diet अब यहाँ पर देखो student यहाँ यू बोला है और यहाँ पर subject है a person sentence में subject के रूपे तो क्या लिया a person की एक परसन जब unusual stress में होता है तो उसको क्या करना चाहिए well-balanced diet लेनी चाहिए ठीक है be specially careful to eat a well-balanced diet according to a person ठीक है next 307 the results of the survey survey के results were fairly disappointing survey के result जो थे वो क्या थे disappointing थे यहाँ पर student fairly को हमें replace करना पडेगा fairly की जगे आएगा rather ठीक है fairly बहुत ही कम लेवल की degree को बताता है और generally इसके साथ आने वाले डिवर्ब जो होते हैं वो positive meaning के होते हैं fairly से थोड़ा ज्यादा अगर हमें stronger बताना हो emphasize करना हो तो quiet यूज होता है और quiet से भी ज्यादा अगर करना हो तो strongly किसी चीज के बारे में तो आता है rather ठीक है और negative words generally किस के साथ आते हैं rather के साथ जब strongly बोल रहा हो कि यार बहुत ज़्यादा मतलब एक degree को बताने के लिए कि ज़्यादा की degree को बताने के लिए क्या यूज करते है rather ठीक है तो यह बोलना चाहरा है कि survey के जो results थे वो बहुत ही ज़्यादा क्या थे disappoint करने वाले थे so disappointing के लिए यहाँ क्या आ जाएगा rather rather quiet fairly इन में और क्या क्या difference है और किस level पर questions आ सकते हैं यह सारी चीज़े detail में मैंने अपने students को करवाई है आप videos में देखेंगे वहाँ आपको मिल जाएगे next c08 in 20 racks 5 lives were fortunately lost 5 जिंदग्या fortunately lost हो गई तो यह तो बिलकुल ही absurd है sentence कोई किसी की death हो जाना किसी की जान चले जाना कभी भी fortunate नहीं हो सकता वह हमीशा क्या होती है दुर्भाग्य की बात होती है तो यहाँ unfortunately आएगा क्या आएगा unfortunately fortunately मतलब भाग्य की बात unfortunately मतलब दुर्भाग्य की बात ठीक है next 309 there be a long queue for entry into the exhibition ground एक्षिबिशन ग्राउड में एंटर करने के लिए लंबी लाइन थी है होगी ठीक है हो सकतो यहां पर भी अकेला सही नहीं है या तो हमें present में बनाना है तो there is past में बनाना है तो was या would be हम यूज करेंगे देर भी कोई structure नहीं है गलत हो गया यहां पर इसकी form लेनी पड़ेगी there is there was वो sentence के contextual meaning के according है वो क्या meaning देना चाहरा है या present में बोलना चाहरा है या past में बोलना चाहरा है बट देर भी नहीं आएगा there is there was next 310 he looked upon me eye to eye for a few moments before he spoke अब यहां पर आप student देखो before he spoke बोलने से पहले यह वाला sentence किस में बन गया past simple में उसने बोलने से पहले few moments तक मेरे साथ सहमती ज़ता है i2i का मतलब see i2i होता है generally क्या होता है agree हो जाना ठीक है यहां यह वाला sentence किस में जाना चाहिए past किस में आना चाहिए past perfect में राइट तो past perfect में आने के लिए हमें looked को change करना पड़ेगा क्या बनेगा had looked looked क्या बन जाएगा students looked क्या बनेगा had looked क्योंकि पुराना action है वो past perfect में जाएगा नय action past simple में आएगा तो पुराना action आ जाएगा had looked अब यहां पर good students को ऐसा लगता है कि looked के साथ में हमेशा at ही आता है ऐसा जरूरी नहीं है looked upon या looked on या upon भी होता है जैसे for example हम ले he looked on या upon her as a daughter जैसे कि he ने उसकी तरफ as a daughter मतलब बोलते है ना बेटी की तरह है ठीक है बहन की तरह है तो he looked या upon looked on her या upon her as a daughter तो इस तरह का भी construction होता है यह भी ध्यान रखेंगे यहां पर error मैंने आपको बताई दी है clear है next question number 311 let us why to one another in doing good as a question हम पहले भी कर चुके है तब भी मैंने बताया था आपको why ठीक है why का मतलब क्या होता है किसी से compete करना परतिस परदा करना ठीक है इस case में why के बाद में हम for लेते हैं जब कोई something जब किसी इंसान की बात करें तो आता है why with somebody ठीक है यहां पर क्या है one another somebody की बात हो रही है तो क्या आएगा with आएगा और अगर something की बात होती है यह question भी हमने discuss किया है अगर something की बात होती तो क्या लेते हमें four और अगर somebody है तो क्या आएगा with तो यहां एरर क्या हो जाएगा two की जगे क्या लेना है हमें with एरर कौन से पार्ट में होगा c पार्ट में answer next question number 312 as per the invitation card रहीम मैरी इस विद साइरा on 13 डिसेंबर मंडे यह बहुत important concept है मैरी को लेके बच्चों को ज्यादा तर मैरी के concept में doubt रहता है मैं आपका यह doubt आज clear कर देती हूं जब भी आप मैरी को मैरी को जब आप as a verb use करते हो ध्यान रखेंगे parts of speech को ध्यान रखेंगे जब आप मैरी को as a verb use करोगे तो मैरी के बाद में आपको कोई भी preposition use नहीं करना जीरो नो प्रेपजिशन अब आप इस sentence में देखो मैरी क्या है रहीम मैरीस विद सायराद मैरी क्या है मैरी का parts of speech है student वर्ब तो वर्ब है तो इसके बाद में कोई क्रापक पर हाएगाच को स्पाइब मिया और वस्टे मेरी अम वर्ब तो इसके बाद में चाहिए और ऊबजेक्ट अना है कि मैं नहीं मैरी के बाद में तू भी आता है बिलकुल आता है मार्ट उस की समय मेरी का parts of speech change हो जाता है जब हम marriage लेंगे क्या लेंगे marriage marriage क्या है student noun जब marriage ठीक है marriage की बात करेंगे noun होगा उस case में marriage के बाद में क्या आएगा to clear जैसे for example her marriage her marriage अब पता चला आपको हर क्या है position position किसके लिए आता है noun के लिए तो यहां से क्या पता चला हमें parts of speech में marriage क्या है noun her marriage to James उसके शादी किसके साथ हुई जेम्स के साथ डिड़ेंट कि लास्ट कि वेरी लोग उसके शादी जो किसके साथ हुई थी जेम्स के साथ वो ज्यादा दिन नहीं चले थी तो यहां पर हमने marriage के साथ में क्या लिया तू तो ध्यान रखेंगे marriage के बाद में क्या आ जाएगा तू क्लियर यहां इस केस में marriage क्या है student noun है clear है ठीक है अब एक केस और बनता है student जब get married to या be married to होता है क्या होता है get married ठीक है या तो get आता है married के पहले या be की कोई form आती है उस केस में भी आपको to लेना होता है जैसे for example how long have you been married to Mr. Arya ठीक है Mr. Arya से शादी का यह पूछ रहा है कि how long have you been time पूछ रहा है और इसमें आपने चीज देखी कि be की forms आई है have you been right तो married के बाद में क्या preposition आया to clear हुआ यह बहुत important concept है और बच्चों को यहाँ पर doubt रहते हैं आज की class में आपके सारे doubts clear हो जाने चाहिए मैं एक बार फिर से revise कर देती हूँ मैरी जब वर्ब होगी कोई preposition नहीं लेगी direct object लेगी जैसे for example अब बताओ यहां कोई preposition आएगा क्या she married her childhood friend अब बताओ कोई preposition आएगा नहीं आएगा ठीक है क्योंकि उसने यहां पर उसने किस्ते शादी की अपने childhood friend से शादी की तो मैरी क्या है यहां पर वर्ब है she married a German उसने जर्मन से शादी की तो क्या है मैरी वर्ब है clear वर्ब के केस में आप कोई preposition नहीं लोगे ना उनके केस में आप two preposition लोगे या get या be married होगा तब भी आप क्या लोगे टू लोगे बहुत important concept है अच्छे से notes बना लेना notes बनाना बहुत जरूरी है और आज के बाद में मेरी के जो भी question आपने देखे हों उन सभी को इन concept से कर लेना मेरी guarantee है एक भी question नहीं रुकेगा एक question और आगे पुछा गया है उसमें टू आएगा और उसका reason भी मैंने वहां पर दिया है यही concept वहां apply हुए है clear next 313 I was convinced that the only thing I wanted to do ever is to write novels मैं इस ही से convinced था कि जो एक चीज मैं करना चाहता था हमेशा वो क्या थी कि मैं novel लिखना चाहता था तो यहां यह सारा sentence जो है कि किस में चल रहा है student past में चल रहा है तो यहां is नहीं आ सकता इस sentence कि according ही यहां पर past लेना पड़ेगा इस की जगे क्या आएगा words next 314 did you hear any sorry did you hear many news about the political situation while you were in that country जब तुम उस country में थे तो तुमने क्या कोई political situation की news सुनी थी क्या तो sentence क्या है student interrogative है many जो है वो countable के साथ आता है news जो है वो क्या है uncountable है interrogative sentence है तो यहां पर many को replace करना पड़ेगा many को replace हो जाएगा anything did you hear any news about the political situation while you were in that country क्या तुमने कोई news सुनी थी क्या next 315 do you think you could lend me good pair of gloves to wear to the wedding क्या do you think क्या तुम सोचते हो कि तुम मुझे एक pair of gloves के दे सकते हो तो good pair of gloves जब भी pair की बात हो रही है तो pair के लिए यहां पर हमें क्या लेना पड़ेगा a good pair of gloves एक pair of एक अच्छा pair इसका gloves का a pair of scissors, a pair of shoes, a pair of socks, a pair of binoculars ठीक है a pair of jeans इस तरह से यूज होता है next 316 I meant to repair the video so radio but I but hadn't time to do it today मेरा intention था कि मैं radio को repair करूँ but मैं आज उसको repair नहीं कर पाया ठीक है तो हम बोलेंगे but I didn't have या तो बोलेंगे but I didn't have time to do it today एक चीज या I have no time to do it today दोनों तरीके से इसको लेख सकते हैं कुछ बच्चे कई जगे रट लेते हैं कि today आ गया ठीक है तो today हमेशा present में आएगा past में नहीं आएगा तो यह बिल्कुल गलत है sentence के context में depend करता है जैसे for example अगर लिखे हम I was I was not feeling well I was not feeling well so I didn't attend the office today I didn't attend the office today अब आपको लग रहा होगी मैं इसमें dead case से आ गया today है तो यह बिल्कुल गलत जहां से भी आप रट रहे हो गलत है sentence का meaning समझो मैं आज अच्छा feel नहीं कर रहा था तो मैंने आज office attend नहीं किया तो office का timing तो मालो 9 to 5 है 9 to 6 है दिन तो 12 बजे खतम होगा तो मैं sentence कभी भी बना सकती हूं कि मैंने आज office attend नहीं किया I didn't attend the office today clear तो यह बिल्कुल नहीं रटे कि today past में आएगा present में आएगा वो sentence के contextual meaning पे depend गरता है next question number 317 the heavyweight fighter was knocking out in one punch heavyweight fighter जो था वो एक punch में boxing में क्या होता है boxing में जब अपने opponent को punch मार देते है और वो ऐसा punch पड़ता है कि वो विचारा जिक time होता है उस time तक वो खड़ा नहीं हो पाता ठीक है उसके लिए वरड आता है क्या phrase होती है knocked out क्या आती है knocked out और यहां पर देखो was knocked out क्योंकि क्या बोला गया passive structure बनी है कि एक punch में ही heavyweight fighter को क्या कर दिया गया knock out कर दिया गया clear तो passive है तो क्या बन गया was knocked out clear 318 until you are in the habit of putting off things you cannot ensure yourself of a good future जब तक कि आप चीजों को delay करने की postpone करने put off का मतलग postpone करना delay करने की जो habit आपके अंदर तब तक आप अच्छे future के लिए ensure नहीं हो सकते यहाँ पर error है ensure yourself के बाद में off नहीं आएगा you cannot ensure yourself a good future ओफ कोई construction ensure के साथ में नहीं बनेगी ensure yourself a good future ठीक है next 319 we received much help from the neighbors अब आपको यह sentence हो सकता है कि much help सुनने में थोड़ा सा awkward लगे बट यह sentence बिलकुल सही है ठीक है much help को use किया जा सकता है जैसे for example the map was wasn't much help ठीक है इस sentence का मतलब हो गया कि जो map हमने लिया था वो ज्यादा useful नहीं था यहाँ help का context क्या है useful के sense में ठीक है तो much help आएगा बिलकुल सही है ठीक है ठीक है much के साथ में help का use होता है बिलकुल होता है ठीक है ना students तो the map wasn't much help मतलब map ने ज्यादा help नहीं की map ज्यादा useful नहीं था तो वैसे ही we received much help बिलकुल ठीक है ध्यान रखेंगे लिए next 320 thanks to an insight and persistence of the local doctor उसकी thanks है उसकी insight पे उसकी persistence पे hundreds of victims hundreds of victims जो है have been able to resume hundreds जो है अबल कर पाए अपनी normal life को ठीक है resume resume normal life resume a normal life ठीक है resume यहाँ पर normal life life तो क्या हो गया now normal हो गया इसको life को modify कर रहा adjective इसके पहले हमें कोई ने कोई article यहाँ determiner लेना पड़ेगा तो क्या बनेगा hundreds of victims have been able to resume a normal life ठीक है next 321 the other day my sister told me that she will be moving to her new apartment very soon other day my sister ने मुझे कहा यह किसमे हो गया past में कि वो move कर रही है वो जा रही है ठीक है नए apartment में बहुत जल्दी तो यह देखो यहाँ पर जो बहार reporting वर वाला पार है वो किसमें आया है past में तो यह अंदर यह पार्ट भी किसमें आना चाहिए past में तो will को हम replace कर देंगे किस से words that she would be moving next 322 Tony is giving me a lift he is coming to call for me at 10 Tony मुझे lift दे रहा है और वो मुझे लेने आएगा 10 वजे ठीक है तो यहाँ call for me call for me यह call for somebody का मतलब होता है to collect somebody study and go somewhere ठीक है कहीं पर किसी को pick करते हुए कहीं जाने के लिए क्या आता है call for ठीक है बिल्कुल सही है कोई दिक्कत नहीं है जैसे I will I will call for you at 7 o'clock ठीक है बिल्कुल सही है I will call for you मतलब मैं तुम्हें लेने आ हुआ कितने बजे साथ बजे call for somebody बिल्कुल सही है इसमें कोई दिक्कत नहीं है कहीं पर भी आपको दिखे यहाँ पर कोई changes किया है तो उसको एक पर चेक करना यह बिल्कुल ठीक है बच्चों कोई दिक्कत नहीं है यहाँ यहाँ पर है he is coming की जगे हमें ज्यादा सही बठेगा यहाँ he will come he will come to call for me at 10 यह will be coming लेंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है next 323 each of the students participating in the drawing competition having to bring his own material यहाँ बोल रहें each of the student each of के बाद में आने वाला noun क्या हो गया plural each of the students सभी student को जो भी drawing competition में participate कर रहे है खुद की चीजे लेकर आना है खुद का material लेकर आना है तो यहाँ पर वर्ब आनी चाहिए वर्ब क्या होनी चाहिए singular ठीक है तो having की जगे क्या आएगा has having की जगे क्या आएगा has next 324 राज surprised everyone when he created an unbreakable record of one and a half centuries तो यह sentence में student कोई आरा नहीं है one and a half centuries बिलकुल ठीक है और आप इसको one century and a half भी लिख सकते हैं बट अभी जो लिखा हुआ है वो भी सही है ठीक है दोनो construction दोनो तरीके से लिखना possible next 325 do not write him off as I feel he still has the fire smoldering in यह sentence बोलना चाहता है कि उसको इतनी जल्दी उसकी importance को कम मत करो उसको consider करना बंद मत करो क्योंकि उसके अंदर अभी भी आग ददक रही है ठीक है ऐसे उतना कि अपन सोचते हैं कि अब तो ऐसा नहीं है अब चेंज हो गया नहीं अभी भी उसके अंदर आग ददक रही है यहां पर phrase बनता है राइट संबडी ओ डबल एफ ठीक है राइट संबडी ओ ओ डबल एफ ओ ओ ओ ओ फ मतलब ओ ओ ओ डबल एफ ओ याने कि किसी को किसी की इंपोर्टेंस को कम समझना किसी को कंसीडर नहीं करना के लिए क्या आता है राइट संबडी ओ ओ तो उसको अभी कंसीडर करना बन मत करो अभी भी उसके अंदर कोई न कोई आग जो है वो धदक रही है यह मैंने महसूस किया है आई फील next 326 the poor man save the money but then he begin to worry that thieves might take it away poor man ने पैसे की बचत की और फिर वो चिंता होने लगी उसको start begin हो गई चिंता की वो जो thieves है उसकी money रे जा सकते है यहाँ पर might begin से क्या पता चल रहा है sentence किसमे है पास्ट में है ठीक है sentence किसमें है पास्ट में इसलिए हम वर्ब भी कॉंसी उस करेंगे पास्ट की saves की जगे क्या आ जाएगा saved क्यों next 327 he advised me to join the computer course later in the year he ने मुझे advise किया कि मुझे computer course लेटर इस साल के बाद में मुझे लेटर इस लेटर जोइन करना चाहिए लेटर किसके लिए आता है टाइम के लिए ठीक है तो यहाँ पर advice क्या है student वर्ब है ठीक है दी next 328 some of our latest cannon that have come out of the production line have a very long range some of our latest cannon cannon जो है वो क्या होता है कोई standard principle के लिए हम क्या यूज करते है cannon यूज करते है ठीक है और c a double n o n होता है तो वह जाता है तो clear तो यह standard principle की बात हो रही है तो standard principle अगर c a n n है तो यह तो हो गया singular right और यहा sum of our latest है तो sum of है याने की क्या है plural तो plural क्या बनेगा students plural बनेगा c a n o n s यह हो जायेगा plural ठीक है तो इसको हमें replace करना पड़ेगा c a n o n को किससे replace करना पड़ेगा c a n o n s क्योंकि क्या चाहिए plural जाये next 329 suzain said that she shall try she shall try to attempt the task to the best of her ability suzain ने कहा कि वो अपनी best ability से इस task को try करने की attempt करने की कोशिश करेगी तो यहां shall नहीं आएगा बाहर क्या है past आएगा तो क्या हो जायेगा would clear she के साथ आता है will तो क्या हो जायेगा will क्या हो जायेगा would next 320 बहुद ही अच्छा question है he couldn't but help shed tears at the plight of the villagers rendered homeless by a devastating cyclone यहां पर वो कुछ है वो कुछ help नहीं कर सकता he couldn't help shed tears वतलो आंसू बहाने की ठीक है अब देखो यहां पर structure आपने कई जगे पड़ा होगा कई जगे इसमें देगा की couldn't help है तो shading आना चाहिए कई जगे कुछ देगा कई जगे कुछ देगा लग लग देगा मैं आपको सही construction बताती है सही construction यह student दो तरह से possible है जैसे can help but अगर हो तो आगे आता है bare infinity याने can help do something एक possibility बनती है यह can help but do something अब can के आगे अगे अगर negative है तो can't हो जाएगा और past है तो couldn't हो जाएगा तो पहली चीज हम इसको change कर देंगे क्या बनेगा he couldn't he couldn't help but shed tears मतलब वो कुछ नहीं कर सकता विचारा वो पासु बहा सकता है मतलब वो रोक नहीं सकता खुद को ठीक है can't help का मतलब यह होता है पहली चीज इसको note कर लिया ठीक है दूसरी के दूसरा case बनता इसको हम लिख सकते हैं कैसे कैसे can't help उसके बाद में आ जाए gerund something यह कैसे बनेगा इसमें बनेगा he couldn't he couldn't help shedding he couldn't help shedding tears ठीक है इसमें हमें बट को हटाना पड़ेगा अब इस case में यह वाला जो case है नीचे वाला इसमें हमें दो में change करना पड़ेगा couldn't help और फिर shedding तो दो में तो change नहीं कर सकते हैं एक में ही change कर सकते हैं तो इससे बेटर क्या करेंगे हम यह पार्ट में change कर देंगे couldn't help but shed clear यह structure हो जाए couldn't help but do something clear बट के बाद में यहां आने वाला जो वर्ब होगी वो बेर तक जहां भी रटा है उससे सही कर लेना सही समझ लेना इन दोनों structures को अच्छी से note कर लेना यहां से exam में बहुत बार questions आये हो हैं चीक है next 331 most of the members at the meeting felt that the group appointed to investigate the case were not competent to do the job efficiently जो members ज्यादा तर members है meeting में उन्होंने यह चीज महसूस किया है कि जिस group को investigate case को investigate करने के लिए क्या गया है वो competent नहीं है वो competent नहीं है अपने काम को अच्छे से करने के लिए तो यहां पर देखो error है वर में वर की जगह आएगा was क्यों क्योंकि यहां पर बात हो रही है group की the group appointed to investigate the case group की बात हो रही है तो verb क्या होगी singular group क्या है singular next 332 neither the size nor the color of the gloves ना ही size और ना ही color ना तो size सही है ना ही color सही है किसका gloves का तो क्या आएगा was ठीक है 333 it was only when they met that they found he has a childlike simplicity about him यह बता रहा कि जब वो मिले थे उन्होंने पाया कि उसके अंदर child मैंने childish की जगह ठीक है childish आएगा यहाँ childish की जगह आएगा childlike childish had he had a childlike simplicity childish negative word होता है बचकाना ठीक है childlike का मतलब होता है innocent मासूम ठीक है clear तो childish negative है यह जो words होते है like childlike और childish ठीक है special और special इन words को बोलते है paronyms बहुत important है और यहाँ पर exam में भी यहां से questions आये हुए है ठीक है तो आप जो है वो neon classes की app में जाएंगे ठीक है बच्चो वहाँ पर जाने के बाद में neon classes app खोलेंगे वहाँ courses में जाएंगे courses में जाने के बाद जैसे study material में जाएंगे यहां पर आपको homonym vocabulary में जाकर के homonym and paronyms की मैंने पूरी एक पीडियो दी हुई है यहां मैंने पीडियो दी हुई है जितने भी possible है सारे आपको 116 तो paronyms मिलेंगे इसके अंदर और बहुत सारे homonyms homonyms भी मैंने पहले आपको बताया है इनके exercise भी दी हुई है कि सारा आपको करने है ठीक है यहां पर आपको pdf मिल जाएगी apple ठीक है child like आएगा child like simplicity childish negative word childish का मतलब होता है foolish ठीक है stupid silly way में act करना होता है childish और child like क्या होता है मासूम innocent child like simplicity हो सकता है child like enthusiasm हो सकता है child like delight हो सकता है और simplicity यह इसका collocation भी है simplicity enthusiasm delight यह collocation है ठीक है next 334 I now realize that public speaking requires as much courage and confidence as to dance कि public speaking के लिए भी उतना ही courage की requirement है जितना किसके लिए है dance करने के लिए तो यहां पर देखो बात किसकी किसकी ओर ही है public speaking की और dance की तो public speaking तो ऐसा लिखा हो है dance में 2 plus verb first है तो इसको change करना पडेगा उसी format में क्या बनाना पडेगा dancing ठीक है तो I now realize that public speaking requires as much courage and confidence as dancing ठीक है next 335 the children which are assembled in the hall are the ones chosen for the filled trip the children which आप कुछ आए देखते ही समझ में आ गया होगा children के लिए विच नहीं आएगा children के लिए क्या आएगा children क्या है person और person के लिए क्या आएगा personal pronoun आएगा कौन सा relative फू आएगा ठीक है अब यहां पर who के बाद में यहां लेंगे have, who have assembled क्योंकि are assembled करेंगे तो passive बन जाएगा children जो की assembled हुए है hall में, तो children क्या है student active है children जो की hall में assembled हुए है वो कौन से है जिनको choose किया गया है यानि कि अब क्या बनेगा passive, passive बनने के लिए क्या हो जाएगा are or chosen children जो hall में कठा हुए है उनको चूज किया गया है किसके लिए field trip के लिए यह sentence का meaning बन रहा है which की जगे हुआ आएगा और आर की जगे लेना होगा have, who have assembled next 336, it is to certify that he has won the essay writing competition organized by the department of arts and culture यहां इस sentence में कोई error नहीं है certified generally लिखित में देने के लिए आता है announce, declare इस तरह के words भी आपको मिलेंगे बट यहां यह जो certified लिखा है इसमें कोई दिक्कत नहीं है no error, next 337, neither of the sisters are sensible enough to carry out the plan, कोई भी sister तो neither of, neither either each of के बाद में आने वाला noun क्या होता है students, plural होता है बट आगे आने वाली verb क्या होती है, singular होती है, तो R को हमें replace करना पड़ेगा किस से neither of the sisters is sensible enough to carry out the plan, next 338, give your answers in your own words as far as practical अपने answers दो अपने शब्दों में जहां तक हो सके practical, तो practical सही word नहीं है, practical तो किसी चीज़ को practically, real thing से होता है, यहां होगा practicable, practicable का मतलब होता है feasible, ठीक है, feasible, workable, ठीक है, solutions के लिए हम generally practicable use करते हैं, ठीक है, next 339, tired I was, I had to keep on working, fill the V hours of the morning, keep on working, देखो पहले भी आया था, keep on doing, keep on working V hours का मतलब होता है, जो midnight के बाद का जो time होता है, सुबह का जो early morning का जो time है, midnight के बाद वाला, उसके लिए V hours आता है यह बोलना चाता है, मैं ठका हुआ था, उसके बावजूद भी मुझे, I have, मुझे continue काम करना था, सुबह के morning hours में, ठीक है, यहाँ बनेगा student, या तो लेंगे, although या दो, I was tired, क्योंकि यहाँ पर क्या बन रहा है students, contradiction आ रहा है, contradiction की होने के बावजूद भी, tired होने के बावजूद भी, या यद भी मैं tired था, clear, तो although I was tired, या tired as I was, ये भी ले सकते हैं, next, 3.40, The suggestion given by him is as bad, if not worse than the one suggested by you, then के बाद हो रही है यहाँ पर, suggestion जो उसके द्वारा दिये गए थे, वो bad थे, but comparison की बाद के लिए worse नहीं आएगा, comparison के लिए क्या यूज होगा, worse, clear है, तो क्या हो जाएगा, if not worse than the one suggested by you, clear है students, next, next question number 341, The students were awaiting for the arrival of the chief guest, क्या आरर है इस sentence में, आरर है student B पार्ट में, await एक transitive verb है, transitive verb क्या होती है, ऐसी verb जिसके बाद में object आता है, object आना जरूरी है, वो क्या है, transitive verb, लेकिन इस sentence में, यह क्या है, for, तो यहाँ इसका object नहीं है, तो awaiting यहाँ गलत हो गया है, सही करेंगे, waiting, waiting for, waiting for somebody, awaiting for something, ठीक है, await के बाद करें, तो sentence बन सकता है, the students, the students are awaiting the results, ठीक है, अब यहाँ पर students जो है, वो result का wait कर रहे थे, तो awaiting क्या wait कर रहे थे, result, results क्या हो गया, object, तो यह चीज़ घान रखनी है, await verb कि कब आएगी, जब transitive verb का use हो, याने इसके बाद में क्या चाहिए, object, clear, next, 342, if you hear engaged tone, replace the receiver and dial again, अगर तुम engaged tone सुनो, तो receiver को replace करना और again dial करना, ठीक है, दुबारा dial करना, यहाँ पर देखो, tone क्या है, noun, tone क्या है, noun, engaged क्या है, adjective, ठीक है, इससे पहले क्या आएगा, article, ठीक है, vowel sound है, तो हम N ले सकते हैं, या हम इसमें definite द भी ले सकते हैं, ठीक है, if you hear an engaged tone, या if you hear the engaged tone, clear, next, 343, Henry asked his wife, Henry ने अपनी wife से पूछा, what had she prepared for dinner that night, कि उसने उस रात को dinner में क्या बनाया था, ठीक है, यहाँ एक चीज़ देखो, यह question हमने बहुत बहुत बार कर लिये, इसी class, इनी class, आज की class में कितनी बार यह question आ चुका है, had और she, subject को बाद में और verb पहले, और उससे पहले डवली अच वर्ड, यह जो construction है, यह construction होता है, interrogative sentence का, कौन से sentence का, interrogative, लेकिन क्या यह sentence interrogative है, नहीं, यह तो normal sentence है, clear, तो यहाँ पर एक चीज़ देखो student, had को बाद में भेजना है, she, को पहले लेना है, तो what she had, क्या बनेगा, what she had, clear, next, 344, the news I have received is not good, news जो मैंने receive की, वो अच्छी नहीं थी, अच्छी नहीं है, is किस के लिए आया है, news के लिए, news क्या है, uncountable, बिल्कुल सही है, is आगया, कोई error नहीं, no error, next, 345, who arranged the chair, chairs को किस ने arrange किया, इसमें भी कोई error नहीं है, no error, 346, people who live on glass houses, लोग जो की glass houses में रहते हैं, should not throw stones, उनको पत्थर नहीं मानने चाहीं, याने कि जो इंसान खुद ही दोशी है, खुद ही culprit है, जो खुद ही गलत काम कर रहा है, वो दूसरों को criticize उसको नहीं करना चाहिए, क्योंकि वो उसका घर, class का, याने कि वो खुद ही गलत चीजों में उल्जा हुआ है, यह जो sentence है student, यह एक saying है, और जब भी कोई saying होती है, तो उस saying में जो भी words used होते हैं, जो भी preposition, adjective, noun, जो भी हम use करते हैं, उनको change नहीं करते हैं, वो जैसे हैं, वैसे के वैसे रहते हैं, तो यहाँ पर own की जगे आएगा in, और वैसे भी live in होता है, तो people who live in glass houses, लोग जो की काज के घरों में रहते हैं, दूसरों के पत्थर नहीं फैक्ट माचिए, next, 347, the library members were asked to return back the books to the library, library, library member को कहा गया कि जो books है, वो राइबरेरी में return करती है, तो return में ही student back का भाव include है, return का मतलब भी क्या होता है, वापस देना होता है, तो यहाँ back नहीं आएगा, back क्या है, यहाँ पर superfluous है, superfluous भी exam point of view से important topic है, मैंने अपने बच्चों को app पे common error के नाम से एक PDF दी हुई है, बहुत बड़ी सी PDF है, जिसमें जितने भी possible common errors हो सकते हैं, जो superfluous based हैं, कई कोई contextual meaning के according, कोई structure के according, जो generally grammar में कहीं पढ़ाये नहीं जाते हैं, अब grammar का part नहीं है, वो मैंने common error के नाम से दिये हुए हैं, यहाँ से direct questions आते हैं, ठीक है, next, 348, Raghu came out of the bathroom with the towel in the hand, Raghu bathroom से बाहर आया, उसके हाथ में क्या था, towel था, यहाँ देखो student, hand जो body parts की बात करते हैं, उनके लिए हम article उनके पहले generally use नहीं करते हैं, इनकी जगे हम possessive use कर सकते हैं, क्या use कर सकते हैं, possessive, तो Raghu है, वो क्या है, masculine है, तो इसके लिए हम the की जगे क्या कर देंगे, clear, next, 349, neither the girl nor her parents was present to receive the award, ना ही लड़की, girl और ना ही उसके parents, award को receive करने के लिए present थे, मतलब दोनों में से, तिनों में से कोई present नहीं था, neither or, neither nor, either or की जो structure होती हैं, उनमें या तो दोनों तरफ singular होते हैं, पर यहाँ एक तरफ singular है, और यहाँ पर क्या है, plural, जनरली जो plural है, वो भी बादवाले कोई बनाते हैं, और जो वर्ब आती है, इस case में, वो भी nearest subject के according आती है, और यह nearest subject क्या होता है, plural, और यहाँ वर्ब जो है, वो वर्ज की जिगे क्या आएगी, वर्ब, according to the parents, parents के according हमें वर्ब क्या लेनी पड़ेगी, वर्ब लेनी पड़ेगी, क्या, next, 350, college girls seldom wear सारीज दे, college girls बहुत ही rarely सारीज पहनती है, seldom का मतलब क्या है students? Rarely, ठीक है, question tag जब भी हम बनाते हैं, तो question tag में क्या concept होता है, कि अगर sentence negative है, तो उसका question tag positive बनेगा, और अगर sentence positive है, तो उसका question tag negative, ठीक है, तो यहाँ पर negative word note हो ज़रूरी नहीं है, यहाँ seldom से ही इस sentence का जो भाव है, वो क्या है, negative है, तो इसका हमें question tag कैसा बनाना पड़ेगा, positive, यहाँ question tag में हम not नहीं ले सकते, ठीक है, यह जो sentence है, college girls seldom wear sarees these days, यह sentence है आपका, कौन से tense का sentence है, यह present simple का, इसका है present simple का, ठीक है, और present simple में क्या use करते हैं, हम do और does, और college girls subject है, तो कैसा है plural, तो दे आएगा, और दे क्या according क्या use होगा, do, तो इसमें कोई आरण नहीं है, no error, do they, next, 351, scarcely had the function started, then it began to train, देखो, यह भी inversion का case है, और inversion क्यों मैंने आपको बताई दिया है, कि inversion की PDF आपके लिए free है, neon app पे available है, आप वहाँ से install कर लीजिए, उसका फाइदा उठाईए, जो महनत मैंने की है, उसको use करें और exam में select हो, ठीक है, वह 8 page की PDF है, बहुत important concepts मैंने दिया है, ठीक है, अब देखो, यहाँ यह question बोल रहा है, scarcely, scarcely के साथ में हम use करते हैं, when, scarcely हो चाहे hardly हो, दोनों के साथ में when आता है, और no sooner के साथ में, THAN, then आता है, खुन साथ, THAN, यहाँ से भी RR आयो है, THAN, THEN, हैना, इन, यह जो conjunctions है, इनका meaning होता है, जो ही, जो ही और क्यों ही, ठीक है, यह बोलना चाहरा है, कि जो ही function start हुआ, जैसे ही function start हुआ, बारिश होना start हो गए, तो यहाँ देखो, scarcely had the function started, यह वाला पार्ट आता है किसमें, past perfect में, और बाद वाला पार्ट किसमें आ जाता है, past simple में, ठीक है, तो scarcely had the function started, then की जगे क्या आएगा, when, clear, next, 352, the reporter was unable to illicit information from the police, reporter, police से information प्राप्त कर नहीं कर सका, unable, ठीक है, यहाँ पर यह जो sentence है, आपका, यह जो question है, यह purely based है, vocab के, आप यह सोचते होंगे, कि vocab के questions तो ma'am, vocab के questions तो synonym, mandanym, one word, spelling error, idioms वहीं आते होंगे, आपके सामने यह question है, यह question आप तभी कर सकते हो, जब आपके पास में, यहाँ vocab की knowledge हो, जिसके पास यह vocab की knowledge नहीं होगी, वो यह question नहीं कर सकता है, ठीक है, कैसे, यहाँ क्या error है, कि illicit की हम बात करेते हैं, illicit का मतलब क्या है, illegal, यहाँ हम बोले not allowed by the law, जिसको law ने allowed नहीं किया है, not allowed by the law, ठीक है, जैसे हम इसको हिंदी में ना जायज बोल सकते हैं, जिसको society allowed नहीं करती है, जैसे कुछ love affairs ऐसे होते हैं, जिनको illicit बोला जाता है, illicit love affairs, जिसको law allowed नहीं करता है, जिसको society allowed नहीं करती है, that is illicit, तो इस word का, इस sentence में कोई use ही नहीं है, ठीक है, इसकी जगा दूसरा word जाना चाहिए, और जिसका meaning होना चाहिए, information प्राप्त करने से related, और वो word बनेगा, e-l-i-c-e-t, get information, information प्राप्त करने की बात हो रही है, तो word क्या बनेगा, illicit, clear, तो ये question आप कब कर सकते थे, जब आपकी vocab strong होती है, vocab की एक तो class मैं आपको बताऊंगे, जो मेरी three arts की class है, जिसमें मैंने बताया की vocab कैसे पढ़ने चाहिए, वो आपको जरूर देखनी है, और अभी मैंने पहले भी बताया, vocab की मैंने YouTube पे 25 classes दी हुई है, आप ये classes जरूर देख लो, एक से 25 ये class आप देख लो, आपका vocab सीखने का, पढ़ने का नजरिया बदल जाएगा, vocab का आपके मन में जो डर है, वो हमेशा के लिए खतम हो जाएगा, और आप enjoy करोगे बहुत, कि हाँ vocab मजा आएगा आपको, confidence आएगा, तो ये videos आपको, ये classes आपको जरूर देखनी है, YouTube पे है free available है, आप सभी जरूर देखें, next, 353, each of these boys play games, each of these boys, देखो students, each of, either of, neither of, ये होते हैं क्या, ये होते हैं distributive pronouns, क्या होते हैं, distributive pronouns, ठीक है, इनके बाद में noun या pronoun जो भी यहां आता है, वो plural रहता है, बट जो verb आती है, वो क्या रहती है, हमेशा singular, तो play की जगे क्या आएगा, play, ठीक है, अब ये जो distributive pronouns होते हैं, ये sometimes distributive adjectives भी बनते हैं, ठीक है, कब जब ये noun के पहले आते हैं, जब ये noun के पहले आएंगे, तब ये क्या बन जाएंगे, distributive adjectives, जैसे, each boy plays games, ठीक है, यहाँ पर देखो, each किसके पहले आया, boy के पहले, boy क्या है, boy है student noun, तो इस noun के लिए each क्या हो गया, adjective, इसको हम क्या बोल रहे हैं, distributive adjective, ये चीज़ धान रखेंगे, ये noun to singular हो गया, but verb जो है, वो दोनों केस में, दोनों केस में क्या आएगी, singular, off नहीं आएगा, तो noun singular हो जाएगा, off आएगा, तो noun क्या हो जाएगा, noun ये pronoun plural हो जाएगे, but verb जो है वो हर case में क्या रहेगी singular रहेगी यह चीज आप गाठ मान ले ठीक है next 354 these all mangoes are ripe यह सारे mangoes पके हुए है यहाँ पर देखो student पढ़ने में भी आप वाजीब लग रहा होगा सही sentence बनेगा all these कि all जो determiner है यह आगे आने वाले these क्या है demonstrative demonstrative adjective क्योंकि क्या आया है noun के पहले आया है तो demons यह noun है इसके पहले आया है यह बता रहा कौन से mangoes these mangoes तो यह इसके पहले आएगा तो demonstratives हो possessive हो वो all उन सभी से क्या आएगा पहले आएगा तो structure क्या बनेगी all these ठीक है next 355 he discussed the murder case with his juniors discuss यह इसमें कोई आरर नहीं है ठीक है discuss something with somebody होता है क्या होता है discuss something discuss something with someone या somebody कोई चीज किसी के साथ में discuss करने के लिए यह structure हम यूज करते है discuss something with somebody यहां यूज वह रही है discuss the murder case with his juniors ठीक है तो से for example have you discussed the problem have you discussed the problem with anyone क्या तुमने किसी के साथ में problem discuss की थी तो discuss के साथ में क्या यूज हुआ है with यूज हुआ है clear दूसरा discuss के साथ में about लगा करके भी बहुत बार exam में question पूछे गए है तो यह चीज आप ध्यान रखे discuss about नहीं होगा discuss के बाद में about नहीं आएगा ठीक है 356 the paintings of natural sceneries are selling like hot cakes natural sceneries की paintings hot cakes की तरह बिक रही है याने के selling like hot cakes ये एक idiom है जब कोई चीज बहुत जल्दी sale हो जिसको buyers बहुत ज़्यादा पसंद करें फटावट ले जाए बहुत ज़्यादा भीर लगी हो उसके लिए उसके लिए क्या आता है selling like hot cakes ये पहले जमाने में मतलब 13 की बात अगर मैं करू 13 14 में तो ये question SSE का favorite हुआ करता है जब भी exam होता serial का होता stando का होता कोई भी exam होता scenery का question must बहुत तो इध्यान देखेंगे scenery नहीं होता scenery नहीं होता scenery रहता है scenery एक view की बात करते हैं होता है जिसको हम uncountable मानते हैं इसको हम plural नहीं बनाते हैं कुछ words ऐसे होते हैं कुछ nouns ऐसे होते हैं English में luggage baggage जिनका plural नहीं बनता है और हमेशा examiner इसको scenery बनाके देता है बच्चा यहां पर error करता है जैसे यह question यह कुछ-कुछ words है जैसे baggage है luggage है furniture है machinery है travel है poetry है cutlery है clothing है homework है यह कुछ ऐसे noun है जो generally क्या होते है जनरली जिनका plural नहीं बनता है जनरली जो क्या होते है singular होते है ठीक है next 357 I go to school by work बोलना यह चाहरा है कि मैं school पैदल जाता हूँ तो पैदल के लिए हम यूज करते हैं on foot phrase क्या आता है on foot next 358 it is a desert place desert के अगर हम बात करें तो desert के दो parts of speech होते है desert noun भी होता है और desert verb भी होती है ठीक है desert जब noun होता है तो इसका meaning होता है रेगिस्तान ठीक है आप कभी जैपूर विजिट करेंगे जैसल मेर जाएंगे तो जो हम खाने के बाद खाते हैं dessert clear यहां पर बोल रहा है कि यह एक त्यागा हुआ place है जिसको छोड़ दिया गया हो तो place क्या है student noun place क्या है noun a article है तो यहां पर एक ही possibility बनती है कि जो word यहां आएगा that must be adjective वो क्या होना चाहिए adjective होना चाहिए ठीक है तो यह एक त्यागा हुआ place है जिस place को लोगों ने त्याग दिया हो जैसे पहले आप देखेंगे कुछ गाउं के गाउं किसी भी रीजन से वहां रहने वाले inhabitants उस गाउं को छोड़ देखे चले जाते थे दूसरा गाउं बसा लेते थे तो यह बोलते थे कि यह गाउं चो है वो deserted है यह place क्या है deserted है clear तो उसके लिए यहां deserted d e s e r t e d deserted कौन सी form हो गई है अच्छा question था यह यह सारे चीज़ आप note डाउन कर लेना next 359 you shall get all the information if you read this book clear carefully अगर तुम इस book को carefully पढ़ोगे तो तुम्हे सारी informations मिल जाएंगी यहां एक चीज़ ध्यान रखें information होगा informations नहीं होता है information को plural नहीं बनाया जा सकता हम क्या बोल सकते हैं a piece of information a piece of information हो सकता है but informations नहीं होगा यह गाठ मान लेना बहुत अच्छा question था और इस पे भी बहुत बार question आयो है पहले की exams में ज्यादा इस तरह के questions आपको मिलेंगे next 360 my friend has invited me for tea this Sunday is Sunday मेरे friend ने मुझे tea पे invite किया ठीक है यहां पर student error जो है वो four की जगह two आएगा invite somebody invite somebody two या four something होता है तो मैं हम आपने तो four की जगह two कर दिया बच्चों बात यह है कि SSC ने इसमें C पार्ट में आरड दिया था ठीक है बाकि अगर देखा जाए तो invite के साथ में four भी ले सकते है two को हम इसलिए चूज करेंगे क्योंकि two more formal है और SSC ने भी यही answer दिया है next 361 many a man have come to India from Bangladesh to live here permanently अब देखो many a man ठीक है many के बाद में हमेशा plural noun आता है plural noun आता है और उसके बाद में verb भी plural आती है plural noun और verb भी क्या आती है plural ठीक है एक case जैसे अगर हम बोलते है many men have ठीक है दूसरा case बनता है many के बाद में a या n आकर के बाद वाला noun भी singular और verb भी क्या हो जाती है singular ठीक है तो जैसे यहां क्या है many a man तो noun तो क्या है students singular है लेकिन verb क्या है plural इसको क्या कर देंगे has और भी construction बनते है जैसे a great many a good many उनका जो concept है वो many वाला ही रहेगा plural noun रहेगा और plural ही verb रहेगी बट अगर many a या n आता है तो आगे वाली verb क्या हो जाएगी singular next 362 our football team comprises of 11 skilled players हमारी football team 11 skilled players से मिलकर बनी हुई है यहां पर देखो students comprises के बाद में of का यूज नहीं करेंगे क्योंकि comprises is equal to consists of यह comprises का मतलब भी क्या होता है consist of होता है ठीक है बट ऐसे रटना भी नहीं है हमेशा एक चीज़ और बता दो आपको comprised के बाद में of कब आ सकता है यह conceptual understanding होने चाहिए be comprised of structure क्या होती है be comprised of ठीक है अगर comprised के पहले भी की कोई form हो याने passive structure जब बनती है क्या बनता है passive तब हम comprised के बाद में of preposition use करते हैं यह जिसे for example example के लिए देखो the committee c o double m i double t double e बहुत बार exam में पूछी हुई है the committee is comprised of the committee is comprised of representatives representatives from both public and private sectors अब इसमे एक चीज़ देखो यहाँ पर आप ध्यान दो यहाँ पर क्या है is comprised of यह को कैसी structure है passive structure है तो जो students रटके बैठते हैं कि comprised के बाद ओफ नहीं आएगा वो जस्त देखते हैं comprised या ओफ है उसको गलत माल लेते हैं conceptually strong बनना है अगर हमें selection चाहिए तो हम conceptually strong बनना होगा क्योंकि बहुत competition बहुत ही tough हो गया है आजकर एक के question की मारा मारी है तो ध्यान लखेंगे जब sentence active है तो हम ओफ नहीं ले रहे हैं लेकिन जब sentence passive है तो हम ओफ लेंगे बी comprised of clear next 363 knowledge and wisdom makes an individual truly complete and self-assured knowledge और wisdom किसी भी individual को complete करते हैं और self-assured बनाते हैं ठीक है यहाँ पर makes की जगे आएगा make इस question में भी student को doubt रहता है कि मैं knowledge और wisdom दोनों partial subject है दोनों मिलकर एक हो जाने चाहिए makes आना चाहिए तो students इसको समझेंगे इससी ने भी इस पार्ट में error दिया और क्यों दिया क्योंकि knowledge और wisdom दोनों को separate माना है एक नहीं माना है knowledge तो जो हम knowledge पढ़ते हैं ज्ञान है और wisdom उसको practically अपलाए करना तो दोनों को separate individual माना है तो separate में consider किया है that's why हमने क्या ली है plural verb भी अधर्वाइस इसके साथ में singular verb भी ल दोनों मिल करके एक idea को represent करते हैं तो हम इनके साथ में singular verb लेते हैं वो partial subject का case हो जाता है बट यह दोनों अलग अलग separate individual consider हुए है इसलिए plural verb है next 364 one of the boys one of के बाद में आने आने आगे आने वाला noun क्या होता है students plural होता है ठीक है अब यहाँ पर आया है relative pronoun who one of the boys who always give the correct answer is similar यहाँ पर error क्या है who relative pronoun है who के बाद क्या verb आएगी वो हो से पहले आने वाले subject पे उसे आने वाले verb नाउन पे depend करती है और यह नाउन क्या है plural क्या है plural तो यहाँ पर verb भी क्या आएगी plural ठीक है one of the boys who always give the correct answer is similar तो कोई आरर नहीं है next 365 it is high time we renovate our old house इसमें student renovate की जगे आएगा renovated किसकी वज़े से it is high time की वज़े से कुछ यह phrases ध्यान रखेंगे it is high time it is time it is about time इनके साथ में हमेशा past simple tense का यूज होता है past simple यह अच्छे से ध्यान में रखेंगे past simple tense आप जब भी पड़ोगे यह चीज आप ध्यान रखना it is time it is high time it is about time के साथ में क्या आएगा past simple आएगा next 366 headmaster has instructed the teachers to follow the rules of the school headmaster ने instruct किया teachers को school के rules को follow करने के लिए तो यहां हमने कौन से school के teachers ठीक है और उनका headmaster तो यहां इसके लिए क्या use होगा the article the next 367 the first inning of the match was very sensational match की पहली पारी बहुत ही sensational थी यह boys जो generally cricket वगेरा कोई देखते हैं तो उनको बहुत मज़ा आता है कि हाँ है पहली पारी बहुत छांदार थी sensational थी जहना तो उनको पता होगा देखती answer कर देंगे inning नहीं होगा क्या होगा innings पारी के लिए क्या आता है innings पहले भी आ चुका है यह question 2019 में था दव वाला second innings वाला कि उसके दूसरी पारी में century बनाया तो वो भी यही था ना next 368 how long it takes to travel from Chennai to Trichy by train Chennai से Trichy train से जाने के लिए कितना how long कितना time लगता है यह पूछना चाहरा है sentence जो है वो क्या है interrogative है question पूछना चाहता है question पूछने की हमारी शर्थ क्या है जो डबलो एज question word है question word के बाद में क्या आनी चाहिए work जबकि यहां क्या हुआ है subject question अगर बात करें तो present simple में question पूछने का काम कौन करते हैं do or does कौन करते हैं do और does तो यहां पर it है singular है तो क्या आएगा does क्या बनेगा sentence हाव लोंग does it take take क्यों आएगा मैं क्यों आएगा इसलिए आएगा बच्चे क्योंकि do does did के साथ में always क्या आती है always क्या आती है work first ठीक है ना next 369 one should respect the religions of others as much as his own यह चीज़ आप ध्यान रखेंगे कि जब भी जो subject होता है ठीक है जो subject है he है she है it है they है आगे आने वाला pronoun भी उसी के according आता है जैसे यह subject कौन है one तो आगे जो pronoun आएगा वो one के according आना चाहिए जबकि यहां आया होगा है his his कब सही होता है जब यहां ही होता subject क्या है one ठीक है indefinite है किसी को point out नहीं कर रहा indefinite pronoun है तो one के according position शो करना है क्या होगा once one should respect the religions of others as much as one's own किसी भी इंसान को दूसरे religions की उतनी ही respect करनी चाहिए जितनी की वो खुद की करता है next 370 on a holiday I prefer reading story books than visiting my friends छुट्टी के दिन मैं story books पढ़ना पसंद करता हूं friends को visit करने की बजाए प्रिफर के case में जब प्रिफर हो दो चीजों की बात की जाए ठीक है दो मैंसे preference की बात की जाती है और वो जो चीजे या तो noun हो या प्रोणाउन हो ठीक है या gerund हो नाउन हो प्रोणाउन हो या gerund हो तो prefer के बाद में to ही use करते हैं ऐसा नहीं है prefer के बाद में rather than नहीं आता है कब prefer के बाद में जब infinity हो prefer plus two plus verb first हो तो उसके बाद में हम use करते हैं rather than और उसके बाद में आता है verb first clear जैसे यह नीचे वाला sentence है इसका example देखो I prefer to walk rather than rather than ride करने की बजाए मैं चलना पसंद करूँगा तो यहाँ पर देखो to walk है ठीक है तो यहाँ तो यहाँ क्या हो गया right तो क्या use किया rather than prefer important concept है 2014 में भी mountains वाला passage था उसमें भी यह concept पूछा था close test में वहाँ भी prefer के बाद में to than का case आया था ठीक है तो यहाँ इस case में जरूर हम rather than लेंगे लेकिन जब नायों की बात हो pronoun की हो यह जरूरंड की हो तब क्या आयेगा to ठीक है तो reading और visiting इसकी बात हो रही है reading और visiting की तो to than की जगे क्या use करेंगे to clear students जैसे I prefer rice to bread rice और bread क्या है नाउन है तो नाउन प्रोनाउन जरूरंड में क्या आयेगा to infinitive में क्या use करेंगे rather than next 371 I was laying down when the doorbell rang मैं लेटा हुआ था जब दोर यहां पर student बहुत ही अच्छा concept है लाए और ले का और मैंने आपके लिए बहुत ही अच्छी PDF भी तियार किया है जो आपको new on app पे मिल जाएगी free of course यह PDF पढ़ने के बाद में यह मेरी guarantee है कि आप एक भी question ले लाए का गलत नहीं करेंगे जनरली बच्चों को ले लाए कि भर भर की doubts होते हैं एक doubt आपका नहीं बचेगा और जितने possible questions आपको मिले किसी भी exam में आये हुए आप वो एक बार यह PDF पढ़ लेना और सारे questions solve कर लेना एक question लिए अटकेगा आपका यह मेरी guarantee है एक बार आप content को पढ़के देखना आपको खुद पता चल जाएगा यहाँ पर student position आया कोई दिक्कत नहीं है लेंग जो है वो ट्रांजटीव है इसके बाद में direct क्या आता है object आता है ठीक है यह सारे concept आपको इस PDF में बहुत ही next is 72 I told the teacher that the homework set for the day was much too heavy for us to complete मैंने teacher को कहा कि जो homework मुझे हमें दिया गया है वो बहुत heavy है complete करने के लिए इसमें कोई आरर नहीं है heavy क्या है adjective है और adjective के पहले हम use करते हैं much too much too plus adjective और generally too much के बाद में आता है too much plus now clear too much के बाद noun आएगा और much too के बाद generally adjective और heavy adjective है कोई आरर नहीं है इसमें no error 373 someone they don't know who knocked at their door in midnight someone जिसको की वो नहीं जानते इन्होंने दर्वाजा खटखटाया midnight को ठीक है midnight के पहले हम at preposition यूज करते हैं in midnight नहीं होगा क्या होगा at midnight ठीक है at dawn at dus ठीक है यह जो time होते है सुबय का time बिल्कुल शाम का time जो time होता है उसके लिए क्या लेते हैं हम preposition at लेते हैं धान रखेंगे 374 अब यहां पर एक student यह जो case बन रहा है यह again case बनता है inversion का और inversion का case बन रहा है और inversion की pdf मैंने आपको पहले ही बताई है यह inversion की pdf है जो most important है most important pdf है आदे से ज्यादा बच्चों को तो inversion topic का ही नहीं पता होता किसी को topic का पता होता है तो वैसे प्रेशान होता रहता है tough है tough है लेकिन यह pdf पढ़ने के बाद आपको tough नहीं लगेंगे neon classes की app install करेंगे वहां आपको free study material में यह pdf मिल जाएगी जहां से आपको download करनी है content definitely आपको बहुत अच्छा लगने वाला है तो मुझे 5 star rating इस app को 5 star rating आपको देनी है और बहुत अच्छा सा review लिखना है ठीक है यह देखो यहाँ पर पूरा यह structure given है शैल्डम की structure शैल्डम inversion को किस तरह follow करता है क्या concept रहता है क्या structure यह पूरा यहाँ given है ठीक है question पर चलते हैं हम यह pdf है पूरी वापस चलते हैं question पर question बता देती हूं आपको शैल्डम इफ आवर यहाँ apply होगा inversion inversion के case में हम क्या करते हैं पहले वर्ब को लेते हैं उसके बाद subject आता है तो शैल्डम इफ आवर ड़स नेचर पहले आएगा ड़स और नेचर इनवर्जन क्या होता है इनवर्जन सिंपल क्या है सब्जेक सेंटेंस का जो आटर है उसको इनवर्ट कर देना पहले subject आता है देन वह बाती है जब हम वर्ब को पहले ले लेते हैं वही क्या है इनवर्जन है ठीक है next 375 Mohan left on the opportunity that came his way Mohan ने opportunity को left कर लिया जो उसके रास्ते में आई थी यहां देखो error as student appropriate preposition का appropriate preposition या fixed preposition का error है वो क्या है कि left के बाद में at आता है on नहीं आता है left at leap at leap at something grab leap at something का मतलब क्या होगे किसी चीज़ को grab करना next 376 बहुत अच्छा concept है ऐसे questions भी हम कर चुके है आपको ही answer करना है water contamination has become more serious since chemists have begin to use new substances sentence देखो यह वाला sentence किसमें है present perfect में present perfect में since आया है point of time तो यह बाद वाला part किसमें आना चाहिए एक ही possibility है किसमें आना चाहिए past simple में ठीक है यह मैं पहले भी करवा चुकी हूं इसी class में तो have begin की जगे क्या करना पड़ेगा begin ठीक है क्या sentence बना chemists ने जब से शुरुआत की है new substance की तब से water contamination क्या हो गया है ज्यादा serious हो गया है यह मज़ा आ रहा है ना कि जब आपको concepts आते हैं जब आप conceptually strong होते हैं तो answer ऐसे खटा-खट फटा-फट हटा-सावन की घटा की तरह answer आते हैं देखा answer देखा answer ठीक है next 377 अच्छा question है due to inflation the cost of living escalated in the last one year देखो यहां last one year की वज़े से कि पता चल रहा है कि किसी चीज में regularly जो उतार चड़ा थे बढ़ रहा था escalated माने बढ़ना तो यहां escalated के पहले हमें has लगाना पड़ेगा क्योंकि यह structure किसकी है present इसकी है present perfect यह structure किसकी है student present perfect ऐसे किसमें बनते है present perfect में दूसरा कई बास students को doubt होता है कि मैं due to sentence के starting में नहीं आ सकता कभी बीच में नहीं आ सकता कि मैं पहले भी करवा चुकी हूँ due to और owing to दोनों के दोनों sentence के starting में sentence के mid में कहीं पर भी आ सकते हैं जो एक obligation बचता है जो एक obligation बचता है वो यह है कि जब जैसे for example his success was due to या owing to his mother उसकी success किसकी वज़े से थी उसकी mother की वज़े से जब यह verb को follow करने की बात होती है जब यहां verb आती है was तो उस case में owing to नहीं आएगा तब क्या आएगा due to बस यह एक ही possibility बनती है जिसमें due to आता है owing to नहीं आता है बाकी से बीच में नहीं आ सकता है starting में नहीं आ सकता है यह बिल्कुल गलत है कहीं पर भी use हो सकते हैं और उनका meaning क्या होता है because of clear है नहीं next 378 just as I was entering the room the family was going for a party just जैसे ही में room में enter कर रहा था family party में जा रही थी तो going party की तरफ जाना तो towards तो going to a party next question number 379 the arm was so badly injured arm बहुत ज्यादा इंजूर थी that he must have it amputated कि उसको amputate करानी पड़ी मतलब उसको कटवानी पड़ी जब भी किसी body parts को कटवाना पड़ जाए उसके लिए वर बाती है amputate right तो यहां पर error student must have की जगह आएगा had to get meaning यहां had to use होगा क्योंकि यह उसको मजबूरी में करवाना पड़ा obliged हो गया क्योंकि इतनी ज्यादा injured हो गई थी उसकी आम कि वो जो जैसे कई बार होता है it amputated clear next question 380 you need not tell a lie when the judge asked you where you were when the crime was committed तुम्हें जूट बोलने की जरूरत नहीं थी जब जज ने तुमसे पूछा कि जब crime हुआ था crime को commit किया गया था तब तुम कहां थे तो जब इस तरह का sentence होता है कि तुम्हें असा नहीं करना चाहिए था यह unnecessary जो हम भाव देते हैं तो उस case में हम need के case में यहां past को लेते हैं ठीक है होते हैं क्या बिल्कुल होते हैं मैंने अपने बच्चों को करवाती भी हों कि मॉडल सिरफ मॉडल नहीं है मॉडल का भी अपना टेंस होता है वह भी बहुत इंपार्टेंट है आपको सीखना ही चाहिए क्वेशन नमर 381 वाई नोट अर्थ वाई अन अर्थ हैसी नोट कम इस सेंटेंस में आपको लग रहा होगा साउंड ऐसा कर रहे है कि थोड़ा सही नहीं है बट यह सेंटेंस बिल्कुल सही है ओन अर्थ यहां पर बेसिस की बात होती है ठीक है किस ग्राउंट पे यहां पर है ही सब्जक्त है तो इंटेरोगेटी बनाना था तो हैस पहले आ गया नेक्स्ट यस्टेडी इट रेंड लाइक कैट्स एंड डॉक्स का मतलब होता है मुसलाधार भारिश हैवी रेंफोल बहुत जाधा जब मुसलाधार भारिश होती है उसके लिए आता है कैट्स एंड ठीक है यहां पर लाइक नहीं आएगा ठीक है लाइक यहां अन्नेसेसरी एड कर दिया गया है यहां सिंपली रहेगा इट रेंड काट्स एंड डॉक्स इसकी कहानी इस इडियम की कहानी बहुत ही इंट्रस्टिंग है और यह कहानी सुनाई है मैंने मेरी जो वकाब की क्लास एजो वोगाय की क्लाश में एग घंते ले Shouldn't Life Class क्लास होती थी वहां पर इसकी कहाणी सुनाई है। ऐसके कहानी जरूर सुनने चाहिए बहुत इंठ्रस्टिंग कहानी और इस नहां कहानी क्या है और इसन है। हाँ वो कौन सी नंबर क्लास में है वो आपको यहां दिख जाएगा कि इस नंबर क्लास में है ठीक है next 383 I would request to you to consider my application and grant me a job as early as possible मैं तुम से request करता हूँ कि मेरी application को consider करो और मुझे जितना जल्दी हो सकता है अतना जल्दी मुझे grant me a job जोब दे दो जितना जल्दी हो सके उतना जड़ली यहां देखो request जो verb है यहां request would request जो आया है यह active form में आया है किस form में आया है active में और जब हम active form में request को use करते हैं वर्ब को use करते हैं तो इसके बाद में यहां तू प्रेपोजिशन नहीं लेके डाइरेक हम object लेते हैं किसको request किया request यू ठीक है तो यहां टू नहीं आएगा यहां पर डारेक्ट इसका object आएगा आई वूट रिक्वेस्ट यू मैं तुमसे रिक्वेस्ट करता हूं आई वूट रिक्वेस्ट यू next 384 each of these boys play games in the playground ठीक है each of the boys बहुत important और बहुत repeat हुआ question है each of either of neither of इनके case में यह distributive pronoun होते हैं each of either of और neither of इनके case में ओफ के बाद में आने वाला noun तो क्या होता है students noun क्या होता है plural होता है but verb जो होती है verb जो होती है वो क्या होती है singular noun plural होगा लेकिन verb क्या रहेगी singular तो यहां each of these boys noun plural है but play की जगे क्या आएगा plays play की जगे क्या आएगा plays next 385 none not one of his lectures have ever been printed उसके कोई भी lecture printed नहीं हुए not one of his lectures यह lectures यहां पर plural है एक भी नहीं ठीक है negative है पर जो वर्ब है one of the के बाद में one of the के बाद में noun plural but verb singular right तो हाव की जगे क्या आएगा students has ठीक है next 386 either sohan or his friends is to be blamed for this mischief या तो सोहन या उसके friends तो यहां सोहन क्या है student singular है his friends क्या है plural है तो इदर और निदर और के केस में जो वर्ब आती है वो nearest subject के according आती है और जो प्लूरल है nearest subject के sorry nearest verb के according ठीक है अब यहां वर्ब nearest subject के according आ रही है is किसके according आ गही सोहन के according जबकि nearest subject क्या है friends तो friends के according इस नहीं आएगा friends के according क्या आएगा are friends के according क्या आएगा are next 387 I don't suppose anyone will want volunteer मैं यह suppose नहीं करता हूं मतलब मैं यह नहीं suppose कर रहा हूं कि कोई वॉलेंटियर होगा एनिवन विल वॉलेंटियर मतलब जो अपनी इच्छा से कोई action करता है वोल का मतलब क्या हो गया to wish जो अपनी इच्छा से कोई action करें उसको क्या बोलते हैं वॉलेंटियर अपनी वेन मिल वॉलेंटियर question किसका बन रहा है बैसी टैक का question टैक की हम बात कर रहे हैं तो यहां पर जो वर्ब है वो क्या है will है तो will क्या का दिल है कर दिल अगया यहां धी क्या है ए लिए अनिवान जो भी ही इंडीट प्रोणाउन होते है no one anyone everybody nobody यह जो indefinite pronouns होते है इन indefinite pronouns को के लिए जब भी question tag की बात होती है या इनके लिए जब भी हम pronoun हमें आगे use करना होता है personal pronoun तो plural याने they हम use करते हैं क्या use करते है दे क्लियर बहुत important है यह concept anyone के according क्या आएगा ठीक है यहाँ it he she आप नहीं लोगे आपको देखने में है singular होते हैं meaning भी singular का देते हैं पर question tag में इनको plural consider करेंगे plural आपको रखने दे आएगा next 388 I am looking forward for the day of my wedding मैं अपने शादी के दिन का क्या गर रही हूँ looking forward to मतलब इंतजार कर रही हूँ two मैंने बहुली दिया two आएगा या four नहीं आएगा looking forward to होता है क्या होता है looking forward to सही होता है और looking forward for गलत हो गया है या forward for नहीं आएगा ठीक है और एक शीज़ है इसके बाद अगर verb आती है तो वो कौन सी होती है वर्ब की ing form होती है याने जरेंड इसके बाद में यूज किया जाता है ध्यान रखेंगे लेक्स 389 can you cop up with all this work he asked क्या तुम इन सारे वर्ग को manage कर लोगे ठीक है कॉप आप मतलब क्या होता उस चीज़ को manage करना अब यहां पर generally यह लोग spoken में भी इस तरह से बोलते हैं cop up करना वो गलत है grammatically cop up नहीं होता है cop with होता है ठीक है एप यह पार्ट में आरण हो जाएगी और अब आएगा नहीं can you cop with all this work next 390 he saw as president of the lion's club since 15 years period of time के लिए हम since use नहीं करते है period of time के लिए 4 आता है 4 15 years होगा पहली चीज़ दूसरा बहुत सारे बच्चों को इन में doubt रहता है कि मैं यह past simple tense है तो 4 कैसे आ सकता है 4 तो perfect continuous में आता है बिल्कुल सही है ज्यादा तर cases में ऐसा ही होता है but sometimes past simple में भी 4 use होता है ठीक है जब हम past की कोई बात बताना चाहें कि 10 साल तक उसने ऐसे किया ठीक है तो उसके लिए हम past simple लेते हैं जो अब नहीं कर रहा है बस पहले किया था राइट जैसे फॉर एग्जाम्पल he served he served the family for more than 10 years ठीक है तो यहां पर भी 10 years के लिए 4 आ रहा है उसने family को सर्व किया याने as a servant उसने एक family को दस साल तक उस फैमिली की सेवा की तस साल तक उसने as a servant कैसे as a servant उसने family को सर्व किया दस साल तक उसने family का ध्यान रखा सर्व किया राइट तो he served the family for more than 10 years clear तो यहां पर भी देखो four years हुआ है past simple के लिए clear रहा है ना next that was the most unique opportunity he got in his life ठीक है यह जो बहुत ही most important unique opportunity थी जो उसको अपनी life में मिली यहां देखो unique अपने आप में ही superlative meaning दे रहा है तो unique अपने आप में superlative meaning दे रहा है तो यहां पर most की कोई जरूरत ही नहीं है universal unique ऐसे बहुत सारे words जो हम लेते हैं इनके पहले हम superior superlative meaning होता है तो हम more या most इनके पहले नहीं लगाते हैं simply क्या हो जाएगा that was a unique opportunity a unique opportunity he got in his life ठीक है next 392 there is no place of you in this compartment तुम्हारे लिए इस compartment में कोई जगय नहीं है तो जगय के लिए स्थान के लिए space के लिए हम place की जगय क्या काम में लेते हैं room क्या लेते हैं room there is no place sorry there is no room for you in this compartment तुम्हारे लिए इस compartment में कोई जगय नहीं है यह नेक्स्ट रूम का इसा मतलब कमरा तो होता ही है बिल्कुल होता है रूम का मतलब कमरा रूम यहां पर स्पेस के लिए भी आया रूम स्पेस के लिए आता है यह ध्यान रखेंगे लेक्स दी 1993 मदर टैरेसा आस्ट बिल्डिंग विए शी एंड हर वर कर्स कुट केर पूर पूर पीपल ऑलवेश मदर टैरेसा ने ऐसा कहा इसा बोला की मुझे बिल्डिंग दे दो जहां पर मैं और मेरे वरकर्स जो है वो केर कर पाएं किनकी पूर जो गरीब लोग है उनकी ठीक है तो यहां ask के बाद में यहां 4 आएगा ask for a building ask के बाद में आपको 4 यहां यूज करना पढ़ेगा ask for something phrase रहता है phrase क्या होता है ask for something क्या ask किया था यह building के लिए ask किया था ठीक है नेक्स 394 शाली इस सुपीरियर दैन बायरन इन इस वीजन ओफ देमोक्रेसी शाली बायरन से वीजन उसके जो वीजन है डामोक्रेसी का उसमें क्या है सुपीरियर है इनके बाद में दैन नहीं आयता है इनके बाद में तू आता है शाली इस सुपीरियर तू बायरन इन इस वीजन ओफ देमोक्रेसी नेक्स्ट 3.95 वेन आट लास्ट वी गॉट तू थेटर अमच पॉब्लिसाइज प्रोग्राम बायरन बॉलीवूड स्टार्स वर्स बिगन ठीक है यहां देखो यह जो स्क्रेस्ट अस्टूडेंट यह क्रेस्टन है पास परफेक्ट ठीक है पास परफेक्ट प्लस पास्ट सिंपल का पास परफेक्ट विद पास्ट सिंपल कोई भी घटना जो पास में होती है पास में जो दो घटनाएं होती है उनमें जो पुरानी घटना है पुरानी जो ओल्डर है जो ओल्डर एक्शन है वो आता है स्टूडेंट पास परफेक्ट में ओल्डर एक्शन किसमें आ तो जब वो थेटर पे पहुंचे उससे पहले ही जो प्रोग्राम था जो प्रोग्राम था वो स्टार्ट हो चुका था दो एक्शन हुए उनका वहां पहुंचना दूसरा प्रोग्राम का स्टार्ट होना तो वो पहुंचे उससे पहले ही वो प्रोग्राम स्टार्ट हो चुका था तो पहला action किसमें आएगा past perfect में और दूसरा past simple में past simple में यह आचुका है यहाँ पर इसको change करना पड़ेगा had begin क्योंकि past perfect क्या होता है had plus work third clear है तो यहाँ हमें past perfect करना है had begin और यह past simple right next 396 बताओ student क्या होगा several prominent figures involved in the scandal and required to appear to the investigation committee investigation committee के सामने investigation committee के सामने उन्हें appear होना है तो जब भी किस court में किसी के सामने appear होने की बात होती है ठीक है सामने तो हम यहाँ appear यहाँ आएगा before before मतलब पहले नहीं है before का मतलब क्या है सामने judge के सामने investigation committee के सामने तो क्या आएगा before clear अच्छा question था यह भी conceptual question था next next 397 according to the radio radio की according it can rain this evening इस आज शामुदी सिवनिंग बारिश हो सकती है तो हिंदी में देखें तो कैन भी सकने के लिए आता है तो सही लग रहा है बट यहाँ कैन सही नहीं है क्योंकि बात संभावना की है probability probability की बात है किसकी बात है probability और probability के लिए हम को का नहीं लेते हैं जान तो किसके लिए आता है ability के लिए हम लेते हैं students में क्या आता है तो इट कैन रहें है एगा क्या आएगा it may rain क्लिर है it can it may rain कि पर प्रबिस्टी की बात हो रहा हो बहुत सकती है यह नहीं भी हो सकती है कैंस का बाता जब हम बोलते है I can speak English ठीक है she can speak she can speak French ठीक है तो वहाँ ability की बात हो रही है बट यहाँ पर ability की नहीं यहाँ probability की बात हो रही है तो हमें may use करना होगा next 398 due to heavy work in the office I was unable to catch the 530 train काम बहुत ज्यादा था काम का pressure काम का load बहुत ज्यादा था इस वज़े से मैं 530 वाली train जो है वो catch नहीं कर पाया catch करने का मतलब क्या है उसको पकड़ना मतलब उसमें जा नहीं पाया ठीक है यहाँ पर error है ए पार्ट में due to a heavy workload आप इस चीज को ध्यान रखेंगे अच्छे से अपनी कॉपी में लिख लेंगे a heavy workload is a collocation a heavy workload क्या होता है student collocation होता है a heavy workload मतलब बहुत ज्यादा workload होना due to के और owing to का difference मैंने इसी वीडियो में बताया हुआ है उसको समझ लेंगे एक बार और बता देती हूं due to or owing to का मतलब दोनों को हम सेंटेंस के स्टार्ट में सेंटेंस के मिड़ में कहीं पर भी यूज कर सकते हैं और दोनों का ही मतलब because of होता है दोनों का मतलब क्या होता है विकुस ओफ ठीक है वर्ट आरण कहां है कि owing to को हम वर्ब के साथ यहने owing to वर्ब को फोलो नहीं करता वर्ब को फोलो नहीं करता डू टू कर सकता है फोलो नहीं करता है ठीक है यह बस इतना सा चाहरं का सकता है बीच में या थो सब गलत है वह समिथ हैं टू कही पर भी आ सकता है start में बी और मिडमें भी owing to start में भी आ सकता है जादा यूस लोग due to go करते हैं और दोनों का मेनिंग सेम है बीकुस ओ भोता है next 399 honey was appointed leader of a group of young social workers that have accepted to help and develop the village in 3 months हरी को अपॉइंट किया गया, हरी was appointed leader, leader appoint किया गया एक ऐसे ग्रूप का, of a group of young social workers, किसका, एक ग्रूप का लीडर बनाया गया, किसको, हरी को, हरी को एक ग्रूप का लीडर बनाया गया, वो ग्रूप किसका था, young social workers, young social workers का group था, that have accepted, एक्सेप्ट किया to help and develop the village कि डवलप करेंगे विलेज को in three months three months में डवलप करना है ठीक है अब यहां देखो यहां पर भी जो case है वो relative pronoun का ही बन रहा है that जो relative pronoun है इसके बाद में जो verb आई है उससे पहले वाले noun के according आनी चाहिए आप सोच रहे होंगे कि workers है workers है तो man have आया है सही तो है नहीं बच्चे सही नहीं है workers की बात नहीं हो रही है यहां पर बात हो रही है workers की group की पूरा पढ़ेंगे तो किसकी बात हो रही है a group of young social workers इसकी बात हो रही है group की तो group के according यहां पर have नहीं आएगा क्या आएगा has क्या आएगा has clear है next four double zero no sooner they had received the guest then they begin entertaining them no sooner जैसे उन्होंने गेस्ट को receive किया वैसे उन्होंने उसको entertain करना स्टार्ट कर दिया अभी अभी हमने क्रेश्चन किया था नहींस सुनर के साथ में TH A& यह टाइपो होगी student ठीक है TH AN आता है TH EN नहीं आता है यह चीजह नखेंगे और यहां इनवर्जन अपलाए होता है जिसमें वर्ब पहले आती है और सब्जक्ट बाद में आता है वर्ब पहले आएगी और सब्जक्ट बाद में तो यहां पहले आएगा और दे बाद में आएगा तो क्या बनेगा no sooner had they received the guest then they begin entertaining them, ठीक है, no sooner में दो तरह से construction हो सकता है no sooner के बाद वाला part past perfect में, ठीक है, और then के बाद वाला part then के बाद वाला part past simple में, एक तो यह construction हो गया, ठीक है दूसरा no sooner के बाद वाला पार्ट no sooner के बाद वाला पार्ट भी past simple में और then के बाद वाला पार्ट भी past simple में ये दोनों construction हो सकते तबी did से भी बनता है और head से भी बनता है यह आपको पूरी की पूरी जो भी no sooner और जो भी इन्वर्जन के cases हैं वो सारे आपको neon classes की app आप इंस्टॉल करेंगे वहाँ आपको free study material में study material है वहाँ पर यह मिल जाएगा ठीक है ना? next question देखते है 401 though she appears to be very tall she is just an inch taller than me sentence contrast यहाँ शो कर रहा है कि यद भी वो appear होती है कि दिखती है कि बहुत लंबी है लेकिन वो just एक इंच ही मुझसे लंबी है यहाँ पर error है student यहाँ मी की जगह आए आएगा ठीक है यहाँ पर बहुत सारे students को confusion रहता है कि taller than me यह होगा but students को समझना बहुत मुझकिल हो जाता है कि कि sentence में वो preposition है या conjunction है तो उसी चीज को solve करने के लिए आपको यहाँ रखना है यहाँ पर आपको taller than I करना है taller than me नहीं करना है बस than I को सही मानेंगे ठीक है और यहाँ एक चीज आप इसको इस तरह से भी आद कर सकते कि I subjective form है शी भी subjective form है तो comparison जो है वो subject subject में हो रहा है इसलिए हम कौन से form रखेंगे subjective ठीक है इवन objective form को भी consider किया गया है सही माना गया है लेकिन exam point of view से दोनों में से consider करना होगा तो हम I को ही consider करेंगे ठीक है to our own shores bringing mist and clouds in its wake अब यहां बताना है आपको कौन से part में error है मैं students को यह चीज बहुत बार बोलती हूं कि subject verb agreement जो है वो आपका बहुत important part है बहुत important topic है subject verb agreement और tense इन दोनों से आपको बहुत सारे exam में बहुत सारे questions मिलते exam में चाहे वो spotting error हो sentence improvement हो filling the blanks हो यहां से बहुत सारे question आते हैं देखने में simple लगता है कि subject verb ठीक है subject singular verb singular बट इससे इस पे based question में भी student mark आ जाते हैं गलत कर देते हैं यहां देखो यहां बात हो रही है material logical disturbance की this material logical disturbance ठीक है art और criticism जो है यहां इसको additional है यहां पर देखो यह जो पूरा पार्ट है यहां तक यह पूरा पार्ट क्या है student subject है यह पूरा पार्ट क्या है subject है इसके बाद में यहां क्या रही है वर्ब तो वर्ब के पहले वर्ब के पहले जो भी पार्ट होता है वो क्या रहता है subject होता है ठीक है अब यहां यह subject है कि subject का जो main principal word chief word बोले या जिसके according आगे वर्ब आएगी वो बोले वो कौन सा है this material logical disturbance यह क्या है student singular this material logical disturbance क्या है singular तो इसी के according आगे वर्ब क्या आएगी singular have की जगे have की जगे क्या आएगा has देखो यह किसकी अरट थी subject verb agreement की और दिखने में बहुत simple लगता है subject verb agreement लेकिन error काफी अच्छी यहां पर पुछते है next 403 the child was run over with a private bus child को यहां पर बात हो रही है कि एक private bus के द्वारा child को एक तरह से किसी वीकल से चक्कर लगा कर उसको कुचल देना उसके लिए phrase use होता है रन ओवर ठीक है कि नोक्ड हुआ और उसको कुचल दिया धक्का लगा उस वीकल से और फिर वो वीकल की वज़े से वो विचारा बच्चा गिर गया ठीक है उसके लिए verb क्या use होती है रन ओवर तो चाइल्ड वोज रन ओवर कर दिया गया किसके द्वारा बस के द्वारा तो बस के द्वारा चाइल्ड रन ओवर हुआ है तो यहां विद नहीं आएगा क्या आएगा सुडेंट्स बाइ बाइ आएगा क्या आएगा बाइ प्रियर रहा ना तो दो चाइल्ड वोज रन ओवर बाइ अवर प्राइवेट बस next 404 कामली is one of the players who has been selected for the test match कामली जो है वो उन players में से एक है is one of the players one of the players में से कोन है कामली है जो test match के लिए जिसको select किया गया है यहां देखो who who क्या है student relative pronoun relative pronoun है तो इसके बाद में जो वर्ब आएगी वो किसके according आएगी इससे पहले वाले subject के according तो players कैसा subject है plural subject player कैसा subject है plural subject है तो वर्ब भी क्या आने चाहिए plural तो players की वज़े से यहां has को किससे replace कर देंगे have से ठीक है one of the की बात करें तो वैसे अगर बात की जाए तो वन ओफ दो के बाद में नाउन जो है नाउन क्या आता है student plural आता है नाउन क्या प्लूरल बाट वर्ब क्या आती है बट वर्ब क्या आती है singular आती है ठीक है one of the players अगर simply बात होती तो क्या बोलते वन ओफ दो प्लेयर्स है ना has या is यूज करते हैं ठीक है बट जब क्या आ जाता है relative pronoun जब क्या आता है relative pronoun उस case में वर्ब relative pronoun के पहले वाले पहले वाले वर्ड यानि पहले वाले नाउन के according आती है और जो पहला इसका यह antecedent जो नाउन है वो क्या है plural है तो हमें plural verb यूज कर ली है clear ठीक है next 405 we can decide it only after further investigation हम यह जो चीज है यह आगे के आगे जो investigation है उसके आगे बाद ही decide कर सकते है मतलब यहां पर sequence की बात हो रही है order की बात हो रही है करम की बात हो रही है जब यसी बात होती है तो farther use नहीं करते क्या लेते हैं student further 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 और further वैसे अगर general बात करें तो farther को हम distance के लिए लेते हैं बट आजकल further को भी distance के के लिए यूज करने लग गए है फर्दर भी सही है ठीक है बट जब हम आगे सिक्वेंस की बात करते हैं कि आगे इसके बारे में करेंगे यह चीज आगे बाद में करेंगे ठीक है तो उसके लिए फर्दर ही आएगा डिस्टेंस यह इसका ओर्डर के लिए सिक्वेंस के लिए order के लिए फार्दर नहीं आएगा सिक्वेंस या ओर्डर के लिए फार्दर नहीं आएगा मैं किस लेवल पर सॉलिशन देती हूँ किस लेवल पर मैं इनको और कितनी डेफ्स में बताती हूं बच्चों को यह आप नियोन क्लासेस में कोई भी एक पर जाके मेरी पीडियोफ उठाकर देख लेना वहां से आपको पता चल जाएगा कि किस लेवल पर हमारा रेशर्च है हम कितनी मेहनत करते हैं स्टूडेंट के लिए उसके सलेक्शन के लिए नेक्स्ट और एवरी संडे आई प्ले क्रिकेट इन द हूं आफ्टरनून में मैं किरकेट खेलता हूं यहां पर क्या एरर है स्टूडेंट यहां एरर है यहां ओन नहीं आएगा एवरी संडे परतेग संडे एवरी संडे मैं किरकेट खेलता हूं आफ्टरनून में परतेग संडे मैं आफ्टरनून में किरकेट खेलता हूं तो य यहाँ every दिया हुआ है तो इसके पहले own नहीं आएगा simply अगर every नहीं होता तो हम days और date के लिए own लेते हैं लेकिन जब every है तो यहाँ own नहीं है next 402 please arrange for my boarding and lodging in तिरुपती यहाँ पर देखो student जो collocation है वो होता है board and lodging क्या होता है? board and lodging board and lodging का मतलब होता है खाना, पीना, रहना खाना, पीना, रहना आप देखोगे 2014 में भी even board जो है वो synonym में भी आया हुआ है क्योंकि board का एक meaning meal भी होता है यह बच्चों को बहुत अलग लगता है लेकिन board का एक meaning meal भी होता है तो meal, खाना और रहना खाने और रहने की बात जब होगी तो क्या लेंगे आप board and lodging पढ़ने में आपको लग रहा हो boarding and lodging नहीं पढ़ने के coding नहीं जाना है जो उनके parts of speech है उनके coding board और lodging ही आएगा ठीक है, ध्यान रखेंगे यह question exam में कई बार आया हुआ और student यहां पर confused भी होता है जो इंडियन इंग्लिश में बोलने लग गए boarding, lodging तो वो सही लगने लग गया लेकिन सही नहीं है हम ब्रिटिश को बोलो करते है और इसके coding board and lodging ही आएगा clear? और board का एक मतलब मील होता है थोड़ा सा अब मैं अजीब लगता सुनने में लेकिन यह भी एक meaning है और exam में पूछा भी गया 14 में आया हुआ है next 408 Each boy and girl in the class bring a test book each day जो boy और girl है class में परते एक each क्या है student distributive pronoun होता है और जब यह noun के पहले आ जाता है तो each क्या बन जाता है distributive adjective distributive adjective clear तो यह noun है each sorry boy noun है और each क्या है distributive adjective और each के case में आगे आने वाली वोब क्या होती है हमेशा singular तो bring को हम replace कर देंगे किस से bring से bring को किस से replace कर देंगे brings each boy and girl in the class brings a test book each day clear next 409 2 million people attended the meeting held in parade grounds 2 यह मैंने पहले भी बता दिया है आपको अब फिर से बता देते हूं 2 क्या है definite numeral adjective definite definite numeral adjective ठीक है जब definite numeral adjective होता है यहां जो noun आता है यहां पर भी noun है यहां पर भी noun है तो यह वाला जो noun है इसको plural नहीं बनाया जाता है फर्स्ट वर नाउन क्या रहता है singular तो millions को replace कर देंगे अपन million से two million people 10 रुपी note clear तो यह बहुत important concept है मेरी जो आप पे classes होती है वहां पर भी मैने इसके बहुत अच्छे questions भी करवाए है बच्चों को और एक grammar की मेरी महामेराथन जो हुई थी वहां पर भी मैने इस पर best questions करा है बहुत डिटेल में बताया है कि दो नाउन एक साथ आते हैं तो पहले वाला नाउन singular होता है और वो plural कब बनता है man और woman के case में उनके जो भी exceptions है वो सारे मैने वहां करा है और बहुत ही अच्छे questions मैंने 50 questions महां discuss किये वो आपको जरूर देखने चाहिए next had he worked hard he would pass the examination in first class ये case आपको देखते ही समझ में आना चाहिए had plus work third ये कौन सा tense हो गया past perfect कौन सा tense है past perfect ठीक है past perfect tense है और ये conditional sentence है और ये condition बनी a student unfulfilled कैसी condition है unfulfilled unfulfilled जो condition होती है unfulfilled unfulfilled ठीक है unfulfilled condition में जो conditional part है conditional part रहता है किसमे past perfect में conditional part किसमें रहता है past perfect में और main part किसमें रहता है main part किसमें रहता है Oreo model सिंपल सर्मीर पर प्रफेक्ट इन इस पर्फेक्ट की पर्फेस्ट फॉप अब बिल्कुल होता है बच्चे मॉडल सिंपल होता है ॉटल कॉНच बहुता है यह निया मॉडल टेंस है यह मैंने बच्चों को app पे जो classes है वहाँ बहुत अच्छे से करा है model tense को सीखना भी ज़रूरी होता है otherwise बच्चा सिरफ रटता रहता है would have plus verb third ठीक है had plus verb third इस तरह से रटता है तो model tense को सीखना भी ज़रूरी है अब यहाँ देखो had plus verb third आई है had plus verb third कोन सा tense to a student past perfect राइट अब आगे हमें model perfect की past form चाहिए तो क्या आएगा would have plus verb third would should could might plus have plus verb third clear तो had he worked hard अगर उसने hard work किया होता he would have passed the examination तो वो examination first class में pass कर देता यहां से हमें यह चीज clear हो चुकी है कि उसने मैनत नहीं की इसलिए वो first class pass नहीं की हुआ तो यह जो condition है यह क्या है student unfulfilled condition clear next 4-4-1-1 he not only plays tennis regularly but also cricket वो ना केवल tennis रोजाना खेलता है regularly खेलता है but also cricket भी खेलता है यहाने कि वो tennis भी खेलता है cricket भी खेलता है ठीक है यहां पर देखो not only और but also यह क्या है student conjunction है conjunction है अब यहां जो भी part इनसे add होगा वो एक parallel construction में होना चाहिए अब देखो यहां हम लेते हैं he not only plays तो not only के बाद यह part जो attach हुआ वो तो हुआ plays tennis regularly और यहां जो attach हुआ वो हुआ cricket तो यह सही नहीं है हमें जिन दो चीजों को जोड़ना है उन दोनों चीजों का format जो सेम होना चाहिए याने देखो खेलता तो cricket भी है और खेलता tennis भी है तो खेलने वाले पार्ट को हम पहले ले लेंगे है ना हम क्या बोलेंगे he plays वो खेलता है वो क्या खेलता है वो not only tennis ना केवल tennis not only tennis वो खेलता है ना केवल tennis regularly but also cricket तो यह बिल्कुल सही construction होगा ठीक है तो error कौन से पार्ट में हुआ ये पार्ट में यहां कोई error नहीं है no error next 413 our country does not lack in scientist of quality हमारी country जो quality वाले जो scientist है उनकी हमारी country में कोई कमी नहीं है यहां पर एक चीज़ देखेंगे lack के बाद में आया है in preposition तो lack in नहीं होता है simply lack के बाद में हमें जो जिस चीज़ की बात कर रहे है वहीं आना चाहिए lack scientist of quality ना के lack in तो lack in गलत है lack के बाद में in use नहीं करना है next 414 what really matters in the struggle for life is to overcome one's fear what really matters kya matter करता है रियली में क्या matter करता है life के struggle में struggle life के struggle में क्या matter करता है कि हम अपने किसी भी निशान को अपने fears के overcome करना है यह matter करता है तो यहाँ देखो what really matters in the struggle of life for life नहीं आएगा, struggle के बाद में क्या आएगा struggle of preposition हम यूज करेंगे struggle of life, life का जो struggle है उसके लिए क्या आएगा struggle of life, यह appropriate preposition का question हो गया next, for one five it is believed, यह ऐसा believe किया जाता है कि that smoking is, कि smoking जो है one of the cause of cancer जितने भी कारण है cancer के, जितने भी कारण है cancer के उन में से एक कारण क्या है smoking है, ठीक है तो one of the के बाद में, अभी अभी मैंने आपको बताया इसी class में, one of the के बाद में क्या आता है, plural noun तो smoking, cancer के बहुत सारे कारण हो सकते है, tobacco हो सकता है बहुत सारे कारण हो सकते है, उन में से एक कारण क्या है, smoking है तो बहुत सारे कारण में से एक, तो बहुत सारे कारण क्या आएगा, causes तो smoking के बहुत सारे कारण है, और उन कारण में से एक क्या है, smoking है so we should replace cause by causes ठीक है next 416 this watch is superior and more expensive than that one ये watch वो दूसरी watch से superior है और क्या है ज्यादा महेंगी है अब देखू यहाँ पर ये than use किया गया है expensive के बाद more expensive than लेकिन superior अपने बाद में अगर हम ऐसा लेते हैं जब कोई sentence को add से जोड़ रहे हैं यहाँ पर adjective है यह भी adjective है दोनों को हमने end से जोड़ा तो यहाँ पर जो भी preposition यूज होता है वो दोनों के लिए agree होना चाहिए जबकि यह superior than नहीं लेता है superior, inferior, prior यह जो words है ठीक है Latin comparative वाले words है adjectives Latin comparative Latin adjective बोल सकते है यह अपने बाद में than नहीं लेते हैं यह क्या लेते हैं to तो यहाँ superior के बाद में क्या आएगा to clear? तो this word is superior to and more expensive than that one यहाँ पर than तब आ सकता था जब यहाँ एक ऐसा adjective होता जो भी than ही लेता तब कोई दिक्कत नहीं थी लेकिन यह दोनों अलग-लग ले रहे हैं अलग-लग preposition लेते हैं तो दोनों के लिए अलग-अलग ही use करना पड़ेगा next 417 It is feared that hundreds of people hundreds of people मतलब सैंकडो लोगों ने अपनी जान गवा दी तो it is feared that hundreds of people have lost hundreds of people have lost have lost कौन सा टेंस हो गया present present perfect जान गवा दी किसकी जान गवा दी लोगों ने अपनी जान गवा दी तो यहां lives जो है lives क्या है नाउन है ठीक है अब इस नाउन के लिए यहां एक position आना चाहिए क्या आना चाहिए position position याने possessive case हमें यूज करना होगा तो people है तो plural है उन्होंने अपनी जान गवाई है तो यहां क्या आएगा lost there क्या आएगा student there क्या बनेगा it is feared that hundreds of people have lost their lives next 418 he is one of those students who comes late regularly अभी अभी अमने ऐसा ही question किया था यहां हू relative pronoun है कामली वाला question था यह students क्या है नाउन है ठीक है अब यहां पर हू के बाद में क्या आना चाहिए कम आना चाहिए according to students according to the students next 419 no other newspaper has so large circulation like this newspaper in India कोई भी newspaper का इतना बड़ा circulation नहीं है जितना की इस newspaper का है इंडिया में इंडिया में इस newspaper का इतना बड़ा circulation है वो किसी दूसरे newspaper का नहीं है अब यहां पर देखो यहां like को हमें replace करना पड़ेगा as से ठीक है क्योंकि यहां जो use हुआ है so as अभी यह बता रहा है कि इतना बड़ा circulation है तो यह जो degree यहां use हुए so large a circulation ठीक है तो so large a circulation ठीक है अभी circulation के बाद में यहां क्या आना चाहिए as so as का construction यहां use होगा तो यहां सही word क्या होगा as next 420 it was me who telephoned the fire service again relative यहां पर इसनी 20 question में relative pronoun तीन से चार बार आ चुका है इससे आपको यह चीज़ पता चल चुकी होगी कि relative pronoun exam के point से बहुत important है subject verb agreement relative pronoun tense के construction conditional sentence इसारे बहुत important है ठीक है यहां देखू आप रू क्या है हू वापस यहीं क्या ह 오ही बात करेए तो हू क्या है H relative pronoun है relative pronoun की कौन सी form है subjective form फूरले इप्रोण की कुण सी form में subjective form मी कोन सी form है प्रोनाऊन की objective form मी की according अगर बात करें तो subjective form क्या होगी students आए ठीक है तो हूं के पहले क्या आएगा आए है clear ठीक है next question number 421 1. Nowadays many sales of woolen garments are owned but they do not last long. ठीक है? यहां इसमें R.R.S. student many ki जगे आएगा a lot of. A lot of sales of woolen garments. Clear? Next. 4.22. He made me to do all the work. ठीक है? यहां R.R.S. student 2 plus work first. यह normal infinitive है, जबकि make, glad, bid, यह जो verbs होती है, models जो होते है, यह अपने बादमे, active sentences में, ध्यान रखेंगे, active sentences में, यह अपने बादमे क्या लेते हैं? बेर infinitive लेते हैं. ठीक है? क्या लेते हैं? बेर infinitive लेते हैं. तो यहां पर to do नहीं आएगा, simply क्या आएगा? दू, he made me do all the work, ठीक है ना, passive में जिसे made है, तो passive में ये normal infinitive ले सकती है, बर, लेकिन active में जो है, ये हमेशा क्या लेगी, bare infinitive, तो to do के जगे क्या आ जाएगा, दू, ये important concept है, बहुत बार यहां से questions आये हुए है, next, 423, ऐसे questions हमने बहुत सारे कर लिये, neither of them, neither of them, neither of के बाद में आने वाला noun या plural होता है, बाट आगे आने वाली verb, वर की जगे क्या आएगा, was, neither of them was able to complete the verb, उन में से कोई भी काम जो complete नहीं कर पाने की बात कर रहे है, कोई भी नहीं, ठीक है, तो singular verb आएगा, ठीक है, 424, tell me when you are going to come home, ये पूछर बताओ कि तुम घर कब आने वाले हो, tell me, तो यहाँ sign है, interrogative का question mark है, ठीक है, बट यहाँ पर जो sentence है, ये डवली एच वर्ड है, जब भी हमें interrogative बनाना होता है, तो हम क्या करते हैं, helping up को पहले लाते हैं, तो sentence कैसे बनेगा, when are you going, ठीक है, क्या बनेगा, when are you going, क्योंकि यहाँ, हम जब भी question बनाएंगे, question बनाते हैं के लिए, सबसे पहले क्या करते हैं, helping work को आगे ले जाते हैं, उससे पहले क्या आता है, डवली एच वर्ड आता है, next, 425, if I am you, I would not have behaved like that, अगर मैं तुम होता, means अगर मैं तुम्हारी जगे होता, तो मैं ऐसा behave नहीं करता, ये sentence वैसे imaginary में भी बनते हैं, वर में, but यहाँ पर ये sentence ब would have plus work third में ये sentence बना हुआ है, तो हमें यहाँ पर जो है, past perfect की form लेनी पड़ेगी, ठीक है, generally ऐसे sentence वर्ड से भी बनते हैं, और हम इसमें past perfect की form भी लेते हैं, had been, तो भी ये सही बैट बनेगा, if I had been you, अगर मैं तुम होता, clear, तो क्या कि आगे क्या आए हुआ है, model perfect tense आया model perfect, would not have behaved, ये condition वैसे कौन से बनती है, unfulfilled, पर generally ये cases किस में आते हैं, वर्म में आते हैं, clear, next, 426, you may not realize it, but the weather in Barbados during Christmas is like New York in June, अब देखू, sentence बोल रहा है कि तुमने realize नहीं किया होगा, लेकिन the weather in Barbados, Barbados का जो weather है, Christmas के time, वो New York के जैसा है, जबकि बोलना क्या चाहरा है, New York के weather का जैसा है, New York का weather जैसा जून में रहता है, वैसा Barbados का कब रहता है, during Christmas रहता है, तो यहां कुछ missing है, missing क्या है, is like, is like the weather, is like the weather in New York, ठीक है, इस case में क्या होगा, कि हम weather, weather को repeat करेंगे, तो pronoun का का काम होता है, repetition को दूर करना, तो हम यहां पर क्या लिखेंगे, is like that in New York, ठीक है, अब that का मतलब क्या है, यहां पर, weather ही है, that किस के लिए आया है, weather के लिए आया, क्या, next, 427, with some men, their mass of wealth, together with their social influence, are an excuse for their wrongdoings, यहां पर क्या आ रहता है, together with है, यहां पर वर्भाई है, आर, आर की जगे आएगा, is, क्योंकि बात किस के हो रही है, mass of wealth की बात हो रही है, तो mass of wealth है, वो क्या हो जाएगा, uncountable, uncountable है, तो वर्भ क्या आएगी, singular, next, 428, after thorough examination of the patient, neither of the two doctors is hopeful of his survival, thorough examination patient का करने के बाद, कोई भी दो doctor जो था, neither of the two doctors, neither of के बाद में आने वाला noun क्या हो गया, plural, आगे वर्भ क्या आने चाहिए, singular, तो यहां तो कोई आरर नहीं है, बिल्कुल सही है, sentence हो जाएगा, no error, generally students को no error में दिक्कत आती है, उस पे भी अपन और work करेंगे, उसके भी मैं अलग से आपको strategy बताऊंगी, कि no error को किस तरह से पकड़ना है, कि कैसे पता चलेगी, sentence में no error होगा, तो वो भी मैं आपको करवा हूँ, next, 429, if drivers obey the speed limit, fewer accidents occur, अगर driver speed limit को follow करें, तो बहुत कम accident होगे, यह जो condition है, यह कौनसी है student, improbable, improbable condition है यह, ठीक है, improbable condition में क्या होता है, यह if से जुड़ा हुआ पार्ट, यह पार्ट किस में आता है, past simple में आता है, और जो main part है, main close है, वो किस में आता है, model simple की past form, model simple in its past form, clear है, तो यहाँ पर fewer accidents, यहाँ आना चाहिए, क्या, fewer accident would occur, clear है, fewer accident would occur, यह past तो यह भी क्या आना चाहिए, पास्ट, clear हो गया, next, 430, our cooker wants an increase in her salary, बोलना चाहिए, कि हमारा cook, क्या चाहता है, कि salary में increase चाहता है, कि बढ़ाओ मेरी salary, cooker तो उस person के लिए cooker नहीं आएगा, cooker तो जो pressure cooker होता है, जिसमें खाना बनाया जाता है, वो है, यहाँ पर person की बात हो रही है, तो cooker को replace कर देंगे किस से, cook से, जैसे teach करने वाला teacher होता है, वैसे ही कई बार कई लोग इसको cook करने वाला cooker हो गया, तो cook करने वाला cooker नहीं होगा, cook ही होता है, next, next, 431, a dozen boys and two girls have come for today's party, dozen boys और दो girls आएंगी आज की party के लिए, तो today's party में भी कोई दिक्कत नहीं है और इसको हम the party today करें तो भी कोई दिक्कत नहीं है, दोनों सही है, today's party, today's paper यह होता है, today के बाद में apostrophe S भी हम लगा सकते हैं, और the party today करें तो यह भी सही है, next, 432, he live in this house since 1990, वो इस house में 1990 से रह रहा है, since जो है, since 4 किसको बताते हैं, perfect continuous, किसको बताते हैं, perfect continuous या perfect में भी sometime आते हैं, यहां जो है, वो आया है live, तो इसको replace करना पड़ेगा, he के according बनेगा, he has been living, क्या होगा, he has been living, क्या होगा, he has been living, क्या होगा, in this house since 1990, 1990 से वो इस house में रह रहा है, next, 4.33, the cow as well as the calf are dead, cow as well as, देखो, जब भी किनी दो subject को as well as, along with, together with, in addition to, इस तरह के word से जब भी दो subject को जोड़ा जाता है, तो आगे आने वाली वर्ब जो होती है, आगे आने वाली वर्ब जो होती है, वो first subject के according आती है, first subject अगर singular है, तो verb singular आएगी, और first subject अगर plural है, तो verb plural आएगी, ठीक है? तो यहाँ पर cow क्या है? singular है, cow क्या है? singular, तो आगे वर्ब भी क्या आने चाहिए? singular, आर की जगे क्या आएगा? is, ठीक है ना? next, 434, please attend my marriage with Lakshmi, यह बहुत ही important, अच्छा concept है, इसमें बच्चों को doubt भी बहुत रहते हैं, देखो, यहाँ पर तो with नहीं आएगा, with की जगे to आएगा, पहली चीज, ठीक है? दूसरा, हमने पहले भी question किया था, 2015 का जो question उसमें Mary वाला concept भी आया था, मैं आपको बता दू, Mary जब वर्ब होता है, Mary जब वर्ब होता है, तो Mary के साथ में कोई preposition नहीं आता है, no preposition, कोई preposition नहीं आएगा, ठीक है? जैसे वो question था, उसमें क्या था, रहीम, मैरीज, विद साहरा था, है ना, तो ये गलत है, रहीम साहरा से शादी कर रहा है, तो उसमें कोई preposition हम यूज नहीं करेंगे, जब मैरीज क्या, Mary कि सेंस में आएगा, वर्ब के लिए, ठीक है, वर्ब की बात होगी, तब इसके बाद में direct हमें object लेना होगा, यहाँ पर मैरीज क्या है, यहाँ पर मैरीज है student noun, यहाँ पर मैरीज क्या है, नाउन और जब नाउन होता है, तो उसके बाद में हम two preposition लेते हैं, जखे, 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 they invite you to the marriage of their daughter तो यहां पर हमने मैरीज के लिए क्या यूज किया तू यूज किया और सिंपल में देख लो जैसे हर मैरीज हर मैरीज to Jordan जैसे यहां पर हर मैरीज तो ये हर क्या है student possessive है marriage क्या है noun है तो यहां आगे क्या प्रेपोजिशन यूज किया हमने to makes लगा तो ये concept ये आपको clear हो जाना चाहिए ये पूरा मैंने बता दिया अच्छे से, पहले भी question में करवाया है, Mary's वाले में भी, यहाँ पर भी हमने clear कर लिया है, इस से related अगर आपके पास में और कोई question हो, जिसमें आपको doubt हो, तो वो आप मुझे comment box में send करना, ठीक है, next, 435, I have to regretfully decline your offer, देखो, यह जो case a student, यह split infinitive का case है, ठीक है, split infinitive का case है, यहाँ पर regretfully जो adverb है, उसने यह two decline को, यहाँ से split किया है, split infinitive के according देखें, तो यह sentence बिलकुल सही है, और अगर हम चाहें, तो इसको I have to decline your offer regretfully, इस तरह से इस adverb को position को भी change कर सकते हैं, और इस तरह से भी सही है, but split infinitive generally informal writing में आते हैं, but आजकल accept कर रहे हैं ह इनको, हना, next, 436, being lost her jewel, the woman was set, अब sentence देखो, woman sad हो गई, क्यों sad होई, उससे पहले एक action हुआ, याने कि दो action हुए है, यह वाला action तो किसमें आ गया, past simple में, और इससे पहले एक action हुआ है, क्या, उसकी jewelry खोने का action, वो किसमें जाएगा, past perfect हुए, ठीक है, तो पुराना action past perfect, या action past simple, तो यहाँ sentence बना कि jewelry खोने की वज़े से, वो woman क्या हो गई थी, sad हो गई थी, तो पहले एक action हो चुका, तो past perfect को जोब हम past simple में, participle से जोडते हैं, तो हम लेते हैं, having plus verb third, क्या आता है, having plus verb third, यह मैंने आपको classes में, जोब general participle करा है, वहाँ बहुत अच्छे से करवा है, मेरे बच्छों को, ठीक है, so having plus verb third, क्या कि having lost third joules, joules के खो जाने, पहले joules, उसके जूलरी जूल है, वो खोया, उसके बाद में, वो sad हुई, ठीक है, sad, उसके बाद में, वो क्या होगी, sad हुई, उदास हुई, तो यहाँ क्या बनेगा, having lost, clear, next 437, the most meritorious student might become worst, if does not work hard, तो most meritorious student है, वो भी worst बन सकता है, अगर वो hard work नहीं करे, ठीक है, अगर hard work नहीं करे, तो यहाँ पर देखो student, if वाले में, यहाँ verb और आगे का पार्ट आया है, बट subject missing है, subject क्या है, missing है, यहाँ पर हमें subject लेना होगा, और वो subject क्या हो सकता है, he हो सकता है, she हो सकता ह कोई भी subject हमें required है, if के बार, error किस पार्ट में हो जाएगी, c पार, next, 438, the union leader called off the strike immediately, union leader ने strike को immediately called off कर दिया, called off का मतलब होता है, cancel कर देना, ठीक है, जासे they called off their engagement, जासे उन्होंने अपनी engagement क्या कर दी, cancel कर दी, कि उन्होंने decide कर लिया कि वो engagement नहीं करेंगे, तो cold off का मतलब simply क्या होता है, cancel करना, तो simply क्या बोलना चाह रहा है कि union leader ने strike को क्या कर दिया, cancel कर दिया, clear, कोई आरर नहीं है, next, 439, the demand of the workers union that the dismissed employee to be reinstated has been accepted by the management, अब यहां पर देखो, बोलना चाह रहा है कि workers union की demand क्या है, कि जो dismissed employee है, उसको reinstate किया जाए, मतलब उसको वापस लाए जाए, उसको वापस दिये जाए, यानि कि यहां पर जो यह employee जो है, वो क्या है, passive, मतलब उसको वापस लाना, उसको वाधिकार देना, ठीक है, तो यहा जाएंगे, ठीक है, B reinstated का मतलब कि dismissed employee को उसको अधिकार वापस देना चाहिए, ठीक है, या इसको हम should be reinstated करें, तो भी कोई दिखकत नहीं है, दोनों case में ही सही है, बट बनेगा क्या, passive बनेगा, clear, next, 440, बोथ Rajesh as well as his wife are determined to bring about some changes in the plan, ऐसे sentences, ऐसे questions आपको बहुत बार मिलेंगे, बहुत सारे exam में आये होंगे, जहां आपको बोथ के बाद में as well as देगा, क्योंकि पढ़ने में भी सही लग जाता है बहुत बार, पर यह बोथ के बाद में as well as या कोई conjunction नहीं लेंगे, हम simply लेंगे बोथ के बाद में end, बोथ क बाद में एक noun, then end, फिर दूसरा noun, याने इन दोनों को जोडने का काम करते हैं बोथ हैं, इसका मतलब क्या हो जाता है, not only but also, वही meaning देते हैं, not only but also का जो meaning है, वही meaning कौन देता है, बोथ and देता है, और बोथ and जो है, वो positive sentences में use होगा, यह भी चीज़ आप ध्यान रखें, तो बोथ Rajesh and his wife, दोनों की बात हो रही है, दो लोग है कौन, Rajesh और उसकी wife, तो as well as incorrect करते हैं, क्या लेना पड़ेगा, end, यह ध्यान दखेंगे, बहुत सारे बच्चे मुझे बोलते हैं कि मैं, यह पढ़ने में सही लगता है, बहुत बार ऐसा होगा, पढ़ने में सही Ministry of for education ने बहुत strongly refuse कर दिया कि इस allegation को, इस आरोप को कि उन्होंने bribe लिये, रिश्वत लिये, ठीक है, यहाँ पर जो error है student, वो error है 4, 4 की जगे, off आएगा, ठीक है, यह appropriate preposition के cases है, Minister for education होगा, क्या होगा, Minister, sorry, Minister of education, Minister of education, Minister of education होगा, जैसे Minister of textile, Minister of textile industry, ठीक है, तो यह चीज़ आपको ध्यान रखनी है, Minister of education, Minister of textile industry, तो यहाँ हम Minister के बाद में 4 use नहीं करते है, Minister के बाद में क्या आएगा, off, वो जिस department का Minister है, जिस department का, education department का Minister है, textile department का Minister है, तो उसके लिए क्या आएगा, off, clear, next, If I were Zubin, अगर मैं Zubin होता, I would not attend the wedding, come what may, तो मैं wedding attend नहीं करता, It's a case of imaginary condition, imaginary condition का यह case है, और imaginary condition में, conditional part, conditional part किसमें आता है, students, वर, ठीक है, subject चाहे, जो भी हो, वर को हम यूज करते है, as a work, क्योंकि imagination है, यहाँ, कि मैं Zubin होता, वो जूबिन नहीं हो सकता, अगर मैं इसका context में जो meaning है, वो यह है कि, अगर मैं Zubin की जगह होता, अगर मैं Zubin की जगह होता, तो मैं उस शादी में नहीं जाता, next यह जो imaginary condition, conditional part वर रहता है, और जो main part है, main part जो है students, वो किसमें आता है, model perfect की, model perfect की past form, याने would, should, would, should, could, might, plus verb first, ठीक है, might plus verb first, ठीक है, तो यहाँ if I were Zubin और I would not attend, तो बिल्कुल ठीक है, यह वर आ गया और यह यहाँ पर would not attend, ठीक है, यहाँ पर कई बार students को confusion होता है, मेरे बच्चों को, come what may, तो come what may, बिल्कुल सही है, ठीक है, come what may, जो group of words जो यह बन चुका है, इसका मतलब होता है, इस phrase का, कि चाहे जो भी हो, चाहे कुछ भी हो, चाहे कुछ भी हो जाता, बतलब जब हम किसी चीज़ पे, बहुत ज्यादा strongly किसी चीज़ पे बोलते हैं, तो हुँ क्या मोलते मुझे यह काम करना है, मुझे success लेनी है, मुझे inspector बनना है, ठीक है, come what may, चाहे जो भी हो, तो चाहे जो भी हो के यह क्या आता है, come what may, ज्यान लखेंगे चीज़, next, question number 443, he says, he ने कहा, he कहता है, that he reads novels, कि he novels पढ़ता है, यहाँ पर बाहर जो है, that के पहले present है, तो यहाँ पर भी present आया है, कोई आरर ने, कोई दिक्कत नहीं है, he says that he reads novels, कि he novels पढ़ता है, to pass away the time, time को pass करने के लिए, वो novel पढ़ता है, sentence का meaning ऐसा है, कि वो time, अपने time को pass करने के लिए, novels पढ़ता है, right, बट यहाँ जो pass away, use हुआ है phrase, pass away का मतलब होता है, to die, by, मतलब मर जाना, pass away, जैसे हम बोलते हैं, हिंदी में गुजर गया, ठीक है, एक तो यह बोले की मर गया, और एक बोले की गुजर गया, तो बहुत ही, जो थोड़ा polite way में, उस चीज को बोलना होता है, जिसको हम euphemism कहते हैं, यूफेमिज्म, इसको भी मैंने बहुत डिटेल से, ये word के, you माने good, fame माने to speech, मतलब अच्छे सब्दों में कोई चीज बोलना, ठीक है, ये root words पे है, root words की जो मेरी classes है, प्लस जो एक घंटे की मेरी daily life class होती थी, वहाँ पर मैंने बहुत डिटेल से ये करवाए है, ठीक है, और ये root word वाली जो मेरी book है word power में, वहाँ पर भी आपको मिल जाएंगे ये words, ठीक है, अब देखो, pass away का मतलब तो to die हो गया, यहाँ pass away नहीं आएगा, simply क्या आएगा, to pass the time, time को pass करने के लिए, वो क्या पढ़ता है, novels पढ़ता है, तो pass away गलत हो जाएगा, simply क्या आएगा, pass the time, next, next है 445, no sooner did the teacher enter the classroom, the students got up, यह वापस से inversion का ही case बन रहा है, inversion की PDF आपको मैंने neon classes की आप पर दी हुई है, वहाँ से आप जरूर इसको install करना, आपका inversion बहुत अच्छे से clear हो जाना है, ठीक है, यहाँ देखो, यह no sooner did, inversion है, helping वो पहले आएगी, subject बाद में आएगा, जो जब भी इस तरह के sentences बनते हैं, उन sentences की meaning होते कि no sooner did the teacher enter the classroom, the students got up, जैसे ही teacher ने class में एंटर किया, बच्चे खड़े हो गए, तो जैसे ही और तैसे ही का, जो ही त्यों ही का यह भाव देते हैं, और no sooner के साथ में, no sooner के साथ में, THAN यूज करते हैं, क्या यूज करते हैं, THAN, EN नहीं आएगा, यह चीज़ ध्यान रखेंग चुके है, hardly और skatsly के साथ में आता है, hardly और skatsly के साथ क्या आता है, student when, no sooner के साथ में, THAN, ठीक है, तो यह नो sooner did the teacher enter the classroom, यह तो आया है, then the students got up, यहाँ देन भी आना है, then the students got up, clear, और in version के बारे में, पूरा डिटेल से पढ़ने के लिए, नियोन, classes, app install करें, study material में जाए, वहाँ पर आपको free PDF मिलेगी, और आप एक बार उसको पढ़के जरूर देखें, और जहां भी आप पढ़ रहे हैं, वहाँ से उसको compare जरूर करें, तो आपको समझ में आएगा, किस level का content नियोन देता है, ठीक है, next, for 46, it is nothing else than pride, यह कुछ न then, then नहीं आएगा, then की जगे आएगा, but, यह चीज़ आप अच्छे से गाठ बांद लेंगे, nothing else के बाद में, nothing else के बाद में, but आएगा, then नहीं आएगा, यहां से भी exam में बहुत बार questions आए हुए है, nothing else के बाद में, क्या आएगा, but, clear, आप यह जो 500 questions देख रहे हैं, इन म से आपके कितने सही हुए, कितने गलत हुए, वो आप मुझे comment में जरूर बताएंगे, कि माम हमारे इतने question हुए, सही हुए है, इतने गलत हुए है, ठीक है, next, to the ordinary man, in fact the peeling of bells is a monotonous jangle and a nuisance tolerably only when mitigated by remote distance and sentimental association, ठीक है, सादान आदमी की बात खर रहा है कि भी सादान आदमी के लि repeated जो sound हो जाता है, boring जो हो जाता है, वो एक nuisance ही हो जाता है, वो तभी तक tolerate होता है, जब वो दूर किसी दूरी पे है, ठीक है, as a brief इसका यह meaning है, अब देखो, यहाँ पर error है, इस पार्थ में, a nuisance, nuisance क्या है student, noun है, अब नूसेंस नाउन है, यहाँ आई है, adverb tolerably, अभी nuisance क tolerate कर सकता आदमी, जब when mitigated by long distance, remote distance, ठीक है, यहाँ पर nuisance के लिए, यहाँ adverb आया है, जब कि यहाँ आना चाहिए, क्या tolerable, adjective, ठीक है, क्यों, क्योंकि noun, जो nuisance है, उसको modify करना है, तो noun की विशेशता हमें बतानी है, तो noun की विशेशता बताने का काम, adjective करेंगे, noun की आने का काम, adverb नहीं करेगी, ठीक है, next, 448, the increasing mechanization of life had led us farther away from daily contact, daily contact with nature and the crafts of the farm, जो increase हो गई है, mechanization, life की जो mechanization, increasing mechanization of life है, वो हमें कहां से, daily contact से दूर हो गया है, हम nature के, क्योंकि आजकल सब कुछ एक smartphone से होने लगा है, सब कुछ software आ चुके हैं, तो जो nature का contact था, जो हम के लिए nature के पास जाते थे, वो भी बहुत कम हो गया है, ठीक है, तो वो हमें दूर ले चुका है, ले जा चुका है किसे, nature से, अब देखो, यहाँ पर भी error है, subject verb agreement का, subject verb agreement बह intense, बहुत important topic है, ठीक है, यहाँ देखो, subject है, the increasing mechanization of life, right, तो increasing mechanization of life, क्या है, group of words है, क्या है, group of words है, इसका subject क्या है, increasing mechanization of life, increasing mechanization, the mechanization क्या है, students, singular है, तो according to the mechanization, हमें work क्या लेनी पड़ेगी, singular, तो हमें have को replace करना पड़ेगा, has से, have को किसे replace करेंगे हम, has से, clear, तो देखने में subject verb agreement बहुत लेसे लगता है, कि मैं simple साई topic है, ठीक है, लेकिन इससे exam में बहुत सारे questions आते हैं, tense है, exams में tense है, subject verb है, conditional है, वहाँ से अच्छे questions आ आते हैं, next, 449, if you have a way with words, a good sense of design and administration ability, you may enjoy working in the high pressure world of advertising, अब यहाँ देखो, error जो है, वो error है इस पार्ट में, administration भी नाउन है, ability भी नाउन है, यहाँ हमें ability को qualify करने के लिए adjective की जरूरत है, कैसी ability? administrative, कैसी? administrative, administration ability नहीं होगा, क्या होगा, administrative ability, administrative job, administrative error, clear, तो यह एक का लोकेशन है, जो आपको ध्यान रखना है, administrative ability हो सकता है, ठीक है, administrative job हो सकता है, administrative error हो सकता है, ठीक है, next, question अगर 450, last week sharp hike in the wholesale price of beef, last week जो beef के price, wholesale price में, जो इतना hike हुआ है, ठीक है, is a strong indication for higher meet cost to come, यह strong indication है, कि meet के cost क्या होने वाली है, ज्यादा होने वाली है, हायर होने वाली है, तो यहाँ पर error क्या है students? यहाँ पर error है, indication के बाद में हम for preposition नहीं लेंगे, indication के बाद में of preposition use होता है, indication of something, क्या होगा student, indication of something, यह चीज़ ध्यान रखेंगे, यह भी fixed preposition का, appropriate preposition का concept है, आपको इनको ध्यान रखना पड़ेगा, indication of something, या indication of doing something या indication of something, या indication of doing something, clear, तो यहाँ error कौन से पाट में हो जाएगा, बी पाट में हो जाएगा, indication के बाद में of preposition हमें use करना है, clear है? next question number 451, when I entered the bedroom, I saw a snake crawling on the ground, कि जब मैंने bedroom में enter किया, तब मैंने देखा कि एक snake जो है, वो ground पे crawl कर रहा था, crawl मतलब rank रहा था, अब इस sentence में आप देखो, यह वाला जो पाट है, when I entered the bedroom, यह किसमें आया student, past simple में, किसमें आया है, past simple, और यह I saw a snake, तो I saw, यह भी किसमें आया है, past simple में, अब कई ऐसे sentence आपको मिलेंगे, जिसमें दोनों ही sentence, दो action होंगे, दोनों ही action past simple में होंगे, ऐसा कब होगा, ऐसा तब होता है students, जब उन दोनों actions के बीच में, जब इन दोनों actions के बीच में, कोई भी time interval नहीं होता, कोई time interval नहीं होता, जैसे, कि मैंने bedroom में enter किया, और मैंने देखा, याने इन दोनों घटनाओं के बीच में, कोई gap नहीं है, अगर gap होता, अगर एक पुराना होता, एक नया होता, तो वो past perfect और past simple में चला जाता, एक action हुआ, तुरंट दूसरा भी हो गया, तो उस case में, हम दोनों action किसमें लेते हैं, past simple में लेते हैं, clear, तो इस sentence में देखो, when I entered the bedroom, I saw a snake crawling on the ground, कोई error नहीं है, इसमें no error, clear, concept है, कि जब दो घटनाएं past में होती हैं, और उन दोनों घटनाओं के बीच में, कोई gap नहीं होत है, तो उन दोनों घटनाओं को हम simple past में लेते हैं, ठीक है, इसका example आप लिख लेंगे, when the doorbell rang, जब doorbell बजी, when the doorbell rang, जब doorbell बजी, I ran out to open the gate, मैं दरवाजा खोलने के लिए भागी, याने के देखो, दो action हुए, कि जैसे ही, जैसे ही क्या बजी, doorbell बजी, doorbell बजने में और मेरे दरवाजा खोलने के लिए जाने में, इन दोनों action में कोई भी gap नहीं है, कोई gap नहीं है, यहाँ पर भी देखो, यह rang किसमें आया, simple past में, run की second form क्या हो गई, ran, तो किसमें आया, simple past में, दोनों घटनाएं किसमें आरही है, simple past में, क्यों? क्योंकि इन दोनों गटनाओं के बीच में, दोनों actions के बीच में कोई gap नहीं है clear? तो यह concept अपनी copy में अच्छे से note down कर लेंगे आप next question question number 452 he was debar to appear at the examination उसको examination में appear करने से debar कर दिया गया debar का मतलब होता है बाहर निकाल देना officially किसी चीज़ से बाहर निकाल देना, debar कर देना, उसको हुकाम करने से रोक देना, क्या होता है debar, ठीक है? यहाँ पर error किसमें अब बताओ? error है student इसमें B part में B part में error है और error यह है कि यहाँ from, to की जगे आएगा from और appear की जगे आएगा appearing अपियर की जगे क्या आएगा? appearing ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए, व्योंकि डिबार जो है डिबार अपने बाद में from लेता है ठीक है? क्या होता है? डिबार from ठीक है? डिबार from something किसी चीज़ से डिबार कर देना या किसी चीज़ को करने से याने डिबार from doing something किसी काम को करने से रोक देना उससे निकाल देना ठीक है? तो यहाँ doing और यह something तो यहाँ पर डिबार from appearing मतलब examination में appear होने से रोका है तो क्या बनेगा? He was debaard from from appearing at the examination clear है students? यह दोनों structures आप अपनी copy में note कर लेंगे इसका एक example भी लिखा देती हूं साथ साथ अपनी copy में notes बनाते चलेंगे जो भी आपका answer है अच्छी बात है सही आ रहा है तो भी अच्छी बात है गलत आ रहा है तो भी दोनों ही case में आप जो notes है जो concepts में बता रही हूं के आपको notes बनाते रहना है ठीक है एक्जामपल के लिख लेंगे यहां पर देखो दिबार आ गया ठीक है, next I am from ठीक है, next क्या आगया, ing form from doing, from holding, from appearing, clear, तो यह structure है, यह important है, इसको आप ध्यान में रखेंगे, ठीक है next, question number 453 It is not It is not I who is to blame It is not I who is to blame, यहाँ पर error कहा है यहाँ पर कुछ students no error भी करेंगे, क्योंकि कुछ books में, यह no error भी दिया हुआ मिलेगा आपको लेकिन यहाँ पर error है error है यहाँ B part में, B part में, इसकी जगे एम आएगा ठीक है, क्यों क्योंकि, जो भी relative pronoun से हम किसी sentence को जोडते है, ठीक है, कोई भी close, कोई phrase, sentence, जब भी जुडता है relative pronoun से, उससे पहले आने वाला antecedent, उससे पहले क्या है, I I क्या है, pronoun है, personal pronoun first person, राइट अब इसके बाद में, यहाँ जो noun या pronoun आता है, verb उसी के according आती है It is I, who is who is नहीं आएगा इसके जगे आएगा, am according to I, I के R ले लेते, लेकिन I है तो क्या आएगा, am, ठीक है informal English में, इसको भी सही माना है, बट exam में हम formal English consider करते है इसलिए हम यहाँ भी पार्ट में RR रखेंगे, और I के according क्या लेंगे, am लेंगे, ठीक है next sham is telling that I have stolen his pen, sham ने कहा कि मैंने उसका pen चुराया है, ठीक है अब यहाँ देखो ये अप narration में आपने ये concept पढ़ा होगा, narration में telling, tell और say, tell और say कि अगर हम बात करें तो transitive और intransitive verb का concept होता है ठीक है transitive verb एक ऐसी verb होती है जिसके बाद में object आना जरूरी है, वो object लेती है intransitive verb के बाद में object नहीं आता है, in माने not transitive, ठीक है, not transitive clear तो यहाँ पर tell आया है tell का मुना दिया telling तो telling है, तो यहाँ हमें इसके बाद में object की जरूरत है we need object here ठीक है, अब यहाँ हमें object की जरूरत है, पर इस sentence में तो object है नहीं क्योंकि यहाँ data आ गया राइट, तो object है नहीं तो हम tell को यहाँ use नहीं कर सकते, हमें क्या use करना पड़ेगा, say, तो telling को हम replace किससे करेंगे, saying say telling को किससे replace करेंगे saying say, ठीक है, तो जब भी आप narration की concept अब देखते हो, वहाँ पर भी एक चीज देखते हो कि जहाँ पर हम told tell की told form लेते हैं, तो उसके बाद में object आना जरूरी होता है, लेकिन say के case में object नहीं आता है तो यहाँ direct यहाँ object आ नहीं रहा है तो हम telling को किससे replace करेंगे saying से, तो error कौन से पार्ट में हो जाएगा ए पार्ट में, ठीक है next, question number 455 the timid creature was driven into a narrow lane where it was slewed by the kidnapper, timid का मतलब क्या होता है student, timid होता है shy, nervous, जो दब्बू की समका है, ठीक है, उसके लिए word क्या आता है, timid timid creature, जो timid बिचला दब्बू सा प्रानी था उसको driven, ले जाया गया कहाँ पर, narrow lane में past, यह देखो, past का passive बन रहा है, किसी के द्वारा उसको, वहाँ narrow lane में ले जाया गया, किस के द्वारा, kidnapper के द्वारा, kidnapper उसको कहां ले गया narrow lane में ले गया, और वहाँ पर, it was slewed और kidnapper के द्वारा उसको मार दिया गया kidnapper के द्वारा उसको मार दिया गया, तो मारने के लिए जो verb आती है, that is slay, slay का मतलब क्या है to kill somebody किसी को मार देना ठीक है, किसी को मारने के लिए कौन सी verb आती है, slay slay कौन सी form है, student verb की first form है slew verb की second form है, और slay verb की third form है, ठीक है अब यहाँ पर kidnapper के द्वारा उस creature को मारा गया है ठीक है, तो याने passive तो बनना चाहिए, बिल्कुल बनना चाहिए माम, passive बनना चाहिए, तो passive structure, past simple की past simple tense की, passive structure क्या होती है, was, were plus verb की third form, कौन सी form आती है third form, राइट, तो यहाँ it के according was तो आ गया, b की form तो है, यहाँ slude है जबकि verb की third form क्या होनी चाहिए, slayne, तो हम slude को replace किस से कर देंगे, slayne से, ठीक है, कि नापर की द्वारा उसको मार दिया गया, clear हुआ तो slay verb first slew verb second, and slayne verb third, जो भी मैं questions कर वारी हूँ, उनमें concepts आपको बता रही हूँ, और यह concepts आपको अपनी copy में अच्छे से note down करने हैं, इससे आपका पूरी grammar का revision हो जाएगा, और इन concepts को आप ज़स्ट एक बार revise करोगे तो पूरा grammar आपका revise हो जाएगा ठीक है, तो सारे जो भी concepts है, इनको लिखते चलना है, आपका answer सही आ रहा है, कौन से part में आप बता पारे हो, तो भी ठीक है, नहीं बता पारे हो, तो भी कोई दिक्कत नहीं है, आपको सीखना है, राइट, next next, question number 456, the river is in spade and it has overflow its banks क्या होगा इसमें, generally जो students यहाँ error करते है, ठीक है, वो error कर देते है, overflow को, वो over flown करते है, अलंकि, यह बात ठीक है, कि error तो third part में ही है, लेकिन उनका जो error को, जो replace this word से करते है, यह question जब भी मैंने बच्चों को करवा है, तो उन्होंने यह गलती किया है, अब यह चीज़ है कि आप exam में तो भी कर दोगे, लेकिन अगर इंप्रूव्मेंट में आ गया तो तब आपको दिक्कत हो जाएगी, concept को समझना है, देखू, river जो थी, वो in spade, in spade का मतलब होता है, कि बहुत ज़्यादा कोई चीज़ होना, एकदम, फुल होना किसी चीज़ से, कि बहरा है जब कुछ, ठीक है, बाहर निकल रहा है, तो बहुत फुलम फुल है, the river is in spade, and it has overflow, इसने अपने banks को क्या कर दिया, ओवर्फ्लो कर दिया, क्योंकि वो खुद ही बहुत ज़्यादा उसमें पानी था, ठीक है, जो बह रहा था, निकल रहा था पानी, अब यहाँ देखें, तो it has, has की बात करें, तो यह कौन सा टेंस हो गया, student, present perfect, present perfect टेंस है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, present perfect में, has, have के बाद में, verb की, has, how, then क्या आता है, student verb की third form आती है, है ना, लेकिन overflow क्या है, student verb की first form है, ठीक है, तो overflow, overflow का मतलब कीसी चीज़ का बहुत ज़्यादा हो जाना, overflow verb first, overflow verb second, and overflowed ही verb third होगी, हमने तो overflowed सुन रखा है, बच्चों आपने overflowed सुन रखा होगा, वो कैसे है, यह देखो, वो, flow की form बात करें, तो flow, flowed, flowed होती है, लेकिन जो आपको doubt है, confusion है, वो overfly से है, overfly, मतलब किसी चीज़ के उपर से उड़ना, fly over a place, किसी चीज़ के उपर से उड़ने के लिए क्या word आता, overfly, यह verb की first form है, ठीक है, इसकी second form करेंगे, तो बनती है, overflow, यह क्या हो जाती है, verb की second form, और इसी की third form बनती है, student, overflowed, क्या है, overflowed, जो क्या बनी, verb की third form बन गई, क्या बनी, verb की third form, तो यहाँ पर overflow नहीं आ सकता, क्योंकि यह किसी चीज़ के उपर उड़ने की बात कर रहे है, और यहाँ बात क्या हो रही है, कि वो overflow हो गया, ज्यादा हो गया, ठीक है, पानी जो था, वो जितनी जगे थी, उसे ज्यादा भर गया है, तो यहाँ जो form चेंज होगी, वो क्या आएगी, overflow डाएगी, overflow न कुन सी form, किसकी third form है, overfly की, बहुत ही, बहुत, बहुत important यह concept है, और बच्चे ज्यादा तर यहाँ पर error करते हैं, क्योंकि मैं इतने सालों से यह questions बच्चों को करवाती आई हूँ, इसलिए मुझे पता है कि आपका mind कहां सोच रहा है, कहां गलती करेगा, ठीक है, इसलिए यह चीज़ ध्यान रखेंगे, ठीक है, error भी पार्ट में है, लेकिन आपको यह पता होना चाहिए, कि क्या चीज़ रिप्लेस होगी, overflow है, तो कौन सी form आएगी, कि थर्ड फोर्म, overflowed, flow, float, float, ठीक है, fly, flew, float, clear as students, next, 457, it is a truth, that those who are jealous of others, never get peace in life, यह एक सच्चाई है, कि जो इंसान, दूसरों से jealous करता है, इर्शा करता है, उसको कभी भी लाइफ में पीस नहीं मिलता, never get peace in life, तो बिल्कुल सही है यह sentence, इसमें कोई आरर नहीं है, jealous के बाद में, of use करते हैं, बिल्कुल ठीक है, ठीक है, no error, next, question number 458, I was having a holiday, by seaside, मैं seaside holiday को enjoy कर रहा था, seaside last summer, when I rain, ठीक है, यह R-A-N है, I, अलग है, और रेन अलग है, ठीक है, when I rain, into Captain Robinson, याने जब है Captain Robinson में, ran into, run into का मतलब होता है, किसी जगह पर, किसी ऐसी जगह पर पहुंच जाना, जिस जहां, जिसका area, ऐसे area में पहुंच जाना, जिसका weather बहुती bad हो, bad weather वाले area में पहुंच जाना, ठीक है, तो जब मैं bad weather वाले जो area था, Captain Robinson का, वहां पहुंच गया, जब तब मैं क्या कर रहा था, मैं holiday को enjoy कर रहा था, ठीक है, अब देखो, यहां पर जो problem है, वो यह है, कि ज़्यादा तर बच्चे having में error करेंगे, है न, जब क्योंकि have को हम ing form में generally use नहीं करते हैं, progressive tense में हम use नहीं करते हैं, ठीक है, बट जब have का meaning, जब have का meaning, क्या हो, eat, ठीक है, eat, drink, enjoy, enjoy के लिए use करें, तो हम इसको having को use करते हैं, तो यहां पर यह enjoy करने की बात करता है, अपने holiday को enjoy करने की बात करता है, इसलिए having बिल्कुल सही है, कोई आरह नहीं है, इसमें no error, और यह phrase आप note down कर लेना, run into का मतलब होता है, कि बाद एरिया वाले जगे के अंदर पहुंच जाना, next, 459, the driver showed great talent in keeping the damaged car under control, driver ने show किया, बहुत ही अच्छा talent उसने show किया, कि जो damaged car थी, उसको भी उसने अपने control में कर लिया, ठीक है, अब यहां जो है, error है वो B part में, talent की जगे skill आएगा, क्योंकि talent एक किसी इनसान की एक natural ability होती है, ठीक है, natural ability होती है, उसको बोलते है talent, जो ability वो बाहर से acquire करता है, बाहर से सीखता है, ठीक है कि वो driver था, तो उसने यह चीज़े सीखी होगी ना, आप कार को manage करने की, कंट्रोल करने की चीज़े उसने सीखी है, बाहर से सीखी है, तो उसके लिए talent नहीं आता, उसके लिए आता है student skill, क्या आता है skill, और skill के बाद में in preposition generally use होता है, in या add generally use करता है, यहाँ पर in आया है, और यह जो skill है driver की, यह उसने बाहर से acquire की है, इसलिए यहाँ talent नहीं आएगा, talent को replace कर देंगे आप किससे skill से, ठीक है, next, 460, he described about the unpleasant experiences he had in the jail, ठीक है, उसने describe किया, जो भी unpleasant experience उसको jail में हुए थे, ठीक है, experiences में बच्चों को यहाँ doubt लगेगा, कि मैं इसको plural कैसे बना दिया, तो बच्चे यह एक experience नहीं है, उसको अलग अलग तरह के experience हुए होंगे, जेल में, एक experience नहीं हुआ ना, उसको बहुत सारी experience किये, तो यहाँ पर अलग अलग incidents की बारे में बात कर रहा है, अलग अलग incidents से जो उसको अलग अलग experience हुआ, तो यह सही है, यह plural है, कोई दिकत नहीं है, बिल्कुल ठीक है यह, ठीक है ना, यहाँ पर error जो है, वो about की है, described, described अपने आप में ही होता है, जो describe कर रहा है, किसको describe कर रहा है, जो unpleasant experiences को describe कर रहा है, तो यहाँ about की कोई जरूरत ही नहीं है, about यह superfluous है, ठीक है, describe something है, यह describe कर रहा है, किसको experiences को describe कर रहा है, तो describe के बाद में, about यहाँ पर use नहीं करेंगे, तो about आपको हटा देना है, error हो जाएगा एपार्ट में, next, next 461, the GM of the company dispense to the manager's services, company के GM जनरल manager ने, dispense कर दिया, जो manager की services है, उससे उसने dispense कर दिया, तो जब किसी चीज़ को, किसी चीज़ से free हो जाना, निकाल देना, या छोड़ देने की बात करते हैं, तो dispense आता है, ठीक है, और उस case में, dispense के साथ में, dispense के साथ में, आपको with preposition यूज करना होता है, याने dispense with, क्या होगा, dispense with, तो यहाँ dispense गया है, क्योंकि past की बात कर रहा है, तो यहाँ पर आपको dispense के बाद में, with preposition यूज करना पड़ेगा, तभी इसका जो meaning है, क्या है, कि उसने manager की services को, छोड़ दिया, ठीक है, उससे free हो गया, तो इसके लिए यहाँ पर, with preposition आपको use करना है, next, if it were possible to get near, when, one of the volcanic eruptions take place, we should see a grand site, if it were possible, अगर ऐसा possible होता, कि हम past चले जाते, जब volcanic eruptions, volcanic जो erupt हुआ, फूटा था, जब ऐसा हुआ, तब हम एक अच्छा site देख सकते थे, ठीक है, we should see a great site, तो यहाँ आप एक चीज़ देखो, were और यह जो sentence है, इससे क्या पता चल रहा है, कि sentence जो है, वो किसमे आया है, student past में, sentence किसमे आया है, past में, तो यहाँ पर यह जो take है, यह किसको बता रहा है, present को बता रहा है, तो हमें इस take को change करना पड़ेगा, और take क्या बनाना पड़ेगा, took, योगि पूरा sentence ही किसमें आया हुआ है, past में आया हुआ है, तो take को replace कर देए, किससे? took से, error हो जाएगा, B part में, next, question number 463, engines used in space shuttles are much larger and more strong than the ones used in jet planes, जो engine used हुए है space shuttles में, space shuttles में जिन engines को use किया गया है, वो engine much larger है, मतलब बड़े हैं और more strong है, तो more और strong यहां पर देखो, यहां जो degree है, much को यहां पर उसको emphasize करने के लिए, इसको comparative degree के लिए use किया गया, larger यहां पर comparative degree है, larger कैसे degree है, comparative degree है, है ना, तो यहां पर भी कौन से degree आने चाहिए, comparative आने चाहिए, तो strong को, strong को किससे replace करेंगे हम, stronger से, strong को किससे replace करेंगे, stronger से, तो more strong की जगे क्या आएगा, stronger sentence देखो, पहला ली construction की according, क्या बनेगा, much larger and stronger than the ones used in jet planes next question number 464 walking along the bank of river the road began to rise, ये student concept है आपका, participle का, बहुत ही important concept है, ध्यान से समझेंगे, जब भी यहाँ देखो, यहाँ पर कोई भी subject नहीं लिया गया है और यहाँ इस sentence का subject है, the road clear, जब भी first वाले part में subject नहीं लिया होता तो ये understood होता है कि second वाले sentence का subject ही, first वाले sentence का subject है, बट अगर हम ऐसा करते हैं, तो तो वोक नहीं कर सकती, वोक तो कोई person कर सकता है, I, V आना चाहिए, right, तो यहाँ हमें पता चला कि error किसका है participle का है, चीक है यहाँ पर हमें subject की requirement है, clear while I was walking या while he was walking, यहाँ पर आना चाहिए, हमें subject चाहिए तो क्या होगा, while I was walking या while he was he was walking, clear इस concept को समझते हैं एक example के साथ, देखो जैसे for example walking in the field walking in the field a snake a snake was seen अब देखो, इस sentence में बाद वाले sentence का subject है a snake, यहाँ पर sentence का subject नहीं दिया हुआ तो जब भी ऐसा sentence होता है it means कि यह जो sentence का subject है वही इसका subject है और अगर हम ऐसा sentence लिखते हैं तो यह grammatically wrong हो जाता है clear हमें क्या लिखना पढ़ेगा while he was walking या while I was walking right बट अगर हम चाहिए अगर हमने इस sentence को ऐसे लिख दिया सेंटेंस के साथ कुछ भी करने की जरुरत नहीं है कि बिल्कुल ठीक है walking in the field I snow I saw a snake यानि कि second sentence का subject क्या है I है और वही फर्स्ट वाले sentence का subject है इसलिए हमने फर्स्ट वाले sentence से subject को हटा दिया तो बिल्कुल ठीक बना walking in the field I saw a snake मैं जब फिल्ड में वो कर रहा था तब मैंने एक स्नेक को देखा लेकिन जब पहला जो सेंटेंस था जब हमने असनेक को subject बनाया था तो वो क्या था grammatically wrong था तो यह जो concept है student यह किसका है पार्टिसिपल का है और पार्टिसिपल आपके exam point of view से भी बहुत important है इसको ध्यान रखेंगे, mind में रखेंगे clear, next 465 A rise in rents and wages have been found to go together अब यहाँ पर देखो rents और wages के rise होने की बात कर रहा है Rise का मतलब क्या होता है किसी चीज़ के size में, amount में जो increase है उसको हम rise बोलते है तो rise की बात हो रही है, तो according to rise rise क्या है, singular है, uncountable है तो यहाँ have की जगे क्या आएगा student has ठीक है, according to rise हम क्या लेंगे has next, 466 remember that याद रखना a stitch at a time sales 9 एक कहावत है, proverb है एक saying है, कि जब हम समय रहते कुछ कर लेते हैं तो हम बड़ी problem से बड़े time waste करने से आगे की problem से बच जाते हैं जब हम time रहते हैं, action ले लेते हैं यानि कि अगर देखो कहीं पर तो जब छोटा सा stitch खुला है, उसको उसी time अगर हम still लेंगे, तो आगे बड़ा नहीं होगा आगे बड़ी problem create नहीं करेगा तो एक चीज हमेशा ध्यान रखना जब भी proverbs की, sayings की इनकी बात होती है ठीक है, idioms की बात होती है तो वो जिस format में होते हैं मतलब जैसा बनाया गया जो words वहाँ use किये गए हैं जो preposition use किये हैं वही same चीज़ें हमें रखनी होती है हम उनमें कोई भी changes नहीं कर सकते ठीक है, तो stitch at a time नहीं होगा stitch in time ठीक है, at a time नहीं लेते हैं क्या लेते हैं, in stitch in time saves 9 ये आपको अच्छे से याद रखना है stitch in time saves 9 clear next 467 if I got rich I would travel around the word अगर मैं क्या होता rich होता, तो मैं पूरे word में घुमता, ठीक है ये जो condition है, इसको हम बोलते improbable improbable ठीक है, improbable condition में क्या होता है student improbable condition, कोई भी conditional sentence हो, उसके दो पार्ट होते हैं एक पार्ट होता है conditional पार्ट और दूसरा होता है main पार्ट ठीक है, तो conditional पार्ट जो है वो आता है, improbable condition में conditional पार्ट शुट भी in past simple कौन से में आएगा, past simple में और main पार्ट किसमें आता है, model simple model simple in its past form model simple की क्या होती है, वो past form होती है ठीक है, तो यहाँ पर if I got rich, तो got कौन सा tense हो गया, past tense हो गया और यह would travel, यह भी कौन सा हो गया, model का past हो गया तो बिल्कुल ठीक है, कोई दिकत नहीं है, इस sentence में no error next, 468 I shall avail of this opportunity to meet you there यहाँ पर यह concept है, जो verb का उसके according, avail, address acquit, behave, conduct, prostrate, introduce, etc यह जो verbs होती है, यह अपने बाद में object लेती है object नहीं है, तो यह क्या लेती है, अपने बाद में reflexive pronoun, क्या लेती है, reflexive pronoun ठीक है, तो यहाँ I shall avail of of है, यहाँ प्रेपोजिशन आ गया, मतलब यहाँ object है नहीं तो हमें avail को subject के according, I के according हमें avail के बाद क्या लेना पड़ेगा, myself I shall avail myself of this opportunity to meet you there ठीक है next, 469 tea grows both in Assam and Shillone tea जो है वो grow होती है कहाँ पर, Assam में भी और Shillone में भी ठीक है, यहाँ देखो, बोथ और इन, इनकी position सही नहीं है इन पहले आएगा और बोथ जो है वो बाद में आएगा tea grows in, tea grow होती है कहाँ, दोनो जगे, बोथ Assam and Shillone बोथ Assam and Shillone ठीक है next, 470 of the two great cities, the former is biggest दोनों cities में पहले वाली क्या है, बड़ी है तो दोनों city में पहले वाली बड़ी है तो of the two great cities, the former is पहले वाली the bigger क्योंकि दो में से जब हम एक को बताना चाहते है दो में से, जब हम दो में से एक को चूज करते है एक को बड़ा बताते है तो उस case में comparative degree यूज होती है क्या यूज होती है? comparative degree clear students? next question number 471 many of students student have passed the IIT examination many many के बाद करें तो many के बाद में हम plural noun और plural ही verb यूज करते है plural noun प्लस plural verb जैसे अगर होता many students many students तो क्या लेते हैं? have many students लेते तो क्या आता? have ठीक है? अब यहाँ पर एक concept यह है जब many के बाद में A या N A या N आता है तो noun के coding आएगा A या N तो many के बाद जब A या N आता है तो यहाँ जो noun है यह भी singular हो जाता है और आगे आने वाली verb भी क्या होती है? students singular होती है noun भी singular रहेगा और verb भी singular रहेगी important concept है इसमें based कई बार exam में questions आ चुके है इसी paper यह series में हमने देखा है कितने सारे questions मिलें आपको ठीक है? तो यहाँ हमें क्या करना है? many a student आया है तो many a student यह singular noun है तो verb क्या आएगी यहाँ पर? singular has तो इसके according कहा आएरन हो जाएगी? भी part में next question number 472 on the time of the opening ceremony of the theatre a large crowd had assembled opening ceremony जो theatre की थी उस time पे बहुत large cloud क्या हुआ था? assemble हुआ था large crowd एकठा हुआ था किस time पे? opening ceremony के time पे ठीक है? जब भी time की बात होगी जब भी time की बात होती है ठीक है? तो क्या यूज़ करते हैं student? add preposition यूज़ करते है ध्यान रखेंगे ठीक है? add on, add dusk ठीक है? add the time of opening ठीक है? add the time of writing clear? जब भी time time मतलब when जब हम when की बात करते हैं कब हुआ? ये बात करते हैं उस case में हमें add preposition use करना होता है on preposition हम days के लिए लेते हैं और in preposition जब हम बिल्कुल general बात करना चाहें बहुत बड़ा तब हम in लेते हैं लेकिन जब हम time mention करना चाहें time बताना चाहें किस time पे हुआ? उसके लिए क्या आएगा? add आएगा तो opening ceremony के time की बात हो रही है तो opening ceremony के time के लिए क्या आजाएगा? next question number 473 Americans are accustomed to drinking coffee with their meals Americans इस चीज की accustomed होते है मतलब used to होते हैं वो habitual होते हैं कि वो अपने meals के साथ में coffee पीते हैं इस sentence में अच्छा सा एक concept छुपा है वो है बी accustomed to का बी यह आर जो है यह किसकी फोर्म हो गई? बी की इस है मार वोस वर राइट? accustomed to जब ऐसा कभी आपको मिलता है be addicted to be used to ठीक है? be used to होगा be addicted to होगा be accustomed to होगा ठीक है? be prone to होगा etc. इस तरह के जब भी आपको वर्ट्स मिलेंगे वर्ब इस तरह से आएगी be की फोर्म में दैन उसके बाद में याने accustomed to be accustomed to के बाद में यहाँ पर क्या आएगा? जेरेंड आएगा क्या आएगा? जेरेंड clear? Americans are accustomed to drinking coffee with their meals clear? next 474 he asked he ने पूछा whether either of the brothers were at home कि जैसे मालो दो भाई है उनमें से कोई भी एक घर पर है क्या? यह बोलना चाह रहा है whether either of the brothers तो either of the अगर हम बात करते है either of either of neither of ठीक है? either of neither of each of यह क्या है student? यह है distributive pronoun क्या है? distributive pronoun distributive pronoun जो है इनके बाद में noun of के बाद में plural verb आती है जैसे either of और फिर यहाँ पर आप और यह नाउन तो आगया student plural verb नहीं noun noun plural आता है लेकिन verb हमेशा singular आती है verb हमेशा क्या आती है? तो वर की जगे क्या आएगा? वोस क्योंकि यह अपना effect sentence का meaning देखो वो दोनों घर पे हैं ऐसा नहीं पूछ रहा है वो क्या पूछ रहा है? दोनों में से एक खोई इंसान मिलने आ रहा है और उन दोनों में से किसी एक से वी अगर बात हो जाती है तो उसका काम हो जाता है तो उस context में वो बहुत होती है तो इधर आ जाता है ठीक है इधर ओफ निधर ओफ इच ओफ के बाद में नाउन प्लूरल रहेगा बट वर्ब जो है वो सिंगिलर आएगा ठीक है नेक्स वेस्टन नमर फोर सेवेंटी फाइफ after the teacher had told the boys how to pronounce the word all of them in one voice repeated the word again after the boys after the boys had after teacher teacher ने जब boys को कहा कि pronounce देखो इसका pronunciation क्या है प्रोनाउन्स अगर आप प्रोनाउन्स बोलते हो ठीक है वर्ब की रूप में प्रोनाउन्स है लेकिन प्रोनाउन्स होता है प्रोनाउन्स होता है और प्रोनाउन्स होता है इस चीज को ध्यान में रखना है ठीक है तो जब उन्हों जब टीजे ने बोला कि इस वर्ड को कैसे प्रोनाउन्स करना है तो सभी बच्चों ने वह वर्ड क्या किया एक ही वाइस में रिपीट किया दुबारा ठीक है तो यहां पर स्टूडेंट यह अगेन अगेन यहां पर सुपर फ्ल्यूस है रिपीट का मतलब ही क्या होता है दुबारा रिपीट करना ठीक है और रिपीट में यहां पर अगेन को इंकलूड कर अगेन को लिखने का कोई मतलब ही नहीं है तो one voice repeated the word तो यहाँ पर C option में error हो जाएगी next question number 476 It was me who was responsible for making all the arrangements for the successful completion of his studies It was me ठीक है? अब यहाँ पर देखो error कौन से पार्ट में है? A पार्ट में कैसे? हू क्या है student relative pronoun relative pronoun है और हू relative pronoun की कौन सी form है? subjective हू relative pronoun की subjective form है ठीक है? subjective form है और subject के लिए आता है यहाँ पर मी जो है वो कौन सी form है? objective I का अगर हम देखे I का जो objective के इस बनता है I subjective और me objective तो me objective के इस है who subjective के रूप में आया है तो यहाँ पर me को हमें replace करना पढ़ेगा किसे? I से me को किसे replace करना पढ़ेगा? I से तो it was I who was responsible for making मैं responsible हूँ किसके लिए? सारे arrangements के लिए जो successful completion क्या हुआ? उसकी studies का जो successful completion है उसके लिए ठीक है? next 477 I wonder मैं आश्रे चकित हूँ Why are you tinkering with the wire? You might get a shock मैं परिशान हूँ मतलब मैं बहुत surprised हूँ हैरान हूँ मैं कि तुम इस wire के साथ में tinkering with tinkering with का मतलब होता है किसी चीज से छेडखानी हम जब करते हैं जैसे बचपन में जब केबल का wire हट जाता था तो मुसको कैसे भी सही करके attach करने की कोशिश करते थे वो बचपन के दिन अलगी होते है ठीक है आज कल वो बाते रही नहीं सब ठीक है तो यहाँ देखो tinkering with वो क्या कर रहा है कि उसको repair करने कि उसको सही करने की कोशिश कर रहा है तो why are you अब इस sentence को student ध्यान से देखो why क्या है डबल्यूए डबल्यूएच वर्ड है है ना are क्या student helping verb है और you क्या है student subject है ठीक है डबल्यूएच वर्ड helping verb और subject ठीक है यह जो construction होता है यह construction होता है student interrogative sentences का यह जो construction होता है यह किसका होता है interrogative sentence का तो interrogative sentence की बात करें तो यहाँ हमें interrogative का कोई mark नहीं दिया है question mark नहीं आया है ठीक है यह normal affirmative sentence है interrogative होता है question mark भी दे देता है तो इसके according अगर हम देखेंगे तो आर को हमें पहले नहीं लेना है you को पहले लेना है तो हम क्या कर देंगे why you are अगर हम ऐसा करते हैं तो यह sentence interrogative नहीं रहेगा normal sentence में convert हो जाएगा तो error कौन से पार्ट में हो गया बी पार्ट में you को पहले लेना है और r को बाद में next 478 no sooner she had realized her blunder than she began to take corrective measure यह जो construction है no sooner के साथ में then आता है hardly scarcely के साथ when आता है इनके जो sentences होते हैं उन sentences का meaning ऐसा है कि जैसे ही उसे अपनी गलती का एसास हुआ उसे अपनी blunder का एसास हुआ तो उसने उसके corrective जो सही करने के measure start कर दिये मतलब जैसे ही एक action हुआ वैसे ही दूसरा action हुआ जैसे ही एक action हुआ वैसे ही दूसरा action भी हो गया और यह जो construction यह inversion generally देखो हम क्या करते हैं subject पहले लेते हैं वर बाद में लेते हैं लेकिन जब ऐसा नहीं होता है ठीक है वर पहले आना subject बाद में आना it's a case of inversion inversion जो है वो बहुत-बहुत-बहुत important है बहुत-बहुत important है और inversion की मैंने neon classes पे आप neon classes की app download कर लिजे neon classes की app पे आपको free study material में study material में आप जाएंगे तो वहाँ पर आपको inversion की बहुत अच्छी PDF मिलेगी जिससे आपके inversion के सारे doubts clear हो जाएंगे यह देखो यह PDF आपको inversion की मिलेगी इसमें मैंने पूरा detail से जितने भी possible cases है यह देखो hardly, scarcely वाले यह सारे जितने भी cases है ठीक है? यह सारे cases यह वहाँ पर आप अच्छे से इसको पढ़ सकते हो ठीक है? यह सारे cases आपको वहाँ मिल जाएंगे यह पूरे आठ पेज की PDF है यह सब भी आप लोग जरूर डाउनलोड करें और एक बार जरूर पढ़ के देखें इससे आपके सारे concepts बहुत अच्छे से clear हो जाएंगे और inversion में फिर आप कभी भी नहीं रूखेंगे फ्री है यह PDF आपको जरूर डाउनलोड करनी चाहिए अब यहाँ पर देखो student क्या error है यहाँ head को पहले लेना है क्योंकि it's a case of inversion और inversion में क्या होता है inversion क्या होता है वो मैंने बिल्कुल basic से वहाँ पर बताया है तो आप जरूर डाउनलोड करें ठीक है तो यहाँ क्या होगा no sooner had she पहले had आएगा और बाद में क्या आएगा she आएगा no sooner had she realized her blunder than she began to take corrective measures next यह PDF आप वहाँ से ले लेंगे next आगया है question number 479 let's spend a few minutes in the park can we sentence बोलना चाहता है कि आओ कुछ देर पार्क में बिताएं कुछ minute पार्क में spend करें यहाँ यह case किसका है question tag का question tag में क्या होता है students जो sentence होता है उसे के verb को use लेते हैं लेकिन यहाँ पर यह जो sentence है यह imperative का sentence है imperative जो sentences होते है generally हम उनको will और shell से बनाते हैं यहाँ पर क्या है let us है यह us let और us की short form क्या बनती है let's तो us के according जो subject है वो क्या बन गया भी ठीक है लेकिन can नहीं आएगा क्या आएगा shell imperative को किससे बनाएगे shell shall we तो जो error है वो कौन से पार्ट में हुआ C पार्ट में shall we let us spend a few minutes in the park shall we ठीक है next 480 you had better gone now or you will be late you had better gone now बहुत ही important और अच्छा concept है यह students had better, would better, had rather, would rather इस तरह के जो sentence होते है sorry इस तरह के जो words होते हैं जैसे had better है right had better किसका meaning देता है should का meaning देता है ठीक है should का meaning देता है और इसके बाद में यहाँ पर जो यह गोन है यह नहीं आ सकता इन जो भी words है इनके बाद में हमेशा bare infinitive यूज किया जाता है कौनसा infinitive? bare infinitive bare infinitive मतलब two plus work first नहीं आएगी simply क्या आनी चाहिए work की first form normal infinitive क्या होता है two plus work first होता है normal infinitive क्या होता है two plus work first लेकिन bare infinitive क्या होगा student bare infinitive होता है only work की first form ठीक है only work first ठीक है तो यहाँ पर गोन को यहाँ गोन को आप replace किस से कर देंगे students go से go को replace करना पड़ेगा go से यह जान रखेंगे जहाँ भी आप and infinitive की concept पड़ेंगे वहाँ यह concept जरूर सीखना है आपको के हैड़ बैटर हैड रादर वूड रादर वूड बैटर की केस में आगे जो भी वर्ब आती है तो वर्ब कौन सी होती है bare infinitive होती है याने वर्ब की first form होती है ठीक है है यह है यह यह बैटर गो अभी तुम्हें जाना चीह लिए हमारा भाव strongly है तो हम had better लेते हैं और जब हम थोड़ा सा last strong है ठीक है last strong है तब हम क्या लेते हैं would better ठीक है इन sentences में तो देखो वो पता नहीं चलेगा लेकिन हमें यह knowledge के लिए चाहिए had better और would better में क्या difference है तो strongly जब हम suggest करते है तो had better आता है और जब हम normal बात normally जब बोल रहे है last strong बोल रहे है तब would better आएगा ठीक है next the families are living in गुलमोहर पार्क for the last two decades अभी sentence में क्या रहा है students यहां देखो for the last two decades यह क्या indicate कर रहा है it indicates period of time ठीक है for किसके लिए लेते हैं period of time के लिए since किसके लिए लेते हैं point of time के लिए यहां और since और for का जो mainly use रहता है since और for consistence में आते हैं perfect या perfect continuous simple यह जो continuous है present continuous इसमें नहीं आएगा यहां our living को replace करना पड़ेगा किस से have been living have been living sentence क्या बनेगा the families have been living in गुलमोहर पार्क for the last two decades clear next 482 2 lakhs of people are attended the meeting held in parade grounds इसमें क्या आरर दिखा आपको इसमें आरर है यह पहले भी discuss कर चुके हैं यह lakhs क्या है नाउन है people क्या है नाउन है 2 क्या है numeral है जब इस तरह का construction बनता है उस case में इस नाउन को हम plural नहीं बना सकते क्योंकि 2 lakh किसकी बात हो रही है people जब दो नाउन एक साथ आएंगे तो पहले वाला नाउन दूसरे नाउन के लिए क्या होता है singular रहता है 10 रूपी नोट, 100 रूपी नोट 3 years यह सारे जो questions मैंने इसी class में करवाया है वो सारे यही बताते हैं आपको ठीक है अब यहाँ पर 2 lakh people होगा ठीक है जब आपको definite numeral दिया हो है दो और उसके बाद में नाउन है तो उसको आप plural नहीं बनाओगी आगे आगे वाले नाउन का plural बना सकते थी ठीक है यहाँ पर एक केस और भी बनता है या तो आप 2 lakh people बोलो या बोल सकते थी simply lakhs of people फिर वो indefinite हो जाता लाखो लोग थे ठीक है तो लाखो क्या हो गए lakhs of people फिर 2 नहीं यूज करो गए आप अगर आपको lakhs को plural ब्लैक को plural बनाना है तो 2 नहीं आएगा चीक है ना? There is a back while in concerto on the radio at 6 p.m. this evening यहाँ पर आपको देखते ही समझ आना चाहिए 6 p.m. अपने आप में ही indicates कर रहा है क्या कि evening का time है तो यहाँ पर हमें evening जो जो this evening है यह एक superfluous है इसको हटा देंगे simply क्या हो जाएगा at 6 p.m. clear? next 484 lay your books aside and lay down to rest for a while यह बहुत ही important concept है बहुत ही important यह concept के साथ-साथ यह बच्चों को tough भी लगता है क्यों ले और लाए में वो बहुत ज़्यादा confuse हो जाते है ठीक है? lay और लाए के doubt को आपको बहुत अच्छे से clear कर लेना है exam में बहुत सारे questions यहां से आए हुए है और मैंने बहुत detail में इसकी PDF दी हुई है ठीक है? अब देखो इस question में सबसे पहले देखो lay और lay lay होता है अपने आपको किसी horizontal position में लेटाना बोल रहा है books को रखने की बात कर रहा है तो क्या यूज किया? ले और यहां क्या बोल रहा है lay your books aside अपने books को थोड़ा side में रख दो and lay down to rest और rest करने के लिए लेट जाओ तो rest करने के लिए जो लेट रहा है वो action खुद पर कर रहा है तो ले की जगे क्या आएगा? clear? तो जब हम किसी दूसरी चीज को किसी position में रखने की जनरली 36 horizontal position में रखने की बात करते है तो lay आता है और खुद को जब horizontal position की बात करेंगे तब क्या आएगा? lie इनकी form देखो lie वो अपकी first form होती है lie की past form lay होती है यह बहुत important है ध्यान रखना और lane होती है third form ठीक है? और इनकी ing form की भी बात करें तो lying हो जाती है ठीक है ना? अब बात करते है lay की तो lay क्या हो गई? verb की first form ठीक है? laid verb की second form और laid यही verb की क्या होती है? third form और laying क्या हो जाती है? verb की ing form clear है यहां तक? ठीक है अब दूसरा एक important concept lie एक intransitive verb होती है और lay क्या होती है? transitive इसको भी बहुत ध्यान से समझना आपको transitive verb क्या होती है? जिसके बाद में object आना compulsory object आएगा जो object लेती है intransitive not transitive याने जो object नहीं लेती है अब इस sentence में देखो lay your books तो lay का object क्या है? your books है clear? lie down यहां पर lie है इसके पास में कोई object नहीं है और जो preposition है वो तब ही आ सकता है जो object नहीं ले अगर कोई भी verb object लेती है उरसे पहले preposition आ जाता है तो object का effect ब्लॉक हो जाता है clear? तो lie down हो सकता है lay down नहीं हो सकता क्यों? क्योंकि lie क्या है? intransitive verb है और lay क्या है? transitive verb है याने lay को क्या चाहिए? object चाहिए clear है? समझ में आया? यह इस question का answer हो गया ले के जगर lie आ गया? यह मैंने आपको समझा दिया यह verbs भी मैंने समझा दी और आपको details से इसके बारे में जितने भी possible questions आपके mind में आते हैं यह आपको किसी exam में मिलते हैं वो सारे आपको इस lay lie की PDF से आपके soul हो जाएंगे ज्यादा नहीं है एक ही page की यह PDF है half of page में divide किया हुआ है यह PDF आप neon classes neon classes की app से ले लेंगे उसके बाद में यह मेरा challenge है मेरी guarantee है कि आपका एक भी question गलत नहीं होगा यह चीज़े मैंने पूरी यहाँ पर अच्छे से लिख कर दी हुई है यह देखो पूरा आपको concept मिलेगा ठीक है जो common mistake क्या है यह भी बताया है most common mistake यह है कि ले प्रियुक्त होना चाहिए वहाँ पर lie का यूज़ कर दिया जाता है जैसे देखो राजा आरिया वोज laying on the beach सही है क्या? नहीं lay कौन सी है? transitive है तो transitive है तो object चाहिए यह गलत हो गया why don't you lie on the bed बिल्कुल ठीक है lie के बाद में preposition आ सकता है बट lay के बाद में preposition नहीं आएगा क्यों? क्योंकि lay के बाद में क्या required होता है object required होता है ठीक है न? यहाँ पर तो बहुत छोटे हैं यह words आपको अच्छे से नहीं दिख रहे होंगे लेकिन आप जहां neon classes की app पर जाकर PDF को डाउनलोड कर सकते हैं उसका print निकाल सकते हैं अच्छे से बैठ के उसको पढ़ सकते हैं next question number 485 we went with guptaz to a movie called दिवार हम guptaz के साथ में एक movie गये जो movie कौन से थी? दिवार थी ठीक है? यहाँ पर error यह है student guptaz के पहले द आएगा ठीक है? जब भी हम किसी भी person के पूरी family की बात करते हैं ठीक है? तो यहाँ पर the guptaz तो उसके जो सरनेम है उसके पहले क्या ले लेते हैं? द ले लेते हैं इट मीज़ दा होल फैमिली ओफ दा होल फैमिली ओफ guptaz की क्या है? यह पूरी family the guptaz का मतलब guptaz की पूरी family जैसे बोले the bansals तो the bansals मतलब bansals की पूरी family और उस case में हमें the article लगाना जरूरी होता है clear? जैसे कि हमने bansals को डिनर पे invite किया तो क्या बोलोगे दबंसल्स next 486 Once an old hermit saw a cat pounce upon a rat एक old hermit ने सन्यासी जो होते हैं उसको hermit बोलते हैं उसने देखा एक cat को rat के उपर जपता जैसे बोलते हैं एकदम बचाने के से attack करना एकदम जपता मारना उसके लिए word आता है pounce pounce के साथ में यूज होता है upon राइट तो यहाँ error है pounce को हमें replace करना पढ़ेगा pouncing से क्योंकि action करते हुए की बात हो रही है कि so a cat, एक cat को देखा pouncing upon a rat जो एक rat के उपर क्या कर रही थी pouncing कर रही थी तो यह action है ठीक है action होते वह रही देखा है तो यह पाउंस की जिगे क्या आएगा pouncing clear? next 487 a computer virus works exactly like the biological variety which invade the human body एक computer virus exactly वैसे ही वर करते है जैसे कि biological variety which invade invade मतलब किसी पर attack करना ठीक है the human body अब देखू which क्या है student relative which is a relative pronoun things या animals के लिए हम which को use करते है which के बाद में क्या verb आएगी which के पहले आने वाले subject पे उसके आने वाले noun पे depend करते है उस antecedent पे depend करता है variety क्या है singular है तो आगे आने वाली verb भी क्या ओनी चाहिए singular तो इस case में invade को हमें replace किस से करना पड़ेगा invade को replace करना पड़ेगा invade से S से clear हुआ? next 488 when I first started my school my boys had no evident love for music जब मैंने पहले school start किया तब मेरे boys को कोई evident love नहीं था music के लिए यहाँ पर देखो देखती समझ में आना चाहिए first or started यह superfluous है ठीक है? तो first की जुरत नहीं है simply क्या बोलेंगे when I started my school first की कोई requirement ही नहीं है start का मतलब start ही है ठीक है? next my uncle has left for Bombay last Saturday मेरे अंकल last Saturday क्या कहां जा चुके है? निकल चुके किस के लिए? Bombay के लिए has left for Bombay ठीक है? यहाँ पर error क्या है? last Saturday last Monday last month last month last year yesterday ago यह किसको डिनोट करते हैं? यह कौन से टेंस में आते हैं? यह आते हैं किसमें? past simple में जबकि has left कौन सा है? present perfect है इसमें है? present perfect में तो has left को हमें change करना पड़ेगा किस से? left से left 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 clear? क्यों? क्योंकि last year, last month, last Saturday, last year किस में आएंगे हमेशा? past simple tense में और past simple की verb क्या होती है? verb की second form होती है तो has left को replace करना पड़ेगा left से next 490 don't think you can deceive me ऐसा मच सोचो कि तुम मुझे धुखा दे सकते हो like you did my brother जैसा तुमने मेरे ब्रदर को दिया यहाँ पर error है like को replace करेंगे as से ठीक है? यहाँ sentence को जोडने की बात हो रही है और sentence को जोडने का काम conjunction करता है तो as का main parts of speech conjunction है जबकि like का mainly जो parts of speech है वो preposition है like जो है वो conjunction भी होता है ठीक है? लेकिन formal language में formal, formal language में as को consider किया गया है that's why we opt as clear? otherwise like भी conjunction है but formal की बात करें क्योंकि British English को follow करते हैं formal English को हम follow करते हैं इसलिए हम formal की according क्या लेंगे यहाँ पर as लेंगे next next है student आपका test ठीक है? test yourself आपके सामने 10 question आएंगे इन 10 question को 491 से लेका 500 अगर आपको क्या करना है? screen को pose करना है और pose करने के बाद में जो भी आपका answer है वो आपको copy में, notebook में note करना है ठीक है? यहाँ पर screen को pose कर लेजिए और अपने answer लिखेंगे अगर आपके एक से 10 में, अगर आपके 10 के 10 सही है या suppose 9 भी सही है, 9 या 10 आपके सही है with reasons ऐसे तुक्य बाजी नहीं, ABC, reasons के साथ में अगर आपके 9 या 10 questions सही है तो आपका बहुत अच्छा level है, आप grammar में एक अच्छे level पर हो आपको थोड़े जो आप पढ़ रहे हैं, उसको बस revise करने की जरुरत है ठीक है? और अगर आपका जो 6 to 7 का score रह रहा है तो आपको average हो, आपको थोड़ा और मैनत करने की जरुरत है तो concepts को revise करने की उन पर practice करने की जरुरत है clear? बट अगर आपका score 5 से भी कम है अगर 5 या below 5 है, तो आपको seriously बहुत ज्यादा मैनत करने की जरुरत है एक एक topic पे, उनके concepts पे, उनकी theory पे concepts देखने आपको पर practice करनी है अगर आपका 5 से भी कम है clear? ठीक है, question देखो 491, it's finally a holiday and my dog is happily wagging its tail 492, here is which you can expect in your paper 493, there come a time when you have to choose between turning the page and closing the book 494, the actor died when his car turned across next, 495, the landlord issued a summons against her for non-payment of rent 496, the economic depression is largely looming not only over the first world countries but also over third world countries next, 497, should anyone call, please tell them I am busy next, 498, a scared image was being carried to the temple 499, several England supporters were arrested and charged of disturbing the peace after the match 500, emphasis on equality of life ensures for the health and happiness of every individual ये हुगे हमारे 500 questions, आपका जो भी score रहा है वो आप मुझे comment में जरूर बताएंगे और इन दस question में भी आपका जो score रहा है उसके लिए आप जरूर कॉमेंट करेंगे चलो फटा फट देख लेते हैं क्या आपके सही थे, क्या गलत थे, test कर लेते हैं आपके concepts को, आपके answers को ठीक है, आदो, 491, it's finally a holiday and my dog is happily wagging its tail, ये finally क्या है holiday है और मेरा जो डोग है वो खुशी से अपनी पूछ क्या कर रहा था, हिला रहा था, यहाँ पर error a student a part में, error क्या है, it's को, it's को replace करने पड़ेगा, it's, it's means it is, it has apostrophe s को generally बच्चे ये समझते हैं कि position के लिए ही use किया जाता है, लेकिन मैं आपको correct कर दू, apostrophe s को contraction के लिए भी use किया जाता है, जैसे like जब हम it apostrophe s लिखते हैं, it means it is or it has, maximum बच्चे ये समझते हैं, it apostrophe s का मतलब position होता है, जबकि ऐसा बिलकुल भी नहीं होता, इट के case में जब भी आपको position शो करना होगा, तो it की position from its होती है, जिसमें कोई भी apostrophe का symbol नहीं आता है, make it clear, ठीक है, यहाँ कोई भी apostrophe का symbol नहीं आएगा, जब यह apostrophe का symbol आएगा, it means it is or it has, right, अब यहाँ देखो, it's finally a holiday, हम क्या बोलना चारें, यहाँ पर, it क्या है, एक introductory subject है, ठीक है, और यहाँ subject है, तो इसके बाद में verb चाहिए, तो it की verb क्या होती है, is, singular के according, singular, तो it is को contracted form में क्या लिख दिया जाता है, its, समझ में आया, अभी को clear है यह चीज, यहाँ पर its tail आया है, यह बिल्कुल सही है, its tail, tail क्या है, noun है, और इस noun का, यहाँ position शो कर रहा है कौन, its, और position को शो करने के लिए, possessive form आती है, that is its, बिल्कुल ठीक है, clear है students, मजा आया, next, 492, 492 में error देखो, here is which you can expect in your paper, यहाँ error है student, which को replace करेंगे, what से, which को किस से replace करना पड़ेगा, what से, ऐसा क्यों, ऐसा इसलिए, जैसे अभी अभी हमने question किया था, which के पहले variety वाला, right, which क्या होता है, student relative pronoun होता है, ठीक है, और उसके पहले वाला antecedent ही, उसके बाद वाली verb decide करता है, बिल्कुल ठीक है, मतलब कोई न कोई antecedent हो दोगा, जिसके लिए which को use किया जाएगा, कोई भी things, कोई भी animal, कोई भी चीज जिसके लिए हम use करेंगे, जैसे हमने लिया variety which, clear, लेकिन यहाँ पर कोई भी ऐसा noun या कोई antecedent हमारे पास है ही ने, तो हमें यहाँ लेना पढ़ेगा what, what का मतलब होता है, the thing which, ठीक है, what के पहले किसी भी antecedent की जरुरत नहीं होती, what के पहले हम कोई भी anteced नहीं लेंगे, कोई antecedent हम what के पहले नहीं लेते है, what के पहले किसी antecedent की जरुरत ही नहीं होती है, ठीक है, here is what, यहाँ पर वो चीज है, here the things which, मतलब वो चीज है, जो तुम expect कर सकते हो अपने paper में, clear, जैसे for example, जैसे for example, मैं बोलू, what you need, what you need is a good meal, तुमें जिस चीज की जरुरत है, जो चीज तुमें चाहिए, वो क्या है, what, what you need, जो जिस चीज की तुमें जरुरत है, the thing which you need, right, is a good meal, वो क्या चाहिए तुमें अच्छा, meal चाहिए, यहाँ पर what एक relative pronoun है, बट यह interrogative नहीं है, question नहीं पूछ रहा है, ठीक है, what का मतलब क्या है, the thing which, तो यहाँ आपने एक चीज नोट की होगी, कि इसके पहले कोई भी antecedent नहीं आया, यह चीज गांट मान लेना बहुत important है, what के पहले कोई antecedent की requirement नहीं होती है, what क ठीक है, यह से for example, what you cannot cure must be endured, जो तुम चीज को सही नहीं कर सकते, क्यों नहीं कर सकते, उसको सहन करना पड़ेगा, right, तो यह चीज है, what में समझ में आया यह चीज, here is what you can expect in your paper, अगर आपको यह question सही है, तो आप conceptually बहुत अच्छे हो, next, 493, this is quite easy, there come a time when you have to choose between turning the page and closing the book, एक टाइम आता है, जब तुम्हें चूज करना होता है कि इस page को turn करना है, या book को बंद करना है, चीक है, यहाँ पर error है student, कम की जगे आपको comes लेना होगा, कम की जगे क्या आएगा, comes, क्योंकि there or here, there or here कभी भी subject नहीं होते, वो एक dummy subject होते है, there or here के according किसी भी sentence की verb decide नहीं ह होती है, वर्ब आती है, बाद वाले पार्ट के according, बाद वाला पार्ट क्या है, बाद वाला पार्ट क्या है, a time, जो क्या है, singular है, तो इस singular के according यहाँ वर्ब क्या आएगी, comes, clear, तो there or here के case में verb किसके according आती है, बाद वाले subject के according, बाद वाला subject singular है, तो verb singular, बाद वाला subject plural है, तो work plural, ऐसे कई question हमने इस class में कर दी है, तो ये question तो आपका सही होना ही था, ठीक है, next, 494, the actor died when his car turned across, इस question में error है, across नहीं होगा, turn turtle होगा, ठीक है, turn turtle एक idiom है, जिसका मतलब होता है, turn upside down, ठीक है, पलट जाना, जिसको हम बोलते हैं, वो car पलट गई, ठीक है, वो क्या है, turn turtle, specially boats के लिए use होता था, ये boat जो पूरी पलट जाती है, एकदम ऐसे, उसके लिए turn turtle idiom आता था, पर आज कल ये motor vehicles के लिए भी use होने लग गया है, ठीक है, जैसे देखो, इसका origin समझो, ये turtle है, आराम से चल रहा है, ठीक है, ये इसका जो part है, कैसा है, फिल्कुल hard है, लेकिन जब ये उल्टा हो जाता है, उल्टा हो जाता है, तो ये जो part होता है, इसका, ये बहुत ही vulnerable सा होता है, जिसको easily नुक्सान पहुंचाया जा सकी, तो यहीं से turn turtle idiom का origin क्या बन गया, कि जो turn upside down, याने कि किसी कार का पलट जाना, clear है, next, to 495, the landlord issued a summons against her for non payment of rent, landlord ने issue किया एक summons किसके against her, her के against for non payment of rent, ठीक है, summons का मतलब an action to appear in a court, मतलब जो court में appear होने का जो, क्या बोलते हैं इसको, घोषना है, आदेश है, यह क्या होता है, summons होता है, यहाँ इस sentence में कोई आरर नहीं है, आपको लग रहा होगा, कि ये आर्टिकल है, तो आगे आने वा चाहिए, हैना, s नहीं आना चाहिए, तो बच्चे ये s होते वे भी singular है, समझेगे, noun, जब संबण एक noun होता है, ठीक है, जब संबण क्या होता है, noun भी होता है, summan पर भी होता है, summons जब noun होता है, तो इसकी singular form जो है student, वो होती है, summons बहुत सॉरी नाउन होता है तो इसकी singular form जो है वो क्या है summons S होते वे भी summons ठीक है और जब ये plural बनता है तब ये बनता है student summonses क्या बनेगा summonses गाट बांद लेना जैसे एक था a summons था बिल्कुल ठीक था अगर यहां पर 3 होता 4 होता 2 होता तो क्या आतना चीए था summonses तो ये question बिल्कुल सही है इसमें कोई आरर नहीं है और बहुत important ये concept है exam में भी यहां से question आया हुआ है exam में भी question आया हुआ है जो मेरी classes है वहां मैंने करवाया हुए question इस पर बेस्ट next 496 the economic depression is largely looming not only over the first world countries but also over third world countries जो economic depression है वो ना केवल first world countries पर बल्की third world countries के उपर भी मंद्रा रहा है मतलब बहुत concern का मुद्धा बना हुआ है एक चिंता का विश्या बना हुआ है तो जो इसके लिए सही word idiom यूज होता है वो होगा student looming large क्या आएगा looming large loom large looming तो इसके tense के according बना है loom large idiom होता है student important है अच्छे से note down कर लेंगे looming large clear looming large का मतलब होता है to become to become or seem very important and cause worry चिंता ठीक है that is looming large तो इसको ध्यान रखेंगे looming large को next 497 should anyone call please tell them I am busy ठीक है ये sentence बिल्कुल सही है आपको यहां लगा होगा कि should से इस तरह का sentence कैसे बन गया है यह बहुत अच्छा concept है inversion जिनोंने मुझसे पढ़ा है pdf पढ़ी है वो बच्चे इसको बिल्कुल सही करेंगे यहां पर should को use किया गया है if की जगह यानि यह sentence ऐसे भी बन सकता था if anyone if anyone calls anyone नहीं से singular ले लिया should के साथ तो वो first आती है should anyone call अगर कोई call करता है उसको बोल देना कि मैं busy हूँ ठीक है जब भी conditional close में यह देखो यह वाला मैंने आकर आया हुए conditional closes में if को हटा करके auxiliary verb को subject से पहले रख करके auxiliary verb को subject से पहले auxiliary verb जो है were है, had है, should है इनको subject से पहले रख करके भी sentence बनाया जा सकता है यह inversion जो है mainly किसके case में होता है were, had और should आप देखते होंगे कई बार हमने question में की है word से start होता है had से start होता है या किस से start होता है should से were she my daughter तो यह same है if she were my daughter had I realized what you intended तो इसका भी मतलब क्या होगा if had realized should you change your mind तो simply क्या है if you should change clear है तो यह आप धान रखेंगे should anyone call इस तरह से भी inversion बनाया जाता है और उस case में जो meaning है वो वही निकलता है जो meaning आगर आप if से बनाते अगर आप sentence को if anyone calls लिखते तो भी वही meaning होता और आप यह लिखते should anyone call तो भी यही meaning है clear है students यह भी बहुत अच्छा concept है ठीक है next 498 a scared image was being carried to the temple यहाँ पर जो error है वो vocab based है student vocab based क्या है यहाँ पर लिखा हुआ है scared scared मतलब डरावना horrifying ठीक है terrific जबकि यहाँ पर पवित्र image की मात हो रही है और पवित्र के लिए word to use होता है क्या sacred इस तरह के भी exam में error आए हुए है मैंने आपको इसी में illicit वाला करवाया था उसी से मिलता जुलता यह question है scared आप जानगे डराने के लिए और sacred माने पवित्र root word sacred s-a-c-r का मतलब क्या होता है holy जितने भी possible words है वो सारे मैंने word power book में बता रखे है आप ये book amazon और flip card से ले सकते है वहाँ से लेकर आप इसको जरूर पढ़ें और मेरी book आप पढ़ेंगे आपको definitely बहुत अच्छी लगने वाली है तो five star rating आपको देनी है और एक बहुत अच्छा सा review भी लिखना है और ये book में क्या-क्या है वो आपको pdf मिल जाएगी neon classes app में वहाँ से आप देख सकते हैं पहले बहुत सारे lectures इसकी uploaded हैं वो आप देख सकते हैं वहाँ से आपको पता चल जाएगा कि किस level का मैंने content दिया है ठीक है नेक्स्ट 499 several England supporters were arrested and charged of disturbing the peace after the match several England के बहुत सारे England के supporter को arrest किया गया और उन पर charge लगया गया किस चीज़ का कि वो match के बाद में peace को क्या कर रहे थे disturb कर रहे थे clear यहाँ पर error क्या है student error है चार्ज ओफ नहीं होगा चार्ज के बाद में विद्द आएगा क्या कभी भी चार्ज के बाद में ओफ नहीं आता आता है यह भी ध्यान लखना रटना नहीं है conceptually strong बना है चार्ज अब वर्ब होगी चार्ज जब वर्ब होगी याने कि बोलते ना कि कुछी का आरोप लगा ना कोई वर्ब कि यहां पर जो charged है यह चार्ज क्या है स्टूडंट लेकिन जब चार्ज क्या होता है नाउन होता है तो आप इसी context में जब उसको use करते हैं तो उसके बाद में ओफ आता है जैसे charge of theft, charge of rape, charge of attempted murder, clear? यहाँ पर क्या होगा इस case में जब आप charge के बाद में off लेंगे तो ये off, ये वाला जो word है, जब भी किसी sentence में use होगा तो ये word कैसे use होगा as a noun, ये चीज़ आप गांठ बांद लेना ठीक है? कि charge को जब as a verb लेते हैं तो इसके साथ में जब वो meaning कुन सा हो? charge लगाने वाला, accused वाला, crime वाला तो उस case में charge के साथ में विद्द आएगा, जिससे he was charged with murder लेकिन जब charge क्या हो? noun हो, तो उसके साथ में क्या आएगा? off clear? रठना नहीं है कि charge को देखा, off देखा, काट दिया पहले देखना है sentence में कि charge कैसे use हुआ है? as a noun या as a verb, clear? next, question number 500 ठीक है? last but not least, अच्छा question है, emphasis on equality of life ensures for the health and happiness of every individual यहाँ पर error है student, ensures के बाद में for नहीं आएगा क्यों नहीं आएगा? क्योंकि ensure जो होती है, इसके बाद में हम object लेते हैं ठीक है? ensures somebody या ensures something clear? अभी अभी मैंने आपको एक चीज बोली थी, कि जब भी किसी verb के बाद में preposition आ जाता है, तो object का effect ब्लॉक हो जाता है ठीक है? तो यहाँ पर अब four को हटाने से ensure को object मिलेगा क्या ensure करना? the health and happiness clear? तो ensure में कई बाद आप देखेंगे ensure को dietransitive verb की तरह भी use किया गया याने कि दो object भी ensure लेता है ठीक है? दूसरा कई बाद बिना object की case में जब यह जुडता है तो इसके बाद में that as a conjunction को use किया जाता है clear? यह सारे concepts हो गए ensure के और यह question भी ensure का अपनों इसी class में किया था वहाँ पर भी मैंने hint दी थी और यहाँ पर four को हटा देंगे कोई preposition हम ensure के बाद में नहीं लेंगे simply क्या बोलेंगे ensures the health clear? तो students यह 500 question में आपका क्या experience रहा आपका क्या score रहा यह आप मुझे comment box में जरूर बताएंगे कि मैं 500 में से मेरे इतने questions सही हुए इतने गलत हुए ठीक है और यह मैंने सीखा जो भी आपका experience है वो जरूर को बताएं थैंक यू आल दबिस